नवस्का सातियों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे मंथली करेंट अफेर्स के बारे में और आप लोगों ने देखा होगा अभी तक हम लोग 6th मंथ का करेंट अफेर्स कवर कर चुके हैं इसमें जनवरी, फरवरी, मार्च, अफरेल, मई और जून इन सभी महीनों की आपके जो भी घटनाए घटी इन महीने होएं उनसे समधित आपकी परिक्षाओ के लिए किस तरह की कुश्चन्स बच सकते हैं उन्हें लोग ने एक एक करके कवर किया हुआ है और याद रखिए इसमें किबल करेंट अफेर्स कवर नहीं किया जा रहा है इसमें आपका इस्टेट के हो या फिर आपके इस्टेट लेवल के हो उन सभी में इस तरह की कुश्चन्स आते हैं और मुझे लगता है कि आप लोग जब तैयारी करते हैं तो आप लोग पुराने कुश्चन्स वेपर उठा के जरूर देखते हुए उसमें आप लोगोंने देखा होगा कि करेंट प कर सकते हैं वहां से भी लाउनलोड कर सकते हैं या आप लोग विपसाइट पर जाकर भी वहां से भी ले सकते हैं चलिए हम लोग पहला कुश्चन्स देखते हैं जुलाई मंत का और जुलाई महिने में जो भी घटना है घटी होगी उनसे आपकी परिच्छाओं में किस तरह दिवस और आप सभी को मालू है कुरोना महामारीन में कितना महत्त रहा है हमारे चिकस्तकों का समझ रहे हैं आप लोग इसमें आपके सामने एक जुलाई तीन जुलाई तीस चून अट्थाइस चून इसमें से आप लोग क्या लगाओगे पता ही तो याद रखिए इसमें एक जुलाई लगाओगे एक जुलाई को भारत भर में राष्टी चिकस्तक दिवस मनाया जाता है और इस दिवस को मनाने की एक तरह से मनाने का उद्दे से ही है कि लोगों को बहतर स्वास्त के पिति जारूपता करना और डॉक्टरों को उनक स्थीम रखी गई है अगर हम लोग इसके बारे में और कुछ फाइंट आपको बताएं क्योंकि जरूरी रहता है मुझे लगता है कि इसके बारे में जानना तो 1991 में भारत सरकार ने नेशनल डॉक्टर डी मनाया था एक जुलाई को पहली बार ठीक है 1991 से मनाया जा रहा है औ और देश के महान चिके साख पश्चे मंगाल की दूसरे मुखमंत्री डॉक्टर बिधान चंदरवय को आप लोगोने सुना होगा उन्हीं के जनम दिन और पुर्णितिती होती है उसके तो उसी की याद में एक तरह से मनाया जाता है तो यह भी आप लोग याद रख सकते है और मुझे लगता है तो थीम को आप से बन जाता है आपका किससे बन जाता है थेम से कई बार questions आपका आजाता है आपसे पूंच लेता है तो इस बार की theme क्या रखी गई थी बताईए कुछ अभी हाल मैंने बताया भी है आप लोग को बताया यानि building a फेरर healthier world इस बार की theme रखी गई थी आपकी ठेक है तो एक जुलाई एक जुलाई को क्या बनाते हैं आप लोग राष्टिये चिकिससक दिवस मनाया जाता है अंगला question है हमारे सामने भारत में पितिवर्स national chartered accountant day कम राय जाता है national c a day की बात हो रही है इसमें आपके सामने option चार दिये गए 29 जुलाई 30 जुलाई 1 जुलाई या फिर 4 जुलाई बताई क्या करोगे आप लोग इसमें से आप लोग लगाएं कि क्या एक जुलाई एक जुलाई को क्या मनाय जाता है national chartered accounts day मनाय जाता है एक जुलाई को यह आप लोग जरूर याद रखिएगा पूरे भारत में मनाय जाता है और इसे आपको बता दूं तो institute of chartered accounts of india ने एक जुलाई दो 1999 को सलसाथ के कानून में अस्तित में आय था और पितेग बस icai की स्थापना की दिन मतलब एक जुलाई को पूरे भारत में chartered accounts day मनाया जाता है एक तरह से यह आप लोग याद रखिएगा इन है और इसकी बारे में मुझे लगता है याद रहना चीज तरह के डे क्योंकि आप से questions कई बार कूछ लेता है अंगला question है हमारे सामने कौन भालतीय मूल के सत्रंज खिलाडी दुनिया के सबसे युवा गरांड माश्टर बने है तो इसमें मनोच कौशिक रविंद केपाल मनिश सर्मा अभी मन्यू मिस्रा तो याद रखिए अभी मन्यू मिस्रा होंगे इसमें क्या होंगे अभी मन्यू मिस्रा होंगे और इनी की साल अगर एज की हम लोग बात करें तो बारे साल चार महीने पक्चीस दिन के हैं ठीक है यह आप लोग याद रख सकते हैं मुकुल गुएल सुरेश चावला तो याद रखिए मुकुल गुएल होंगे इसमें कौन होगे मुकुल गुएल होंगे उत्तर प्रदेश के नए डीजीपी की बात हो रही है और आपको मालूमना चाहिए कि 1987 बेच के IPS सदिक्यारी है ठीक है और उत्तर प्रदेश के बारे में अगर हम लोग बात करें तो आप सभी को मालूम होगा कि उत्तर प्रदेश में आपकी विधान सभाखी सीटे ले लिए विधान परिशक की लिया राज सभाखी लोग सभाखी सबसे ज्यादा सीटे आपको देखने को मिलेगा उत्तर प्रदेश में और इसलिए आप लोगर सुना भी होगा कि दिल्ली की जो गत्ती है उसका रास्ता उत्तर पिदेश से होकर जाता है यानि कि इतनी सीट अगर कोई जीत ले तो एक तरह से आप सोची कि आधियर रास्ता उसने कवर कर लिया है और उत्तर पिदेश की बात करें तो आप सभी को माल होगा इस्टेट 24 जन्मरी 1950 को बनाए गया था और इसकी लिए देखते हैं कि 24 जन्मरी को उत्तर पिदेश दिवस भी मनाया जाता है और इसकी राध्धानी क्या है लखनव और यहां 100 सीटे आपको विधान सभा में देखने को मिलेगी राज्य सभा में 31 सीटे देखने को मिलेगी लोग सभा में 80 सीटे देखने को मिलेगी और अभी आपको बता दूँ तो बर्तमार मुख मंत्री आगे कौन है योगी आदित नाथ ठीक है आगे ही कुश्चन हमारे सामने कौन वेक्ती भारती मतलब समझ रहे हैं आकास विवेक राम चौधरी मेगराज सिंग दिनकर अरवेंद कुमार मीना वराजपाल सिंग राठोर तो याद रखें विवेक राम चौधरी होंगे इसमें ए ओप्सन आपका बिलको सही रहेगा क्या रहेगा ए ओप्सन आपका डबलू एचो ने किस देश को मलीरिया मुप्त गोसित किया है हाल में ही डबलू एचो ने हाल में ही किसे देश को मलीरिया मुप्त गोसित किया है सिंगापूर, चाइना, जापान, बिटिन तो याद रखें चाइना को किया है क्या है चाइना अगर हम लोग चाइना के बारे में बात करें तो आप सभी को मालवी कि हमारा फड़ोसी है चाइना है या नहीं हमारा चीन ACI के दच्छेपूर में आपको देखने को मिलेगा और आप देखते हैं हमारा विवाज सीमा विवाज भी चलता रहता है लद्दाग में देख लीजिए अवड़ा चुपधिस में देख लीजिए तो इसकी राध्धानी बीजिंग है ठीक है और डबलू एच्वो की बारे में बात करें तो इसे आप लोग विस्वस्वास्त संगटन भी कहते हैं या World Health Organization भी कहते हैं और आपको बता दू कि इसकी स्थाफना साथ अपरेल 1948 में हुई थी और इसका अगर कोई चूटा हो तो आप लोग कर लेंगे अगर कोई चूटा हो तो आप बताई उसे भी हम लोग कबर कर लेंगे पहले आपने देखा कोई और मोuriaट कर बहला गया याद नहीं की ऊतराखंट के तो आप देखी कि तीम तीम जिलिए बनाए गये पहले आपने देखा होंगा की वड़ल कि इंसिंग रावत आ गये तेंटार सिंग रावत आ गये हैं जा नहीं तो याद रखिए इसमें कौन होगे पुसकर सींग धामी होगे ठीक है अब बात आती है उत्तराखंड की तो उत्तराखंड के बारे में बता देते हैं और अभी याद रखे पुसकर सींग धामी ही है उत्तराखंड को आपको मालग होगा कि उत्तरपदेश सी अलकर की राज बनाए गया था उत् तो कि दाधानी देहरादून देखने को मिलेगी यहां विधाल सभा में 71 सीटे है राय सभा में तीन सीटे देखने को मिल जाएगी अगला कुछे नहीं बारे सामने किसे टोक्यो उलम्पिक पेरा उलम्पिक केलों के लिए भारती दल का धवज बाहग चुना गया किसे टोक्यो उलम्पिक केलों के लिए भारती दल का धवज बाहग चुना गया मरीपन थंगावेल देविन जाजरिया सुयास जाधो फर्मान बासा तो याब रखिए मरीपन मरीपन थंगावेल होंगे और आप सभी को मालू होना चाहिए कि जहां टोक्यो उलम्पिक हुए थे वह सब्सक्राइब तोक्युक्यो जापान में ये वह है आपकी जोब्र गोल्ड मेडा लेलों ने जीदा था 2600 के रियोग के लंपिक में ठीक है जलिए आगे चलते हैं लोग कौन बेक्ती तिप्पुरा के नए लोकायुक्त नियुक्त किये गए हैं कौन बेक्ती तिप्पुरा के नए लोकायुक्त नियुक्त किये गए हैं MS-Benu Rao, MS-Benu Rao, KN-4, NPC, ARTC-Caudhary बदाए इनमें से क्या लगाओगे तो याद रखे KN-4 होगे KN-4 को नए लोकायुक्त नियुक्त किये गए हैं लोकपाल के बारे में भी आप लोग सुने होगे देखिए जब ना अंदोलन चला था उसके बाद लोकपाल का गठन हुआ तो ऐसा माना जाने लगा कि भिष्टाचार पूरी तरह से बहुत जल्ली खतम हो जाएगा लेकिन आप सब जानते हैं कि हमारे देश से भिष्टाचार खतम होना बड़ी मुश्किल है इसमें सभी जब तक भागेदारी नहीं करते तो मुझे नहीं लगता है कि कुछ हो सकता है अब आप देखिए हमें ही लोग भिष्टाचार यानी की बढ़ावा देते हैं बिधाच सभा में आपको 60 सीटे देखने को मिलेगी लोग सभा में दो सीटे हैं और राजय सभा में आपको एक सीटे देखने को मिलेगी ठीक है तो यह आप लोग याद रख सकते हैं अंगला कुश्चेन है हमारे साथ में के अंदर सरकार ने LIC चेयर्मेंड की सेवा निवित्ती उम बढ़ा कर दी है कितनी बताई एक सब्स बासब्स बासब्स चोंसट या पैसट लाइफ इंस्वरेंस कॉर्पोरेशन ऑप इंडिया की बात कर रहे हैं लाइफ इंस्वरेंस आप लोग करवाते ना उसी की बात करें तो याद रखी 62 साल कितनी कर दी 62 साल और इसके बारे में अगर बात करें तो इसकी स्थापना एक सेप्टमबर 1956 में हुई थी और इसका हेड़कोर्टर आपको मुंबई में देखने को मिलेगा कहा मुंबई मे अंगला कुशन है हमारे समने हुई गोशना की मुताबिक किस भारती सहर में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा किर्किट इस्टेडियम बनेगा हुई गोशना की मुताबिक इस किस भारती सहर में दुनिया का सबसे दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा किर्किट इस्टेडियम बनेगा मुंबई जैपूर कानपूर या फिर आपका पंड़ जी तो याद रखे जैपूर में कहां जैपूर में बनी का यह दुनिया का ठीक है राजिस्थान का राध्धानी एन जैपूर उसी की बात हो रही है और भारत का दूसरा सबसे बड़ा श्टेडियम होगा ठीक है यह लगबग आप देखेंगे 100 और यह कड़ यमिन में फैला होगा और अगर भारत में दुनिया के सबसे बड़े इस्टेडियम की बात करें किरिकित अहमदावाद आप देखते हैं जिसका नरेद मौधी इस्टेडियम कर दिया गया और दूसरा सबसे बड़ा श्टेडिय आपको देखने को मिलेगा तो यह आपको पॉइंट याद रख सकते हैं काफी बिवाद भी हुआ था जब नरेद मौधी श्टेडियम बदल की इसका नाम किया गया था कौन ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली भारत की पहली महला तेराग बनी है बताइए कौन ओल अगला कुशन है मारे समने कौन महला खिलाडी महला अंतराष्टी किरकिट में सबसे अधिकरन बनाने वाली खिलाडी बनी है कौन महला अंतराष्टी किरकिट में सबसे अधिकरन बनाने वाली खिलाडी बनी है कौन महला अंतराष्टी किरकिट में सबसे अधिकरन बनाने व यादर कि इसमें मैताली राज है, मैताली राज है इसमें, C option आपका बिलकुँ सही रहेगा, यह हमारी भारती एक लाड़ी है, पता है अगर हम लोग बात करें, तो मैताली ने इंग्लेंड की पूर कप्तां चालोंट एडवर्स को पीछे चुड़ा है, और 38 बरसी राज ने, तीसरे बंडे में भारती एफारी के 24 ओवर में एडवर्स की 10,273 के स्कोर को पीछा चुड़ दिया है, इस सूची में एंग्लेंड सूची सूची बेट से 7,849 रन के साथ तीसरे नमबर पर है, पहले नमबर पर मैताली राज है, अब आप कहेंगी कि भारत के बारे में कु हम आजाल होते हैं, और आपको मालू होना चाही कि हमारी राध्धानी नई दिल्ली है, और हमारे पिधार मंत्री मौदी हैं, इसमें कोई सकनी को नहीं चीन, और अभी राष्टपती रामनात कोविन सहाब है, उपर राष्टपती आपके पैंकिया नाइडू सहाब है, और कुसा बात देख्च, कौन है, ओम बिला सहाब है, और वरतमार में मुख नयदी एन भी रमना है, ठीक है, तो यह आप लोग याद रख सकते हैं, अपने पडोसियों की बात करें तो आप देखें, पाकिस्तान से हमारी सीमा लगती है, अफगानिस्तान से लगती है, चाइना अगला कुक्षन है, राष्टपती रामनाद कोविंद ने किसी गुआ का नया राजपाल नियुक्त किया है, सत्यदेव नारायन आर, पी एस सिरीधरन फिलले, फिलेब, मंगु भाई चगन भाई पटेल, राजेंद विस्वनात अरली का, और आपको बता दूं कि देखिए हम लोगों ने भी राष्टपती साहब का नाव भी लिया था, तो आप लोगों को ये भी मालू होना चाहिए, तो इसमें कौन होंगे, पी एस स्रीधरन फिललेब, ठीक है, इन्हें गुआ का राजपाल बनाए गया, और याद रखिए गुआ की बात करें, तो आपको मालू और ची कि इसे राज बनाए गया था, राज का गठन कब हुआ था, इसका 30 माई 1987 को, और इसकी राधानी आपको पढ़जी देखने को में लिएगा, यहाँ आप बिधान सवाय में 40 सीटे हैं, और राज सवा में 1 सीट है, लोग सवा में 2 सीटे हैं, पिर मोद सावन तभी य Fy 3E लॉंच किया है, बताइए, जापान, रोस, चाइना, अमेरिका, तो याद रखे, चाइना नहीं किया हुआ है, चीन होगा, सी ओप्सन बिल्कुछ सही होगा, देखे, अगर मौसम का पूर अनुमान लगाने में हम लोग सच्छम हो गया, या लगाया जा सकता है, या ल लोग मारे भी जाते हैं, उनकी संपत्ती खराब हो जाती है, तो उन सभी को अम लोग रोग सकते हैं, अंगला कुष्चन है, क्या कुष्चन पूच रहा है आपसे, राष्टपती रामनात कोमिंद ने किसी करनाटक का नया राजफाल नियुक्त किया है, करनाटक की बात अगर हम करनाटक के बारे में कुछ आपको बताना चाहें, तो आपको बता दूए एक नवंबर 1956 को इसे राजफ बनाया गया था, करनाटक को, इसकी राध्धानी की बात करें तो बैंगलोर आपको इसकी राध्धानी देखने को मिलेगा, और यहां के अभी अगर हम लोग म कुमबई यहां के मुख मंद्री है, यहां आपको विधाल सभा भी देखने को मिलेगी और विधान परिशद भी देखने को मिलेगी, विधाल सभा में यहां देखिए 25 सीटे हैं, और विधान परिशद में 75 सीटे हैं, राज्य सभा में 12 सीटे हैं, लोग सभा में 85 सीटे है ठीक है यह आप लोगों को याद रखना चाहिए अगला गुप्षाने कमारे संहें पिसित व्यक्तित दिलीब कुमार का नेधन हो गया है यानिकि इनकी डैथ हो चुकी है ये कौन थे आके कभी थे अभीनेता थे पत्कार थे अभिज्यानिक थे दिलीब कुमार को तो आप लोग जानते होंगे या नहीं जानते हैं तो यह आपके अभीनेता थे दिलीब कुमार को और इनका जर्म की अगर बात करें तो 11 दिसंबर 1922 को पाकिस्तान में हुआ था ठीक है 98 साल की उम्रों में इनकी डैथ हो चुकी है और इनका असली नाम था म मुहम्मद यूसोग खान ठीक है यह आप लोग याद रख सकते हैं कि चलिए आगे चलते हैं लोग कि फिती वर्स बिस्ट चॉकलेट दिवस कम मना जाता है यह तो आप लोगों को याद होगा यह थोड़ी आप लोग भूलेंगे बिस्ट चॉकलेट दिवस यह आपसन है 5 जुलाई बी कह रहा है 6 जुलाई और सी कह रहा है 7 जुलाई और 8 जुलाई तो याद रखी यह 7 जुलाई को मना जाता है विस्ट चॉकलेट डेट ठीव है चॉकलेट तो आप लोगों को भी पसंद होगी और आपको बता दूं कि यूरोब में सन 1550 में पहली बास साथ जुलाई को इस दिन को चॉकलेट डे मनाय गया था जिसके बाद दुनिया वर में कई देशों में मनाय जाने लगा और उस समय चॉकलेट जिसके चुट्रों देश्टों तक सीमें ठुगा करती थी और आज तक तो आज देखिए आज तो आपके पास भी पहुंच चुकी है हुआ हैं अगर पूरे विस्त की हम लोग बात करें कि पहली वार इत पूरे विस्त में कम बनाए गया तो साथ जुलाई को चोकले विस्त चोकलेट दिवस पहली बार साल 2009 में मनाए गया था पूरी दुनिया में को या कि बात हुआ यह तो ये भी आप लोग याद रखेगा चले आगे चले किस खेल से समधित पूर भार्थी एक लाड़ी किसाओ चंद दत का 95 वर्स की उम्र में डेथ हो चुकी है यानि कि इनकी मौत हो चुकी है होकी से जुड़े थे किर्केट से जुड़े थे केसाओ दत केसाओ चंद दत ठीक है और आपको बता दूँ कि दत आजादी के बाद भारत को 1948 में ओलम्पिक में मिली इतिहास जीत काहसा भी थे जहां टीम ने लंदन के वेमले स्टेडियम में हुए फाइनल ग्रेट बेटिन को चार जीरो से हर आया था और 1948 में ओलम्पिक से पहले दत ने 1947 में मेजर ध्याद चंद की नेतित में पूर्वी अफीका का दौरा भी किया था तो इन्हें आप लोग याद रख सकते हैं किस राजी के पूर मुकमंत्री रहे बीरभद्य सीन का 87 वर्ष की उम्मर में डेथ हो चुकी है इनकी मौत हो चुकी है इनका समद किस राजे से था हिमाचल पिदेश फच्चे मंगा या उड़ीसा या गुजराद तो इसमें आपको मालू होना चाहिए हिमाचल पिदेश के थे बीरभद्य सीन अच्छे मुकमंत्री थे अगर हिमाचल पिदेश के बारे में कुछ पॉइंट आपको बताए जाए तो हिमाचल पिदेश तो आप लोग भूमने की इच्छा भी रखते होंगे 25 जन्मरी 1925 25 जन्मरी 1971 में से राज जमनाए गया था सिंवलाइस कि राध भानिए और दूसरी राध भानिज की धर्म साणा है ठीक है और यहां के अभी अगर हम लोग यहां कि मुक मंत्री है उत्वा बधान संब्य इधक्ती नए के न थीच्छा मंत्री बने है कॉण बेक्ती के नए कैंद्री ने के तो आज याद रखी धर्मेंद पिधान बने हैं ठीक है कौन बने हैं धर्मेंद पिधान आपने देखा है कि मंत्री मंडल में फेर बदल हुआ था उसी समय की बात कर रहा हूं मैं अंगला कोशन है हमारे सामने भारती सेना ने किस अभीनेत्री के नाम पर अपनी एक फायरेंग रेंज का नाम रखा है भारती सेना ने किस अभीनेत्री के नाम पर अपनी एक फायरेंग रेंज का नाम रखा है सोनक्षी चना प्रेंका चोपड़ा विध्यावालन या फिर रभीना टनन बताई इसमें किसके नाम पर रखा है विध्यावालन के टिकेट सी ओप्षन आपका बिल्कुछ सही रहेगा अंगला कूशन है हमारे सामने अमेजन ने भारत की किस सहर में अपना पहला डिजीटल केंद इस्तावित किया है अमेजन की बात हो रही है अमेजन आप देखते हैं कि एक सोसल साइट से और जहां से एक तरह से आप लोग सौपिंग साइट है एक कॉमर्स कंपनी ठीक है वो ज से में इसका हेड़क्वाटर आपको देखने के मल जाएगा बैंगलोर सूरत कोलकाता या पूने कहां खोला गया है तो याद रखिए इसका सूरत में खोला गया है भी ओप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा इसमें अंगला गोश्चन है हमारे साबने किस देश ने अब तक सबसे उचा यानि कि किस दिसम्लाव 6 मीटर रेत का महल बनाया है पोलेंड नाइजेरिया डैनमार्क साउधी है तो याद रखिए इसमें डैनमार्क होगा क्या होग और आफ ने देखा हुगा कि कई इंडेक्स सुचकांक आते हैं तो उसमें आप देखते होंगे डैनमार्क टॉप तर रहता है डैनमार्क सबसे उपर रहता है इसकी राध्धानी कौपन हेगन है और यह उरोप का एक देश है उत्री उरोप का अंगला हमारा बासिल राजब और आपको बता दू कि पाक जिल नमरू हो या मननार की खाड़ू हो इस स्रीलंका वो भारत से अलग करती है तो यह आप लोग याद रख सकते हैं रखोगे या नहीं बड़ोसी है और आप देखते हैं कि हमारी सर्सकिती काफी जुड़ी हुई है किसने वर्स 2021 की इस क्रेफ्स नेशनल स्पेलिंग भी पिते हुईता जीती है इसमें आपका ये ओप्सन कह रहा है एमीना केंड जोरस जाइला आवंत गायडे रियाना एच मुसे चेत्रा एम थुमाला तो याद रखिए इसमें जाइला आवंत गायडे होंगे बस 2021 का इस क्रेफ्स नेशनल स्पेलिंग भी पिते हुई था इन्होंने तेहरानवेवा संस्कंड था और ये पहला पुरुसकार है जो पहली बार अफिकी मुल्क अमेरिकी लड़की है जाइला आवंत गायडे इन्होंने जीती हुई है टेक है चलिए आंगे चलते हैं हम लोग अंगला कुछन है किस अमिनेत्री ने दाप प्रेग नैंसी वाइवल नामक पुस्तक लाउंच की है बताईए फ्रेंग का चोपड़ा सिलफा सिट्टी रवीना ठंड करीना कपूर तो आप लोग क्या करोगे इसमें आप लोग करीना कपूर लगाओगे डी आप्सन आपका बिलकु सही है किस सहर में भारत का पहला क्रेप्टो गैमिंग गैमिक गायडन खोला है चंडिगर मंगलोर मंगलोर आगरा देहराद तो याद रखिए देहराद उन में खोला गया है ठीक है अंगला कुप्षे ने पिती परस यानि की हर साल विस्व जनसंख्या देवस कम मराने का यह उत्य से लोग जनसंख्या की पिती जागरू करे हैं समझ रहें और इसे 10 जुलाई 11 जुलाई 13 जुलाई या 15 जुलाई तो याद रखिए 11 जुलाई को मनाय जाता है कब 11 जुलाई को मनाय जाता है और बड़ती आबादी के बिती जागरू करना एक तरस इसका मुख ही उद्देश है और आप देखिए कि चाइना पहले नंबर पर है हमारा इस्थाथ दूसरे नंबर पर हम लोग और इस बार की थीम की बात करें तो कोविद-19 महामारी का पिजनन चमता पर परभाव इस बार की थीम रखी गई थी आप लोग याद रख सकते हैं रख्या सकते हैं रखना चाहिए हुझे लगता है बरना अगर कुश्चन्स पूच ले तो आप लोग कहेंगे कि कुश्चन्स मुझे मालू नहीं था 11 जुलाई 1989 को सहुप्त राष्ट आम सभा में सभा में बिस जनसंक्या देवस मनाने का फैसला लिया गया था और साल समय रहे आप लोग तो यह आप लोग रियाद रखें का सहुप्त राष्ट के बारे में कुछ बता देते हैं पॉइंटी आप लोग कहेंगे बताया नहीं है 24 अक्टूबर 1945 को इसकी इस्थाफना हुई थी और निवार्ग USA में इसका हेड़कोर्टर आपको देखने को बल जाएगा सहिवत राष्ट कर चलिए अंगल आगे चलते हैं किस सहर में भागत की पहले निजी तरलीकित प्राक्तिक गेस सुविधा सेयंत का उधगाटन और अंगावाद इंदोर नांगपुर एहंदावाद तो याद रखी इसमें नांगपुर होगा सी आपसन आपका बिल्कु सही रहेगा अंगला कुशन एक किस टीम ने 2021 की कोपा कोपा अमेरिका फोटोबॉल पितियोगी ता जीती हैं बताए किस देश की टीम ने वराजी अर्जिंटीना, ओलंबिया, विने जोईला तो याद रखी अर्जिंटीना ने जीती हैं बी आपसन आपका बिल्कु सही रहेगा अर्जिंटीना के बारे में अगर हम लोग बात करें तो आप सभी को मालू होना चाहिए अर्जिंटीना कहा है अर्जिंटीना, दच्छिड अमेरिका में देखेंगे आप लोग एक देश हैं और छेथपाल जनसंकिया की दिरिष्टी से अमेरिका का बिल्कु से बड़ा देश है और इसकी राजधानी की बात करें तो व्यूनस, आयर्स इसकी राजधानी है ठीक है तो यह आप लोग अबर किया हुआ है, मैप का सहरा लेकर, सभी देशों के बारे, महा साग्रों के बारे में, जो भी मैप का पहार डरता है, उसे पढ़ा हुआ है, तो मैप के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, वहां जाकर आप लोग देख लेजीगा, बहुती साधरन सब्दों म हम लोगों ने बात की हुई है, और पूरा मैप का सहरा लेकर पड़ा है, तो जब आप भूल भी नहीं सकते हैं, ठीक है, किस भारती मूल के खिलाड़ी ने विम लड़न 2020 में जूनियर एकल का किताब जीता है, बताए, कौन है समीर बनर जी, तौपिक खान, हरेंद जी टीम ने इरोब कब Workers. 2022 का किताब जीता है, किस टीम ने इरोब कब 2020 का कब जीता है, इंगलेंड, डन्मार्क, इटली, नीधीलेंड, तो याद रखी है आंगे हैं आपका किस देश के खिलाडी महमुद तुलला रियाध ने टेस्ट किर्किट से सन्ययास लिया है तो आपको मालूँ हूना च bunlar आप सभी जानते ही मंगलादेश हमारा पड़ोसी है और नाका इसकी राध्धानी है और एक बात और आपको बता दू कि याद होगा कि 1971 में हमारा पाकिस्तान का यूद होता है यानि कि भारत पाकिस्तान का उस्सरमारे देश की पिदान मंत्री थी इंद्रा गांदी और आपन कि दो टोपड़े हो गए थे और एक नहा देश्ट बना था बंगलादेश ठीक है और आपने देखा होगा कि सबसे जाना सीमा हमारी बंगलादेश से ही लगती है और एक बाद तेपोरा को तीनों तीन तरफ से गह रहे हुए बंगलादेश चली अगला कुश्चन तितिवस अंतराष्टिय मलाला दिवस कम मनाया जाता है मलाला दिवस कम मनाया जाता है 10 जुलाई 11 जुलाई 12 जुलाई या 13 जुलाई तो याद रखे 12 जुलाई को यह मनाया जाता है कब 12 जुलाई को और आपको बता दू कि महलाओ को कि संगर्स की पेड़ा देने के लिए इस देवस को मनाया जाता है और मलाला डे, सबसे कम उम्मे में नोबल पुरस्टार हासिल करने वाली मलाला यूसव जई के बहतरीन काम के लिए उनके सम्मान में ये दिन मनाया जाता है और इस दिन 16 साल की पाकिस्तान की मूल की मलाला यूसव जई ने सहीवत राष्ट में लड़कियों की सिक्षा के लिए पर अपना मस्यूर भासर दिया था उसी उनीक याद में एक तरसी मनाया जाता है चलिए आंगे चलते हैं किस खेल से सम्माद पूर भारती एक लाड़ी येसपाल सर्मा कच्छ्यासट वर्स की उम्र में नेधन हो गया यारी कि मौत हो चुकी यह कि किर्केट से जुड़े थी या हौकी से जुड़े थी या फुटबॉल से जुड़े थी या बॉलीवोर्ड बताईए तो याद रखिए किर्केट से जुड़े हुए थी किस से किर्केट से और 11 गस्तों पंजाब के लुधियाना में जन्वे थी येसपाल साथ तो यह आफ लोग जरूर याद रख सकते हैं रख क्या सकते हैं रखना चाहिए मुझे लगता है कि किस राजी की सरठार है आस्था और संस्किती के सरक्षण ही तु नया विभाग सेजित करने की घोषना की हुई है बताईए इसमें कौन लगाओगे असम गुजरात असम उत्राचन राजिस्थान तो याद रखिए असम लगाओगे पहले ही आप लोगों को बता दिया था मैं और असम के बारे म राधूं यहाँ के मुकमंत्री अभी बईत्मार में हैमंत 20ब्सवा सर्मा है करो बिदान समय में यह कंने एक सो चपीछ सीथे देखने को भी राजत समय में साक सीथ हैं लोग समय या 15 करतें सकते हैं याद क्या रख सकते हैं रखिए याद रखिए रखना पड़ेगा किसे जून 2021 के लिए ICC फुरुस फिलियर ऑफ दा मन्थ अवर्ड मिला है बताईए जूनी की बात हो रही है निकोलस पूरन वेस्ट इंडीज के हैं दिमुत करुणा रतने स्री लंका के हैं और डेवोन कॉन वे नियूजिलेंड व्लासित खान अफगानिस्तान तो याद रखिए इसमें डेवोन कौन भी होंगे नियूजिलेंड के हैं कहांगे नियूजिलेंड के हैं इन्हें ICC पुरुस फिलियर ऑफ दा मन्थ अवर्ड मिला है जून में और आप सभी को बालूगा नियूजिलें इसका मुख्याल है आपको देखने को मिल जाएगा चलिए खेर आंगे बढ़ते हम लोग बढ़े अब पुरुस की बात हो गई तो महिलाओं की भी बात होनी चे किसे जून 2021 के लिए ICT महिला पे लिए रॉब्दा मंत अवर्ड मिला है इसमें सौफी एकले स्टॉन इंगले इंगलेंड की है ठीक है इन्हें मिला है यह ऑप्सन बिल्कु सही रहेगा आपका इस औरो में इंगलेंड आप लोक्स रहे हैं या नहीं लंदन इसकी राज़नी है चलते हैं आगे चले हैं हम लोग कि रुके रुकने में कोई फायदा नहीं है इसलिए बोलना है चलते हैं अंगला कुछा ने कौन बेक्ती नेपाल के नई पिधार मंतरी बने नेपाल तो आप जानते हैं हमारा पड़ोसी है नेपाल और हमारे सांसके तेक संबंद काफी मिल इजोलते हैं कभी कहते हैं कि नेपाल से सीता मह्यां का जोड़ा हो रहा है बुद्धधभगोन का जोड़ाऊ रहा है शर्माघूर डे दे वब और याद रखिए सेर बहाधूर दे वबुव आवंगे और नेपाल के बारे में बात करेंए तो आप सभी कमाल होगा ।क्षा इसकी रात धानी और हिंदू सबसे ज्यादा पाए जाते हैं फिर उसके बाद ब्द्र आपको देखने को मिलें इस्लाम देखने को मिलेंगी कि रात इसाई देखने को मिलेंगे, टेक है, तो यह आप लोग याग रख सकते हैं, चलिए आंगे बढ़ते हैं, हुई घोष्णा की मताविक किस देश को बर्स 2026 का बर्स 2026 का बिस बैडमिंटन चेंपियंजिप की मेजबानी मिली है भारत चाइना जापान रोस तो याद रखे इसमें जापान आपको बाब करिए बहारत आपको याद रखना चाएए कि यह जापान तो हम बहुत याद रख रहे हैं और याद रखे इसका चीन को आपने देखा होगा 2023 की मेजबानी में ली हुई है तो यह आप लो याद रख सकते हैं चलिए आगे औरते हैं लोग अंगला कुलिशन है हमारे सामने भालत होगा इसमें ठीक है हुई गोष्णा के मताविक किस देश को वर्स 2023 के भीडवलु एब सुधीर कपकी मेजवानी मिल्ए है सुधीर कपकी मा Gill बताईये किसे मिले वह रोस रोस चाइना चीन नीदरलैnd और आउस्ट्लिया तो याद रहे हैं रोस को मिली हैं किसे मिले हैं रोस मिले क्यानी कि तर इसे पाफी चाहिता हूं बड़ी गलतिया हो रही है किस लिए हो रही है रोज चाइना नीटरलेंड और तो इसमें चाइना को मिली हुई है किसे चाइना को मिली हुई है और वही गोष्णा के रुसार वर्ष 2026 के लिए बीडवलू एब विस्ट चैंबियन से की मिरवारी भारत को मिली इसके साथ ही चीन को बीडवलू एब सुंदरी रमन कप फाइनल 2023 की मिलवारी मिली है ठीक है यह आप लोग याद रख सकते हैं कभी कभी एक साथ दो काम करो त तो क्या लगता है बताई आप अपना एक्सफीरेस बताईए आंगे चलते हैं कौन ओलम्पिक में जिमनास्टिक के जच चुने जाने वाले पहली भारतिये मने हैं कि मोहसेन खान असुक दिवाकर रंजत देशाई दीपक कावरा तो याद रखिए दीपक कावरा होंगे इसमें कि दीपक कावरा होंगे चलिए आगे उड़ते हैं लोग अंगला कुश्या है है हमारे सामने एंटीपीसी कोकिस राज में भारत का सबसे बड़ा सोलर पार्ग इस्थापित करने की मनजूरी मिली है करनाटक राजिस्थान गुजरात उड़ीसा तो याद रखिए गुजरात होगा इसमें क्या होगा गुजरात होगा आपका गुजरात में मिली है इस थी मनजूरी अगर एंटीपीसी के बारे में बात करें तो आप सभी को बता दूं 1975 में इसकी इस्थापना हुई थी ठीक है नेशनल थर्म थर्मल पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड इसका नाम है पूरा और इसका हेटकोरटर आपको न्यू दिल्ली में देखने कुमिल जाएगा और वहीं अगर हम गुजरात की बात करें तो इसकी राध्धानी गांदी नगर है आपने देखा हुगा पिधान मंत्री और ग्रह मं सभा में 182 सीटे हैं राज्य सभा में 11 सीटे हैं लोग सभा में 26 सीटे हैं याद रखेगा चले आगे चलते हैं हम लोग चले अंगला कुक्षन है पिती वर्स विस्त यूगा कोसल दिवस कब मनाय जाता है 13 जुलाई 15 जुलाई 16 जुलाई या 18 जुलाई 15 जुलाई तो याद रखें 15 जुलाई को विस्त यूबा कोसल दिवस का मनाय जाता है 15 जुलाई को यह आप लोग विस्त इस तोर पर दिहार रखिएगा और इसे मनाने कि अगर उत्देश की बात करें तो एक तरह सी देखिए यही इसका उत्देश है कि यूबाओं की तरह से योजनाएं लाई जाएं उन्हें आंगे बढ़ाया जिसे रोजिगार उन्हें उपलब्द हो सके और सायुक्त राष्ट की महासाफा ने 2014 में हर साल 15 जुलाई को बिस युवा दिवस कौसल दिवस मनाने की थैसला लिया था यह आप लोग जरूर याद रखेगा और इस बा सेहर में भारत का पहला Green ATM खुला है किस सेहर में भारत का पहला Green ATM खुला आगरा जोच्व घुरूग्राम सिमला तो याद रखे गुरूग्राम क्या हो गा गुरूग्राम होगा पहला Green ATM 컬러 पातहुरें गुरूकी pilot में पहला घ्रीजुटे के जल्षिस अगल सकते हैं हार जिस पैसाओं की जगह निकलेगा हर्याना की बारे मैं बात करेंग आप सभी को मालू होन ची हर्याना हमारा राज है और एक नवंबर 1966 को इसे राज बनाए गया था हम सभी को मालू होगा चंडीगर इसकी राध्धानी है मनुहरलाल खटर यहां की नेता है क्या मुकमंत्री है नब्य सीटे आपको विधान सभा में देखेंगी राज सभा में पांस सीटे देखने को मिलेगी तो यह कहान ही है आपकी हर्याणा की अगला कुछ ने केंदर सरकार ने केंदरी करमचारियों का महेंगाई भत्ता 10-17% से बढ़ा कर कितना कर दिया गया है 23% 28% या 30% या 33% तो याद रखिए 28% कर दिया कितना 28% कर दिया है केंदर सरकार ने और आपको उतादू कि अन्सरकार ने मार्च 2020 में महेंगाई भत्ते और महेंगाई राहात को 17% से बढ़ा कर 21% करने का एलान किया था लेकिन COVID-19 महामारी के विजए से अतरिक चार पिष्दी महेंगाई भत्ते को रोग दिया गया था यह रोग जून 2021 तक के लिए लागू कर दी गई थी अब सरकार ने करमचारों को रहात देते हुए यह रोग हटा दिये ठीक है अंगला कुष्ट ने किस राज की सरकार ने इलेक्टोनिक वाहन वाइक टेक्सी योजना लॉंच की है किस राज सरकार ने इलेक्टोनिक वाइक टेक्सी योजना शुरू की है मत्रदेश करनाटक राजिस्थान विहार तो याद रखी करनाटक ने की हुई है किसमें करनाट प्रकने की हुई है अगला कुछ यह मारे सेमने देखे एलेक्टोनिक गाड़ी में कोई परोबलम नहीं लिकिन इसमें कुछ परोबलम में हैं चार्जिंग की सबसे बड़ी परोबलम मानी जा रहे हैं बरना बड़ी सस्ति हो आप देखें अच्छा कार्मन भी हम लोग खाड़ी देश बन गया है वहरीन यूवेई कोवेद और आपका ओमान तो याद रखी यूवेई होगा इसमें क्या होगा यूवेई होगा खाड़ी देश जहां से हम लोग तेल आयात करते हैं सेवत तरव अमिराद की बात हो रही है अबुधा भी इसकी केपीटल है ठीक है पाकिस्तान के तो याद रखी बंगलाद एपकिस्तान के थे और आप सभी जानते हैं कि हमारा पड़ोसी है और आप लोगों को एक और बात बताओं अंगला कोश्टन है हमारे साबने हुई गोश्टना के अनुसार किस सहर में भारत की पहली पोड टैक्सी लगे चलेगी जैपर नुवेडा सूरत बोपाल तो याद रखे नुवेडा में चलेगी है कहां चलेगी नुवेडा नुवेडा एयरपोर्ट से फिल्मी सिटी के किलोमीडर है इसकी उपयोगता बढ़ाने के लिए इडा के सेक्टरों में भी इसका प्रक ले जाने की सुरुवाद डीपी आर ने किया है चलिए खैर आवने बढ़ते हैं पिती वश, अंतराष्टी, नयाय देवस कं मनाया जाता है आप देखते हैं कि हमारे Mysमें कहने के लिए सब के लिए कानून बरावरा लेकिन किस तरह से भेदवाव किया जाता है आप सभी जानते हैं सबके साथ नियाय हो भी नहीं नहीं बाता हैं दिष्व अंताराष्टी नियाय तिवस की बात होगी है 13 July 1710 जुलाई विजात रुके इसात्त्र जुलाई को मनाया जाता है एक जोट होकर समझोता किया था इसे रॉम इस्टिट्यूट भी कहते हैं आप लोग के चलिए आगे बड़े चले अंगे अंगला कुष्टिन है हमादे सामने इस सिद्व्यक्तित दानिस सिद्धिकी का नेधन हो गया है वह कौन थे पत्तकार थे गयक थे अभी नेता थे चितकार थे तो याद रखिए वो पत्तकार थे कौन थे पत्तकार थे ए ओप्सन आपका बिल्कु सही है दानिस सिद्धिकी अ अफगानिस्तान में रोटर्स की फोटो उपत्कार दाने सिद्धिकी की अथिया कर दी गई थी वदादिन की दाने सिद्धिकी अफगानिस्तान में वजुद हालत को कवर करने के लिए पिछले कुछ दिनों से वहां डटे हुए थे पुलिजर पुरुसकार भी जी चुके थे ठीक है अफगानिस्तान में की हत्या कर दी गई थी ठीक है चलिए आगे चलते हुए गोशना के अनुसार किस सहर में भारत का पहला राश्टी ये डॉल्फिन अनुसंधान के अंद बनेगा राची पटना देहरादून ग्वालियर बदाई तो याद रखे इसमें पटना में बनेगा पटना में आपका राश्टिय डॉल्फिन अनुसंधान के अंद बनेगा अंगला कुश्य नहीं है वाले साब में पितिवस नेलसन मंडेला अंतराश्टी दिवस कम मनाय जाता है नेलसन मंडेला अंतराश्टी दिवस की बात हो रही है 18 जुलाई 1908 में इनका जिनम हुआ था 5 देसंबर 2013 में इनकी डेथ हो गई थी नोवल पीस पुरुसकार भी इने मिला था सांती का अंगला कुश्य नहीं मारे साब ने जम्मू कस्मीर हाइगोट का नाम बदल कर क्या रखा गया है कस्मीर और लद्दक हाइगोट या देखे एक बात और आपको बता दू क्योंकि जम्मू कस्मीर को दो भागों में आठ दिया गया जम्मू कस्मीर और लग्दाग को आपको मालू होना चाहिए कि यहां एक कैंद सासीत के देश सें दोनों लेकिन लग्दाग में आपकी कोई विधान सभा नहीं होगी लेकिन में दिल्ली की तरह एक तरह से आपकी विधान सभावी देखने को आखो मिलेगी अंगला कुक्षिन हमारे सामने कांस फिल्म फेस्टिवल 2021 में किसे सरफसेष्ट फिल्म का पुरुसकार मिला है इसमें करा है मंडिला ऑक्सीजन टाइटेन यास यसडे तो यादर की टाइट इनको मिला हुआ है कांस फिल्म फेस्टिवल 2021 का फिरुसकार कि यह आप लोग इसके निर्देशक की बात करें तो जूलिया डुकोनो इसके कौन थे निर्देशक थे फिल्म के ठीक है चलिए आंगे बढ़ते हम लोग अंगला कुक्षिन है हमारे सामने कौन भारतिय मोल की म बनी है इसमें अरोही खन्ना बरसा माथूर लीती का मैथ्यू सीमा नंदा तो याद रखिए सीमा नंदा होगी एक बात और आपको पता देता हूं कि देखिए एक दिन ऐसा आएगा कि दुनिया भर में हमारे देश के जो मूल निबासी है यह भारतिय मूल के लोग राज कर रहे होगी क्योंकि आप देखिए अमेरिका की उपराश्टपती बन चुकी है कमला हैरेस तो डी आप्सन आप लोग बिल्कुल लगाएगे अंगला कुछा ने कि सरकार ने मुकमंत्री किसान मित उर्जया योजना की सुरुवाद की हुई है पंजाब सरकार ने राजिस्थ सबसे पहले तो आप लोगों से यहीं पूछ ले तो याद रखिए इसकी राजदानिय जैपुर और यहां आप लोगों को बिधाल सभा में 200 सीटे देखने को मिल जाएगी राज सभा में 10 सीटे लोग सभा में 25 सीटे और असोग गहलूत यहां की मुकमंत्री साहब है ठीक ह अंगला कुक्षर है पिती वर्ड्स अंतराश््टी सत्रज दिवस का मनाया जाता है अंतराश्टी सत्रज यह दिवस की बात हो रही है इसमें पहला ओप्सन आपकी सामने हैं 20 जुलाई 21 जुलाई या 17 जुलाई या 18 जुलाई तो आप लोग बताई तो याद रखे 20 जुलाई को मनाया जाता है यह ओप्सन आपका बिलको सही इसका रहेगा क्या रहेगा विल्कु सही रहेगा और देखिए से अगर हम लोग बताए तो 24 जूलाई 1924 को अंतराश्टी सत्रंज संग ने इसकी घोशना की थी इस्ताफना की थी और 20 जूलाई को यूनेस को द्वारा अंतराश्टी सत्रंज दिवस रूम में मनाने कर सुझाओ दिया गया और 1966 से हर साल 20 जुलाई को अंतराष्टी सत्रंज दिवस मनाया जाता है तो यहां दो संगटनों का उल्लेग भी हुआ है तो उनके बारे में पता देते हैं एक तो आप देखिए सत्रंज के बारे में इंटरनेशनल दा इंटरनेशनल चेस्ट फेडरेशन की बारे में तो 20 जुलाई 1924 को स्थाफना होई थी पैरिस फ्रांस में और स्विजलेंड में लुसाने स्विजलेंड में इसका हेड़कॉर्टर देखने को मिलेगा एक बात आई है यूनेस्को की तो इसके बारे में आग इस पूर्प गोलपी कीपर को मरने के बाद यानिकी मर्डोप्रांत मोहन बगान रतन सम्मान दिया गया है चुन्नी गोस्वामी मनी तुम्भी सिंग सिवाजी बनर जी रंजी सिंग बता जी किसे दिया गया है कुछ बता पाओगे तो यह थे सिवाजी बनर जी ठीक है सिवाजी बनर जी को सिवाजी बनर जी को दिया गया है कि चल लिए आंगे चलते हम लोग को कि अगरला कुशन है कौन व्यक्ति हाल में ही से कंपनी की नई परभंद निदेशक बने हैं से ल कंपनी के बारे में आप लोग सुने हो या नहीं सुने हो कि और नहीं सुने हो तब मुझे इस बता नपड़ेगा बता देता हूँ देखने को मिलेगी M साइनाथ सी विजय कुमार और के के वीनु गुपाल जेपी देशाइड तो याद रखी सी विजय कुमार होंगे इसमें ठीक है और SEL के बारे में बात करें तो आप सभी जाते हैं कि ए आपकी एक कंपनी है SEL कंपनी सुने हो क्यों कि हिन्दुस्तान कंप प्रस लिमिडेड समय कि इसकी सथापना की बात करें तो 11गस 1976 को इसकी इसताप खी दी लिमिड्प चलिए आगे वढ़ते हैं लोग हिर सिंक कौन बिलोग्चेन तक्नीक का उपयोग कर सेख्षिक दस्ताविज जारी करने वाला भारत का पहला राज बनाएं। राजिस्थान पंजाब या मनीपूर या महाराष्ट तो याद रखे इसमें महाराष्ट होगा। क्या होगा। महाराष्ट आपका पिलकुल सही ऑप्सन होगा इसमें बिलोग्चेन तक्नीक। और महाराष्ट राज जी का उसल विकास बोर्ड ने चात्रों को बिलोग्चेन आधारित प्रमाण पत्त जारी करने का नेड़र लिया है। और आपको बता दू कि महराश्ट भारत का पहला राज होगा जो बिलोकचेन तक्निक का उपयोग कर सैक्षिक दस्ताविज जारी करेगा और इसका मुझत देश है कि विविन सैक्षिक और सैक्षिक और अनस अंस्तानों में दस्ताविजो की जाल साजी से बचा जा सके, रोका मनाये गया था, और एक मही को आपको मालू होन अची कि महराष्ट दे भी मनायते हैं, यहाँ आपको बिधान सवा में 28 सीटे ने देखने का बिधान परिशत भी यह है, तो 78 सीटे बिधान परिशत में हैं, राज्य सवा में 19 सीटे हैं, लोक सवा में 48 सीटे हैं, और उधा केरल उत्तरपिदेश या तमिलांड तो याद रखें उत्तरपिदेश होगा क्या होगा उत्तरपिदेश होगा आपका C option आपका बिलकु सही रहेगा भारत की सबसे वड़ी तेल कंपनी है ना इंडियन वाइल कॉपरेशन इसके दुवारा एक तरह से भविस में स्वक्छूर्जा बड़ती की मांग को पूरा करने के लिए मत्रा में रिफाइनरी में भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन सायंत इस्थावित किया गया है ठीक है और इसके बारे में अगर इंडियन वाइ है विराष्टर संस्थान बनाने का फैसला किया है कैन सरका ने किस सेहर में भारत का पहला भारती विराष्टर संस्थान बनाने का पैसला किया जच्चर नोरड़ा सिमला अगर्भ तो याद रखें नोड़ा एफोकरिया बांए कि किस संस्थाने है agarई ऑकशिए çocean Banks हम बताईए, IIT रोपड, IIT कालपूर, IIT मदरास, IIT रुड़की, तो कौन होगा, IIT रोपड होगा इसमें, एक option आपका बिल्को सही रहेगा, कुरोना महामारी में आप लोगोंने देखा है कि ओक्सिजन की क्या किलत थी, लोग तरफ तरफ के माना हैं थे, ठीक है, तो IIT रोपड संस्थान ने ऐसी डिवाइस विक्तित की है, जो ऑक्सिजन सलेंडर से ऑक्सिजन को बरबाद होने से बचाएगी, और इस डिवाइस का नाम एमलेक्स होगा, आपको बता दीं कि इस संस्थान के बायो मेडिकल इंजिनिरिंग विभाग की PSD चात्रों, जिसमें मोहित कुमार, रविंदन कुबार, अमन पिरीचंद, इन्होंने बायो मेडिकल इंजिनिरिंग विभाग के असिस्टेंट, प्रोकेसर डॉक्टर आसी साहिनी की दिशानेदेश से इविक्सित किया है, तो यह आप लोग याद रख सकते हैं, अंगला कुश्टेन हमारे सामने, कौर बेक्ती पेरू के नई राश्टपती बने हैं, पेरू के, एलन गार्चिया, मैसीडीज, टेरो, पेडरो काश्टिलो, अरविट, टोड जोसिंडा, तो याद रहे पेडरो काश्टिलो होगे इसमें, पेरू, आप सुनएं हैं पेरू के बारे में, एक देश हैं पेरू, दच्छड़ी अफी, अमेरिका महादीब में इस देत हैं, दच्छड़ी अमेरिका महादीब में, ठीक हैं, ली माइस की, ली माइस की राध्धानी है, कैपिटल है, किस देश को वर्ष 2032 के उलम्पिक ये लों की मेजबानी मिली है, बताओ, इतना लंबा पूश लेता है, 2032 का पूश रहा है, बताई, नाइजेरिया, उस्टेलिया, सिंगापूर, अमेरिका, तो याद रखिए उस्टेलिया को मिली हुई है, किसे उस्टेलिया को मिली हुई है, बेजबानी, और इसने पहले आपको बताओं कि मेलबर में भी 1956 में और सेडिनी में साल 2000 में उलम्पिक खेल आयोजर हो चुका है, एक ठीक है, और अच्टिलिया, आप सभी घुमालोगा, और अच्टिलिया, महादीप के बारे में सुने हो, कि नहीं सुने हो, इसकी राध्धानी केनवरा है, और अच्टिलिया की, ठीक है, सबसे बढ़ा आज नगर आप लोगने सुना होगा, सेडिनी, इंटरनेशनल उलम कमेटी तो इसकी इसकी स्थापना 23 जून 1894 में हुई थी लुसाने स्विजलेंड में इसका हेड़कौर्टर देखने को मिलेगा इसका हेड़कौर्टर MPPSC में कई बार पूछ लिया एक बार अभी पूंचा गया था लाफ टाइम कौन हैती के नए पिधार मंत्री बने है कौन हैती के नए पिधार मंत्री बने है यह ओप्सन करा है एरियल हेंरी डेविट फेरे टॉम एजजी एलो एनो डोनाल्ड तो याद रखे एरियल हेंरी होंग इसमें और हैती के बार हैती सुने है करीब आई करीबी आई देश है यह इसकी राध्धानी पोर्ट वो फ्रेंस है अगला कुक्षन देखते हैं अब लोग किस सहर में दुनिया के पहला 3D फ्रेंटेट स्टील पैदल या थ्री फुल खोला है निवार्प में मैंचेस्टर में लिवर्पुल में एम्स्टरडम में तो याद रखिए यह कहा होगा है हमारे सामने हैं हर साल या निकी पिती वस्ट मस्तिस्क दिमाग और जानते हैं मस्तिस्त के दिबस कम मनाया जाता है है चैनल 29 जोलाई 21 जोलाई 22 जोलाई 23 जोलाई बताई इसके बारे में कुछ है तो याद रखे 22 उलाई को मनाते हैं कर मनाते हैं 22 उलाई को और इसते बारे में अगर कुछ और आपको जानकारे दो तो दिमागी सिहत के पिती लोग जागरूग रहें योगा मेउगा करते रहें दोड़ मोड़ करते रहें तनाव भनी जिन्दगी से दूर रहें इनी बातों को द्यार में रखते हुए से मनाया जाता है कि लोग जागरूप रहें समझ रहें यह भी आप लोग याद रखा करिएगा थोड़ा बहुत राष्टी यह मस्तिष के दिवस सुने हो 22 जुलाई को मनाया जाता है कम मनाया जाता है इस बार की थीम की बात करें तो इस टॉप मल्टीपल इसके लिए रोसिस इस बार की थीम रखे गई थी ठीक है यह आप लोग याद रखेएगा चलिए आगे बढ़ते हैं अप लोग फिती वर्स पूरे भारत में राष्टी यह पिसारन दिवस की बात हो रही है 20 जुलाई 23 जुलाई 21 जुलाई या फिर आपको बताऊ 25 जुलाई बताईए कम मनाया जाता है तो 23 जुलाई को यह मनाया जाता है तो 23 जुलाई को मनाया जाता है राष्टी यह पिसारन दिवस की बात हो रही है कम मनाते हैं जुलाई को किसी मनाते हैं दुनिया फर में ठीक है और 1927 में इस दिन बॉम्बे स्टेशन से पहला रेडियो पिसारन किया गया था और तब इस दिश्टेशन का स्वामित एक निजी कंपनी के पास था जिसका नाम था इंडियन व्रोड कास्टिंग कंपनी एक अप्राल 1930 को सरकार ने फिसारन को आपने नियंतन में लिकी और इसका नाम बनकर इंडियेन स्टेट ब्लोड कास्टिंग सर्विस रग दिया गया था बादसमें आठ जून 1936 इसका नाम बदल कर ओल इंडियो कर दिया गया था और औल इंडिया को 1907 के वास्ते आगासवाणी से आप लोग चाने लगे थे भारत में 23 भासाओं के लगवग 489 ओल इंडिया रेल्वी रेडियो इस्टेशन लगवग 89 चेतरी भासाओं में अपने कारकरम जारी करता है और इसका आदर्स बात के बहुजल हिताएं बहुजल सुखाएं ठीक है चलिए आगे चलती हम लोग किसे एक आई एफ एफ पुरुस फोटोवालर आप दा इयर 2020-21 मिला है सुनील चेतरी सुख्दरता पाल संदेश जिंगन उधनता सींग तो याद रखे इसमें संदेश जेगन होगी ठीक है अंगला कुशन है वाले समय किसे आई आई एफ महला आई आई मखरी ए आई एफ महला फुटोवालर आप दा इयर 2021-21 पुरुसकार मिला है अधिधी चोहान बालाद देवी असल लाता देवी रसमेता मालिव तो याद रखे बाला देवी होगी इसमें कौनों भी बाला देवी आल इंडिया फुटोवाल फेडरेशन इसका पूरा नाम है 1948 में एक तरह से इसका 30 जून 1937 में इसकी स्थापना हुई थी इसका हैड़ क्वाटर आप न्यू दिल्ली में देखने को मिल जाएगा तो देखके आई गेगा भारत की सबसे उम्मत दरा अम्मा का कितने वर्स की उम्मर में हो चुकी इनकी मोत हो चुकी 105 107 109 111 तो 107 वर्स में चात्रा उम्मदरा चात्रा आप समझ रहे हैं पढ़ने की कोई उम्मर ही नहीं होती है और भागी रती, अम्मा वकैरल में 105 साल की उम्ल में साच्च्षा यानि की परेक्षा उत्तीन करने वाली पहली महिडा बनी थी अर अम्मा वकैरल के टो जार उन्नीस में राज दौरा संचलिक गईरल राज année साज्च्चर भी उत्तीन करके सबसे उम्व दराज छात्रा बनने का इत्यास भी रचा था कहां केरल हमें और आपको मालू होगा कि केरल एक साथचर्टा के मामले में देख लिजे महलाओं किस्तिती के मामले में देख लिजे का कि अच्छा राज मारा जाता है और किरल के बारे में कुछ और पॉइंट आपको अगर पताये जाए तो 1 नमबर 1956 को इसे राज मनाये गया था इसकी राध्धानी तिरुवन पुरम देखने को मिलेगी और यहां कि अभी अगर मुकमंत्री की बात करें तो पिन्हार, राई, विजै, निया के मुकमंत्री है, विधान सबा में 140 सीटे हो, राज सबा में 9 सीटे है, और लोग सबा में यहां 20 सीटे देखने को बलेगी, ठीक है? तितीवस पूरे भारत में कारगिल, विजै दिवस कम मनाया जाता है? कारगेल विजय दिवस कम मनाते हैं यह आपको बताना है और फहला इसमें 26 जुलाई 23 जुलाई 25 जुलाई या 27 जुलाई तो याद रखिए 26 जुलाई को यह मनाया जाता है 26 जुलाई को क्या करते हैं इसे मनाते हैं हम लोग और इसे देखिए एक तरह से आपने सभी कारगेल विजय दिवस के रूम में बनाते हैं आपको बता दें कि 1999 में जो कारगेल सेक्टर में पाकिस्तानी के उसे फेटिया हुए थे ना उसके बाद आपने देखा है भारती सिना द्वारा ओपरेशन विजय चलाया गया था तो उ प्राधी खिल सम्मार में किसे बर्स 2019 के लिए तरफसिष्ट दिव्यांग खिलाडी का पुरुसकार मिला है नरेंद रनवीर वनी फेस प्रभू प्रमोत भगत सेख सेखर नायग प्रमोत भगत सी आप्शन बिलकु सेग रहेगा किस देश के खिलाडी यांग कियान ने टोके उलम्पिक का पहला स्वड़ पदक जीता है चीन सिंगाबो रूस ताइवाण चीन किसने जीता है चीन ने जीता है चीन ने क्या किया है यांग कियान ने टोके उलम्पिक का पहला स्वड़ पदक जीता था ठीक है कौन भारती कारोबारी अबू धावी के सर्वुच कारोबारी बोड के उपाध्यक्च बने है फारू काहमत यूसोप अली अनवर अली लियाकत अली तो यादर की यूसोप अली बने है इसके B option आपका बिल्कु सही रहेगा अंगला कुशन है किस राजी की सरकार ने है सिक्षा के चित्म में आपदा प्रबंधन को आनिवार विसे बनाने की गोष्णा की हुई है उडिसा में अहल है असम बिहार तो आप सभी जानते हैं उडिसा इससे जानदब आपदा से प्रभाविद रहता तो आप उडिसा ने किया है उडिसा के बारे में अगर आप से बात की जाए तो आप सभी कुमाल होने चाहिए उडिसा को 26 जन्वरी 1950 को राज बनाय गया था इसकी राजधानी वबने सोर देखने को मिलेगी नवीन पटनाय के हां के मुखमंत्री है 147 सीटें 147 सीटें विधान सभा में देखने को मिलेगी राज सभा में आपको 10 सीटें देखने को मिलेगी लोग सभा में यहां 20 सीटें देखने को मिलेगी ठीक तो यह आप दो याद रख सकते है भारत भर में यानि की पूरे भारत में पीदी वस किस तारीको CRPF का इस्थापना देवस मनाया जाता है CRPF की बात हो रही है और आपके सामने 23 जुलाई है 26 जुलाई है और 27 जुलाई है 29 जुलाई है तो बताईए तो यादर कीस में कब कितना होगा 27 जुलाई होगा ठीक है आपको बता दें देखिए जो आपका Central पुलिस पोर्स है इसकी स्थापना 27 जुलाई 1949 में हुई थी ठीक है 1949 में और इसी तरह से एक तरह से आपके सकते हैं कि इसकी स्थापना दिवस को हम लोग आपका Central यानि की CRPF की स्थापना दिवस के रूम में मनाते हैं ठीक है इसका हेड़को आपको नई दिल्ली में देखने को मिलेगा यह भी आप लोग याद रखिएगा अंगला कुशन है मारे सामने किस राज में इस्थित रमप्पा मंदिर को यूनेस को ने विस से धरुवर में सामिल किया है रमप्पा मंदिर की बात हो रही है विस यूनेस को कि साइट में एक तरह से इनने सामिल किया है कहां का है मंदिर उत्राखन, तमिलानु, तेलंगाना, उडिशा, तो याद रखिए तेलंगाना का है, कहा है, तेलंगाना का है, रमप्पा मंदिर, तेलंगाना की काक्तिये रुद्धेस और रमप्पा मंदिर कोई उनेस को विश्चे धरोहर में सामिल किया गया, और बता दें कि बारंगल में इसलिए वह सी मंदिर का एकलोता इसा मंदिर का इसके सिल्व कार्भा के नाम पर उचा गया हैं facti Abans कि राजा ने इस मंदिर का निरौार 33 सतापदी में कर्वाय था रमाप्पा मंदिर का यह प्लोग याद रखी कि दी कि यह भी आप से कुश्चन्स कई बार पूछ लेता है इसलिए जरूरी रहता है उन्तालीस बाइस तल है यह समझ रहें भारक का कि उन्तालीस बाइस तल बन चुका है और हम अप्पा मंदे चलिए आंगे बढ़ते हैं हम लोग फिरहाद अगर तेलंग आना की बारे में कुछ बता देता हूं आप सभी कुमाल होगा कि दो जून 2014 में इसे रांधिपते से अलग करकी राद एक रज बनाए गया था हैदराब यहां विदान सभादी भी देखने को मिलेगी और विदान परिशाद भी देखने को मिलेगी तो विदान परिशाद में 40 सीटे हैं विदान सभा में 111 सीटे हैं राज सभा में 7 सीटे हैं लोग सभा में आपको 17 सीटे देखने को मिलेगी ठीक है कौन ड्रिंक ड्रिंक फ्रॉम टैप प्रोजेक्ट सुरू करने बाला भारत का पहला स्थेहर बना है जलगाओ महाराष्ट पुरी उडिशा और बुनी राजिस्थान गांधी नगर गुजराद तो याद रखे पुरी उडिशा बना है बी ऑप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा इसमें क्या रहेगा बी ऑप्सन बिल्कु सही रहेगा उडिशा के मुखमंदिरी नवीन पटनायक ने टैप द्वारा सुद्ध पेजल प्राप्त करने की विवस्था का सुभारम किया है अब पुरी सहीर के सभी लोगों को 24 गंटे सुद्ध पेजल यानि की पानी मिल सकेगा इस तो विधा के आरम से पुरी वासियों को अपने घर में फिल्टा रखने की आप सकता नहीं पड़ेगी क्योंकि एक तरस सुद्ध पेजल ही आएगा ठीक है तो यह आप लोग याद रख सकते हैं बरना आप देखे कितना गंदा पानी पीना पड़ता है हमारे देश के कई छेत्रों में लोगों को कौन बैक्ती नागरिक उडेन रुप सुरक्षा वीरों के नए महाने देशक निवत किये गए है कौन बैक्ती नागरिक उडेन सुरक्षा वीरों के नए महाने देशक निवत किये गए है नासिर कमल, जमन राओ, अजय सेखावत, राजिस पान्डे तो याद रखी नासिर कमल ठीक है उंगे इसमे नागरिक उडेन सुरक्षा वीरों की बात करें तो जनवरी 1978 में इसकी इस्ताफना की गई थी ठीक है अंगला कुशर है हमारे सामने पिती वर्स यानि की हर साल विस्व हैपिटाइटिस दिवस का मना जाता है 28 जुलाई, 29 जुलाई, 30 जुलाई, 26 जुलाई थीम हो गई और यह पहली बार कम मनाए गया था समझ रहे हैं तो इसकी इतिहास की अगर हम लोग बात करें तो 28 जुलाई की तारीक इसलिए चुनी जाती है क्योंकि नोबल पुरस्कार विजेता विग्यानिक डॉक्टर वारूप विलंबर्ग का जनम दिन इस दिन पढ़ता है और हैपिटाइटिस B वायरस की कोजे नो ने की थी तो उन्हीं की जनम दिन को एक तरह से इसी मना लेते हैं और हैपिटाइटिस वायरस की पांच मुक को बभेद होते हैं A, B, C, D और E ठीक है तो A भी आप लोग याद रखिएगा इसमें याद रखना चाहिए का नहीं रखना चाहिए और थीम की बात करें तो आपको बता दूँ कि 2021 की थीम रखी गई है हैपिटाइटिस इंतजार नहीं कर सकता ठीक है यापिट थीम रखी गई है आप लोग याद रखिएगा और वर्ल्ड हैपिटाइटिस डे को बैस्मिक मानता मई 2010 को मिली थी इसके ठीक है याद रखिए चलिए आगे चलते हम लोग कौन बैस्ती करनाटक की नए मुखमंत्री बनाये गए हैं करनाटक की नए मुखमंत्री बने हैं बताएए केपी बुपाई केवी कोली वार्ड वसावराज बुंबई बीसी नागिस तो याद रखिए वसावराज बुंबई होंग इसमें वसवराज बुमबई होंगे इसमें एक नवर्मार उंडीस्टो छफवन को इसी राज बनाया गया था करनाटक को और बैंगलुरीस की रादधानी है और यहां के वसवराज बुमबई भाजावा के तरसी मुकमंत्री है विधान परिशद भी है विधान सभा विधान संरक्षन दिवस कम मनाया जाता है विस्व प्रकेती संरक्षन दिवस कम मनाया जाता है 26 जुलाई 27 जुलाई 28 जुलाई 29 जुलाई 28 जुलाई 28 जुलाई को मनाया जाता है ठीक है विस्व प्रकेती दिवस आप देखें प्रकेती को एक तरह से सजा के रखें हम लोग बचा के रखें इसलिए ये मनाय जाता है ये कब और विस्व परक्ति संरक्षन देवस मनाने का उद्देश यही है कि उन जानवरों और पेड़ों को संरक्षन करना जो पित्वी पराक्तिक परियावार्ण से बिलुक्त होते जा रहे हैं आप समझे रहे हैं इनका खतम होता जा रहा है और इसकी अगर हम लोग कुछ थीम की बात की जा रही थी अ अ अ अ अ अ अ अ कि अ अ अ अ अधाइस उलाइब को बिस्त पर्क्ठिसन रिक्षन देवस परिस्तिति पारिस्तिति की तंत सरक्षन की थीम के साथ ही मनाया गया है अगे चलते हैं कौन बैक्ति दिल्ली पुलिस के नए कमिशनर वने हैं कौन बैक्ति दिल्ली पुलिस के नए कमिशनर वने हैं जगदीश मातुर नीलेश बिंद्रा अजय पाठक वराकिस अस्थाना वराकिस अस्थाना होंगी और आपको मालू हो कि दिल्ली जब पुलिस कमिशनर वनाए गए तो यह काफी चल्चा में भी रहे थी और इससे पहले भी आप ए काफी विवाद में रहे थे, राकेश सस्थाना, और दिल्ली की बात करें तो आपको मालू हने चाहिए हमारी राजदनी है और यहां के अरबेन्द की जीवाल मुकमतरी है, और कहा जाता है कि स्वास्त के छेत म इनोंने काफी अच्छा काम किया हुआ है यहां विधान सभा सीटें आपको 70 देखने को लीगी राजसभा में 3 सीटें हैं लोग सभा में 7 सीटें आपको देखने को बन जाएगी ठीक है अंगला कुशन है कौन अनुवानसिक रूप से संसोदित गोल्डन राइस के उत्पादन को मंजूरी देने वाला दुनिया का पहला देश बन चुका है फिलिपिन्स बोल्गारिया यूक्रेन और बराजी तो याद रखे फिलिपिन्स होगा इसमें ठीक है चाबल की बात हो रही है और यह आपको दच्चन चीन सागर की आसपास आपको देखने को मिलेगा है फिलिपिन्स देगा और दच्चन पूर्व एसिया का इस देख देश है मनीला इसकी राधानी है ठीक है यह भी आप लोग याद रख सकते है किस खेल से सम्मंदित भारत की पूर खिलाड़ी नंदू नाटेकर का 88 वर्स की उमर में इनकी मौत हो चुकी है नेधन हो चुका है किस खेल से जुड़े थी वैडमेंटन, केर्केट, फुटबॉल, होकी तो याद रखिए आपकी नंदू नाटेकर वैडमेंटन से जुड़े हुए थे किसे बैडमेंटन से जुड़े हुए थे तो याप लोग जरूर याद रख सकते हैं इन्हें 1961 में अरजुन पुरुषकार भी दिया गया था ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं कौन ट्रांसजेंडर समदाय को सरकारी नोकरियों में आरक्षन देने वाला भारत का पहला राज़ बना है कौन ट्रांसजेंडर आप सभी जानते हैं कि ट्रांसजेंडरों के साथ बहुत बेदभाव की आ जाता था अब काफी इनकी स्तिती सोधर रही है केलल असम बहार करनाटक तो याद रुकि कुए करनाटक होगा इसमें करना टक सरकार एक तरछा से इने ट्रांसजेंडरों को सरकारी सेवाऊ प्यएं को एक तरछा देनी की बात हो रहाए एक परसेंट आयां किया गया है अब आगे बढ़ता रहेगा घटता रहेगा क्या होता है आने वाला वक्त बताएगा अंगला कुक्षन है मारे सामने नजीब मिकाती किस देश के नई फिधान मंत्री बने हैं नजीब मिकाती लेबनान थाइलेंड तंजानिय मिस्र तो याद रखे लेबनान होगे कौन होगे लेबनान होगे लेबनान की ये आपकी नई फिधान मंत्री बनाएगे है पश्च मेसिया में भूमत दसागर सी कि पूर्वी तट पर आपको देखने कुमले गए है बेरूत इसकी रातदानी है ठीक है अंगला कुश्य ने बारे सामने पिती वर्स अंतराष्टी ब बत्र बात हो रही है समझ रहें है आप लोग 25 व्लाव 27 व्लाव 29 वर 30 व्लाव तो आप सभी कुमलोगत 29 व्लाव को ये मनाया जाता है और एक तरस इस बार की थीम रखी गई बागों का अर्ष्टित हमारी हाथों में इसकी साथ ही इसकी थीम रखी गई है तो यह आप इसकी थीम की बात कर रहा हूं और अगर हम लोग इसकी 21 की बात की जाए उनकी उत्तर जीविता हमारे हातों में इस बार की ठीम रही है ठीक है और 29 जुलाई 2010 को पहली बार यह मनाया गया था और अब ही आप देखिए 2018 में इसकी जनगड़ना हुई थी 2967 थे हमारे बाग हमारे देश में सबसे जंदा मत्रपितिस में आपको देखने को मिलेगा इसलिए तो आप देखते हैं कि मत्रपितिस टाइगर पिदिस भी आप लोग कह देते हैं किस Miss India USA 2021 का किताब जीता है किसने Miss India USA 2021 का मीरा कासारी फलीवी मातवर वेदेही डौंगरे उधनता चौपड़ा तो याद रखी वेदेही डौंगरे होंग इसमें कौन वेक्ती अमेरिकी कंपनी स्टलायकर कंपनी कॉली कॉलियर के भारत के लिए CEO बने है रमेश नायर लोकिस पावार लच्मन देशाई राजवाल सिनहा बताएए इसके तो याद रखी इसमें रमेश नायर बने हुए है और इसकी कॉलियर इंटरनेशनल कंपनी की बात कर हैं और 1976 में इसकी स्थापना हुई थी और टोरंटो टोरंटो कनाडा में इसका मुख्याला आप लोगों को टोरंटो करनाडा में इसका मुख्याला देखने को मिलेगा ठीक है किस राजी की पोलिस ने महिलाओं की सुरक्षा के लिए फिंक प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट अच्छी बात है सराय नहीं ये कदम है समय रहे हैं आप देखते हैं कि महिलाओं के खिलाब किस तरह से उत्की रण बन रहा है तो उसी को देखते हुए कि रल सरकार नहीं प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट इसका उदेश यही है कि सार्विनेक और निजी स्थानों पर साइवर और साइवर दुनिया में महिलाओं को सुरक्षा पिदान की जाए ठीक है अंगला कुशन है हमारे सामने किस देश के पूर किर्केटर माईक हेंडरिक का बहत्तर वर्स की उम्र में इनकी मौत हो चुकी है इंगलेंड के थे और चलिया के थे निजी लेंड आयलेंड तो इस राजिकी सरकार में मिसं निर्यातक बनू नाम कभियान सुरू किया हुए केरल राजस्थान उड़िषा तो याद रखिए राजस्थान ने किया हुए भी मिसंन नर्यातक बनो ए egy तरह से आप देखें नर्यातक मतला होता है कि भेंच नहां commercially मतला होता है किons दूसरे से खरीद रहे हैं और आध कर रहurar है कि पितीवर्स व्ष्ब रेंजर दिवसको मनाए जाते हैं इस चाहिंен इसमें आपका 31 जुलाई 1 अगस्त या फिर आपका 3 जुलाई 3 अगस्त तो याद रखिए इसमें 31 जुलाई होगा आपका यह उप्सन बिल्कु सही रहेगा दुनिया भर में मनाया जाता है और इसे मनाने का ड्यूटी पर जो रेंजर रहते इन पर घायल या मारे गए उनकी याद में एक तरह से मनाया जाता है ठीक है चलिए आगे चलते हैं अंगला पूश्चन है हमारे समने किस देश के किर्केटर इस सुरू उडानन अंतराश्टी किर्केट से सन्यास लिया है स्रीलंका के थे बंगलादेश के थे अफगानिस्तान के थे या इंगलेंड के थे तो याद रखिए स्रीलंका के थे कहां के थे स्री लंका के थे हुई गोशना के नुसार किसे बर्ष 2021 के लिए लोकमान तिलक राष्टी प्रुसकार मिलेगा सौनुसूद, अभिताब बच्चन, सचिन तेंद उलकर या चैरस पुना वाला तो यार रही साहरस पुना वाला को ये मिलेगा साहरस पुना वाला लोकमान तिलक के बारे में आप से लोक सुने कि नहीं सुने हो तो जुलाई 2021 में लोकमान तिलक ट्रस्ट द्वारा 2021 के लिए पितिष्टिद लोकमान तिलक राष्टी पुरुसकार की गोशना की गई है और यह हैं पुरुस्ता सीरम इस्टिटीट ऑफ इंडिया के अध्यक्ष डॉक्टर सायरस पुनावाला को पिदान किया जाएगा ठीक है और उन्होंने आपने देखा है कि कोभी सील टींका बना कर कई लोगों की जिन्दिगियों को बचाने का काम भी किया हुआ है सीरम इस्टिटूट के बारे में बात करें तो इसकी स्थापना 1966 में हुई थी और अब लोग रियाद रख सकते हैं और देखिए एक तिलक साहब के लोगमान तिलक के बारे में बात करें इनकी पुन्य तिथी के दिन यह दिया जाता है बालगंगादर तिलक को आप लोग जान इनकी डेथ हुई थी एक अगस्त उन्नी सो बीस में यह आप लोग याद रख सकते हैं कौन बैकती जो असोक कुमार जी असोक कुमार की जगे भारती नोसेना के उप्रमोख बने हैं बताए एक दो कुशन्स इस महीने के उस महीन में में होते रहते हैं पी के श्रीवास्ता जे एस मोंगिया, एसन गौरमड़ी, आरके गोहरमडे और आरके सलूजा तो याद रखें एसन गौरमड़े होंगे इसमें ठीक है? C option आपका बिलकु सही रहेगा इसमें, क्या रहेगा? C option आपका बिलकु सही रहे हैंकिसी नया लेखा महा नेयंदक, C A.G. नियुक्त किया गया है, CAG की बात हो रही है, लेखा, महानेंदक की बात हो रही है, तो इसमें आप लोग देखें, CAG, Control General of Defense, सुने हो इसकी बारे में या नहीं सुने हो, तो असोक सिरीदर, सीता, राम मीना, दीपक दास, या फिर आप देखें, प्रभू दयाल मेग, कौन होगे इसमें, तो याद रखें, इसमें होँगे आपके दीपक दास, CA Option आपका बिल्कु सही रहेगा, भारत के नियंतक महालेखा परिक्चक के बारे में आप लोग पढ़ेगा या नहीं पढ़ेगा, समझ रहे हैं, प्रवाओदान की बात करें तो अनुचेद 148 में, CAG की निवगती, सबवथ और सेवा की बात की बात की घए है, हँआ है कि नियंतक महाले का परिक्चक के करतबबों, सकतियों की बात की बात की घए है, कि संग और राज्यों को खातों का विवर्ण राष्टपती के अनुसार CAG की सलाहे पर रखना होगा अनुछे देख सो इंक्यावन कहता है कि संग की खातों से संबंदी CAG की रिपूर्ट राष्टपती को सौफी जाएगी जो संसत की पितिक सदन की पडल पर रखी जाएगी तो यह आप लोग याद रख सकते हैं और महालिखा कार्प कार्याले बर्ष 1958 में स्थापित होता है आप समझ रहें 1960 में सार एडवार्ड डेवन्ड को पहले ओडिटर जनरल लिउक्त किया जाता है 1966 में आप देखेंगे इस पद का नाम बदल कर नेंतक महालिखा परिक्चा कर दिया जाता है 1984 में से भारत की नेंतक महालिखा परिक्चा की रूम में मनुल नाविद किया जाता है फर आप भारत सरकार अदिनियम 1919 आता है इसके तहत महालेखा परिक्छक को सरकारी न говорю में तेल से मुक्ती कर दिया जाता है। इस पद को बैधानिक दरजार दे दिया जाता है। भारात सरकार अदिनीन 1935 अने आता है। यह उन्निस व स्नेतारीस तक आप अरिवर्तित रहती है, सुतंता के बाद भारती समिधान के अलचेट 148 में भारात के राठपती एक नेयंतक और महालेखा परिक्षक की निवत्ती कर सकते हैं, और वैसे आप देखिए वो सभी प्रावधान लागो होगे, जो बाकी राज्यों में जम्मू कस्मीर में भी होगी, ठीक है, कोई भेदभाव नहीं होगा, 1971 में देखेंगे केंद सरकार ने नेयंतर महालेखा परिक्षक कर्दब सकतिय सेवा की सरते हैं, अधिनियाम 1971 लागो किया, ठीक है, 1976 में CAG को लेखांकन के कारियों से मुक्त कर दिया गया, तो यह आप देख भी सकते हैं, और इनके अगर हम लोग बात करें CAG की, इसका कारिकाल 6 वर्स या 65 वर्स होता है, दोनों में से जो भी पहलो हो, और राष्ट पती इसकी नियुक्ती करता है, यह आप लोग जरूर याद रख सकते हैं, तो यह कहानी रही है, आपकी जुलाई महिने के जो भी करेंट अफेस के घटनाय रही हैं, उनकी, जो भी घटनाय घटी हैं, उसे सम्मंदित आपकी परिक्षाओं में, जितने तरह के कुश्चन्स बन सकते हैं, उन सभी को हम लोग उन एक एक करके देख आया, जुलाई के अगस्त महिने में हम लोग फिर मिलते हैं, आप लोग तब इंजुआ करिए, हम लोग अगस्त महिने के सभी जो भी करेंट की घटनाय उनके जो भी कुश्चन्स बन सकते हैं, उन से आपकी परिक्षाओं की द्रिश्टी के लिए, तो उन्हें भी हम लोग कवर करेंगे, ठी में देखा है कि अभी तक हम लोग जुलाई महिने तक का करेंट अपियर्स कवर कर चुके हैं, और इसके लिए एक सेपरेट आपकी पिले लिस्ट सूची बना दी गई है, मंतली करेंट अपियर्स 2021 के नाप से, इसी में आपकी बाराव महिने की जो भी वीडियो क्लासेस रह जाते हैं, आपकी परिक्षा में कितना महत्पूर इस्ता रखेंगे करेंट अपियर्स, समझे रहे हैं आपको, फिर सेविल सर्विस को देख लिए, या एस्टेट पीसी इसको देख लिए, और भी आपके सेंट्रल एक्जाम होते हैं, या इस्टेट लेवल पर एक्जाम हो उने कोई report जारी की गई है, तो report में भारत की स्थिति क्या है, इस पर तो हम लोग बात करें गई, लेकिन उस report का background भी देखेंगे, कौन उससे जारी करता है, पहली बार कब जारी किया गया था, ठीक है, तो इसमें चलीए सबसे पहले हम लोग पहला questions देखते हैं, अगस्त म तो याद रखे, इसमें आपके दो जीते हैं, कितने दो जीते हैं, और अभी रियो उलम्पिक की रजट पदक जीतने वाली पीवी सिंदु ने एक और मेला अपने नाम किया था, और टोके उलम्पिक में ब्रॉंज मेडल इनों ने अपने नाम किया था, ठेक है, यह आप लो याद रखेएगा, अंगला कुशन है हमाँ, और याद रखेए देखो, ओलम्पिक अभी कहां, टोके उजापान में हुए थे आपके, तो ने आप लोग जरूर याद रखेए, कोविद-19 के खिलाब 100% वैक्सीनेशन करने बाला भारत का पहला सहर बना है, बताइए, और आ या फिर इसमें रायपुर, गांदी नगर, भूबनेसर, क्या होगा इसमें, तो याद रखेए, भूबनेसर होगा, कोविद-19 के खिलाब 100% वैक्सीनेशन करने वाला भारत का पहला सहर बना था कौन, भूबनेसर, और आप सभी को मालू होगा, क्या मालू होगा, भूबने इस सार यहारे में बाद करें, तो आप सभी को मालू होना चाहिए, कि इससे 26 जनवरी 1950 को राजी बनाये गया था, और यहाँ अगर आप देखेंगे, तो इसकी राधानी भूबनेसर है, और यहाँ आप लोग विधान सभा में 147 सीटे नेकले को मिलेगी, राज्य सभा में 10 सीटे हैं, लोग सभा में 20 सीटे हैं, और यहाँ की मुकमंत्री अभी वारतमान में नवीन पटनाये एक हैं, ठीक है, यह आप लोग याद रख सकते हैं, अंगला कुक्षिन है अमरे साबने, कौन भारती है महला, इटली की लगजरी ब्रांड, भी लगारी यानि की अनुस्का सर्मा या साइना नेहवाल, तो याद रखी इसमें प्रेंग का चौपड़ा होंगी, क्या होंगी, प्रेंग का चौपड़ा होंगी इसमें, यह लगजरी इटली की लगजरी ब्रांड बल्गेरी, इसे बल्गेरी भी कहते हैं, ठीक है, इसकी अंबेश्डर बनी यह हैं आपकी प्रेंग का चोपड़ा और याद रखे वल वल गेरी की बार में बात करें तो अपनी जोईलेस जैंप्स घड़ियां और परफियूम के लिए एक काफी फैमस है अंगला कुश्चन है मारे साब में किसे विपिन आनन्द की जगए एलाइसी की नए फिरवन्द नेदेशक निवत किये गए हैं एमडी निवत किये गए हैं एलाइसी कंपनी ये बारे में सुने हैं लाइफ ए लाइफ इन्सोरेंस कॉर्पोरेशन इसकी स्थाफना एक सेप्टमबर उन्नी सो चपन में हुई थी इसका हेड़क्वार्टर आपको मुंबई में देखने को मिल जाएगा मिनी आईपी आसा चोपड़ा नीलम राओ या फिर आपकी रेखा भारद्वाज तो याद रखी इसमें आपकी मिनी आईपी होगे ठीक है यह ओप्सन आपका बिल्कुँ सही रहेगा अंगला क्विक्षिन एक किस राज़ी की सरकार ने भारत का पहला भूकंप अलर्ट मोबाइल एप लॉंच किया है भारत का पहला भूकंप अलर्ट मोबाइल एप अगर याद रखी भूकंप आएगा जैसी आपको चेतावनी मिल जाएगी और इससे आप देखिए अगर इ जाद रखी इसमें उत्त्राखंड होगा क्या होगा उत्त्राखंड होगा उत्त्राखंड के बारे में बात करें तो आप सभी को माल होने चाहिए कि उत्त्राखंड को उत्तरफिश से अलग करके एक राज बनाए गया था और इसे 9 अमबंबर सन 2000 में इसे राज बनाए गया मौक मंद्री अगले अकुष्यर हमारे सामने आपने देखा है कि नई सरकार जब से गठित हुई है मौधी सरकार आई हुई है मौधी गवर्नेंस आप लोग कही है तो मुझे लगता है बहतर है क्योंकि सरकार भारस सरकार ही होती है तेक है राजीब गांदी खेलर तन फुरुसकार का नाम बदल कर किनके नाम पर किया गया है मौधी सरकार देखि नाम बदलने का काम बहुत करती है अब देखिए दूसरी सरकार आएगी तो वह भी यही काम करेगी बलवीर सिंग चंद से का रायाद मेजर ध्यान चंद भगस सिंग पता ही तो मेजर ध्यान चंद होंगे इसमें क्या मेजर ध्यान चंद होंगे और राजीब गांदी को आप सभी जानते होंगे राजीब गांदी हमारे पूर प्रिधार मत्री रहे है समझ रहें तो इनकी बारे में भी याद रखिए और आप सभी को मालू है कि भारत का खेल का सर्वुच पुरस्तार वाना जाता है ऐसे अब यह मेजा ध्यांचंद अवार्ड की नाम से जाना जाएगा और आप सभी जानते हैं कि मेजा ध्यांचंद को हौकी का जादूगर भी आप लोग कहते थी ठीक है और मेजा ध्यांचंद की बारे में बात करें तो 30 अगस्त 1905 में इनका जनम हुआ था और 3 दिसंबर 1989 में इनकी डेथ हो गई थी ठीक है पदम भूसन भी ने मिल चुका था वहीं अगर हम राजीब गांधी पुरुसकार की बात करें या राजीब और राजीब गांधी की अगर हम लोग बात करें तो आपको मालू होना चाहिए कि 20 अगस्त 1944 को इनका जनम हुआ था और 21 मई 1991 को इनका इनकी डेथ हो गई थी इनकी क्या हुई थी डेथ हो गई थी यह भी आप लोग याद रखिए अभी आपने देखा होगा कि 2020 में रोह सर ध्यान चन्दोंगे इबराहिम रायसी किस देश के आठवे राष्ट पती बने है इरान है अफगानिस्तान है जोडन है ओमान है तो याद रखिए इरान के हैं कहां के इरान के हैं और इरान आपका एसिया में ही पढ़ता है एक बात आपको मालू है एसिया का ही एक तरह से देश है और तेहरान इसकी रागधानी आपको देखने को मिल जाएगी देखिए जब लोग आपका वर्ल जियोग्रफिक यानि कि विसका गुगोल कबर रहे थे तो मैप का जो पार्ट होता है उस पर हम लोगोंने विस्ताय से बात की हुई थी और मैप का सहारा लेकर पूरी क सब्सक्राइब भी कबर होगा कि कौन वेक्ति मोटो जीपी इंडिया के नए ब्रांड एमेश्डर बने हैं मोटो जीपी ठीक है कौन वेक्ति मोटो जीपी क्या बने मोटो आमिर खान वीरेंद सहवाग सौरब गांगोली या फर जॉन अब्राहम बताए तो याब रिखिए इसमें जॉन अब्राहिम होंगे अभी नेता है न उन्हीं की बात हो रही है डी ऑप्सन आपका विल्कुँ सही रहेगा तो इसमें आप लोग याद रुखेगा चली आगे चलते हैं हम लोग अगला कुई है रहे हमारे सामने कौन जीओलोजीकल सर्वे ओफ इंडिया की पह बनरजी और परिया पट्टिल बताएए कौन होंगी इसमें इसमें होगी आपकी द्रेती बनरजी चीक है यानि कि आप लोग सी लगाएंगे इसमें क्या लगाएंगे C option और अगर हम लोग Geological Survey of India की बात करें हैं अगर हम लोग तो इसकी स्थाफना एक जुलाई 1916 में हुई थी और इसका headquarter आपको कोलकाता में देखने को मिलेगा कहां कलकता में देखने को मिलेगा अंगला question एक किस राज जमें भारत का पहला Heart Failure Biobank सुरू हुआ है बताए दिल्ली केरल मदबदेश जार्गड तो याद रखिए केरल होगा इसमें भी option आपका बिलकुस सही होगा स्री चित्रा तेरो नल इंस्टिटूट फॉर मेडिकल साइंसेट एंड टेकनोलोजी में भारत के पहली National Heart Failure Biobank का उदगाटन किया इसमें और आपको बता दूँ कि एहिदय गती रुकने के मरीजों के रक्त के नमूने बायोस्ती के नमूने और निदानिक आंकड़ी कतित करेगा उनके इलाज में मददगार भावी उप्चार आत्मक पद्दितियों का मार्क दरसन भी करेगा और के बारे में बात करें तो आपने देखा होगा के रल में जो भी हमारे देश में इंडेक्स जारी किये जाते हैं उसमें केरल आप लोगों को टॉक पर देखने को मिलेगा सिक्षा के मामले में देख लीजे तो इसकी राधानी तिरुवनंत्पुरा में देखीगी और दच्छन भारत में आप गुराज देखने को मिलेगा और 1 नवंबर 1956 में इसे राज बनाये गया था यहां के बरतमान मुखमंत्री की बात करें तो पिनाराई विजेन यहां के विजेन यहां के मुखमंत्री हैं और विधान सभा में 140 सीटे हैं राजी सभा में 9 सीटे हैं और लोग सभा में 20 सीटे हैं तेखी जब भी किसी राज नहीं दे पाते हर साल राष्टिये हद करगा दिवस की स्तारी को मनाया जाता है राष्टिये हद करगा दिवस की बात हो रही है यानि कि भारत का ठीक है इसमें पांच अगस्त है साथ अगस्त है आठ अगस्त है या चार अगस्त है तो याद रखी साथ अगस्त को राष्टिय हद करगा दिबस मनाया जाता है आपका और इसकी अगर हम लोग बात करें और इसके बारे में हद करगा आप लोगों ने देखा होगा महत्मान गांदी जी समझ रहें साथ अगस्त 1907 में सौदेशी आंदोलन शुरू हुआ था और इसी दिन कुलकाता की टाउन हॉल में एक महाद जनसवा सौदेशी आंदोलन की उपचारिक शुरूआ थी थी और एक तरह से आप कह सकते हैं कि इस याद में हर साल साथ अगस्त को क्यों है मिलें हाद करगा आप लोगों ने सुने हैं हाद कर गा के देश भर में मनाया जाता है और इसका उद्ध्यवक निए हुआ देखें कि हाद करगा उद्ध्यों के महत्त और आपन mehr for daish के सामद़ी काथिक दिकास में इसके उदान के बारेमें लोगों को बताया जाहunta जागरूप किया जाए ठीक है और हमारे केंद सरकार ने 29 जुलाई 2007 को पिती वर्स 5 अगस्त को इस दिवस को मनाने के लिए वस्त मंतरा ले कंवेंशन सेंटर दासोग चाड़क फुरी नई दिल्ली में एक समारा आयोजन किया गया ठीक है तो यह भी आप लो याद रख सकते ह किया कर सकते हैं याद रख सकते हैं और याद रखना भी चाहिए मुझे लगता है कि कुष्ट्ञ्ण सगर बने तो आप लो इसके आंसर दे सके और देना भी चाहिए तो यह आप लोग याद रखिएगा चली अंगले कोप्षिन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं अंगला कुश्चन है हमारे सामने टोक्यो ओलंपिक में 2020 में भारला फेक इस परदा में किसने भारत के लिए स्वड़ पदक जीता है यह तो मुझे लगता है यादो का रगवीर नंदा, नीरच चौपड़ा नीलेस जेन, वीरंद राठोल तो नीरच चौपड़ा बी ओप्षन आपका बिलको सही रहेगा अंगला कुश्चन है हमारे सामने टोक्यो ओलंपिक में 2020 में भारत में कुल कितने पदक जीते चार अत्माच या फिर साथ नो तो याद रखे साथ जीते हैं क्या जीते हैं साथ जीते हैं सी ओप्षन आपका बिलको सही रहेगा इस ते पहले भारत में लंदन ओलंपिक 2006 में 6 पदक जीते हुए थे तो यह आप लोग याद रख सकते हैं एक तो स्वर्ड जीता है दो रजट जीते हुए चार कास पदक जीते हैं टोटल विला की साथ हो गए ठीक है अगला कुश्यन है हमारे समने टोकियो ओलंपिक 2020 में भारत में कौन कौन से साथ पदक जीते हुए एक तो आप लोगों को बता चुका हूँ एक रजट माकरी एक स्वर्ड दो रजट चार कास तो इस तरह से टोटल कितने हो जाते हैं साथ तो एक स्वर्ड दो रजट और चार कास यानि कि ए ओप्सन आपका बिल्कुल सही रहेगा और एक बात और आपको बता देता हूँ कि मुझे ओलंपिक जो भी इस तरह के खेल होते हैं उसे कुश्चन सापकी परिक्षाओं में पूछे जाते रहते हैं तो आप लोग जरूरी याद रखा करिएगा और इनके बारे में ठीक है आगे कुश्चन की तरह बढ़ते हैं हम लोग क्या कह रहा है आठ अगस्त दोजार इक्कीस को फूरे भारत में अगस्त करांती दिन की कौनसी बरसगाट मनाई गई है 73, 75, 77 या 89 भी तो याद रखे 89 भी मनाई गई है अगस्त करांती की बारी में आप लोगों ने पढ़ा होगा इतिहास में अगर आप लोग पढ़ते हैं तो जो आप लोगों ने देखा है ना कि महत्मा गांदी की नेतित में 8 अगस्त नच्ट 42 को कुईट इंडिया मुव्मेंट की शुरुआत वी थी उसे ही महत्मा गांदी ने एक तरह से करो मरो का आंदोलन की शुरुआत आंदोलन भी कहा जाता है इसे ही अगस्त करांती भी कहा जाता है ठीक है तो यह आप लोगों याद रखेगे चली आगे चलते हैं पिसित बेक्तित अनुफम स्याम का नेधन हो गया मौत हो चुकी है कौन थे अभीनेता थे विज्यानिक थे गरतग थे या पत्तकार थे तो याद रखी अभीनेता थे और मुझे लगता है कि कुरोना महामारी 2020-2021 पत्तकारों के लिए अभीनेताओं के लिए अच्छा नहीं रहा है बहुत सारे अभीनेता जिसमें गए हैं आपने देखा है और इन्हें पत्तकार थे क्या थे अभीनेता थे फिल्मों और टेलीविजन इस्टिक इंडस्टी के मसूर अभीनेता थे अनुपर्म से हाँ इनका 63 वर्स की उमर में डेथ हो गई है उन्होंने सत्या दिल से लगान हजारों क्वाइस हैं जैसी कई फिल्मों में काम भी किया हुआ था ठीक है चली अगला कुष्टन देख लेते हैं कौन घरों के आंतरेक सबाजावट से जुड़ी कंपनी हॉम लेन के ब्रांड डेमेश्टर बने हैं द्राट कोई लिए अक्षे कुमार या नीरत चौपड़ा तो बताएए देखिए एमेश्टर दोनी इसमें होगे कौन होगे एमेश्टर दोनी होगे आप देखते हैं न इसकी स्थापना आप देखिए कब हुए थी 2014 में बैंगलोर रूम 10 अगस्ट, 8 अगस्ट या 11 अगस्ट तो याद रखिए 9 अगस्ट को यह मनाया जाता है क्या बनाया जाता है 11 अगस्ट को और आप देखिए अगर किसी में अगर अभी भी अपनी संस्किती को बना के रखा हुआ है तो वो है आदिवासी और आप देखिए इनके छित में कभी जाय करिए तो बड़े सचेत होके जाय करिएगा क्योंकि ये जान तक लेने पर उतारू हो जाते हैं और इसे मनाने का उद्देश यही है विस्वाद दिवासी दिबस मनाने का कि दुनिया की सवद्देशी आबादी के अधिकारों को बड़ावा देना उनकी रक्षा करना और उन एउगदानों को स्विकार करना जो सवद्देशी लोग बैसमिक मुद्दों जैसे परियाबन सरक्षन ये तू एक काम करते हैं परियाबन को काफी अच्छा मतलब सुरक्षा करते हैं उसकी सनक्षन करते हैं आदिवासी लोग और यह दिन 1982 में जैनेवा में सवद्देशी आबादी वर्स सवद्दराष्ट कार समो की पहली वैठक को मानता देता है और यह सवद्दराष्ट ये गुक्की घोषना के अन इस बार की theme रखी गई थी अब EU UN की बात हुई है यानि की United Nations की तो आपको बता दूँ 24 अक्टूबर 1925 में इसकी स्थाफना हुई थी और Newark USA में इसका headquarter आप लोगों को देखने को मिल जाएगा अंगले question की तरब पढ़ते हैं पिती वर्स विस सेर दिवस किस तारीक को मन कि में रहाएगा तो याद रखेंए 10 अगस्त को जिस सेर दिवस बनाया जाता है और याद अब सभी जानते की सेरों कि संख्या गठती जारी ही, इसके लिए ईड़िछागुरु नमा पि क्ति ही ने मनाने के बात होती है, इनका सरक्षन हो सकी है, और इनकी सुरक्षा हो सकी, आजकल इसे सेरों से हमें खत्रा नहीं है, स्तेरों से आफ देखे, सेरों को हमसे खत्रा है, समझ रहे हैं आप लोग, हम लोग उ सामने हैं 11 अगस्त 12 और 8 अगस्त तो याद रखिए 10 अगस्त को विश्वक जैव इंधन दिवस मनाया जाता है आपका दिस जैव इंधन दिवस मनाया जाता है और बहतर पढ़ावन के लिए जैव इंधन को बढ़ावा एक तरस इस वार की थीम रखी गई है इसी आप लोग ज़रूर याद रखिएगा क्या रखी गई है इस वार की थीम रखी लिए बेहतर पढ़यावाण के लिए जैव इनन को बढ़ावा और इस 1853 में सर रुडॉल्फ डीजल के अनुसंधान फिरेवक के सम्मान में यह मनाया जाता है 1853 में उन्होंने मुंभली के तेल सी इनन चलाया था उनकी प्रयोग के बाद की सदी में बिविंडी आंतरिक इंजिनों को इंजिन इनन देने के लिए जिबास में इनन की जगए सबजी के तेल का दरवाजा खोला गया तो वह एक तरह से आप कह सकते हैं उसलिकी आदमें बनाया जाता है अगला कुश्चिन है मारे समय यूपी सरकार ने काकोरी कांड का नाम बदल कर क्या रखा है काकोरी कांड के बारे में सुने हो या नहीं सुने हो काकोरी ट्रेंड जंगसन काकोरी ट्रेंड ट्रेंड एक्शन काकोरी ट्रेंड फीडम काकोरी ट्रेंड कंट्रोल बताइए तो काकोरी ट्रेंड एक्षन यानि कि B-Option आपका बिल्कुल सही होगा इसमें काकोरी कान्ड का नाम बदल कान काकोरी ट्रेंड एक्षन रख दिया गया है रासर कान ने और आपने देखा होगा ये 1925 की बात है 9 अगस्त 1925 की बात है कापोरी में एक ट्रैन हास्सा हुआ था पता है भारती जो किरांती कारी थे हमारे इन्हों ने बेटिस राज की ब्रुद्ध भहेंकर यो दिछेड़ने की इक्चा से हत्यार ख़िदने के लिए बेटिस सरकार का ही खजाना लोट लिया था ठीक है समझ रहे हैं तो उसी की बात हो रही है उत्तर पिदेश की अगर बात करें यूपी की तो आप सभी जानते हैं क्योंकि यूपी ऐसा कहा जाता है कि जो दिल्ली की सकता है अगर इसकी आप लोगों को रास्ता अगर कहीं से चुनना है तो उत्तर पिदेश से होकर जाता है ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंक और यहां आप देखेंगे तो आप लोग इसकी राजधानी लखनव है और 24 जनवरी 1950 को इसे राज मनाए गया था 24 जनवरी को आप सभी को मालू होगा कि उत्तर पिदिश दिबस मनाए जाता है विधान सभा में यहां 403 सीटें देखने को लेगी विधान पिशन में 100 सीटें हैं राज सभा में 31 सीटें हैं लोग सभा में 80 सीटें देखने को मिलेगी अंगला कुशन है किस खेल से संबंधीत पूर भारती खलाडी गोपाल भेंगरा का 75 वर्स की उमर में इनकी मौत हो चुकी है इक से जूड़े हुए थे हौकी करकित कवट्टी या फोट्वॉल तो याद रखे हुए हौकी से जूड़े हुए 75 वर्स की उम्रे में इनकी डेथ हो गई है 1978 में अजिन टीना में हुए विसकब में भारत का पिते ने जित भी किया आथा है इनोरे गोपाल बेंगरा ने वे भी आप लोग याद रखिएगा अंगला कुश्चन है मारे सामने AFI ने नीरा चोपड़ा की संभान में पितीवस की स्तारीक को भाला भेक दिवस मनाने की गोशना की हुई है तो 5 अगस्त 6 अगस्त या 7 अगस्त या 9 अगस्त तो याद रखिए 7 अगस्त को की है तो एक तरह से मनाने की गोशना की गई है एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया की बात हो रही है AFI की ठीक है चलिए अंगले कुश्चन की तरफ हम लोग परते हैं जारी गिलोबल यूथ डवलमेंट इंडेक्स 2020 में भारत को कौन सा इस्तान में लाए जारी गिलोबल यूथ डवलमेंट इंडेक्स 2020 में भारत को कौन सा इस्तान में लाए 120 बाए 122 बाए 125 बाए या फिर 128 बाए बताई एक सो क्या में लाए एक सो 122 बाए ठीक है वी ओप्शन आपका दिलकु सही रहेगा क्या रहेगा विलकुल सही रहेगा आपसे और भारत को 122 बाए इसमें दिया गया है यूबा विकास सुचकांग भी से आप लोग कहते हैं तो यह आप लोग याद रखेगा 181 देशों को सामल किया गया था इसमें और 181 देशों में हमारा नंबर है 122 बाए यानि कि कोई खास अच्छी कि गड़राज दच्छी सूडान अफगानिस्थान और नाइजर का नमर आता है ठीक है तो यह आप लोग याद रख सकते हैं क्या रख सकते हैं याद रख सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग भारत 122 बेस्तान पर है ठीक है किस राजी की सरकार ने आईटी छित में राजीब गांदी परुसकार देने की गोशना की है गुजराद केरल पंजाब महराष्ट तो याद रख कि महराष्ट ने ठीक है इसमें महराष्ट ने गोशना की हुई है और इसमें महराश्ट सरकार ने भारत के पूर पिदान मंत्री राजीव गांडी के नाम पर एक पुरुसकार की सुरुआत की है और महाराष्ट में राजीव गांदी पुरुसकार सूचना प्रोध की कि कि छित में उलेकनी कारियों कारिकरने वाले संस्थानों को दिया जाएगा ये ठीक है और अगर हम महाराष्ट की बात करें तो आप सभी को मालूग होगा कि इसकी राजधानी मुंबई है और इसकी अगर विंटर राजधानी की बात करें तो नालभूर आपको देखने को मिलेगी और एक माई 1960 को इसे राज बनाया गया था विधान सभा भी है और विधान परिशद भी है विधान सभा में 288 सीटें देखने को मिलेगी और विधान परिशन में 78 सीट हैं देखने को लेगी तो राज्य सवा में 19 सीट हैं और लोग सवा में 48 सीट हैं और अभी साव आप लोग जानते होंगे कि उधा उठाकरे यहां के वर्थमात मोख मंत्री हैं सिफ सेना से जोड़े हुए है ठीक है? अगला पुश्चा ने पिसिद्वेक्तित बाला जी तामबे का 81 वर्थ की उम्र में डेथ हो चुकी हुआ है क्या थे? आयोरवेदाचार, जोती चार और विज्ञानिक लेकप तो याद रखे आयोरवेदाचार थे ठीक है? और इसमें ए ओप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा बाला जी तामबे अध्यात में गुरू माने जाते थे 81 वर्थ की उम्र में की डेथ हो चुकी है और आयोरवेद चिक्सक और योग के काफी समर्थक भी थे और आपको उता दो तामबे लोना वाला में एक चिक्सा केंद आद्म संतुलना गाओं के संस्थापक वध्यात मक्ता योग और आयोरवेद पर कई पुस्तकेंद भी के लिख़ग भी थे ठीक है? कौन बैक थी? S-Bank के नए मुख सूचन अधिकारी बने हुए S-Bank के नए सूचना अधिकारी के बारे में आदित चकवर्ती, राजपल, देशाई, महेश, राममूर्ती, रामसरूफ, सर्मा तो याल रखे, इसमें महेश, राममूर्ती होगी यानि किसी यह उप्सन आपका बिल्कुस नहीं रहेगा S-Bank के बारे में बात करें तो इसकी स्थापना दोजा चार में हुई थी इसका headquarter आपको मॉंबई में देखने को मिलेगा, ठीक है चली अंगला question है हमारे सामने हर साल पितिवस, अंतराष्टी, युवा, दिवस किस तारीक को मनाया जाता है अंतराष्टी युवा साल पितिवस की बात हो रही है कम मनाया जाता है आपके सामने option हे अकुछ 10 अगस्त, 12, 23 अगस्त और 14 अगस्त तो याद रखी 12 अगस्त को यह मनाया जाता है कम मनाया जाता है 12 अगस्त को 12 अगस्त को दुनिया वर में ठीक है Youth Innovation for Human and Philanitary Health इस बार की theme रखी गई है तो यह आप लोग जरूर याद रखेगा इस बार की theme क्या रखी गई है Transforming Food System Youth Innovation for Human and Philanitary Health इस बार की क्या है theme है तो यह आप लोग जरूर याद रख सकते हैं और सहिप्तराष्ट महाजबा ने 17 दिसमर 1999 को यह ते किया था कि हर साल 12 अगस्त को अधराष्टी उबा दिवस मनाए जाएगा और यह खसला इवाओं की जिम्मितार मंत्रियों के विस सम्मिलन द्वारा 1998 में में दिये गए सुझाओ के बाद लिए गए थी और इसके बाद पहली बार अगस्त 2000 सन 2000 में यह मनाए गया था International Youth Day सन 2000 के बाद से हर साल वारागस्त को यह मनाए जाता है तो यह आप लोग याद रखी हुआ तो यह आप लोगों को याद रखना चाहिए एक राष्टी यह युवा दिवस भी आप लोगों ने सुना होगा कि नी सुना हो अंतराष्टी युवा दिवस राष्टी युवा दिवस बाराए गस्त को मनाए जाता है और देखिए अगर हम लोग इसकी बात करें राष्टी युवा दिवस की तो बाराए जनवरी को यह मनाए जाता है क्या गराए जाता है 1984 में राष्टी युवा दिवस की रूम में नामित किया गया था इस दिन को ठेक है यह आप लोग याद रखिएगा आपके स्वामी विवेकानन्द की जैनती के उपलक्ष में एक तरह से आप सभी को मालू होगा क्या मालू होगा कुछ मालू है 12 जनुवरी 1863 में स्वामी विवेकानन्द का जिनम हुआ था इनकी डेथ 4 जुलाई 1902 में हो गई थी ठीक है और आप सभी को मालू होना च्छी कि इस बार की थीम क्या रखी गई है राष्टी युवा दिवस की बात करा हूँ युवा उत्सा नए भारत का इस बार की थीम रखी है अंतराष्टी युवा दिवस के बारे में भी आपको याद रखना होगा बारे ये अगस्त को मनाए जाता है राष्टी युवा दिवस दस बारे जन्वरी को मनाए जाता है बारे जन्वरी को ठीक है अगला कुशन ने कौन भारत का पहला वाटर फिलस सहर बना है कौन भारत का पहला वाटर फिलस सहर बना है इसमे नांगफोर है जलगाओं है पानीपत है या फिर आप देखी इंदोर है क्या होगा इसमें क्या होगा बताई इंदौर होगा इसमें, क्या होगा, इंदौर होगा, आप सभी को मालू होना चाहिए कि इंदौर मद्विदिस का एक सहर है, ठीक है, वाटर फिलस, और इंदौर मद्विदिस का इंदौर सहर में भारत का पहला वाटर फिलस सहर बना है, बता दें कि वाटर फिलस का प्रमार पत्त उन सहरों को दिया जाता है जिन्होंने ओडिये डबल पिलस के सभी मानकों को पूर किया है और साथ ही आवासी वेवसायक के तिष्ठानों से निकलने वाले जो अफसिष्ट मल होता है खराब जल होता है इसका उपचार किया हो साथ में परियाबन में इसे स्वक्ष करके छोड़ा हो ठीक है ट्रेट ट्रेड वेट बॉटर का पुना उपयोग में भी सुनिश्चित किया हो जाता है तो यह आप लोग इंद और याद रखिएगा अंगला पूश्चन है हमारे सामने कौन सहरी चेत में समवधायक बन संसाधन मानता पत्त देने वाला भारत का पहल राज बनाए यह उप्सनं इसमें कहुं रहा है आपसी जारकंड उत्तराकंड चत्रीस गड होसी हो गाग क्या होगा जए हो चत्रीस गड आपका विल्कुल सही होगा आपके सामने तो यह आप लोगों को याद रखिए इस 36 बड़ की बारे में आपको बताऊं तो आप सभी को मालू होगा कि 36 को एक नवंबर सन 2000 में इसे मद्वति से अलकर की राज बनाए गया था और आपको यह भी मालू होने चाहिए कि यहां कि अभी वर्तमान में मुखमंत्री को ने भूपेश बगेल और रायपूर इसकी राध्धानी है ठीक है और इसका नया नाम अब रायपूर अटल नगर र कौन वेक्टी राष्टिय औस्थी मूल निर्धारन प्राधीकरण के नई अध्यक्च बने है राष्टिय औस्थी मूल निर्धारन प्राधीकरण एनफीपी एक नई अध्यक्च बने है इसमें कहरा है रवेंद प्रिजापती कमले स्पंध लोकिस्तिरपार्टी और राज आपना हुई थी इसका हेंटकोर्टर आपको नई दिल्डी में देखने को मिल जाएगा ठीक है अगला कुक्षिन हमारे समने किसे जुलाई 2021 के लिए ICC फिलेयर आप दा मंत का अबोर्ड मिला है गलेन मेक्सविल साकिब अलहसन कुसाल परेरा सारदुल ठाकुन तो याद रख करें कि 15 जून 1909 में इसकी इस्थाफना हुई थी और हैड़कोर्टर इसका दुभाई USA में दुभाई उनाइटिड अरव अमिरात में देखने को मिलेगा UAE में ठीक है अगर अब देखिए पुरुस की बात हो भी महला की भी हो बात होनी चाहिए किसे जुलाई 2021 के लिए ICC महला के लिए रॉपदा मंद का वर्ड दिया गया है स्टेफनी टेलर इसमीती मंधाना मेगन स्कॉट सूफी डिविन याद रखिए इसमें आपका स्टेफनी टेलर होंगी ठीक है जारी होस हो उससे फ्रेश की बस 2020 की रेपोर्ट की मताबिक कौन दुनिया का सबसे पिदूसी देश बना है भारत अफगानिस्तान में आनमार बंगलादेश तो याद रखिए बंगलादेश होगा इसमें और एक बात और आपको बता दू कि देखिए बंगलादेश हमारा फडोसी आ अबर किया था बंगलादेश और बंगलादेश की बारे में अगर हम बात करें तो इसकी राध्धानी धाका है है के नहीं है ठीक है तो यह भी आप लो और टका यहां की करेंसी है मुद्रा है ठीक है अंगला कुशन है हमारे सामने जारी हो से फ्रेश की बर्स 2020 की रिपोर्ट के मताबिक कौन दुनिया का सबसे पिदोसित सहर बना है यह आपका देखे सबसे पिदोसित देश पूँच रहा था और यह आपका सहर पूँच रहा है इन दोनों में कनफ्यूज मत हो न भोपाल भारत का ढाका बंगलादेश का हो टटटन चीन का लाहुर तो याद रखी ह मौटन इसमें चाइना होगा और चाइना को आप सब जानते हैं कि बिजिंग इसकी राध्दान के और हमारा पढ़ोसी है और आप सब ही जानते है कि लंदाफ हो या फिर आप डेखे अरुड़ना चल पेर इसका हिसस्ण हो कहता रहता है कि हमारा हिस्सा ही अंगला कुश्य ने पितीवर्स विस्व अंगदान दिवस किस तारीकों मनाया जाता है। आप देखी किसी की डेत हो जाती है और क्या है एक्सिडेंट में किसी की एक तरह से मौहत हो जाती है। तो अब आप सुचिए कि उसकी अंग, जो सरीर के अंग होते हैं, उनका कोई काम नहीं बचता है, अगर उन्हें दान किया जाता है, तो आप देखिए कई लोगों को नई जिन्दिगी दे जा सकती है, जिने इन अंगों की जरूरत होती है, तो इसी को एक तरह से जागरूप क यह आप लोगों को याद रखता चाहिए, मुझे लगता है, बिस अंगत दान दिवस, और ऐसा माना जाता है कि एक सरीर, एक आदमी अगर अपना सरीर दान करता है, तो लगभग वो आठ लोगों की जान बचा सकता है, अब आप सोचिए कि कितनी मतलब, आप सोचिए कि किस में हो जाती है अक्सिडेंट में, तो उसके लिए कुछ किसी भी कारण नहीं बनता है, हिदय हो गया, लीवर हो गया, गुर्दे हो गया, आते हो गई, फैबडे हो गया, अगनास हो गया, आप समझ रहे ने भी, आखें भी आप देखिए, दान की जा सकती हैं, तुछ एसे भी आप लोग याद रखा करिएगा, यह अपका, नसें, हिदय छिद, अस्तुदक, तुच्चाउ तक आते हैं, आंकी फुतली की रक्षा करने वाले सफेज सक्त भाग, पाचक गरंती, कलेजा, आंक, हिदय, फैपड़ा किरनी, एदान किये जा सकते हैं, समझ रहे हैं, तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं, और पहला सफल जीवीद दाता अंग वित्तियार उपन, उननीस सो चमवन में साइपतराज अमेरिका में किया गया था, और डॉक्टर जोसेफ मरे ने, 1990 में जुडवा भाईयो, रोनालो, रिचर्ड, हैरी के वीच, टिडिनी ट्रांस फिलांट को सफलता पूर्वा करने किया था, वो इन्हें फीजियोलोजी, मेडिसिन में फोरुसकार भी मिलाता है, ने, नोबल का, तो यह आप लोग जिरूर याद रख सकते हैं, रखोगे या नहीं रखोगे, और 1990 में एक तरे से उनी की, उसी समय को आप लोग, कह सकते है की से मनाया जाता है, बिस अंगदान दिपस, समझ रहे हैं, या नहीं समझ रहे हो, चली आगे बढ़ते हैं लोग, अंगला बुश्चर हमारा है, किस भारतिये को सेवतराष्ट में जनरेशन इक्विटी के तहत, महला परवक्ता के रूमें चुना गया है, मनीशा राओ, रजनी पांडी, जोया अगवाल, नमीता कुमारी, तो याद रखे, जोया अगवाल होंगे इसमें, सी ऑप्शन आपका विल्कुछ सही रहेगा, अंगला कुश्चर हमारे सामने, पी एम मोधी ने, पिती वस किस तारी को विभाजन, विभीर सी का इसमीती दिवस मनाने की घुशना की है, 12 अगस्त, या 14 अगस्त, 15 अगस्त या 17 अगस्त, तो याद रखे, 4 अगस्त को की है सी, और आप सभी जाते ही कि भारत पाकिस्तान का वटवारा हुआ था इसते, और आपने देखा है कितना खोना, घराबा हुआ, दंगे, फरसाद हुए, तो सी याद को एक तरह से, इसे कह हाजन 22 का इसमीती दिवस मनाय गया है, उन्डे 47 की बात है, ठीक है, चली अंगले कुक्षन की तरह बढ़ते हैं, किस राज्य में भारत का पहला ड्रॉन, फॉरेंसिंग, प्रेयोकसाला, अनुसंधान केंद की सुरुवात भी है, बता ही है, किस राज्य में, किस भारत की र केरल में की गई है, और केरल में की गई है, कहा की गई है, केरल में की गई है, दच्छिन भारत में आप लोग केरल राज्य देखते हैं, उसी की बात करा हूँ, केरल पुलिस ने त्रिवननपुरा में भारत की पहली डॉन, फॉरेंसिंग, प्रेयोकसाला, अनुसंधान में मानो रहे थवाई बाहनों की उपयोगी ता पक्ष की भी जाज की जाएगे ठेक है चली आगे चलते हैं अंगला कुछ ने हमारे समने कौन से टिलाइट फोंग से लैस होने वाला भारत का पहला राष्टी यह उध्यान बनाए काजी रंगा रेडवोर बल पाक राम गोगा मल तो याद रखी काजी रंगा होगा इसमें क्या होगा काजी रंगा होगा अब आप लोग कहेंगे काजी रंगा है कहां कि असम में आपको देखने को मलेगा काजी रंगा के बारे में सुने हो आप लोग असम में आप लोगों को यह देखने को बलेगा यह है उद्ध्यान एक सिंग वाले गहड़े के लिए अप्धार्ति एक इंड़े के लिए भी से सरूँ से काफी पिसेद्धी भी है ठीक है अंगला कुछन है हमारे समने और असम के बारे में यहां अगर हम कुछ बातें बता दूँआ आप लोगों को क्योंकि आप देखें कि असम समझ रहे हैं असम पूंचा जासकता है कई बार क्या होता है कि कुश्चन्स आ जाते हैं से कुश्चन्स राज्जों से जब भी यह चल्चा में रहता है राज तो 26 जर्वरी 1950 को इसे राज बनाए गया था और हैमंत विश्वा सर्वा यहां के मुकमंत्री मेरतमान में विधान सभा में 126 सीटे हैं राज सभा में 7 सीटे हैं लोग सभा में 14 सीटे देखने के मुली है 14 ठीक है अगला कुश्चन है किस देश की दिकच फटवालर रहे गर्ड मूलर का 75 वर्स की उमर में इनकी डैथ हो चुकी है जर्मनी के थे और अर्जेंटीना के थे रोगवे थे के तो याद रखे जर्मनी के थे कहां के थे जर्मनी के थे फटवालर खिलाड़ी थे तो यह भी आप लोग इन्होंने जर्मनी के लिए 62 मैच खिले और 68 गोल लागे थे ठीक है और 1974 में उन्होंने नीदरलेंड के खिलाब फाइनल में बिजी गोल करके टीम को बिसकप टॉफी भी जिताई थी 1972 में इन्होंने जर्मनी को European Championship खिताब दिलाने में बो मिकाने भाई थी और जर्मनी अब सभी को मालभ होना चाहिए जर्मनी कहां थे यूरोप का एक देश है जर्मनी समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हो राध्धानी बढ़ लेंगे इसकी राध्धानी जर्मनी की चली अंगले कुश्चिन की तरब बढ़ते हैं क्या कह रहा है अंगला कुश्चिन से भारत में दुनिया का सबसे बड़ा जीन बैंक बना है पहला दूसरा तीसरा या चौतरा भारत में दुनिया को कौन सा सबसे बड़ा जीन बैंक बना है तो याद रखे दूसरा होगा क् राष्टिय पादप अनुवालसिक संसाधन वियूरो पूस्ता नई दिल्ली में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा नभी निकित और अत्याधोनिक राष्टिय जहीर वेंक बनाए गया है और आपको बता दूं कि जापान के बाद यह दुनिया का दूसरे नंबर का है पहले संभव हो सकेगा ठीक है अंगला कुश्चन है हमारे सामने कौन केंपस में फायरी स्टेशन वाला भारत का पहला अस्पताल बना है एम्स रिसी के अपोलो जैपुर एम्स दिल्ली 40 लोध्याना तो याद रखे एम्स दिल्ली की बात हो रही है ए ऑप्सन दिलको सही फायरी स पहला अस्पताल मनाए है नई दिल्ली अखिल भारती आयोविग्यान सस्थान कहते हैं आप लोग और इसका उद्यस यही है कि आख से होने वाली नुकसान को बचाया जाए आए दिन अस्पताल में होने वाली आख की घटनाए होती रहती है इस पर कंट्रोल किया जा सकी इत भी कुमाल होगा कि श ह水是不是 जीवाल अभी मुकमント्री है है या नहीं है और यहां आपको सत्तर सीटें बिधन सभा में देखने को मिलेगी राजसभा में तीन सीटे हैं और लोग सभा में 7 सीटें आपको देखने को एंगला पुछते हैं हमारो सौमने के सारंगठ ञेसे Character सआए याद रखिए 36 गड़ ने की हुई है भूपेक्स वगेल को आप लोग जानते हैं न मत्पदिस से अलग करके राज बना था उसी की बात कर रहा हूँ अंगला गूश्य है हमारे सामने 36 गड़ सरकार ने राज में चार नई जली बनाने की गोशना की अब राज में कुल कितने जली हो गया है तो याद रखे 30 या 32 या 34 या 35 तो यार रखे 32 हो गया है कितने हो गया 32 जली हो चुके है 32 जली 36 गड़ में और जब तक मत्पदिस का हिस्ता हुआ करता था सबसे बड़ा राजिस था यहाँ यहां 90 सीटे आपको विधान सभा में देखने को मिल जाएंगे राज सभा में पांस सीटे हैं लोग सभा में आपकी 11 सीटे हैं ठीक है अंगला कुष्टे ने हमारे सामने किन फिल्मों की मसूर अभिनेता आनंद कननन का 48 बर्स की उमर में नेधन हो गया तमिल से जो नहीं थी बोचपरी या मराठी या पंजाबी तो आपको मालूपने चीए ये तमिल की एक तरसी अभिनेता आते हैं अंगला कुष्टे नहीं है बारे सामने सुडू को खेल की निर्माता का 69 बर्स की उमर में डेथ हो चुकी है सुडू को खेल की निर्माता का 69 बर्स की उमर में नेधन हो चुका है इनका नाम क्या था माकी काजी डॉनल एडवर्ड फेलिक ग्रास एली रोविन शन तो याद रखिए माकी माकी काजी ठीक है इनका नाम था और आपको बता दूंकि ये जापान के थे एक बिस्त्र चेंपियंसिप का आयोजन भी किया गया था 2006 में स्केल को लिकर ठीक है चली आगे चलते हैं अंगला कुश्चन है कि कौन खेलाड़ी अम बे इंडिया की नई व्रांड एमबेश्डर वनी है फीवी सिंदू भावानी देवी मीरावाई चान चानू या हर्मन पीत कोर तो याद रखिए मीरावाई चानू मीरावाई चानू चलते हैं अंगले कुश्चन कि दरख किस राजी की सरकार ने राजीव गांदी गरामीट भूमिहीन मजदूर नयाय एवजना सुरू की हुई है बताइए इसमें आपका क्या है चत्तिस गड़ बिहार उत्राखन मदगदेस या चत्तिस गड़ तो याद चत्तिस गड़ सरकार ने चत्तिस गड़ सरकार ने क्या किया हुगा है आपकी राजीव गांदी गरामीट भूमिहीन मजदूर नयाय एवजना सुरू की हुई है और 12 लाग भूमिहीन परिवारों को लाब पहुचाने के लिए 200 करोड रोपे के प्रावधान के साथ राजी दिनके वीतर हल करने के लिए एक सिस्टम भी रहे बनाएगी ठीक अब तो अच्छी बात है अगर किसी को भायदा मिलता है गरीबों को अगला कुश्यन है फिसांत कुमार अगवाल किस राजी की पुलिस के नए महानेदिसक बने हैं गुजरात हर्याना जार्खंड या चति राज बनाए गया था और इसकी राध्धानी चंडीगण है और यहां विधाल सभाव में 90 सीटे देखने कुम लेगी राज सभाव में 5 सीटे है लोग सभाव में 10 सीटे आपको देखने कुम लेगी ठीक है अर्याना में अगला कुश्यन है हमारे सामने पिती बार्स यानि कि हर साल विष्व फोटोग्राफी दिवस कम मनाया जाता है विष्व फोटोग्राफी दिवस की बात कराओं में 16 अगस्त 17 अगस्त 19 अगस्त या 20 अगस्त तो याद रखे 19 अगस्त को यह मनाया जाता है कब 19 अगस्त को यह मनाया जाता है दुनिया भार तो यह आप लोग जरूर याद रख सकते हैं भी सब फोटोग्राफी दिवस समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो और इसकी सुरुवात फोटो दिवस की अठाराश सो से तीस में फ्रांसी सी लूइस डोगेल और जोसेफ नाइस फोर निफ सी द्वारा बिक्सी देख फोटोग्र से हुई थी यह 19 अगस्त 1949 को था ठीक है तब से शुरुवात हुई एक तरह से तो यह आप लोग याद रख सकते हैं रखोगे या नहीं रखोगे यानि कि विस फोटोग्राफी दिबस इसका मत तो यह है कि विस फोटोग्राफी दिबस सिरे पूनी लोगों को याद करने के लिए नहीं मना जाता है जिन्होंने फोटोग्राफी की छित में अपना मात्पून यह उतां दिया बलकि यह प्रोटोग्राफी की छित में छित म समय रहे हैं और आज आप देखिए लोगों में जावरुकतर एक तरह से कितनी सेलफी के बिदी है किस राज की सरकार ने हाली में राज में गोरक धन्दा सब्द की इस्तिमाल पर भी दीवन्द लगाया है पंजाब मद्दिदिश उत्राखन हर्याणा तो याद रह कि हर्याणा होगा से क्या होगा हर्याणा नहें कि हर्याणा सरकाल ने स्ब्द की स्टेवाल पर भी दीवन्ध लगायें इस सब्द का समध क्रिवन आपको बता-टे मुख मंठी मनौहं लाल खंट्टर ने खंटर नहीं फैसला लिया था गोरगनात समधाय कि एक पिती ने धित्ति से मुलाक काप के बाद उन्होंने इस पर इतिराज जताया था तो इसका नाम बदल दिया पिती बंद लगा दिया है इती बास 20 अगस्त को पूरे भारत में सदभावना दिवास किसकी जैन्ती पर मनाई जाती है बताए तो इसमें इंद्रा गांदी, राजीब गांदी, सुसमा सुराज, अरुन जेडली तो याद रखी राजीब गांदी और जैसा कि आप सभी को मालो होगा कि राजीब गांदी साब हमारे पूर पिधान मंतरी भी रहे है समझ रहे है और राजीब गांदी की अगर जनम की बात करने तो 20 अगस्त 1944 को इटका जनम हुआ था और इनकी डेथ 21 मई 1991 को इनकी डेथ होगी थी सदभावना दिवस हर साल मनाय जाता है अगला कुष्टन है हमारे समने कौन पेक्टी सूचना पिसारन मंतराले की नई सचिब निफ्ट किये गए है पूरण कुमार इसी गोपाल जितेंद कोईली अपूर्व चंद तो याद रखे अपूर्व चंद होगी इसमें डी ओप्सन आपका बिलकुल सही होगा इसमें अंगला कुशन है मारे समी किस राज में भारत के पहला स्मॉक टावर लगा है इसमॉक टावर हर्याना उत्तर पिदेश दिल्ली गुआ तो याद रखे दिल्ली में होगा कहा होगा ये वाई भी दूसन को काफियत तक एक तरसी रोकेगा सुमझ रहे हैं हवा को सुद्ध करेगा ठीक है और ये है इसमॉक टावर पिती सेकंड एक हजार घन मीटर हवा को साप करेगा तो आप समझ सकते हैं अब सोचे कि बाई पिदूसन को हम लोग कितना बाई को पिदूसित कर रहें उसी का नतीजा हम लोग भोगत भी रहें कौन रशा राजमार्ग भारत का पहला फ्रैंडली हाईवय बना है भारत का पहला फ्रैंडली हाईवय बनाए गा है और इसमें आप देखेंगे भारत हेवी एलेक्टिकल्स लिमेटेड यानि जिसे आप लोग भेल कहते हैं ने भारत सरकार के भारी उद्ध्यो मंतरा लेके की फ्रेम फश्ट यूजना किता है इस हाईवे पर चार्जिंग स्टेशन का नेटवर्क तेयार किया हुआ है और सौर सस्ती भी पढ़ते हैं और एक तरह से आप समझीए कि इन्हें काप सी क्या कर सकते हैं बाइव पिदूसन से भी रोख सकते हैं तेल कच्चा तेल इसमें भी आप लोगों का जो आयात करते हैं इसमें भी आप घटवती होगी ठीक है बहल की बाप करें तो 1964 में इसकी स्थाप इंडियन बैंक की बात हो रही है किसकी इंडियन बैंक की बात हो रही है तो याद रखिए सांतिलाल जैन बने हुए है इसमें भी आप्शन आपका बिल्कु सही है इंडियन बैंक की बात करें तो 15 अगस्त 1907 में इसकी स्थाफना हुई थी इसका हैड़क्वाटर आपको च प्रेंका चौपणा और याद रखिए विध्यावालन होगी इसमें विध्यावालन को 2021 के इंडियन फिलिम फेस्टिवल और मेलवन अवर से समानित किया गया है ठीक है तो यह आप लोग याद रखिएगा अगले कुश्चिन की तरफ पर लोग पढ़ते हैं अगला कुश्चिन क्या रहा है कि पिती वर्स विस्व वरिष्ट नागरिक दिवस किस तारीक को मनाए जाता है और इसे मनाने का उद्देश क्या है आखिर तो इसमें 21 सगस्थ, 22 सगस्थ, 20 सगस्थ, 19 सगस्थ, बताएगे कब मनाएगे तो याब रखें, 21 अगस्थ होगा इसमें, एं ओप्सन आपका बिलकुँ सही रहेगा, क्या रहेगा, एं ओप्सन आपका बिलकुँ सही रहेगा, इसे मनाने की उद्देश की अगर हम लोग बात करें, तो इस दुनिया बरे में मनाए जाता है, और बिर्द लोगे, इनकी इस्तिती, आप सभी जानते हैं कि इस बार किस तरह इनकी इस्तिती रहती है, इनके साथ किस तरह का भीदभाव गिया जाता है, मुझे इससमझ में नहीं जाता है, कि आप सुचिए कि हम लोग अभी जबाने, हमारा भी देखिए बुरॉपा आएगा, और हम जो इनके साथ भीदभाव करेंगे अपने वो जरुकों के साथ, वही मुझे लगता है कि हमारे साथ मिलेगा, लेकिन हम इस बात को भूब जालते हैं, तो मुझे लगता है कि इस बारे में जागरूपता फैलाने के लिए, और आप देखें कि कहते हैं न, कि वो एक माब आप 10-10 बच्चों को पाल सकते हैं, और पालते भी हैं, और आप देखें लिए कि 10 बच्चे मिलके एक माबाप को नहीं पाल पाते हैं, यह हमारी इस्तिती है, तो इनी के पिती जागरूप बढ़ाने के लिए एक तरह से, यह रखा गया है, यह क्या किया गया है, मनाने की बात हुई है, और इसके आइबारे में अगर हम बात करें, तो 14 दिसंबर 1990 को सहिकतराश्च महासाबा ने इस देवस को वोशित किया था, और इस दिन इस थापना अधिकार तोर पर सहिकतराश्च राज्य की अमेरिका की पूरवराश्पती रोनाल रीगन ने 1988 में पड़ी बैस को और उनके मुद्णों को एक दिन समर्पित करने किया था, ठीक है, एक बात और इस बार की अगर थीम की बात करें, तो पैंडविक से डू दे चैंज हाव वी एड्रेस एज एंड एजिंग, इस बार की थीम रखे गई है, ठीक है, चलिए आंगे चलते हैं वोग, 21 मलेसिया, मलेसिया, हाप लोग गुंडे के लिए कहते हैं न, कि मलेसिया जा रहे हैं, और ये दच्चनपूर ऐसिया में एक इस्तिते एक उश्निकटी बन दिया देसे, अगर राध्धानी की बात करें तो कुवाला लंपू इसकी राध्धानी है, ठीक है, तो यह आप उत्तराखन, उत्तरपिदेस, भिहार, गुजराथ, तो याद रखिए, उत्तरपिदेस के थे, नहां के थे, उत्तरपिदेस के थे, और कल्यान सींग, के बारे में अगर बात करें तो भाजापा की काफी कद्दाव anne- annis ता रहे हैं, बीजेपी को आंगे बढ़ा मिने में इनका बहुत बड़ा हाथ रहा है और इनका जनम 5 जनवरी 1932 को हुआ था और इनकी डेथ 21 अगस्त 2021 में हुई थी लखनव में ठीक है इन बाद में समाजवादी पार्टी में भी सामिल हुए थे कुछ समय के लिए इस तरह है कि कई पार्टी हुए रहे हैं ठीक है अगला कोक्षण है मारे समय किस राज में भारत की सबसे बड़ी फिलोटिंग सौलर पीवी परियोजणा की सुरूबात की गए इसकी एंटीपीसी ने आदिपदेश की विसाखा पत्ना में अपनी सिम्हादे थर्मल इस्टेशन के जलासय पर भारत के 25 मेगाबाट की सबसे बड़ी फिलोटिंग सोलर टीवी परियोजना सुरू की है और यह है फिलोटिंग सोलर इस्टोलेशन जिसमें एक अदूतिय एंकरिंग दे जाए है जो आर डवलू जलासय में 25-75 एकर में फैला हुआ है इस परियोजना में एक लाग से अधिक सोर टीवी मॉडल मॉडियों से बिजली पैदा करने म चमता भी रहेगी इसकी आद्यपदेश की बात करें तो आप सबी कुमाल होगा कि भाजाई आधार पर अगठित होने बाला पहला राज जिता आद्यपदेश और इसे एक नवंबर 1956 को राज बनाए गया था यहां विधान सबाब ही है और आपने देखा और यहां के मुकमं आधिए आगे आपका question हर साल पितिवर्स विष्व संस्कित दिवस कम मना जाता है संस्कित आप लोगों ने पढ़ी होगी मुझे लगता है कि दसवी तक रहती थी आपकी संस्कित है अधर आप लोगों ने गर 24 की होगी चुही होगी तो यह अलग बात है संस्कित दिवस के विक्सिप की हुए थे तो सरावन मास्ट की पूरिमा को सरावन मास्ट की अमास्ट स्या को सरावन मास्ट की दस्मी को सरावन मास्ट की त्रियो दस्मी को तो बताएजिए इसमें से क्या होगा सरावन मास्ट की पूरिमा को ठीक है यह option बिल्कों सही है 22 अगस्त 2020 को मनाये गई 20 संस्कित दिबस यह आप लोग याद रख सकते हैं चलिए आगे वड़ते हैं हम लोग अगला question है ला गनेशन किस राज की नए राज़काल बने हैं मत्यपते सिक्किम तमिलाडू मडीपूर तो याद रखे मडीपूर की हैं और मडीपूर की अगर वारिक में कुछ और पॉइंट आपको बताएं तो पूर्वी भारत में देखेंगे आप लोग एक राज है मडीपूर और इससे अगर राज बनाने की बाद आए तो इसे राज इसे भारत में बिलाए किया गया था फंद्रह एक्टूबर उन्नीसों उननचास में ठीक है और यहां आप लोग एन भीरेंसिंग यहां कि मुकमंत्री हो बिधान सभा में 60 सीट है राज सभा में एक सीट है लोग सभा में चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग आगे बुश्टन एक किस राज जी की सरकार ने छात्राओं के लिए लाडली लच्मी योजना शुरू की है लाडली लच्मी योजना की आंद्पिदिस मद्पिदिस सरकार की जो लाडली लच्मी योजना है इसमें कॉलिज में प्रिविस करने वाली बेटियों को एक मुस्त 20,000 रुपे की दिये जाएगी और यानि कि कॉलिज में आपकी बेटी दाखिल लेती है तो दाखिला लेते ही सरकार की द्रिष्टी में राज था और मद्विदिस की राधनानी वोपाल है यहां कि अभी वर्थमार मुखमंत्री सिवरासिंग चोहान है बिधान सभा में 230 सीटे हैं लोग सभा में 39 सीटे हैं राज सभा में 11 सीटे आपको देखने को मिलेगी ठीक है तो यह आपनों कहां बना है उत्राखंड में बना हुआ है और इसके बारे में अगर हम लोग बात करें तो थर्मल एक उत्राखंड के चमौली जिले में माड़ा गाओं में 11,000 फिट की उचाई परिस्तित भारत का सबसे उचा हरवल गार्डन विक से थे और आपको इसमें मालू होना चाहि तेन एकड़ भूमी में पहला हुआ है उत्राखंड के बारे में बात करें तो आप सभी को माल बता चुका हूँ कि ये उत्तरखंड से अलग करके 9 नमंबर सन 2000 में राज बनाये गया था यहां के वरत्मान मुखमंद्री कौन है बताए कुछ कौन है उत्तराखंड की वरत्मान मुखमंद्री और यहां के पुसकर्ट सींग धामी यहां के मुखमंद्री वरत्मान और यहां आपको देखने 31 सीटे बिधासवा में देखने को मिलेगी राज सभा में आपकी 3 सीटे हैं लोग सभा में 5 सीटे हैं लोग सभा में 5 सीटे है तीन सीटे आपकी राजसवाब में हैं यह आप लोग याद रख सकते हैं कम से कब कुशन स्पूचे दो आप लोग बहतर बता पर गया देखे एक तो यंगलो इंडियन का प्रावधान खतम कर दिया गया है तो आप लोगों कमाल होने चे इस तरसीटें बची हुई है चली अगला कुशन हम लोग देखते हैं किस संस्थान ने भारत का पहला सोदेशी मोटर चाले भी लिचर नियो बॉल्ट बनाया है IIT रोड की, IIT मदरास, IIT दिल्ली और IIT खड़क पूर तो याद रखी इसमें आपका IIT मदरास होगा IIT मदरास ने एक आप किया हुआ है किसने? IIT मदरास ने भारती पुरुत की सरस्थान मदरास ने भारत का पहला सौदेशी मोटर चले भील चेयर बान नियो बोल्ट बिक्सित किया है जिसका उपयोग उबर खावर वाले इलाकों में भी किया जा सकेगा ठीक है? और इसकी गती अधिक्तम गती 25 किलो मीटर पिती घंटा हो सकती है यह पिती चार्ज 25 किलो मीटर तक यात्रा भी कर पाएगा अगला कोशन है हमारे सामने किसे केंदर सरकार ने किसे नौ गठित सहिकारिता मंतराले का सचिब नियुक्त किया है अब रवीष कुमार सुकला, आविष सिंग तरपाटी अभय कुमार सीन और राजीर सीन चेंट तो याद रखे अभय कुमार सीन होंगे इसमें C option आपका बिलकुछ सही रहेगा इसमें आपका ठीक है? अगला कुशन है हमारे सामने या फिर आपका सुसमा सुराज मार्ग तो आप सभी को मालू है कि यहाल में ही इनकी कल्यान सींग की डेथ होई है तो इनका इनकी नाम पर कल्यान सींग मार्ग उसका नाम रखा गया है और उत्तर बिलेश तो आप से रूख जानते हैं कि राजनीती में नमबर बने हैं अगले कुश्चन की तरफ हम लोग पढ़ते हैं कौन एन्बी ए खिताब जीतने वाली टीम का हिस्सा बनने वाली पहली भारती खिलाड़ी बनी है जगर्ना सिंग असुक ठाक और फ्रेंस पाल सिंग लोकिस जैस वाल तो रियाद रखे पहले भारती है तो इसमें है प्रेंस पाल सिंग कौन होगे सी ऑप्सन आपका बिलकुँ सही होगा इसमें प्रेंस पाल सिंग बॉसकेट खिलाड़ी प्रेंस पाल सिंग एन्वी ए खिताब जीतने वाली टीम का हिस्सा बनने वाले पहले भारती है खिलाड़ी बन गए है और टीम सेक्रामेंटिक किंग्स ने 2021 में NVA समर लीग का खिताब अपने नाम किया हुए और 20 बरसी ए फ्रेंस पाल NVA में किसी भी इस तरपर चेंपियंसिप खिताब जीतने वाले टीम का हिस्सा बनने वाले पहले भालती है बन चुके है अंगला कुश्चन है हमारे सामने कौन बैक्ती जर्मनी में भारत की नई राजदूत बने हुए है जर्मनी में राजदूत बने है मानिक स्वामी हरीस परव थानेनी राजन गुपता और आप तीस चतरवेदी तो याद रखी इसमें कौन होंगी इसमें होंगी हरीस परव थानेनी ठीक है और जर्मनी की बात करने हो आप सभी कुमाल नहीं अच्छी जर्मनी कहा है यूरोप में देखेंगे आप लोग एक देश है जर्मनी है और बरलीन इसकी राजदानी है ठीक है अगला कुश्चन है हमारे सामने कौन नीवार की पिथम महला गवर्णर बनी है कौन नीवार की की पिथम महला गवर्णर बनी है कैथी नोचुल और एडीज एडीज मौरिस पेरीचाल्स जीली रोफसन तो याद रखी कैथी होचोल यह आप सथन आपका बिलकुस सही है जारी वर्स 2021 की बैस्विक बी निर्मार जोखिम सुचकंक में भारत को कौन सा इस्थान मिला है देखिए बैस्विक बी निर्मार जोखिम सुचकंक की बात हो रही है इसमें पहला दूसरा तीसरा पाच बार तो याद रखिए दूसरे नंबर पर हैं भारत इसमें क्या है भार यह यह यूरोप, अमेरिका और एसिया पिसांत के 47 देशों में वैसिविक विनिर्मार की दर्सी सबसे फायदे मन इस्थानलों का आकलन करता है तो इसमें हम भारत को दूसरा इस्थान मिला है कौन सा इस्थान मिला है? दूसरा USA को तीसरा मिला है कनाड़ा और चेगड़ राज को करम सा 14 और पाचवा स्थान मिला है और पहली नमबर पर आपका चाहिना मना हुगा है महारा पड़ोसी है ना चाहिना उसी की बात कर रहा हूँ उत्राखन सरकार ने किसी राज की कलाप रयाटन और संस्किती का ब्रांड अमेश्डर बनाया है नीरच चौपरा, सिखर धमन, आमिर खान और पवंदीद राजन तो यादर की पवंदीद राजन को बनाया हुए D option आपका बिलकुस सही E I U द्वारा जारी रिपोर्ट की मताविक कौन दुनिया का सबसे सुरक्षे सहर बनाया है Intelligent Unit की बात हो रहे, इसकी स्थाफना 1946 में होई थी इसका Headquarter London United के गड़न में देखने को मिलेगा यही रिपोर्ट जारी किलता है तो इसमें आपका हुगा Copenhagen, Denmark ठीक है? Denmark आपने देखा हुगा कि रिपोर्टें जारी की जाती है तो Denmark उपर रहता है यूरोप का एक देश है ठीक है? राजसाही चलती है यहाँ इसकी राधारी क्या है? Copenhagen, ठीक है? उत्री यूरोप में देखने को मिलेगा अगला question है हमारे समने किस खेल से सम्मदिक पूर भारती खलाड़ी वो चंद से खरन चंद से खरन ठीक है? एक फोटवाल से जुड़े हुए थे और आपको बता दू कि इनका च्छाही बर्स की उम्र में डेथ हो चुकी है केरल के रहने वाले थे चंद से खरन 1960 में हुए रहों ओलम्पिक में भारत का पितिने दिती भी किया था इनोंने और चंद से करन साल 1962 में हुए एसियन गेम्स का भी हिस्सा थे जिसमें गोल्ड मेडल जीता था चलिए आगे चलते हैं अगला कुछन है कि हुई घुष्टना के मताबए किस सहर में दुनिया के सबसे उचा औबजर्बेशन भील खोलेगा सेडिवे ऑस्टेलिया दोबै यूवी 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 में खोलेगा ठीक है बी ओप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा यूवी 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 में और यह उव्जर्बेशन भील 38 में एक चक्कर और लगबग 76 मिनिट में दो चक्कर लगाएगा और लंदन आए कि उचाई से लगबग दो गुना उव्जर्बेशन भील अगुन तकों को 250 मीटर की उचाई तक ले जा रहेगा तो यह आप लोग याद रख सकते हैं चलिए खेरांगे बटते हैं लोग कौन वेक्ती आर्बिया की नई एक कारकारी ने दे सक बनी है इसमें है रविंद गुपता प्रिबुदेल नेरा अजय कुमार महिस चावला तो आप याद रखें अजय कुमार होगे इसमें अब देखें आर्बिया की बात हुई रेजर बैंक आप इंडिया की बात हुई हमारी केंदरिये बैंक है तो एक माई एक अपरेल 1935 की कोलकाता में स्थाफना की गी थी इसका हेड़कोर्टर आपको मुंबई में देखने कुम लेगा एक अपरेल 1935 में इसकी स्थाफना हुई थी याद रखेगा आप लो ठीक है अगला कुशन है मारे सामने अगला कुशन है कौन बैक थी हाली में गुजरात की नई मुख सचिप नियुक्त किये गए है गुजरात की बात हो रही है और इसमें आपका नवजीवन दास पंकच कुमार वरुन महत्मा प्यूस चौपडा तो याद रखे पंकच कुमार होंगे बी ओप्सन आपका बिलकु सही रहेगा गुजरात की बारे में बात करें तो एक माई 1960 को इसे राज बनाए गया था गांदी नगर इसकी राध्धनी है और यहां के भुपेश पटल भुपेंद भाई पटल यहां की मुखवंत्री है बिधान सवा में 180 सीट ने देखने को मिलेगी राज सवा में 11 लोग सवा में 26 सीट है और आप देखिए हमारे जो पिधान मंत्री बात्मान पिधान मंत्री है नेद मोधी साहब एक गुजरात की मुखमंत्री भी रहे है वही से आते है ठीक है और मिनिश्टर उर साहब ही इसी में वहीं के कौन भारत इबद सीमा पुलिस ITBP के नई फिर्मुक बने हुए तेजपाल सर्मा, रमिस, गुएल, संजय अरोडा, अर्विन दिसीन तो याद रखे संजय अरोडा होंगे संजय अरोडा होंगे और ITBP की बात करें तो आप सभी को मालु हुए की भारत इबद सीमा पुलिस कहते हैं से 24 अक्टूबर 1922 को इसकी इस्थापना हुई थी और निव दिल्ली में इसका है अप लोगों को देखने को बलेगा अगला है कौन विक्ती सीमा सुरच्छापल यानि की BASF की नए महानेदेशक बने हुए है BASF की बात हो रही है ठीक है संकर चौदरी, पंका सिंग, गोबिंदराठोर, महीपाल से सौधिया अगर आप लोग देखिए किसी फोर्स की तैयारी करते हैं तो आप लोग जरूर इनके बारे में याद रखा करेगी है तो पंका सींग होग इसमें बी ऑप्सन आपका बिलको सही होगा बारे सेकौर्टी फोर्स की बात करें तो आपको बता दो इसका हेड़क्वाटर नियू दिल्ली में आपको देखने को मिलीगा एक दिसम्मर उननीसो पैंसट में इसकी इस्थापना हुई थी ठीक है और एक बात याद रखी 39 अगस्त को मनाया जाता है क्योंकि ये कुश्चन कई बार पूँच लिता है ठीक है तो याद लोग याद रख सकते हैं क्या रखोगे याद तो रखना ही पड़ेगा नहीं रखोगे क्या ये 2000 बारे में राष्टी खिल दिबस मनाया गया था पहली बार ये भी आग लोग याद रखी सकती हैं और रखना चाहें तो जैसी इच्छा हूँ फिर आपकी पेजर ध्यानचन की बात करें तो 29 अगस्त 1905 में इनका जर्म हुआ था ठीक है और इनों ने मेजर ध्यानचन ने भारत के लिए 1926 से लेकर 1949 तक होकी खेली अपने केरिया के दारान मेजर ध्यानचन ने भारत को 1928 में 1932 में 1936 में गोल्ड मेडल जिताया था समझ रहे हैं आप लोग चलिए तो ये बार रही है मेजर ध्यानचन की दिल्ली सरकार ने किसे देश के मेंटोर कारकरम का ब्रांड मेश्टर बनाया है नीरा चौपडा सौनुसूद ब्राट कोई लिए अच्छे कुमार तो याद रखे इसमें कौन होंगे आपके सौनुसूद सहाव होंगी और आप देखें कि इन्होंने काफी बिलन का रॉल ने भाय हुआ है मूबियों में लेकिन हकीगन की दुनिया में अगर कोई हीरो बनके उबरा है तो सौनुसूद होगा है आप देखते हैं कितना अच्छा काम किया हुआ है चलिए आंगे चलते हैं उन्लो उडिशा सरकार ने किसी वीजू पटनायक खेल पुरुसकार दिया है वीरेंद्र लाकरा दिलीव स्तरिके रोसन मिनाच अमित रोहितास तो यादर की अमित रोहितास को दिया गया है उडिशा की बात हुई है उडिशा एक राज्ज है ना तो उसी की बात हो रही है बाती होकी टीम के फेर डिफेंडर अमित रोहिदास को खेलों में सांदर फेदर्सन के लिए वितिश्टित बीजु नायग पटनायग खेल पुरुसकार दिया गया है और उन्हें एक पिसस्ति पत्तो दोलाक रोपी का रगत पुरुसकार भी बला है इसकी ते है ठीक है और एक बात और आपको बता दो उडिशा के बारे में बात करें तो 26 जन्वरी 1950 को इसकी इसका क्या हो गठन होगा था राज का राज बनाये गया था और यहां इसकी राधानी भवनेशोर हो और यहां नवीन पत्नायग यहां के मुक मंत्री है ब्धाल सभा में 147 सीटे है राज सभा में 10 सीटे है और लोग सभा में 20 सीटे आपको देखने को बलेगी किस राजी की सरकार ने कुष्थी खेल को 2032 तक गोद लिया है हर्याना, पंजाब, उत्तरपिदेश, ज्यारकट तो याद रखिए उत्तरपिदेश होगा अब इसकी देखवाल यही करेगा ठेक है, फंडिंग बंडे अंगला कुशन है हमारे समने कौन पैरालंपिक खेलों में स्वाडपदक जीतने वाली पहली भारती महला खिलाडी बढ़ी है, पैरालंपिक खेल में मिनाक्षी साह, गात्री, नहरा, दीपी का पांडे, और अवनी लेकरा जो याद रखिए, अवनी लेकरा पैरालंपिक खेलों में स्वर्ड पतक जीतने वाली खिलाड़ी वड़ी पैरालंपि कहने कमतला होता है कि जो विकलांग होते हैं कहीं से वो इस खेल में भाग लेते हैं और एवी आपका टोके जापान में ही हुआ है किस देश से समधित खिलाड़ी इस्टुवर्ड विन्नी ने अंतराष्टी किर्केट से सन्यास लिया है भारत के थे इंग्लेंड के थे औस्टिलिया के थे न्यूजिलेंड के थे बताए इस्टुवर्ड विन्नी कहा के थे यह इस्टुवर्ड विन्नी इन्होंने यह अपने भारत के हैं ठीक है और भारत की बात करें तो 15 अगस तो 1947 को आजादी मिली थी और अपने पडोसियों की बात करें तो आप सभी को पाकिस्तान हो गया अफगानिस्तान हो गया चाइना हो गया नेपाल हो गया भूटान हो गया बंगलादेश हो गया म्यानमार हो गया और जलिये सीमा की बात करें तो आप देखेंगे कि बात जल्डमरो और मन्नारी की खारी आपको स्रिलंका और भारत के बीज देखने को मिलेगे और सबसे जादा सीमा की बात करें तो आप सभी कुमाल होगा कि सबसे जादा सीमा हमारी अब बंगलादेश से लगती है की नेदेशक बने हुए बने मताइए यह ओप्सन आपसे कह रहा है सुभम जहां ठीकर धीपक उस्वहा रामनात सिवार और रजली स्कुमार बताई कौन होंगे इसमें कुछ बताफाऊगे या नहीं बताफाऊगे तो रजली स्कुमार होंगे या ठीक है है इन्वेस्टिमेंट बेंगिंग कंपनी है यह और तीन मार्ज 1865 में इसकी स्थापना होई थी हॉंग कॉंग में और इसका हेड़कोर्टर आपको लंदन यू के में देखने को मिलीगा यूनाइटिड किंगड़म में अंगला कुशन है सुप्रीम कोट में नौ जज़ों के एक साथ सपत ली हुई है अब नियाला में कुल कितने ज़जों की संख्या वढ़कर हो गई है 23, 34, 49, 41 तो याद रखी total 33 हो चुके हैं सुप्रीम कोट में सुप्रीम कोट के बारे में कुछ point आपको बताता हूँ आज क्योंकि सुप्रीम कोट से कई वार questions क्या होता है आज आता है सुप्रीम कोट के बारे में जिसे आप लोग सुप्रीम कोट I could भी आपके राज्यों में देखने को मिलेगा समझ रहे हूं कि नहीं समझ रहे हूं सुप्रेम कोट के साथ ही हो सुप्रेम कोट इसके बारे में बहुत सारी जनकारी है एक तो आप मुखने आदिस भी देखते होगे एक आप और अन्ने आदिस देखते हैं भारत का सर्वोच नियाले भी कहते हैं इसकी रार अगर इसकी नियुक्ति की बात है तो याद रखेगा देखें समिध्यान का भाग पाँच है जो अनुचित 124 से लेकर 147 तक आपकी सर्वोच नियाले की संगठन सथन्ता अधिकारचित सक्तियां और पिक्रियां की बात करता है उसी से जुड़ा हुआ है ठीक है इसमें आप टोटल 33 हो गए है ठीक है तो याद रख सकते हैं सुप्रेम कोट के बारे में गलत कह रहा हूँ जब 28 जन्मरी 1950 को बर्तमाल में जो सुप्रेम कोट देखते हैं यही आया है ठीक है तो यह आप लोग याद रखिएगा चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग आप क्या बढ़ते हैं बढ़ चुके हैं यह आपके अगस्त महिने का जो भी करेंट अफेस की घटनाए गटी थी किस तरह की questions बन सकते हैं उन्हें हम लोगोंने एक एक करकी देखा हुए कुछ कमी रहे गई हुए तो आप लोग suggestion दे सकते हैं अगस्त के बाद सेप्टमबर महिने अंगले सेप्टमबर महिने की हम लोग बात करें अंगली class में और तब तक आप लोग इंज्वाए अगस्त होगा कि हम लोग मंतली करेंट इस आपका cover कर रहे हैं और इसमें आप लोगोंने देखा होगा कि अभी तक हम लोग जन्वरी से लेका अगस्त तक का जो भी करेंट अपेस रहा है उसको cover कर चुके हैं और याद रखें केवल current अपेस cover नहीं किया जा रहे है इसमें एस्टेटिक जी के भी कबर किया जा रहा है यानि कि किसी कुश्ट्स हो अगर हम लोग देखने हैं तो उसका बेक ग्राउंड भी देखा जाता है कि आखिर उसे किस तरह की कुश्ट्स बन सकते आपकी परिक्षाओं में और मुझे लगता है कि यह बताने की जरूरत नहीं है क कि आपकी परिक्षाओं में कितना मात्पूर इस्थान रखता है और आप देखेंगे कि काफी अच्छी संख्या में कुश्ट्स भी पूछे जाते हैं पर चाहे आप लोग सेबिल सर्विस ले लीजे या इस्टेट पीसीएस जिसमें MPPSC, बिहार PCS, राजिस्थान PCS, उत् कि करेंट पेस से अच्छी खासी संख्या में एक तरह से पूछे जाते हैं और याद रखिए करेंट पेस के लिए एक मैंने फिले लिष्ट सोची बना दी साब सेप्रेड विल्कूर मंतली करेंट पेस 2021 के नाम से तो उसमां जाकर आप लोग देखेंगे तो जितनी भी आप 10 महीने का हम लोग देख चुके थी अब सेप्टमबर महीने में जो भी आपकी देश में घटना है घटी फिर दुनिया में घटना है घटी हो फिर चाहिए आपकी राज्ज में आपकी स्थानियें घटना है घटी हो अगर आपकी परिक्षाओं में उनसे कुश्चन्स बनने इवाओं के लिए मेरा काम मेरा मान नामक योजना शुरूखी हुई है। किस राज्जी की सरकार ने हाल ही में इवाओं के लिए मेरा काम मेरा नाम मेरा काम मेरा मान नामक योजना शुरूखी हुई है। आपके सामने उत्तराखंड बिहार उत्तरपदेश पंजाब चार ओप्सन दिये गए हैं और आप भी तो देखते हैं आपकी परिक्षाओं में चारी ओप्सन रहते हैं तो इसमें पंजाब होगी क्या होगी पंजाब सरकार ने शुरू की हुई है और यह वाओं को एक तरह से रोजगार देने के लिए रोजगार उपलब दुकार आने के लिए इसी उजना की सुरुवात की गई है मेरा काम मेरा मान तो यह आप लोग वियाद रखेगा और पंजाब के बारे में वियाद रखेगा क्योंकि कई बार क्या हुता है पंजाब से यह रादधानी की बात करने तो चंडीगड है और चरणजी सिंग चंडी यहां के अभीstone मुखमंत्री है विदास हमें राजी सभा में आपको साथ सीटे देखने को मिलेगी और लोग सभा में थेरे सीटे देखने को मिलेगी ठीक है यह आप लोग याद रख सकते हैं अंगला कुश्यन यह मारे समने किस देश के खिलाडी डेल एस्टेंड ने किरकिट की सभी प्यारूपों से सन्यास लेने की घोशना की हुई है यह कहा के है दच्छड अफीका इंग्लेंड पाकिस्थान आयरलेंड तो याद रखिए दच्छड अफीका के हैं और मुझे लगता है कि अगर आप लोगों ने इतियास पड़ा होगा तो आपको मालों होगा कि गांधी जी का काफी जुडा हो रहा है दच्छड अफीका से दच्छड अफीका के स्टार तेज गेंदवाज डेल इस्टेन ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से सन्यास लेने का एलान किया है और इस्टेन ने साउथ अफीका की टेम को कई बार एहम मैचों में जीत भी दिलाया और जिसमें अनौके इन्होंने रेकॉर्ड भी बनाये हुए अफीका साउथ अफीका की तरफ से इन्होंने तेहरान में टेस्ट 125 बंडे और 47 यानि की 47 T20 मुकाबले खेले टेस्ट में उन्होंने आपको बता दूँ कि 449 बिकिट भी लिये हुए है बंडे में 196 और T20 में आप देखेंगे 64 बिकिट चटकाए है या लिये है तो यह आप लोग याद रख सकते हैं देखिए दच्छड अफीका की बात करें तो आप सभी कुमाल होगा कि अफीका महादीब में आप लोगों को एक देश देखने को मिलेगा और इसकी राध्धानी फिट्टोरिया है ठीक है कारिपाल का राध्धानी और नियाएक राध्धानी की बात करें तो विलॉम फंट किस देश की सरकार ने बच्चों के लिए सब्ताय में केबल तीन गंटे गेम खेलने का नियम बनाया है अमेरिका चाइना रोज जापन तो इसमें आपका चीन होगा क्या होगा चीन होगा और याद रखिए चीन के बारे में एक और बात बता देता हूँ कि इसकी राध्धा कि हमें सबसे बड़ा देश है उसके बाद हमारा नंबर आता है दूसरे अंबर पर हम लोग हैं लेकिन एक बात आरो और आपको बताता हूँ इसके अलावर कि देखिए चाइना एक समय अंग्रेजों अंग्रेज जो वस्तारवादी नीपिती अपनाते था वही आज कल स्वेकिती है लगबक्न सभी से उसका सीमा अब्यवाद क्या है चल रहा है अतों है अन्ग 옆erson यह सैंनारियों दिवस कब मनाया जाता है वी सैंनारियल दिवस की बात हो रही है और आपको यह और बात बता हूं मैं, बैसे बातें तो बहुत बताता रहता हूं, देखिए जब भी आप लोग ए पैपसी बैपसी पीने से अच्छा है, कि नारियल अगर आपके उसमें मिलता है आपके छेत में, तो उसे पिया करिएगा, उससे क्या होता है कि आपको काफी फायदा भी होता है, समझ अगरस्त को आपका विस्व नारियल दिवस मनाया जाता है, और इसके कई फायदे भी होते हैं, ठीक है, और इसी दिन आपको बताऊं, दो अगरस्त, दो सेप्टमबर को, इंडोनेसिया के जकारता में APCC की स्थाफना की गई थी, यानि कि ACI विसांत नारियल समूदाय की ब और पितेकवसिस की एक थीम रखी जाती है, और इस बार की अगर हम लोग थीम की बात करें 2021 के लिए, तो एक सुरक्षित समावे सी लचीला और टिकाव नारियल समूदाय का निर्माण COVID-19 महावारी और उसे से परे, इस बार की क्या है, थीम है, इसके आप देखिए, नारि पहादे बताईए, तो नारियल में मैगनीज, कारोहाइडेट और प्रोटीन होता है, और जो आप जानते हैं कि अट्डियों के लिए बहुत चरूरी भी रहता है, अट्डियों को मजबूत भी बनाता है, नारियल का दूद और तेल इसकीन के को गिलोइंग बनाने में काभ भी होता है, नारियल पानी में बेटा में C, मेगनेसियम और पोटेसियम मौझूद होता है, और जिससे आप सभी को मालू होने चाहिए कि गलेट पेसर को कंट्रोल करने में मदद मिलती है, पेट की चरवी करने में में मदद मिलती है, और हो जाना अगर नारियल पानी पीद करवरड के नए चेयर्मेंन बने हैं कौण बैक्ती केंदरियय क्षम करवोड यानि कि सिभी डिटी के नए चेयर्मेल बने हैं पिके Halo स्वामी है एच शटाला जेवी महापात्पर आरजες पांडे तो इसमें याद रखी जेवी महापात्पर होगी ओर केंदरियय पित्यक्ष बोर्ड इसे आप लोग Central Board of Direct Texas भी गएते हैं तो इसके बारे मैं याद रख सकते हैं आप लोग और इसके अगर हम लोग स्तापना की बात करें तो भारत पित्यक्ष कर से संबंदे सभी मामले एक जनवरी 1964 उसे के अंदरी ये पित्यक्ष कर बोर्ड यारी CBDT को सौफ दिये थे और इसे राजिस से बोर्ड अधिनियम 1963 से अधिकार भी दे दिये गये थे और CBDT बित्त मंत्राले में राजिस्ट बेवाग का एक हिस्ता है ये भी आप लोग याद रख सकते हैं अध्यक्षिन है कौन कोईला खानां में काम करने वाली भारत की पहली महला इंजिनियर बनी है नमिता चौद्री, बिजैशरी गौन, आकांचा कुमारी, मिनाच्ची कंडाला तो याद रखे आकांचा कुमारी होगी इसमें C option आपका बिल्कुल सही रहेगा क्या रहेगा C option आप लोग लगाएगे अंगला कुशन ने लद्दाग पिसासन ने किसी अपना राज्य पसू गोसित किया हुआ है देखे पहले आप सभी जानते ही कि लद्दाग जमू कस्मीर का इससा हुआ गरता था लेकिन अब आप सभी को मालू ये भी होगा कि 31 अक्टूबर 2019 से लद्दाग अलग हो चुका है समझे रहे हैं आप लोग इसकी रादनानी ले बना दी गई है और यहाँ आपकी बिलान सबा नहीं हो गई केंदर सासित परेसे और यहाँ आपका उपराजपाल होगा इस तरह से नील गाए हिम तिंदुआ, सफिद बिल्ली रेड पांड़ा तो याद रखी हिम तिंदुआ होगा इसका क्या होगा हिम हिम तिंदुआ यहाँ का पसी उसू बनाए गया है और दो जिले है अभी यहाँ ले और कारगे यहाँ की अभी जिले है तो यह आप लोग यह याद रख सकते अगले कुश्टिन की तरफ चलते हैं कौन दो पेरालंपिक मेडल जीतने वाली पहली भारती महला एथलीट बनी है देकि पेरालंपिक मेडल एक तरफ से ओलंपिक वही होते है जिसमें आपने देखा होगा जो विकलाग होते हैं वही इसमें भाग लेते हैं और एवी आपके टोके जापान में ही हुए है भावीना पटेल आउनी लेकरा एकता प्यान और करम जिवती दलाल तो याद रिखिसम अवनी लेक रहा होगी इसमें ठीक है क्या होगी बी ओप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा इसमें इन्होंने महलाओं की 50 मीटर राइफल की P3 SH1 इस परदा में कस्पदक जीत कर इतियास रखा है ठीक है यह आप लोग याद रख सकते है ब्रॉण्ज मेडल भी पर निसाना था और अब नीड़े 445 दिसमलों का स्कूर करते हुए पदक पर कपज़ा करने में सफल रही है और टोक्यो पर अलम्पिक में आवनी का यह दूसरा पदक है ठीक है और ऐसे पहले हुआ स्वड़ पदक जीच चुकी है चलिए आगे चलते है कौन वेक्ती राष्टी एस पाथ निगम लिमिटेट के नई अध्यक्ष प्रवंद ने देशक बने है बताए आपके सामने चार ओप्सन है मनीज सहवाग, रमेश देशाई अतुल भट, आनन्द भुसाल क्या करोगे? कुछ करोगे भी? तो अतुल भट होंगे इसमें C आपका बिलकु सही रहेगा राष्टी एस पाथ निगम लिमिटेट के नए अध्यक्ष है और राष्टी एस पाथ निगम लिमिटेट की बात करें तो आपको बताने कि इसकी स्थाबना 18 प्रवरी 1982 होई थी और इसका हेटकवाटर आपको विसाका पट्रम में देखने को मिलेगा ठीक है? अगला कुछन है कौन सबसे अधिक इंटरनेशनल गोल 111 करने वाली फटोल खिलाडी मने है? इसमें पहला ओप्सन कहा है कि क्रिष्टियानो रोनाल्डो लियोनेल मिस्सी मैसी और सुनील चेत्री या केल्विन डी व्यून तो याबर कि क्रिष्टियानो रोनाल्डो होंगे इसमें ए ओप्सन आपका विलकुष सही है महराष्ट सरकार ने किस सहर में राजी ग्रांदी के नाम पर साइन्स सिटी इस्थाबित करने की गोशना की हुई है महराष्ट सरकार ने डासिक में जलगाओं में, मुंबई में या पूने में तो याबर कि पूने में की है किस में? पूने में की हुई है और महाराष्ट के बारे में बात करें तो आप सभी को मालो होना चाहिए कि अभी यहा के वर्तमाद मुखमंत्री कोन है उदा उठा करें और यहाँ इसकी राध्धानी की बात करें तो मुंबई है और नांगपुर इसकी बिंटर राध्धानी है और एक माई 1960 को इसे राज बन अलोग सभा में आपकी 48 सीटे ठीक है अगला कुश्चन है कौन इंजिनियर्स इंडिया लेमिटेड ई आई एल की नई चेर्मेन इबं प्रबंध ने देशक बनी है अनीता राव दीपती जोसी बलती का सुकला रस्मी चावला बताएए तो इसमें होगी वर्धी का सुकलां सी ओप्षन आपका बिल्कु सही रहेगा और इंजिनियर्स इंडिया लेमिटेड की अगर बात करें तो 1965 में इसकी स्थाफना हुई थी और इसका हेड़कॉर्टर इंडिया में ही देखने को मिलेगा आपको अभी हाली में संपन हुए टोकिव पेरालंपिक में 2020 में किलो में भारत ने कुल कितने पदक जीते हुए उपधाई कि यह 13 17 19 22 तो याद रख़िए 19 रहे हैं इसमें कितने 19 रहे हैं जिसमें आपके 5 तो आपकी गोल्ड है 8 सिलबर हों अच्छै आपकी वरॉज मेडल है गोल मिलाके टोटल 19 रहे है तो भारत को 24 बास्तान मिला है इसमें अंगला question है Tokyo Paralympics 2020 में भारत ने कौन-कौन से कुल 19 पदक जीते हुए 5 गोल्ड आपको बीचे भी बताया हुआ है 8 आपके silver और उच्छे ब्रॉज यानि की B option आपका बिल्कुस सही रहेगा इसमें अगर हम लोग गोल्ड की बात करें तो आउनी लेकरा आपने देखा होगा कि वोमेंस 10 मीटर एयर राइफल शूटिंग में स्टेंडिंग एच एस में फर्ष्ट में इन्होंने सुवड जीता हुआ था सुमित अंतिल इन्होंने मैंस जियोलिंग थ्रो एफ चौशट में मनीश नर्वल नर्वाल इन्होंने पिष्टल में इस तरह से सुटिंग में और पिरमोद भगत बैड मिंटन में और किसना नागर तो याद रखी इसमें इन्होंने भी बैड मिंटन में वहीं अगर हम लोग रज़त पदक की बात करें तो भाविना वेन पटल इन्होंने टेवल टेनिस में निसाद कुमार इन्होंने हाई जंप में देविंद जाजरिया इन्होंने जिवलिंग फ्रो में योगेश कफूनिया इन्होंने आपको बता दूं कि जो डेस्कस थ्रो होता है ना उसमें सिंग राज अधाना इन्होंने पिष्टल एक तरह से सूटिंग में मरियपन थंगा वैलू इन्होंने मैंस हाई जंप में प्रमीड कुमार मैंस हाई जंप में सोहास एल यती राज बैडमेंटन में इन्होंने ठीक है वहीं अगर हम लोग कास्पदक की बात करें तो सुंदर सींग गूजर इन्होंने मैंस जिवलीन थ्रो में सिंग राज अधाना इन्होंने पिश्टल सूटिंग में सरत कुमार हाई जंप में आउनी लेकरा इन्होंने सूटिंग में ठीक है और हरविंदर सिंग इन्होंने इंडिविजूल रिकर्व आर्चरी में और मनुष सरकार ने आपको बेडमिंटन में इन्होंने जीता हुआ ह ठीक है अगला कुछन है पूरे भारत में पास तेप्टम्बर को किनके जनम देवन पर सिक्छक दिबस मनाया जाता है किसकी बात हो रही सिक्छक दिबस की बात हो रही समझ रहे है आप लो तो गताई इसमें जवाल लाल ले रूप सरपल्ली राधा किष्णन सरदार बल्लब भाई पटे एपीजी अब्दुल कलाम साहम तो आप सभी को मालो होगा सरपल्ली राधा किष्णन की जनम दिबस पर इनके बारे में एक और बात बता हो आपको इन्हें जितनी उपादियां आप लोग दे सकते हो उससे भी आगे रहे है आप दें कि ये भारत के पूर्वराख्टपती भी रहे है विद्वान भी रहे है भारत रतल से सम्मानित किया गया था इन्हें टेक है और इनी के जनम दिन पर यारी भी पास सेप्टमबर को सिख्छक देवस आप लोग मनाते हैं तो यह भी आफ लोग याद रख सकते हैं और सरफली राधा किसमन की बारे में बात करें तो पास सेप्टमबर 1888 मेंट का जनम हुआ था और सत्र एफरेल 1975 मेंट की डेथ हो गई थी देखिए और विस्व वर्ल्ड टीचर्स डे भी मना जाता है सिक्चक दिबस भारत में भी मनाया जाता है आप देखिए वर्ल्ड इस्तर पर भी मनाया जाता है समझ रहे हैं कि नहीं समझ पा रहे हो पास अक्टूबर को मनाया जाता है पास सेप्टमबर को आपका भारत में मनाया जाता है सिक्चक दिबस और पाच अक्टूबर को विस सिक्षक देवस पूरे एक तरह से दुनिया में मनाये जाता है और इस बार की थीम रखे गई है COVID-19 महामारी के चलते सिक्षा चेत को काफी नुक्साज उठाना पड़ा तो इस सिक्षा को फिर से पटरी पर लाने के लिए सिक्षकों की भूमिका सिक्षा को फिर से पटरी पर लाने के लिए सिक्षकों की भूमिका एक इसके वार्ड जो आपका टीचर दे होता है यानि कि विस सिक्षक देवस उसी के थीम है ठीक है यह आप लोग याद रखेगा चली आगे चलते हैं कौन भारती है व्यक्ति ये सियाई इसक्ष महासंग की नई उपाद्यक्ष बने है बताईए ए एस एप भी से आप लोग सौट में कहते हैं दीपक में सरा मलेश बटाचा आसी सुरेजी जूग साइरस पॉंचा तो याद रखेगा इसमें साइरस पॉंचा होंगे और 1980 में इसकी इस्थापना की गई थी दीग है और इसका हैड मलेशिया में आपको इसका हैड कोटर देखने को मिलेगा चली अंगला कुप्षन देखते हैं कौन कम केलोरी बाली सुईटनर ब्रांड सुगर फिरी की ब्रांड नेबस्टर बनी है और नहीं लेकर पीवी सिंदू कैटरीना कैप या फर देपी का पादू कौन तो याद रखें कैटीना कैप होंगी कई लोगों को आप देखते हैं कि डायोटीज रहती है तो एक तरह से उन्हें सुगर फिरी जो भी खाते हैं सुगर फिरी चाहिए होता है अंगला कुप्षन ने कौन बेखती युनाइटिन इंडिया इंसोरेंस की नए अध्धिक्ष साय प्रबंदन इंदेशक यानिकी CMD बने है इसमें आपका कह रहा है कि SL तरपार्टी, MK चोधरी, SP जाजड और P के स्रीवास्तो तो याद रखिए SL तरपार्टी होंगे इसमें कौन होंगे? SL तरपार्टी साहब होंगे और United India इंसोरेंस की बात करें तो 18 फरबरी 1948 में इसकी स्थाफना हुई थी और चैनने ही में इसका है एड़क्वाटर आपको देखने को मिल जाएगा अंगला कुप्षिन है हमारे सामने किसे देश की पूर फुटवालर जीन पेरे एडम्स का 73 वर्स की उम्र में डेथ हो चुकी है इनकी इसके देश से जुड़े हुए थे बताईए चार आप्सन है इस्पेन, फरांस, बेलजियम और राजिय क्या करोगे आप लोग बताईए कुछ तो याद रखे फरांस के थे और आप लोग फरांस देश को एक और बज़े से काफी जानते हैं रखेल हम लोग करीते हैं फरांस से समझ रहे हैं फरांस हमें रखेल बैशता है इसकी पैरेश, इसकी रादधानी है यूरोप का एक देश है पश्चिमी यूरोप का, ठीक है अंगला खुष्चिन है मारे समने राष्टपती रावनाद कोविद ने कितने सिक्षकों को वर्ष 2021 का राष्टिय सिक्षक सम्मान दिया है बताए चालीस, चावालीस, उननचास या चापन तो याद रखे, चावालीस को दिया गया है और एक बात और आपको बता दें देखिए नाम पूछा जाना मुश्किल लहता है चावालीस को आप लोग याद थोड़ी रख पाऊगे कोई भी याद नहीं रख पाएगा तो इसमें मुझे लगता है कि टोटल याद रखिएगा और इसमें आप देखें कि महराष्ट से हैं तेलंगाना से हैं असम से आद्रपदेश, सिक्किम, तमिलाडू, उडिशा, गुजरात, बिहार, राजिस्थान, उत्तरपदेश के दो-दो सिक्छक हैं इसमें और आपको बता दूँ 2021 के पुरुष्कार पाने बालों में से नो महलाएं भी हैं तो ये भी आप लो याद रख सकते हैं राष्टी, सिक्छक, संबान की बात हो रही है कितने को दिया गया चबालीज को अंगला कुशन है 8 सेप्टमबर 2021 को अंतराष्टी है साखचरता दिवस मनाया गया जिसे पहली बार कम मनाया गया था 1966, 1968, 1971, 1978 तो याद रखी 1966 में पहली बारी मनाया गया था राष्टी है अंतराष्टी है साखचरता दिवस की बात हो रही है 8 सेप्टमबर को दुनियावर में अंतराष्टी है साखचरता दिवस मनाया गया है और दिवस को आपको बता दूँ थीम इस बार की रखी कि human centered recovery के लिए साक्षरता digital divide को कम करना और ध्यान दें कि देखिए पहली बार ये UNESCO ने 7 नवंबर 1965 में अंतराश्टी साक्षरता दिवस मनाने के अब फैसला किया था लेकिन पहली बार ये कब मनाय गया था 1966 में अब यूनेसको की यह बात हुई है तो यूनेसक के बारे में बता देता हूँ देखिए यूनेसको की आप लोग सहयुक्त राष्ट सेक्षिक विग्यानी के बुर्ण साज़कितिक संगठन की नाम से इसे जानते हैं इसकी स्थापना 16 नवंबर 1945 में हुई थी और इसका एड़क्वाटर आपको पैरिस फिराज में देखने को मिल जाएगा ठेक है अगला कुश्चिन है मारे सामने कौन बैक्ति कौन बैक्ति इंटरनेशनल रोड फेडरेशन की भारतिये साखा के अध्यक्ष बने है अमेत गोस्वामी राकिश चौदरी अब्दोल आहमत 37 पारे तो याद रखे 37 पारे खोंडिस में कौन होगे 37 पारे खोंडिस में और इसकी अगर हम लोग इंटरनेशनल रोड फेडरेशन की बात करें तो 1940 में इसकी स्थापना हुए थी ठीक है अगला कुमिशन ने किसे साथवा यामीन हजारी का भूमवान ऑफ सबस टांस अवार्ड मिला है गीता चोपडा नीतु सर्मा नमीता गोखले मानसी राना तो याद रखी इसमें नमीता गोखले होंगी आपकी कौन होंगी नमीता गोखले होंगी इसमें यह लेखी का है नमीता गोखले इन्हें साथवा यामीन हजारी का भूमन ऑफ सबस टांस अवार्ड दिया गया है जैफोर लिक्ट्रेचर फेस्टिवल की सह सस्ताफक और सहने दे सकें गोखले हेमालैन इकोज और कुमायो फेस्टिवल और लिक्ट्रेचर एंड दा अवार्ड का भी आर्ट्स का भी उल्ले करती है और इस बार से कि आमीन हजारी क्या वूमेन ऑफ शर्फ टांस अवार्ड से समानित की जाने माली कोखले पूरुवत्तर भारत की पहली महला है ठीक है यह भी आप लोग याद रख सकते हो रखोगे भी चली अगला कुश्चन की तरफ पर दे किस सहर में भारत का पहला सबसे उच्चा बायू सोधक यंद यानि की 24 मीटर लगा है लम उच्चा सूरक में, चंडीगड में, जैफुर में, भोपाल में तो याद रखिए चंडीगड में लगाया गया चंडीगड में भारत का सबसे उच्चा बायू सोधक यंद लगाया है चंडीगड के सेक्टर 26 इसते ट्रांसपोर्ट, चौक पर भारत का सबसे उच्चा बायू सोधक एक तरह से लगाया है इसको उच्चा ही 24 मीटर आपको देखने को होगी लिगा और और आधुनिक तक्नीवाले से बायू सोधक यंद में लगाया है आई स्पीड पंका अपने आप गंदगी को साब कर देगा ठीक है वेस्ट के पहले आपने देखा होगा दिली में लगा था 20 मीटर उच्चा बायू सोधक यंद चलिए आगे चलते हैं किस राजी सरकार ने एस्बी आई की पूर्ख चेयर्मेंट रजनीश कुमार को अपना वित्तिय सलागा बनाया है मताहिए मंद्यपेदेश मंद्यपेश गुजरात हर्याड़ तो य्यादर की आंद्यपेश होने हैं किसम्ने आंद्यपेश अब देखिए आन्दुपिदेश की बारे में अगर बात करें हम लोग तो आप सभी को वालो वोगना चाहिए कि भासाई अधर पर गठित होने वाला पहला राज्य था आपका आन्दुपिदेश और एक नवंबर 1956 में सिराज बनाए गया था अमरावती इसकी राजधानी देखने को मिलेगा यहां कि अभी वर्तमार मुखमंत्रीग की बात करें तो बाइये स जगन मुखन रेड़ी यहां की मुखमंत्री अभी यहां बिदान सभा भी देखने को मिलेगी विदान सभा में 100 75 percent हैं वो विदा होगा सरकारी बेंक है और वित्तिय सिवाय उपलब्द कराती है एक जुलाई 1905 में इसकी स्थावना हुई थी और इसका हेड़क्वाटर आपको मुंबई में देखने को मिल जाएगा आप मैंसे कई लोगों की इसमें अकाउंट भी होंगे कौन बैक्ती टाटा ए आई ए लाइफ इंसुरेंस के ब्रांड एमिश्डर बने हैं बताई चार ओप्सन है विराट कोहली साहब या फिर अमिता बच्चन नीरफ चौपड़ा अच्छ है कुमार तो आप सभी को मालो होना चाहिए इसमें नीरफ चौपड़ा को बनाए गया है गोल्ड मेडल बिजेता है ना और सन टाटा ए ए लाइफ इस्टोरेंस की बात करें तो सन दोजार में इसकी इस्ताफना हुई थी और मुंबई में इसका हेड़क्वाटर आपको देखने को मिल जाएगा अंगला बुक्षन है कौर भारती मूल के ब्यक्ती ऑस्टेलिया ही स प्राइविंड निलकेस जहां अतुल किलार्क हैमंद धन जी तो याद रूखे हैमंद धन जी होंगे इसमें और एक बात और आपको बतादे कि बाहरतीय लोग दुनिया में भेल चुके हैं और मुझे लगता है कि एक दिन बहुत दूर नहीं बो दिन कि जब हमारे देश के लोग मूल के लोग भारती मूल के लोग राष्ट पती बन रहे होंगे पिधान बंदरी बन रहे होंगे कमला हैरेस को देख लिए भारत अमेरिका की उपराष्ट पती बने हुई है अंगला कुष्ण 21 राजजी की सरकार ने पेड़ों को बचाने के लिए प्राण बायू दियोता पैंसल यूजना सुरू की हुई है और मुझे लगता है कि आप सभी ने समझ भी आ गया होगा कि पेड़ों को अपका महत्त हमारी जिन्दगी में कितना है लॉक डाउन में कुरोना महारी ने सब कुछ यात दिला दिया है और हमें पेड़ों की रख्षा करनी चाहिए हर्याना, राजिस्थान, महराश्ट, जहरकण तो याद रखिए हर्याना होगी इसमें क्या हर्याना सरकार ने या किया हुआ है हर्याड़ों सरकार ने पेड़ों को बचाने के लिए अनोखी स्क्रीम जे शुरुगात की हुई है ठीक है और इसके इन भूमी हिन किसानों के लिए आने वाले सवाय में ओपियों की सावित होगी क्योंकि इसमें पेड़ों की देखवाल करने वालों को सालाना 25 रुपे बेंसन देने का फैसला भी किया गया है वहीं अगर हम लोग हर्याड़ा की बात बारे में बात करें तो इसकी राधरी चंडी गण और एक नमंबर 1966 को इसे राजज बनाए गया था मनोवलाल खटर यहागिया भी बरत्मान मुकमंत्री है बिधान सवावे आपको 90 सीटे देखने को मिलेगी राज सवावे 5 सीटे लोग सवावे 10 सीटे है ठीक है तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं रखोगे की नहीं रखोगे किस सहर की हाईवे पर भारत की पहली आबाद का लेंडिंग सुविधा का उद्गाटन हुआ है बताए किस सहर की हाईवे पर भारत की पहली आबाद का लेंडिंग सुविधा का उद्गाटन हुआ है सूरत गुजराथ बाड़मेर राजिस्थान, चंडीगड, हर्यानव, अबसर, पंजाब तो यादर खिस में बाड़मेर राजिस्थान होगा क्या होगा? तो राजिस्थान होगा आप आतका लिन तो आप लोग समझ ही रहे होगे कि जब जरूरी पड़े रक्षा मंतरी राजनासिंग और सड़क परिवाहनी वाब राजबार मंतरी नितिन गड़करी ने राजिस्थान की बाड़मेर सहर में राष्टी राजमार्ग 925 पर इमर्जेसिंग लेंडिंग फिल्ड का उगाटन किया हुए है अब राजिस्थान में वाड़मीर के दच्चन में NH 995 यानि कि 925 कि गंधाओ भाका सर्खंड पर आपाद का लेंडिंग पट्टी पर पहली बार राष्टी राजमारक का उप्यूंग आई-ए-ए-फ बिमानों की आपाद का लीन लेंडिंग के लिए किया जाएगा ठीक है और राजिस्थान की बारे में बात कर अगर हम लोग तो आपको मालो होना चाहिए कि छेतपल में सबसे बड़ा राज्य है आपका राजिस्थान और जैपुरिस की राध्धानी है और यहाँ आप देखेंगे असोग गहलोद अभी बरतमान वुक मंत्री है और यहाँ आप अंगला क्विश्चेन है हमारे साबने कौन बैखती और वरक कंपनी एन एप एल की नए अध्यक्ष और प्रबंद निर्देशक बने हैं बताई यह और वरक आप जानते हैं ना नेशनल फर्टलाइजर लिमिटिड जो आपने देखा होगा कि यह क्या बनाती है खाद माद बनाती है तो निरलेव सिंग राय पिरू सराज सर्मा विश्नु कुमार मौर करपेश राम माथुर तो याद रखें निरलेव सिंग राय होंगे इसमें यह आप्शन आपका बिल मत्र अगर मुकमंत्री की बात करें किसके उत्राखंड की बरत्मार मुकमंत्री को नहीं कि वह आपने देखा कि बहुत मुकमंत्री बदले गए फुसकर्च सिंग धामी अभी यहां की मुकमंत्री है ठीक है और इसमें आपको देखने को मिलेगा बिलाल सबा सीटे 70 राजे सबा ही रहे हैं लोग सबा सीटे 5 आपको देखने को मिलेगी ठीक है हर साल विस्त यानि की पितिवर्स विस्त आत्म हत्या रोक्थां दिवस कब मनाया जाता है क्योंकि आपने देखा हुआ कि जो आगड़े आते हैं उसमें देखिए हर साल आप देखिए बढ़ती जा रहे हैं लोग आत्मत्या करते हैं लोग सुसाइड करती है जिन्यकी से बरेसान रहते हैं प्रॉन 우리 में आप में देखा है葉 इंस सेप्टमबर को उसके साथ लोगों को अपना टाइम बिताना चाहिए अब देखिए उसके साथ अगर टाइम बिताते हो अकेला नहीं छोड़ते हो तो काफियत तक उसे कंट्रॉल भी किया जा सकता है तो इसमें 10 सेप्टमबर होगा आपका वी ओप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा क्या रहे यह पहली बार 2-3 में बनाया गया था पता है और इस बार की अब थीम की बात करें तो कारवाई की मात्यम से आसा पैदा करना एक तरह सी इस बार की थीम रगी गई है क्रेटिंग हॉप थ्रो एक्सन चलिए आगे बढ़ते हैं लोग कौन वेक्ती राष्टी अलब संक्य काईब के नई अध्यक्ष बने हुए राष्टी अलब संग्य आईउक की बात हो रही है सेयद खान महमूद, एकवाल सिंग लालपुरा, जफर दीन मलार और राजिस्कमान नकवी बताए एकवाल सिंग इसमें लालपुरा हूँगे हम लोग राष्टी अलब संक्य काईब की बात करें, तो 17 मई 1993 में इसकी इस्ताफना हुई थी, निव दिल्ली में आपको देखने को बज़ जाएगा एक आपने देखा हुगा बहु संक्यक होते हैं, अल्ब संक्यक होते हैं, कि आप देखें कि उनकी संक्या कम देखें, भासाई अधार पर आप देखें भूपैन्द पटल गुजरात की कोई से नए मुक मंत्री बने हुए, किस नंबर की हैं, 13 बे, 17 बे, 19 बे या 21 बे तो याद रखे, 17 बे मुक मंत्री हैं, ठीक है, क्योंकि आपने देखा, अभी हाल में ही बदले गए थे यहां कि राधनानी की बात करें तो गांधी नगर है, गुजरात की, एक मई 1960 को इसे राज बढ़ाए गया था, भूपैन्द भाई पटे लिहा के मुक मंत्री है, बेधासवा में 180 सीटे हैं, राजसवा में 11 सीटे हैं, लोगसवा में आपको 26 सीटे देखने को मिल जाएंग रिनेट, नाइबोड, मार्क लेनिंग, एलेक्स, फिसर और जिम, लान जोन, तो याद रखें इसमें जिम, लान जोन होगे, याहू के बारे में बात करें तो आपको गालू होने चाहिए, जन्वरी 1994 में इसकी स्थापना हुई थी, और इसका कैलिपॉनिया में आप देखे USA में, United States में, इसका हेड़क्वाटर आपको देखने को मिल जाएगा, देखने को मिल जाएगा कि नहीं मिलेगा, किसने US Open 2021 में पुरो सेकल का किताब जीता है, नोवाग जोगोवच, डेनियल मैदवे दियो, डोमिनिक थीम और रोजर फेल्टर, तो याद रखें में डेनिय आप लोग बिल्कुल लगा होगे, रोस की है, आप मैं देखा होगा, टैनिस का लाड़ी है, अगला कुश्चन है, किसने US Open में महला एकल का किताब जीता है, वो खुर्सों के बारे में बात किये हुई थी, अब हम लोग महला की बात करें, सिमोना हालेप, एमा रदुकान, लेला एनी फर्णनाडीच, स्टैफी ग्राफ, तो याद रखें, एमा रदुकान, ठीक है, और इने की बारे में अगर बात करें तो ये, ग्रेड बेटन की है ये, ठीक है, टेनिस खिलाडी है, और करनाडा की लेला, एनी फर्णनाडीच को इन्होंने हरा कर, यूएस ओपन महला एकल का फाइनल किताब, किताब जीता हुगा है, ठीक है, किस देश के पूर्व राजपती रही, जॉर्ज, सेंपियों का 81 वर्स की, उम्र में इनकी डेथ हो चुकी है, मौत हो चुकी है, कहां कि थे, बताइए, पुर्दगाल यूकरेड, फ्रांस, पोलेंड, तो याद रखी ये, पुर्दगाल के थे, और आपने देखा होगा कि पुर्दगालों का हमारी उपर राज भी रहा है, आपने देखा है कि गुआ पर तो काफी समय तक रहे हैं, इसकी राधानी ये लिस वन है, ठीक है, गुआ, किसकी पुर्दगालों की, पुर्दगाली गड़ राज, यूरो में मिलेगा आपको ये देख, यूरो महादीर में, कौन भार्टी वेक्ती ECI उलम्पिक फरिशत के कारकारी अध्यक्ष बने हैं, बताए, अर्जुन सिंग, रगुपाल, तस, रंधीर सिंग, तेलोग नहरा, क्या होगा इसमें से, तो इसमें रंधीर सिंग होंगी, ठीक है, ECI उलम्पिक फरिशत की बात हो रही है, इसे आप लोग और सी, एवी कहते हैं, ओलम्पिक काउंसिल ओफ एसिया, 16 नमबर 1982 में इसकी स्ताफना भी थी, और कुवेद में इसका हेड़क्वाटर आपको दीखने को मिल जाएगा, ठीक है, एक खेलो की सर्वोश संस्थायस, ठीक है, अंगला कुशन है कौन दुबई का, गोल्डन बीजा पाने वाले पहले गोल्फ लाड़ी बने, जौन रहम, जीव मिलखा सींग, दुस्तन जौन सन, फिल्म मिकेलसन, तो याद रखी जीव मिलखा सींग होग इसमें, बी ओप्सन आपका, बिल्कुश सही है, दस साल का पेदिशित, दुबई, गोल्डन बीजा ने दिया गया है, अंगला कुशन है, अजीज, अक नोच, किस देश के नए पिधार मंतरी बने है, मुरक्को, एतोपिया, नाइजेरिया, यूगान्डा, तो याद रखी मुरक्क के बने हुए, कहांगे, मुरक्को के बने हुए, उत्री अफिकाय का एक देश है, मुरक्को, रवत इसकी राधानी है, रवात इसकी राधानी है, ठीक है, अंगला कुशन है हमारे सामने, कौन फेक्ती राष्टी कंपणी कानून अपिलियर नियाधी करण के नए कारवबाहग अध्यक्ष बने है, राष्टी ये कंपणी कानून अपिलियर नियाधी करण के बात हो रही है, इसकी स्ताफना एक जून 2016 को की गई थी, ठीक है, किस राष्टी की सरकार ने के सालों के लिए बाजरा मिसन सुरू किया हुआ है, बाजरा मिसन की बात हो रही है, राजिस्थान चत्थीसकड असंप केरल, तो याद रखें, चत्थीसकड होगा इसमें, कौन होगा, चत्थीसकड होगा, बाजरा मिसन एक तरह से सुरू किया हुआ है, मुखमंत्री यहां के बूपेस बगेल ले, इसका उद्देश है है कि किसानों को चोटी अराज की फसलों के लिए उचितमूल दर्फिदान किये जाए, सही रेट एक तरह से उन्हें दिया जाए, क्योंकि किसानों को आप देखते हैं कि सही रेट नहीं मिल पाता है, और एक नवंबर उन्ने सन 2000 में इसे मद्दपिदेश से अलग करके राज बनाए गया था, राय पोरिक्स की राजधानी है, जिससे आप लोग अटल नव्यारवी कहने लगे हैं और भूपेस बगेल आके अभी बर्तमार मोक मंत्री हैं, नव्य सीटे आपको विधास सभावे देखने को मिल जाएगी, राय सभावे 5 सीटे अलोग सभावे 11 सीटे देखने को मिल जाएगी, देखी जब तक मद्विदेश का हिस्सा था 36 गड़, तो छेटफल में मद्विदेश सबसे बड़ा था, अब आप देखी दूसरी नमबर बहें, राजिस्थान पहले पे पहुँच चुका है, 14 सेप्टमबर 2021 को पूरे भारत में, राश्टी हिंदी दिवस मनाये जाता है, जिसको मनाने की सुरुवात कब हुई थी, हिंदी दिवस की बात हो रही है, राश्टी है हिंदी दिवस, अब देखते हैं ना गी, आपकी सामने ओप्सन क्या गया है, 1950, 1953, 1956 वह 1964, तो आपको बता दूँँ, इसमें 1953 हुआ, देखी एक और बात बता दीता हूँ, कि ये डारेक्ट कुक्षेस पुछा जा सकता है, कि राश्टी हिंदी देवस कमनाया जाता है, 14 सेप्टमबर को, क्याँ? 14 सेप्टमबर को, और 14 सेप्टमबर उन्नी सो रजचास को हिंदी को राजबासा एक तरह से दरज़ा दिया गया था, हिंदी को बड़ावा देने के लिए, और इसके अलाबा आप लोगों को एक डेट और याद रखना है, अबिस तो हिंदी देवस की कभी बात हो तो दस जन्मरी को मनाते हैं उसे, ठीक है? और 1903 में हिंदी के प्रिचार पसार के लिए अह साल 14 सेप्टमबर को हिंदी देवस मनाया जाता है, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं, अनुचे 343 आप लोगों ने फड़ा है, अनुचे 343 एक में इसका उल्ले किया गया है समिनार में, भारत की राजभासा हिंदी और लिपी देवनांगरी होगी, ठीक है? जो आप देखिए आजकल हमारे देश में हिंदी की क्या इस्तिति है? हिंदी माता, हिंदी बाता की बहुत बुरे इस्तिति है हमारे देश में, आपको पता होना चाहिए? अब देखिए अब कोई पेपर होता है तो उसमें इंगले से एक तरशी अनिवारी ही कर दी जाती है वैसे होना यह सच चाहिए था कि हमारे देश में कि हिंदी को थोड़ा मातुत मिलना चाहिए था ना किस देश से सम्मधित खिलाडी लशित मलेंगा ने किरकिट के सभी प्यारूपों से सन्यास लिया है एक कहा के थे अफगानिस्तान, सिरी लंका, बंगलादेश, नैपाल तो याद रखे इस सिरी लंका के थे और मुझे लगता है कि सिरी लंका के बारे में आप लोग जानते होंगे, हमारा फडोसी है दर्चे डेसिया में आप हिंद भासागर के उत्तरी भाग में आपको देखने कुमलेगा एक दूइफिय देश है और इसके बारे में आपको मालू होगा कि हमारे साथ के ते एक सम्मंद काफी रहे है कभी सीता माता राबड आपने देखा होगा, सुना जाता है और एक बात और पाक जल्टमरू और जो मननार की खाड़ी है इसे भारत और स्री लंका को एक तरह से अलग करते है याद रखेगा आनन कुमार को दिया गया है ब्रह्मानन्द पुरुसकाल के से दिया गया है आनन्द कुमार को दिया गया है अब आप करेंगे कि आनन्द कुमार को ने आपको बता दूँ कि सुपर्थाइटी जैसे का अन्दिकारी सिक्षा योजना की जरीए देश में एक मूप सामाजी परिवतर लाकर समाज की बंजी तपके की सेग्रों बच्चों को IIT समय भारत की जो टॉप एक तरह से आप देखिए परिख्षाएं होती उसमें पास करवाते हैं आनन्द कुमार अब समझ रहें काफी इन पर एक मूवी भी बनी हुई है यहने काफी पुरुसकार भी दिये गया है तो इन्हें स्वामी ब्रह्मानंद पुरुसकार भी दिया गया है स्वामी ब्रह्मानंद के बारे में बात करें तो आप सभी जानते हैं कि हमारे रामकिस्र मिशन की पिथम संग्याद ध्यक्ष थी 21 जन्मरी 1863 मेंड का जन्म गया था 10 अप्रेल 1922 मेंड की डेथ हो गई थी तो यह आपनो अंगला गुशन हमारा कि हर साल 15 सेप्टमबर को किनकी जनम दिवसपर पूरे भारत में इंजेनियर डे मनाया जाता है आप लोगों ने वी टेक किया होगा वी किया होगा तो आप लोगों को माल होगा इंजेनियर डे की बात हो रही है है ए उप्शन करा है मोख्छ गुंडम विसुश्वरिया और बी करा है सतीज धवन और सी करा है विक्रम सारा भाई और डी करा है बेरगे से कुरियन ही होगा मोग्ज गुंडम बिसस्वरिया ठीक है यह option आपका कैसा रहेगा विल्कुल सही रहेगा क्या रहेगा बिल्कुल सही रहेगा देखिए भारती लीवल पर मनाया जाता है पूरी दुनिया में नहीं मनाते हैं यह भी आप लोग याद रखना चाहिए और इसे दिबस को इसलिए मनाया जाता है कि देश में जो इंजिनियर होते हैं इनके पिदी सम्मान उनकी का करती थी सम्मान हुआ करता था लेकिन आज आप देखी कि क्या अगर किसी का बेटा अगर बच्चा वो करता है इंजिनियर तो उसका बात बोल लेता है रोक देता है आप सभी जानते इस बात को मुझे नहीं बताने की जरूरत नहीं है तो यह याद रखना चाहिए और इनके अगर हम लोग मोक्ष गुंडम विस्वस्वरिया के जनम की बात करें तो मैसूर के कोलार जिले में 15 सेप्टमबर 1860 को हुआ था और उनकी योगदान को देखते हुए 1968 में उनकी जनमतिती को ही अभियांता दिबस यानि की इंजिनेर डे की रूम में मदानी की घुशना हु इस पुरुस खिलाड़ी को अगस्त 2021 के लिए ICC फिलियर ओफ दा मंत अब और मिला है और एक बात आपको बता हुँ कि हर महीने में मिलता है लगबग आप देख रहे होंगे और इसमें आप लोग पुरुसों का भी याद रखा कीगे महलाओं का भी याद रखा कीगे इसमे आपका बिल्कुस सही रहेगा और ICC की बात करने तो International Cricket Council इसे आप लोग कहते हैं और इसकी स्थापना 15 जून 1909 में भी थी और दुबाई यू उनाइटेड अरफ अमिरात में इसका आप लोगों को मुख्याल है देखने को मिल जाएगा ठीक है आगे चलते हम लोग किस महला ठलाडी को अगस्त 2021 के लिए ICC Player of the Month का अवार्ड मिला है मैंने बोला था न कि पुरसों की बात होगी उसके बाद महलाओं की बात होगी और आप चाहें तो पहले महलाओं की बात कर सकते हैं वोई भेदभाव नहीं रहे न चाहिए आज की सबाए में तो आप सभी जानते हैं कि महलाएं पुरसों से आंगे इप्तरक्की कर रही है सनामीर एमियर रिचर्ड सन कैथरीन हेलेन और मेगन ले सिंग तो इसमें याद रखिए एमियर रिचर्ड सन ठीक है भी आप्शन आपका बिल्कुस सही रहेगा इसमें अगला कुश्चन है हमारे सामने हर साल यारी की पितीवर्स अंतराष्टिय लोकतंत दिवस का मना जाता है देखे लोकतंत के वल कहना किसी देश को लोकतंत्रिक ले जाते हैं आपको मद्दान करने का एक तरह से अधिकार दिया जाता है यह होता है कि उस देश का व्यक्ति कितना खुस है अपनी सरकारों से उसे कुछ फायदा मिल रहा है वो बोल पा रहा है या नहीं वो अपना संगटन जो भी काम करता है उसमें आजादी है या नहीं ह समय है इन बातों को देहर में रखते हुए आपने देखा होगा आपका लोकतंत क्या होता है लोकतंत कहा जाता है उस देश को और आप देखें कि चाइना को देख लेजे आप सभी जानते हैं कि वहाँ अधिकारों के लोगों के अधिकारों का कोई महत्तु नहीं रहता है व जो भी लोग तांत्रिक से जो सूचकांग काते हैं, उसमें हमारी स्थिती नीचे गरते जा रही हैं. क्योंकि आप देखते होंगे कि हमारे जो आंदूलन होते हैं, उन्हें किस तरह ऐसे सरकार की द्वारा दबाया जाता है, या सरकारों की अधिकार, जो लोगों की अधिकार हैं, उन्हें उनकी अधिकार नहीं दिये जाते हैं, तो इनी बातों को दिहार में रखते हुए, इंडेक्स जारी किये जाते हैं, तो उसमें हमारी स्तिती नीची रहती हैं, आप सभी लोगों को माल होगा कि समिधान का भाग तीन आपको मौलिक अधिकार उपलब्द कराता है, अगर आपकी मौलिक अधिकारों से कोई छेड़चाड करता है, सरकार करती या कोई और बेक्टी करता है, तो आप लोग Supreme Court High Court जा सकते हैं, Supreme Court आप लोग 32, RT गर 32 के तहट जा सकते हैं, 226 के तहट आप लोग High Court जा सकते हैं, High सेप्टमबर, तो याद रखें, 15 सेप्टमबर को मनाया जाता है, अंतरश्टी है, लोकतंत दिवस की बात हो रही है, कब 15 सेप्टमबर को, तो ये भी आप लोग याद रखेंगा, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, अंगला कुश्य ने, 16 सेप्टमबर 2021 को विस ओजोन दिवस मनाय गया है, और इस दिवस को पहली बार कम मनाय गया था, एक बात और देखिए आप, बता दूँ आपको, विस ओजोन दिवस, इस से कुछ से कई बार पूचे जा चुके है, कई बार, आपको बता रहा हूं, कई बार का मतलब समझे, 1990 में, 1995 में, 1999 में, सन 2002 में, तो याद रखे, इसमें आपका क्या लगा होगे, 1995, बी ओप्सन आपका, बिल्कु सही होगा, क्या होगा, बी ओप्सन, बिल्कु सही होगा, और आप सभी जानते हैं, कि जो ओजोन परत है, ए उपर से जो हानिकारक अल्टा वाइलेट करने आती है, इन्हें रोकती है, और हमार 1995 में मनाए गया था, कब 1995 में, और इस बार की अगर हम लोग थीन की बात करें, तो मौन्टियल प्रोटोकॉल, हमें हमारे भोजर और टीको को ठंडा रखना, ठीक है, इस बार की थीम रखी गई है, तो यह आप लोग याद रख सकते हैं, शलिए, आंगे वरते हैं हम लोग, अंगला कुक्षियन है हमारे सामने, कौन बेक्ती मालदीब में भारत की नए उच्चायुक्त, नियुक्त किये गए हैं, राजन सुकला, मुनु महावर, छोटु माधाओ, गजद सी, तो याद रखी, सुमें B-Option आपका सही रहेगा, मुनु माध महावर, और मालदीब आपको यह देखने को मिल जाएगा, अवालदीब की अगर बात करें, तो मालेस की राध्धानी है, एस या में ही बढ़ता है, ठीक है, अंगला कुश्यन है हमारे सामने, किस देश ने सम्मंदित खिलाडी, बिर्डन, टेलर ने अंतराष्टी किर्किर से सन्यास लिया है, इ हम लोग ने विस्तो का Google कबर किया हुए था, उसमें जो मैप बाला पार्ट हम लोगों ने कबर किया हुए था, तो उस समय हम लोगों ने विस्तार से मैप का सहारा लिकाच, एक एक पॉइंट को देखा था, तो मैप के नाम से आपकी प्लेलिष्ट सूची बनी हुई है, व कौन भागतिये महला अंतराष्टी नागरिक उड्डेन संगठन की नई अध्यक्च बनी है, यह ओप्शन कहे रहा है, रस्मी सर्मा, अजंता वोहरा, सेफाली जुनेजा और दीपी का सिनहा, तो याद रखी सेफाली जुनेजा हुए इसमें, और इंटरेशनल सिविल एव अधियेशन, और ग्राइजेशन की बात करें, तो 4 अपरेल 1947 को इसका स्थापना हुई थी, और कनाड़ा में इसका, आपको क्या देखने को मिलेगा, हेड़क्वाटर देखने को मिलेगा, अगला कुश्चियन हमारे सामने, किस भारती एक लाड़ी ने, ACI इसको उनर अधियेशन से 2020 का खिताब जीता है, आधित महिता, पंकज आड़वानी और गीत सेटी, यासीन मरजेंट, तो याद रखे इसमें पंकज आड़वानी होंगे, ठीक है, क्या होगे, पंकस, B-Option आपका बिलकुँ सही रहेगा, किस खेल से सम्मदित पूर भारतिय खिलाड़ भावानी रॉय का 75 वर्स की उम्में इनकी मौत हो चुकी है, नैधन हो गई, यानिकी डेट हो चुकी है, किस खेल से जुड़े थे, फुटबॉल, हौकी, किर्केट, टैनिस, तो याद रखे ये फुटबॉल से जुड़े होगे थे, इसमें आपका क्या रहेगा, ये option आप आती है, भारत का ये पितिने दित कर चुके थे, ठीक है, अंगला कुश्य है माले सामने, कौन राष्टिय लगू उद्योग निगम लिमिटेट की नई अध्यक्च और प्रवंद ने देशक बनी है, फिर से सोन लेजे, कौन राष्टिय लगू उद्योग निगम लिमिटे NSIC की नई अध्यक्च और प्रवंद ने देशक बनी है, विसाखा जन, P का रहा है मिवला तरपाटी, C का रहा है रजनी चौकसी और अलका अरोडा, तो बताइए इसमें कि अलका अरोडा होंगी, अलका अरोडा को राष्टिय लगू उद्योग निगम लिमिटेट का अध् दिल्ली में इसका headquarter आपको देखने को मिल जाएगा, अंगला question है हमारे सामने, हर साल पितिवस, अंतराष्टी, समान, बेतन, दिवस कम मनाया जाता है, अब आप देखें कि समान, बेतन क्या मिलता है से भी को समान, मजदूरों में देख लिजी आप लोग, उनके साथ भी भी दभाव किया जाता है, तो आप समझ सकते हैं क्या इस्तिती रहती है, 15 सेप्टमबर को, 16 सेप्टमबर को, 18 सेप्टमबर को, 19 सेप्टमबर को, तो याद रखिए 18 सेप्टमबर को, यह मनाया जाता है, 18 सेप्टमबर को क्या होता है, इसे मनाती है हम लोग, और इसे अग कि अगर हम थीम की बात करें तो समान मूली की कार के लिए समान बेतन एक तरह से बिसाय रखा गया इसका एक बात और आपको बता दू देखिए यह मालू होना चाहिए कि महलाओं में हमारे अभी भी हमारे देश में महलाओं को कम बेतन दिया जाता है पुरसों के तुल्ला में सुमझ रहे हैं और कई यह इस तरह की विद्भाव आपको देखने को मिल जाएगे चरंजी सिंग चन्नी किस राजी के नए मुखमंत्री वने ह तो आप सभी को मालू होने चाहिए पंजाब के हैं कहा कि हैं पंजाब के हैं अगर पंजाब की बारे में हम लोग बात करें तो आप सभी जानते होंगे कि पंजाब करांती कारियों की धर्ती राय है आप देखिए इतिहास आप लोगों ने पढ़ा होगा तो आप लोगों क श्यासर को राजिमर आया था से चंडीगर इसकी राध्धानी है चरणजी सिंग चंडी यहां के मुखमंत्री है विधान सभा में 117 सीटें देखने को मुलेगी राज सभा में आपको 7 सीटें और लोक सभा में 13 सीटें देखने को मिल जाएगी पाकिस्तान से लगा हुआ होगा सिक्किम होगा और सिक्किम के वारे में वigator बात करें तो आप सभी को मालू होना चाहिए कुछ point तो सिक्किम के वारे में मालू होना चाहिए कि इसे के 10 February 1975 में घठन किया गया था इसका और प्रैम सिंग तमांग यहां की मुकमंत्री है और विधाल सभा में 32 सीटे है राज सभा में एक सीट है लोग सभा में भी एक सीट आपको देखने को मिलेगी गंग टोक इसकी राजदानिय सिक्किम की नेपाल से लगा हुआ है अब देखते हैं आप और यह आपका भूटान भी आसवेद बेक्ती बने हैं एलेकजेंडर टॉनी रूपॉल प्रैम टाइम यूगारस मेथू और फीटर मॉरगन तो यादरखी समें रूपॉल प्रैम टाइम बी आप्शन बिल्कु सही रहेगा एमी अवर्ड इन्हें जीतने वाली आसवेद बेक्ती बने है ठीक है और इस रगसकते हैं इनके बारे में और तेली वीजन के जानीबानी हसती है ये थेखाहिए छली आगे बढ़ते हैं हम लोग फिरहल अंगला कुशन हे हमारा कौन बैटी Facebook इंडिया के Public Policy Director बने है Public Policy Director महनों सर्वा तो याद रखी इसमें राजीव अगवाल होंगे और आपको फेस्बुक के बारे में बताएंगे तो आप सभी को माल है कि एक सोसल साइट है और फेस्बुक पर आप लोग एक्टिब भी होंगे और फरवरी 2004 में इसकी स्थापना की गई थी समझ रहे हैं आपको इसका हेट ब मानद उपादी प्यदान किया है परेस लावल अनुपम खेर नाना पाटिकर अमिताब बच्चन तो अनुपम खेर इसमें होंगे क्या होंगे अनुपम खेर होंगे इसमें तो हिंदी उनिवसिटी ओप अमेरिका ने अभी नेता अनुकम खेर को हिंदु अध्यर में डॉक्टरेट की पीएचडी की मानद उपादी दी हुई है और बताने की फिलो रीड़ा इस्तित बिस्विध्याले ने 18 सेप्टमबर को एक पिसिस कारिकरम में एक्टर को हिंदु पद्धिर में थीएचडी की मानद उपादी विदान की थी यह आप लोग याद रख सकते हैं तो रख क्या सकते हैं रखना चाहिए कोर्शन आ जाएगा अफर पश्ता आएंगे हम लोग कौन बी आर वी आरो की सड़क निर्मान कंपणी की कमान समालने वाली पिथम महला से नदिकारी बनी हैं बोडर रोड रोड और्गनाईजेशन की बात हो रहे हैं जिससे आपको माल होगा कि इसकी स्थापना साथ मई 1960 में हुई थी इसका हेड़क्वाटर आपको न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा उसी की बात करें इसमें आसा चोपड़ा मेनाख्छी मे इसकी उम्र में नेधन हो गया यानि की मौत हो चुकी है इंगलेंड के थे ब्राजील के थे बेल्जीम के थे स्पैन के थे तो याद रखे यह आपके इंगलेंड के थे कहा के थे इंगलेंड के थे और इंगलेंड के बारे में आप सभी को अगर बताना चाहूं कुछ खबर तो यूरोब में आप देखते हैं एक देश हैं और इसकी राध्धनी लंडन है, ठीक है, अंग्ले कोश्चेन की तरब बढ़ते हैं, आर राजा रेतविक भारत की कोंशे नई Grand Master बने है, आर राजा रेतविक भार TSN से नई Grand Master बने हैं, तो याद रखे सत्तर वे बने हुए सत्तर वे स्ट्रवय नंब़ की सु आपका विलकु सही रहेगा कॉर से पहले आपने देखा हुगा पूले की हर्सित राजा पिछले मैंने ही भारत के 一वं UV ग्रेंड मास्टर बने थी और सत्तर भी हैं ठीक है है हंगरी पितियों गीता में इनोंने दोरां तीसरा ओंतिंग गरेंड मास्टर नॉर्म हासिल किया है अंगला कुश्चन है मारे संग जारी वर्स 2021 की बैस्विक सूचकांग में भारत को कौन सा सितान मिला है वैस्विक नवा सूचकांग की बात हो रही है दो हजार इंकिस के 28 वा 41 पा 46 वा या 52 बताइए तो तो मुझे लगता है कि आप सभी को मालू होना अच्छी कौन सा इस्थान मिला है 46 वा मिला है मैं और इसके बारे में अगर हम और पॉइंट की बात करें तो बैस्विक नवाचा सूचकांक 2021 जिसे आप लोग G.I.I.V कहते हैं इसमें भारत की इस्तिति 46 भी नम्मर में भारत सम जारी किया गया था और इसे आपका बैद्विक जो बौधिक संपदा संगठन के बारे में सुने हो जिसे आप लोग विपो भी कहते हैं इसी के द्वारा यह जारी किया जाता है जो सयुक्तराष्ट की एक एजनसी है क्या है सयुक्तराष्ट की एक एजनसी है अगर हम लोग सेवतराष्ट की बारे में बात करें तो 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थाफना हुई थी नीवार्क में इसका USA में हो इसका हेड़क्वाटर देखने को मिल जाएगा मुख्याल है और बौधिक संपता संगठन की बात करें तो आप सभी जानते ही कि इसकी स्थाफना 14 जुलाई 1967 में हुई थी इसकी इसका मुख्याल है आपको जैनेवा स्थाफने में देखने को मिल जाएगा तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसमें अगर हम लोग ACI देशों की बात करें तो आपको मालू होना चाहिए इसमें Singapore आपका 8 भी नमबर पर चीन 12 भी नमबर पर जापान 13 और Hong Kong आपका 14 भी नमबर पर है और भारत को आप देखिए 46 बाइस थाफन में लाए और अगर हम लोग टॉप की 5 की बात करें तो Switzerland, Sweden, America, USA Switzerland आपका पहले नमबर पर Sweden, फिर उसके बाद अमेरिका देखेंगे, फिर UK देखेंगे यह आपको टॉप पर देखने को मिल जाएंगे ठीक है? यह भी आप लोग याद रख सकते हैं, रखने चाहिए मुझे लगता है चलिए ख्यारागे बढ़ते हैं हम लोग पिती बर्स अंतराष्टी सांती दिवस सेप्टमबर महिडे की किस तारीख को मनाया जाता है? अंतराष्टी ये सांती दिवस आज आप देखिए आज के लाब सांती गाया भे लोगों की जिंदगी से 19 तारीख, 21 तारीख को 22 तारीख को या 20 तारीख को, बताइए की थी जिसके बाद से पहली बार इसे साल 1982 में सेफटम माहे माहे के तीसरे मंगलवार को मंगनाय गया था जिसके बाद से 1982 से लेकर साल 2001 तक अंतराष्टी सान्ति सान्ति दिवस को सेप्टमबर माहे के तीसरे मंगलवाय को मनाया गया, वहीं सेप्टराष्ट ने साल 2002 में इसे 21 सेप्टमबर को मनाया जाने की गोशना की थी, जिसके बाद से अभी तक आप देखेंगे कि 21 सेप्टमबर को यह आपका अंतराष्टिय सांती दिवस मनाया जाता है यह आप लोग जरूर याद रखेंगे और इस बार की थीम की अगर बाद करें हैं आप लोग क्या है किसकी अंतराष्टिय सांती दिवस की क्या रही है इस साल की theme इस साल की theme रही है आपकी recovering better for an equitable and sustainable world ठीक है यह इस बार की theme रही है चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग फिरहाल अंगला question है मारे समने steel company galant group ने किस आगामी दो बरस के लिए अपना नया brand एमेशडर बनाया हुआ है इन में से बताइए कपल सर्मा को अजय देवगन को सुभ मन गिल को नीरत चौपडा को किसे बनाया हुआ है तो याद रखे अजय देवगन को बनाया हुआ है आप लोग अ की बात हो ज़िए अंगला question है हमारे सामने किसे राष्टी है फिलोरेंस 90 गेल पुरुसका 2020 से सम्मानित किया गया है एके चौदरी पीके मन गाना तो याद रखे एस वी चौदरी होंगे सो एस वी माफ करी एस वी सरसुती होंगे समें क्या होगा बी ओप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा यह आपके सेन दर्सिंग सेवा की उपमाहा ने दे सक रही है बिगेडिया एस वी सरसुती इनको राष्टी फिलोरेंस आपका यह 90 गेल पुरुसका 2020 दिया गया है चलिए आगे चलते हैं वोग राष्टी फिलोरेंस फिलोरेंस नाइटी गेल एक महिला थी और बारे महीं 1820 को इनका जनम गया तो 13 अगस्त 1910 को इनका डेथ हो गए थी उनकी याद में इतरा से मनाया जाता है तो यह आप लोग याद रख सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अंगला कुश्चन है हमारे सामने कौन बैक्ती भारतिय बायूसेना की नए प्रमुक निउप किये गए है नए कौन होंगे इसमें तो आपको बता दूं कि इसमें होंगे आपके बी आर चौधरी सी ओप्सन आपका बिल्कु सही है आप सभी जानते हैं बारतिय बायूसेना की बात करें तो आठ अक्टूबर 1932 को इसकी इस्तापना हुई थी इसका हेड़क्वाटर आपको न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा देखे बारति ससकते सेना का एक अंग है बायू योद्ध के लिए आसमान में योद्ध लड़ने के लिए इसका गठन किया गया है पिती वर्स 22 सेप्टमबर को विस गुलाब दिवस किस रोख से पीडित लोगों के लिए मनाया जाता है गुलाब आप देखिए ये पीडिक ही कुछ और है गुलाब दिवस लखवा, अलजाइम, कैं मदुंगोई तो यादर कि यादर Rouge कि लोगों के लिए एक तरसी इह मनाया जाता है किसके MIDI प्रदट लोगों के लिए मनाया जाता है देखिए जो कैंसर रोगी होते हैं खुसी उनके चेहरे पर खुसी लाना है उन्हें एक तरह से हिम्मत देने के लिए और ये देने एक 12 साल की नन्नी बच्ची मिलिन्डा रोज की यार में मनाया जाता है ठीक है अगला कुशन की तरह बढ़ते हैं कौन वैक्ती नैपाल की नए विदेश मंत्री बने है नारायन खड़का जगदीस लोम रोर राजन पाटक विस्वास यसू दरसी तो यादर केसे में नारायन खड़का होंगे और आप सभी को मालू होना चाहिए कि नैपाल हमारा पड़ोसी है हमारी संस्किती काफी मिलती जूलती है नैपाल से और इसके राधधानी की बात करें तो क्या है काठमांडू है पता है आपको और चाइना के से लगी हुई इसकी सीमा है आजकल चाइना की भासा बोलता है किस भारतिये ने U.N. में अपना SDG Advocate Nukth किया है सागर जैस्वाल किस भारतिये को U.N. ने अपना SDG Advocate Nukth किया है सागर जैसवाल, राजन दीरज, क्यला सत्यार्थी, रवन भठाचार तो याद रखी क्यला सत्यार्थी है और बच्च पन बच्चाओ, बच्चों की जिंदगी को सुधारने का काम किया है क्यला सत्यार्थी ने और आपको मालू होगा कि इन्हें नोबल पुरुसकार भी, साल्दी का नोबल पुरुसकार भी मिला था 11 जन्मरी 1954 को इनका जनम हुआ था बिदी सावे, मद्ध बिदेश के हैं सावाजिक कार करता है बाल अधिकार तो अच्छी बात है, बच्चों की जिन्दगी को बचाना एक अच्छी बात है पितिवस अंतराष्टी सांकितिक भासा दिवस सेप्टमबर महीने की किस्तारी को मनाया जाता है अंतराष्टी सांकितिक भासा दिवस कम मनाया जाता है 21 September को 23 September को 20 September को 28 September को तो याद रखिए 23 September को मनाया जाता है कम मनाया जाता है 23 September को आपका मनाया जाता है तो यह आप लोग याद रखेगा जो आपका इतिहास की बात केंदो इस दिन का पिस्ताओ World Federation of the Deb जिसे आप लोग WFD यह भी कहते हैं इस तो यह आया था हो दुनिया भर में 70 मिलियन बाधिर लोगों को कि माना अधिकारों का पितिनिदिक करने बाली बाधिर लोगों की 135 राष्टी संगों का एक संग है और 23 September का चैन इस तारीक को याद करता है जब 1959 में आपकी वर्ड यानि की World Federation of the DEV DEV की इसकी इस्थापना हुई थी ठीक है और अंतराश्थी सांकितिक भासा दिवस पहली बार 2018 में मनाय गया था तो यह अब भी आप लोग क्या करिए याद रखा करिएगा चलिए अंगले कोशिन की तरह पढ़ते हैं केंद सरकार ने किस से राज नागरी कोट्डेन मंतराले की नई सचिप की रूमें नियुकती दी हुई है अंसुप्रकास राजीब बंसल पिदीब खरोला अनुराग जैन तो याद रखी इसमें राजी बंसल होंगी आपके बी आप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा किस राजी में दुनिया का सबसे मुच्छा एलेक्ट्रोनिक एलेक्टिक चार्जे चार्जिंग इस्टेशन बनाए गया है हिमाचल पिदिस अवनल्ण पिदिस या पशे मंगाल या आपका औन्द पिदेश तो याद रखी हिमाचल मंदेश बनाए गया अगर चार्जिंग की विवस्ता हो जाती है हमारे देश में तो हमारे देश में electric ईलेक्ट्रोनिक गाडियां चल सकती है इसमें कोई दोरा नहीं होने चागे बस चार्जिंग की वहुस्ता अच्छे से हो जाए क्योंकि आप सभी जानते हैं कि लंबी दूरी तय करनी है आपको तो इतना टाइम नहीं है आपके पास कि आप चार्जिंग की वहुस्ता करते परेंगे इसके लिए आप आप देखते हैं कि क्या बनाए गए था राज बनाए गए था और यहां के जैराम ठाकूल यहां के मुकमंत्री है बिदाल सभा में 68 सीटे है तो राज्ज्य सभा में 3 सीटे है लोग सभा में 4 सीटे तो यह सब को आप लोग याद रख सकते हैं कौन अभी नेता यूनाइटिट के इंगड़म की रॉयल नेवी में मानत कमंडर नियुक्त किये गये हैं डैनियल क्रेग, टॉम हाईडी, गेरी ओल्ड मेंड, मार्टिन फ्रीमेंड, तो याद रखिस में डैनियल क्रेग होगे ये ओप्षन आपका बिल्गु सही रहेगा, क्या रहेगा, ये ओप्षन आपका बिल्गु सही रहेगा अंगले कुश्चन की तरफ बढ़ते हैं, पिती वर्स यानि की हल साल 25 से अट्परमर को भारत में अंति उदर दिवस किनकी चेंती पर मनाया जाता है, नाना जी देश मुख, पंदित दिन-देयाल उपाते हैं, राम्मनोहेल होई या अटल विहारी पाचवेग, बताए, पंदित दिन-देयाल उपाते हैं, ये ओप्षन आपका बिल्कु सही रहेगा अगर हम लोग पंडित दिन दयाल उपाद्दे है की बारे में अगर बात की जाए और अंतियोधर की बारे में अगर हम लोग बात करें कुछ तो ये गरीबों ले एक तरह से पिछड़ी लोगों को आवाज उठाती रहे हैं और अंतियोधर सब्द का मतलब होता है उत्थान और पंडित दिन दयाल की अगर बात हूँ तो 25 सेप्टमबर 1916 में इनका जन्म हुए था 11 फरवरी 1968 में इनकी डेथ होगे थी ठीक है अंगला कुश्चन है 26 सेप्टमबर 2021 को दुनिया भर में अंतराष्टी ये बेटी दिवस मनाय गया है जिसे पिती बर्स मनाय जाता है सेप्टमबर महीने के आखरी मंगलबार को सेप्टमबर महीने के आखरी बदबार को सेप्टमबर महीने के आखरी सुकबार को सेप्टमबर महीने के आखरी अभीबार को तो सेप्टमबर महीने के आखरी अभीबार को ये मनाया जाता है ठीक है D option आपका बिल्कु सही रहेगा अंतराष्टी है बेटी दिबस की बात हो रही है और बेटियों को बेटों से कम नहीं समझना चाहिए इसके उधारन आजकल आप लोग दुनिया में देख दी रहे हैं और ध्यान दें आप लोग की लड़कियों के संबान के लिए सहीपतराष्ट ने पहली बार 11 अक्टूबर 2012 में इसे मनाने का एक तरसे ऐलान किया था क्या किया था ऐलान किया था तो यह आप लोग याद रखिएगा चली आंगे बढ़ते हैं हम लोग फिरहाल अंगला कुष्टेन हमारे सामने पिती बर्स यान की हर साल विस्त पर्याटन दिवस कम मनाया जाता है पर्याटन मतलब होता है देखिए एक जगह से दूसरी जगह गूमने जाते हैं और आप देखिए हमारी एकोनों में एक बहुत बड़ा हिस्सा योगदान रहता है पर्य या पर्याटन का आप देखते हैं कि दुनिया new लोग मारे यहां घूमने आते हैं तो आप समझ सकते हैं कि उनीगी बात हो रही है 23 सेप्टमबर, 27 सेप्टमबर, 28 सेप्टमबर और 25 सेप्टमबर तो यादर की 27 सेप्टमबर को यह मनाया जाता है कब मनाया जाता है 27 सेप्टमबर को और एक तरह से 27 सेप्टमबर को दुनिया भर में पर्याटन की महत्त को गड़ावा और आम जंता को यह दिखाना कि पर्याटन ना केबल देश के आर्थिक मूल्यों को परभावित करता है बलकि छेत की सामाजिक राजनेतिय को सांसिकितिक मूल्यों को भी परभावित करता है इसका उद्देश यही रहता है ठीक है और विस पर्याटन की याद रखना भी चाहिए मुझे लगता है कि नर रखो के याद और इसकी सुरुवाद 1980 में इसकी सुरुवाद 1980 में सेट्र राष्ट बिस परेटर संगटके द्वारा इस्तिती का चुनाव किया गया था ठीक है तो यह आप लोगों को याद रखने चाहिए चरी आंगे बढ़ते हैं फिर हला हम लोग अंगला कुछ्छन है कौन बैकती बस 2021 के लिए और्डिट विवरो और सर्कूलेशन यानि की इवी सी के नए अध्यक्ष बने हैं नवीन उलाकर देव ब्रत मुखरजी प्रवीन पूनि तो बताएए कौन बने हैं देव पुरत मुखरजी बने हुए यानि की वी आप्शन आप लोग लगाएंगे और इसके बारे में और इसके बारे में और इसके बारे में बात करें तो याद रखिए दिराट कोहली होगे कौन होगे दिराट कोहली होगे कौन वेक्ति भारती बाई सेना की नए उपर प्रमुक बने हैं निर्मल राठ ऊर याशिसीष इप्धान अजीद चौदरी संधीप सींग तो याद रखिए संधीप सींग बने हैं डी ऑप्शन आपका ब लुइस रही दिवस मनाय गया और इस दिवस को पितिवस किनिकी पुर्ने तिथी पर मनाया जाता है लुइस पास्चर मेरी क्यूरी माइकल फ्राडी जेजे थॉंसद तो बताए किस की याद में मनाया जाता है इसे बताइए कुछ तो याद रुकिंए लूइस पांश्चर की याद में बनायां जाता है किसका लूइस पांश्चर की में बनाया जाता है और इसके बारे में अगर हम बात करें रेविश को आप लूग जानते होंगे 28 September को यह मनाया जाता है यही direct options पूछा जा सकता है रेवी जेनुटिक बीमारी है जो जानवरों से इंसानों में फैलती है यह आप लोग जरूर याद रखिएगा और इसके इतिहास की बात करें तो पहली बार रेवी दिवस 28 सेप्टमबर 2007 को मनाया गया था यह भी आप लोगों को याद रखना चाहिए ठीक है और इस बार की थीम की बात करें तो इस बार की थीम में रखी गए कि रेवी तत्थ डर नहीं ठीक है यह आप लोग याद रख सकते हैं चली अंगले कुशन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं पहली और लुई ताष्चर को आप लोग जानते होंगे इस के रेवीज के टीके की बात की थी यह नोंने और इनका जनाम 27 दिसमबर 1822 में हुआ था और 28 सेप्टबर 1895 में इनकी टेथ हुई थी तो उसी याद को एक तरह से जिस देने खतम गए थे उनी की याद में मनाया जाता है ठीक है अंगला कुश्यन है हमारे सामने कौन महलाओं के बहुमत बाली संसत चुनने वाला यूरोप का पहला देश बनाया है ग्रीस, जर्मनी, इटली, आइलेंड तो याद रखी आइलेंड नहीं आइसलेंड ठीक है क्या आइसलेंड और एक बात हमेंसे याद रखी आइसलेंड हो या यूरोप के और भी देश हो यह आपको हमेशा टॉप पर देखने को मिलेगा यहाँ महलाओं के साथ बेदभाव जानदर आपको देखने को नहीं मिलेगा ठीक है और आइलेंड की कुल 63 संसद ये संसद में 33 सीटों पर महला उमीदवारों ने जीत हासिल किये और यहाँ पिधान मंत्री कैटरीन जैकब्स दातीर की नेतित वाली निरवर्दमान गठवंदन सरकार की तीनों दलों ने 37 सीटे जीती थी और फेलायल आइसलेंड की गठवंदन सरकार ने 25 सेप्टमबर को हुए चुनाओ के बाद देश में 33 सीटे वाली संसर में अपना बहुमत 35 से बढ़ा कर सेथिस कर लिया है और यह चल रही है सरकार और इसकी अगर हम लोग आइसलेंड की बात करें तो युरोम में आपको देखने को मिलेगा और इसकी राध्धानी रिक्या रिक्या विक है ठीक है याद रखिएगा इसी रिक्या विक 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 अंगला कुश्चन है हमारे सामने आप देखिए आधी महलाओं की जन संख्या लगबग और आधी दोस्तों की पुरुसों की तोला में महलाएं बहतर सबस्ते हैं ठीक है कौन गुजरात विधान सभा की पहली महला अध्यक्च बनी है कौन गुजरात विधान सभा की पहली महला अध्यक्च बनी हुई है आसा बेन पठेल नीमा बेन आचार ज्योती बेन सर्मा गीता बेन प के कौन रहे हैं दैदमोधी साहब रहे हैं और एक माई 1960 को इसे राज्जी बनाए गया था गांधी नगर यहां की राध्धानी है और अभी अगर बरत्मार की बात करें तो भुपेंद्र भाई पटल यहां की मुखमंत्री है बिदाल सवा में 182 सीटे है राज्य सवा में आप 26 सीटे देखने को मिल जाएंगे आपको ठीक है कौन बैक्ती राष्टी एक केड़िट को एंसी सी के 34 महाने देशक बने हुए एंसी सी के 34 महाने देशक बने हुए पता ही इसमें क्या लगा हुए आप लोग जस्वन सींग अनपर्म मिस्रा प्रेंचन दुवेदी गुरवीर पाल सिंग तो याद रखे इस फिट गुरवीर पाल सिंग होंगे ठीक है एंसी सी आप लोगोंने पड़ा भी होगा आप लोग करते भी यह एंटी थी एंट ट्वल्थ में होते हैं तब उस समय आप लोग अटे देखा होगा ठीक है इसका मोटू रखा गया हराश्टी केडिट कूर का एकता और अनुसंद्धान और 16 अपराइल उन्नीस और तारीस में इसकी स्थापना हुई थी और हैड़क्वार्टर में इसक आगे तरह से क्या है क्रिकेटर अपका बिल्कू सही रहेगा यह बिलकु सही रहेगा इंगलेंड के क्रिकट टीम के आल्राउंडर है माइन अली ठीक है तो आप लोग याब रख सकतें अंगला कुश्यन है मारे सामनी की हर साल यानि की पिती वरस विस्सो हिदय दिवस वर्ल्ड हाट डे कब मनाय जाता है 25 सेप्टमबर को 22 सेप्टमबर को 27 सेप्टमबर को या 29 सेप्टमबर को 200 हिदय दिवस की बात हो रही है कहते हैं न कि दिल लग गया लेकिन मेरा मानना है दिल हो रहा है कई लोग कहते रहते हैं लेकिन मेरा मानना है कि दिल का काम है देखिए क्या करना धड़कना इसे और दूसरा काम मत दीजे और ना मुझे लगता है कि यह कर पाएगा अगर आप लोग देते भी है तो यह नहीं कर सकता है तो 29 सेप्टमबर को यह मनाया जाता है आपका 29 सेप्टमबर को मनाया जाता है दिल का काम केवल धड़कना रहने दीजे और एक तरह से आप देखिए पिदी वर्स आप देखते होगी कि हार्ट अटेक से कई लोगों डैथ होती है तो हिदय संबंदी जो समस्याय होती है जो बीमारिया होती है उनसे बचाने के लिए लोगों को उसके पिती जागरुकता फ्हलाने के लिए 29 सेप्टमबर को 20 हिदय दिवस मनाया जाता है क्योंकि आजकल आप देखते हैं तना और खान पान पर ध्यान ना देना मारियों के कारण भी बनते हैं तो आप समझ सकते हैं समझेंगे या नहीं हुए है समझेंगे और आपको बता दू कि इसके मनाने की सुरुआ सबसे पहले सन 2000 में होई थी वोर्ड हायर्ट फेडरेशन के मताविक पहले ही एताय किया गया था कि हर साल सेप्टमबर महीने के अ अगला कुछतन है हमारे समने कौन बैकती अखिल भारती प्रबंधन संग ए आई में की नए अध्यक्च बने हुए अखिल भारती प्रबंधन संग की नए अध्यक्च बने हुए तो याद रखे इसके सी के रंग नाथन होगे ए ओप्सन आपका बिल्कुँ सही होगा और आपको बता दूँ कि देखे अखिल भारती प्रबंधन संग ए प्रबंधन का एक सीज निका है जिसका गठन उन्निस संदावन में किया गया था यह आप लोग जरूर आयाद रखे फूमियों किसी दा किस देश के अंगले फिदारमंतरी निक्त किये गए हैं जर्मनी जापन फ्रास्य जापन वरा जवर लगने जापन के बनें पिदारमंतरी आपने देखा होगा कोरूना महामारी के समध Here यहां के पिधार मंतरी ने एक तरह से क्या दे दिया था? इस टीपा दिया था टोक्यो इसकी राझधानी है ठीक है? टोक्यो यहां की राझधानी है आगता चलते हैं हैं केंट सरकान किसी यजना का नाम बदल कर PM पोसन स्कीम किया है PM किरसी सिचाई का Midday Mil योजना का सुकन्या समरिधी योजना का राष्टी पेंसन योजना का तो याद रखिए Midday Mil योजना का देखे मेरा एक मानना है कि आप लोग नाम बदलने की वज़ये इन में अगर और सुधार किये जाए दुनिया भर की जरूरत है सुधार करने की तो मुझे लगता है कि इससे बहतर हम लोग फायदा मिल पाएगा Madhyan भोजन योजना आप लोगोने सुनी होगे अगर अप लोग सरकारी स्कूल में पढ़े होंगे तो खाना भी आपको मिलता था कई जगे इसमें आपको पैसा मिलता है नगत या कई जगे आपको खाद्यान में भी मिलता था 1995 में ये शुरू हुई थी ठीक है और पूरे देश की प्राथ में को लगूमाद्विक विद्ध्यालेओं की चात्रों को दुभर का अंगला कुष्य ने पिती वर्स यानि की 30 सेप्टमबर को अंतराष्टी अनुवाद दिवस किस बेक्ती की स्मीती में मना जाता है अंतराष्टी अनुवाद दिवस की बात हो रही है सेंट जेरॉम निकोलस हो रही अंटोनियो विवाल्डी थोमस वाइलन्स बताईए तो याद रुखिस में आपके क्या होगा 30 सेप्टमबर को सेंट जेरॉम सेंट जेरॉम की याद में मनाया जाता है एक तरह से यह आपका 30 सेप्टमबर को अंतराष्टी अनुवाद दिवस की रूम में मनाया जाता है ठीक है चलिए आगे बढ़ें कौन बैक्ती भारत में NBA की नए ब्रांड एमस्टर बने हैं यह ओप्शन कहा रहा है आपसे अजिंक रहा ने अमिदा बच्चन रन्वी सींग सुनील चेत्री तो याद रखिए रन्वी सींग हो इसमें NBA आप लोग जानते हैं या नहीं तो इसके नए ब्रांड एमस्टर बने है नेशनल वास्केट एसोसीशन की बात हो रही है इसके नए एमस्टर बने है और इसकी अगर लोग बात करें NBA की नेशनल वास्केट एसोसीशन की तो चैजून 1946 में इसका एक तरह से गठन हुआ था Newark USA में इसका Headquarter आपको देखने को मिल जाएगा तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं October महिने की हम लोग सभी questions देखेंगे सभी घठनाओ पर एक नजर डालेंगे और बड़े बिस्तार से हम लोग बात करेंगे बस थोड़ा समय जागा लगता है तो मुझे लगता है कि इतना आपको सीखने के लिए तो मिल आया है तो मिलते हम लोग October में और आप लोग अभी enjoy क को मालूग होगा कि हम लोग monthly current affairs को cover कर रहे हैं और अभी तक याद रखे September महिने का जनवरी से लेकर September महिने तक का current affairs cover कर चुके हैं और याद रखे अभी तक जितनी भी आपकी class ने ले गए हैं उन सब के लिए एक separate playlist सूची मना दे गए है monthly current affairs 2021 के नाम से इसी playlist सूची में आपको current affairs एक साल का पूरा मिल जाएगा आज की इस class में आप लोग बात करेंगे October 2021 के जो भी घटना है गटी इस October महिने में इस से आपकी परीक्षाओं में किस तरह की questions बन सकते हैं और मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि आप देखे आप कि जिस भी एक्जाम की तैयारी करते हैं अगर आप लोग ने पुराने questions paper उठा के देखे होंगे तो आप लोग बहुत अच्छे से जानते होंगे कि हर परीक्षा में current affairs questions अच्छी खासी संख्या में आपकी परीक्षाओं में पूचे जाते हैं समझ रहे हैं तो current affairs आपके ल इनका इतिहास क्या रहा है उस पर भी हम लोग नज़र डालते हैं खेर छोड़िए देखिए आपका state PCS हो civil service हो और भी आपके state government एक्जाम होते हैं या central की कोई एक्जाम होते हैं तो उन सब के लिए class आपकी मातपूर रहेगी पहला कुश्यस हमारे सामने हैं हर साल यानि की पिती वस अंतराश्टिय व्रद जन दिवस कब मनाया जाता है और आप सभी जानते हैं कि व्रद लोगों के साथ हमारे देश में या देश दुनिया में किस तरह का बिवार किया जाता है आप सोचे कि हम लोगे भूल जाते हैं कि एक दिन हमें भी क्या होना है बूड़ा होन इसमें आपने सामने 28 अक्टूबर, मापकरी 28 सेप्टमबर, 1 अक्टूबर, 30 सेप्टमबर, 2 अक्टूबर तो कब मनाया जाता है, इसके बारे में याद रखिए 1 अक्टूबर को मनाया जाता है और आपको बता दूँ कि जो बुजर्गों को पिरभाद बित करने वाली समस वास्याओं के वारे में लोगों को जागरूप करने के लिए इस उद्द्ध से मराय जाता है इस साल की अगर थीम की बात करें तो सभी उम्मर के लिए डिजीटल इक्विटी इस बार की थीम रखी गई यह आपकी अंतराश्टी बरद्ध जन की ठीक है यह आप लोग और इसे मनाने की सुरुवाद की बात हुँ तो 1990 में पहली बार यह मनाय गया था कब 1990 में और एक अक्टूबर 1991 को पहली बार अंतराश्टी बुजरुख दिवस या फिर अंतराश्टी बृद्ध जन दिवस मनाय गया था गोशना हुई थी आपकी 1990 में ठीक है और इन डेली आ गया था यह आप लोग याद रखी और कहते हैं ना कि बुजरुख हमारे लिए इस और का उतार होते हैं जिनके आप सीवास से हमारा वाला पोसन होता है हमें संसकार मिलते हैं और कहते हैं कि गूगल सब कुछ दे सकता है लेकिन आप देखी ऐसी कुछ चीज़ें होती हैं जैसे बुजरुखों के सही सीखने को मिलती है अंगला कुश्चन है हमारे समय किस खेल से सम्मधित भारती खलाड़ी रुपिंदर पाल सिंग ने अंतराष्टी खेल से सन्यास लिया है यह होकी से जोड़े थी कबड़ी से जोड़े थी वेडविंटर से या टैनिस से बताई तो इनका सम्मध्ध होकी से था किस से हौकी के खलाड़ी थे और इन्हों ने 30 वर्स के रुपिंदर ने भारत के लिए 220 मैच के लिए टोके ओलम्पिक में आप देखें 41 साल बाद पदक जीतने वाले भारती टीम के सब ही रहे थे अंगला कुश्चिन है हमारे सामने पिसिद बेक्तित घंसयाम ननायक का कि मौत होची की है या नेधन हो गया इनका वह कौन थे किस से जुड़े हुए थे अब नेता थे कभी थे अलिखक ते पचितकार थे बताई तो आपको बता दूं यह कौन थे अभी नेता थे और आप ने देखा है कई अभी नेताओं की डेथ हुए है इसमें तरक मेता का उल्टा चस्मा स्तीरियल में नट्टू काका का कैंसर की गारण 77 वर्स की उम्म में नेधन हो गया इनका असली नाम घंसयाम नायक था और नट्टू काका का जनम 12 मही 1944 में हुआ था वह 77 साल के थे और प उसी की बात हो रही है कि उत्तरविदेश सरकार ने किसे अपनी एक जिला एक उत्पाद योजना का ब्रांड एमिश्डर बनाया है अक्षैकुमार कंगना रनोत सौनसूत नीरत चौपड़ा बथा ही किसे बनाया है कि कंगना रनोत को और आप सभी जानते हैं कि काफी सपोर अगर आप लोग किसी का बत्ती करते हैं किसी की सपोर्ट करते हैं तो आपको वो एक तरह से आप कह सकते हैं कि इस अभी किसी बात हो जाती है कि आपको पुरुसकार मिलेगा ही उसका कंगना रनोत को मिल चुका है लेकिन यहां लोग उत्तर पर इसकी बारे में अगर बात कर तो इसमें याद रखी कि एक जिला एक उत्पाद यूजना को UP सरकारनी UP कि सौदेशी और बिशिष्ट उत्पादों को बैस्मिक पहचान दिलाने के लिए सुरू की है और इसमें अगर उत्तर पिदेश की बात करें तो उत्तर पिदेश में आप जानते हैं एक कहावत आप लोगों ने सुनी होगी कि दिल्ली की जो सत्ता है या गद्धी है उसका रास्ता उत्तर पिदेश से होकर जाता है ऐसा क्यों कहा जाता है क्योंकि आप देखिए लोक सभा में सबसे जाद सीटें आपको उत्तर पिदेश में देख लेंगे और इसलिए आप देखते हैं कि 24 जन्मरी को उत्तरपदेश दिवस मी मनाया जाता है और बर्दमान मुक्र मंतरी यहां के योगी आदितनाथ हैं और 100 सीटे आपको विधान परिशाद में देखने को मिलेगी असेमली में यानि कि विधान सभा में 403 सीटे राजसाबा में 31 सीटे हैं लोगसाबा में 80 सीटे हैं तो यह आप लोग याद रख सकते हैं ठीक है अंगला कुप्षे ने किस खेल से सम्मंदित भारतिय खलाडी SB, सुनील और वीरेंद लाकडा ने अंतराश्टी खेल से सन्यास लिया है यह हौकी से कवट्टी से या क्रिकेट से थे या फिर आपकी बैडमेंटन से थे तो याद रखी यह हौकी के खलाडी थे किसके हौकी के खलाडी थे दौनों किसके थे हौकी के खलाडी थे SB, सुनील और वीरेंद लाकडा ठीगा तो यह आप लो और आपको मालू है अच्छे ये दोनों खिलाडी उलम्पिक में कांस पदक विजेता भारती टीम के सदस भी रहे थे तो ये भी आप लो याद रखेगा अगला कुश्चन है हमारे सामने नजला भुटेन रोम धाने ने किस देश की पहली महला पिदान मंतरी बनी है यहाँ कुछ आपसे कुशन से मैं पूचना चाहता हूँ आपको भारत की पिथम महला पिदान मंतरी के बारे में अभी तक तो आप देखते हैं कि यह की पिदान मंतरी महला बनी है बार वो कौन थी? पिथम महला राश्टपती की आपको बात करनी है और पित्थम ये कई वार हम लोग बात कर चुगे हैं ये याद रखिएगा और आपके राज में पहली महला मुखमंत्री और राजपाल कौन बनी थी उस पर भी आप लोग बताईए नीचे कमेट में और आप लोगों को ये बताना है कि भारत में पहली बार किसी राजपाल कौन थी और दुनिया में पहली महला पिधान मंत्री किस देश की बनी थी ये आप लोग सभी सर्च करके आपके पास गूगल है गूगल भगवान है ना गूगल बाबा तो उससे सर्च करके नीचे लिखिएगा तो कम से कम आप लोगों को देना चाहिए मुझे लगता है आंसर देना चाहिए और टियोनीसी आपको बता दू कि उत्री अफीका में एक सुतंद देश देखने को मिलेगा तोनेस इसकी तोनेस इसकी राध्धानी है ठीक है और फिरसे आप लोगों को एक जानकारी दे देता हूँ अगर आप लोगोंने भोगोल हमारे साथ पढ़ा होगा तो हम लोगोंने मैप का पाइट जो मैप का सेक्षन होता है इस पर हम लोगोंने विस्ताज से बात के हुई थी पूरा map का साहरा लेकर एक एक point को उन्हों ने देखा था तो maps के नाम से एक playlist सूची बना रखी है वहां जाकर आप लोग देखिएगा बहुत आसानी से आप उस समझ में आ जाएगा ठीक है और जब आप लोग map का साहरा लेकर पढ़ते हैं तो मुझे लगता है कि आप लोग वहतर इसको और भी कर पाते हैं आप लोग समझ भी पाते हैं अगला कुश्चन है लेह में दुनिया का सबसे बड़ा खादी निर्मित राष्टी एद्वच फैराए गया जिसकी लंबाई हो चोड़ाई कितने हैं 200 x 150 फिट 225 x 125 फिट 225 x 125 फिट 225 x 150 फिट तो याद रखे अगला कुश्चन है किस राजी की सरकार ने एक जनवरी 2022 से राज में बोतल बंद पानी को बेंचने पर रोक लगा दीगे लगा दीगे मड़ीपूर्स असम्र्शिक जारगं बताई तो इसमें सिक्किम होगा और आप सभी जानते हैं कि जो पिलास्टिक होता है डिसास्टिक के दूसरं काफी नुक्सान पहunctionाता है तो इसे रोकने के लिए एक तरसी एक अदम उठाये जा रहा है और सिक्किम के बारे में बात कर इसे आपको मालू होने चे 10 अपरेल 1975 राज्य बनाए गया था यहां आप लोगों को प्रेम सिंग तमांग यहां के मुखमंत्री है बरत्वार बिधान सभा में 32 सीट है राज सभा में एक सीट है लोग सभा में आपकी एक सीट आपको देखने को मिल जाएगी ठीक है तो यह आ देविड जूलियस और अर्डेम पटा ओटीन वैलिजेस दीवरो और अर्डेम पटा ओटीन डेविड जूलियस और मार्क पेंटोनम माक जूड़ो और लिम पोर Prim िवयल बने पाटीन होंगे ठीक है यह एपसन बिल्कु सही होगा एक बात और बता दो देखे आपको मालू अगर आप लोग पढ़ लेते हैं तो मुझे लगता है कि उसका इतियाश जो भी राय नोबिल पुरस्कार कर आप से कभी कुश्चन्स नहीं छूटेगा आप हर कुश्चन्स का अंसर देने में सक्चम होगे और इन दोनों को अमेरिका के डेविड जूलियस और अर्डेम पट्टा पोटियन को सहीव तरूप से यह पुरस्कार दिया गया दो जार एक किसका और उन्हें यह पुरस्कार डेविड जूलियस और अर्डेम पट्टा पोटियन को तामान और स्पर्स के रिस्पेक्टर्स प को एक तरह से सभी सामिल थे ठीक है अंगला कुशिर हमारे समने हर साल विस्ट सिक्षक दिवस देखिए विस्ट सिक्षक दिवस की बात हो रही है पहले अमनों लोगों ने राष्टी सिक्षक दिवस के वारे में बात की होई थी पांच अक्टूबर को साथ अक्टूबर को दो अक्टूबर को तीन अक्टूबर को बताई तो याद रखिए पांच अक्टूबर को मनाय जाता है अब आप लोगों ने पिछली क्लास देखिए तो आप लोगों से एक कुश्ट से मेरा कि राष्टी सिक्षक देवस का मनाया जाता है बताइए भारत में यह आप लोगों का कुछनस है और दुनिया भर में आप देखें सिक्षकों का महत्व बताने के लिए एक तरह से इस दिन को मनाया जाता है और इस बार की थीम रही है सिक्षक बढ़ते संकट की बीच भविस की नई कल्पना क्योंकि आप ने देखा है कि कुरोना महामारी के कारण क्या हुआ हाल आप सभी लोग बहतर जानते है तो यह आप लोग World Teachers Day की बात हो रही है सिक्षक बढ़ते संकट की बीच भविस की नई कल्पना इस बार का क्या रखा गया है थी 1966 में युनेस्को और अंतराष्टी स्तरम संगटन की बेटक हुई जिसमें सिक्षकों की अधिकारों जिम्मेदारियों और रोजगार आगे की सिक्षक के साथ गाइडलाइन बनाने की बात हुई थी और सहितराष्ट ने सिक्षक देवस को अंतराष्टी स्तरम पर मनाने के लिए साल 1994 में सौ देसों की समर्तर से युनेस्को की सिपारिष को पारित कर दिया था और उसके बाद 5 अक्टूबर 1994 से अंतराष्टी सिक्षक दवस मनाया जाने लगा था ठीक है यहां आपका युनेसको की बात हुई है एक आपका तीन संगटनों की बात हुई है क्योंकि आपको संगटनों के वारे में इसलिए बता दीता हूँ आप लोग किसी भी एक्जाम की देई यारी करें उसके पुराने कुश्टनस पेपर उठा के देखिए हार कुश्टनस पेपर में आपके संगटनों चाहे राष्ट ए संगटनों जैसे आप देखे चुना हूं या वितायों इनसे कुश्टनस सम्हेशा पूछे जाते रहते हैं आप लोग अंतराश्टी संगटन doubt देखिए स्युकतराश्ट अंतराष्टिय सरम संगठन UNESCO के बारे में या WHO के बारे में WTO के बारे में इन सबसे questions आते हैं और इनके बारे में हम लोग एक series पूरी cover कर चुके हैं मातपूंट संगठनों की नाम चे playlist सूचिए हो आजाकर आप लोग दे सकते हैं तो 19-19 में इसकी स्थाफना हुई थी और इसका headquarter Geneva Switzerland में आपको देखने को मिलेगा वहीं अगर हम लोग UNESCO की बात करें तो इसकी स्थाफना 16 November 1945 में हुई थी और Paris, France में इसका मुख्याले देखने को मिलेगा UNESCO का ठीक है चलते हैं हम लोग आगे किस फुटबॉल टीम ने डूरंड कप 2021 का किताब जीता है किस फुटबॉल टीम ने डूरंड कप 2021 का किताब जीता है केडला बलाश्टर FC गवा मुहमनन इस्पोर्टिंग FC दिली तो याद रखी FC गवा ने B option आपका विलकु सही रहेगा अगला कुश्चिन है हमारा सियो कोरो मनाविक किलाउ किलाउस हैसल में जियो जियोर गी ओ पारिसी को किस छित में 2021 का नोबल पुरुसकार दिया गया है आपके साबने रसाइन बहुत तिकी साहित अर्थ सास्त तो बताएए तो याद रखी आपके बहुत तिकी में दिया गया है बी ओप्सन आपका विल्कुल सही रहेगा 2021 के लिए नोबल पुरुसकार किसे किसे दिया गया सिव कोरो मनावे और किलाउस हैसल में और एक आपकी जियोर्गी ओ पारिसी इन्हें तीनों को सहीत रूप से पुरुसकार दिया गया और इन्हें जटल फिजीकल सिस्टम को समझने के लिए जरूरी एहम खोजों करने के लिए दिया गया है ठीक है तो यह आप लोग याद रख सकते हैं कौन ओस्टिलियाई धर्ती पर सतक बनाने वाली पिथम भारती महला बनी है हर्मन-पीड़ तो याद रखिए समिति मंद्धना अउई इसमें सी ऑप्सन आपका बिल्कु ठीक रहेगा इसमें इन्होंने 170 पर पुद्धा किया था ठीक है इसमें उन्होंने आपको बता दू अठा रहे तो चौके गालित एक चक्का लगाया था समझ रहे हैं तो महलाओं को आप लोग कम मत आगी है पुर्सों से आगे बढ़ रहीं कई छेतरों अगला कुछन है कौन बेखती किप्टो करेंसी के बारे में जाकर उता फ्यलाने के लिए क्वाइन DCX के ब्रांड नेमेश्डर बने है पता ये डिजिटल मुद्रा है राहूल देड़ में अमिता बच्चन अनिल कपूर और आपके सचिन तैनूल कर तो याद रखे अमिता बच्चन होगे इसमें कौन होगे अमिता बच्चन होगे अंगला कुछन है इस सिद्ध बेक्तित अर्वेंद तिरवेदी का 83 वर्स की उम्मर में नेधन हो गया वाइकॉन थे गड़ता के थे अभिनेता थे या बिज्ञानिक थे रेडियो लोजिस्ट थे तो याद रखे अभिनेता थे और आपको बताया ना कि 2020-2021 अभिनेताओं के लिए बुरी साल रही है तो यह आप लोग याद रख सकते हैं और आपको पता दूँ कि यह रावननेंद सागर की पुराणिक TV सुव आपने रामायड देखा होगा इसमें रावाड का किरदार निवाया था इन और अर्विन तिवेदी ने तो आप लोग सभी जानते होंगे रावाड चलिए फिर हाल आगे बढ़ते हैं हम लोग और मुझे लगता है कि रामायड हो या महाभारत हो अगर आप लोग इन्हें देखते हैं तो बहुत कुछ सीखने के लिए भी इसमें आपको मिलेगा इसमें याद रखी हमाचल पिदेश की बारे में अगर हम लोग बात करें तो आपको लोगों को मालू होने चाहिए कि हमाचल पिदेश को 25 जन्मरी 1971 को राज बनाय गया था इसकी राध्धानी सिमला है और दूसरी राध्धानी इसकी धरम साला है बिधान सबा में 68 सीटे हैं राज सबा में 3 सीटे हैं लोग सबा में आपको 4 सीटें देखने को मिलेगी कितनी 4 ठीक, दिये गए FIH, Hockey Stars Award 2021 में, किसी सरफ श्टेट महिला खिलारी का अबौड मिला है, बता इए, FIH, Hockey Stars Award 2021 में, यानि कि International Hockey Federation की बात हो रही है, बता कि किसे मिला है रानी रामपाल गुर्जीद कॉर लोरा बार्डन और से भी हीच तो याद रखी गुर्जीद कॉर्ण हुई इसमें ठीक है और इसकी अगर इंटरनेशनल होकी फेडररेशन की बात करें तो इसकी इस्थाफना साथ जन्वरी 1924 में हुई थी पैरेस फ्रां कई बार इसकी डेट भी कूछ लेता है कि कब हुआ था बेंजामीन लिष्ट डेविड मैक मिलन कुकिश चित में बरस 2021 का नोबल पुरुसकार मिला है बहुत की साहित रसायन अर्थ सास तो याद रखी रसायन की चित में ने दिया गया है रसायन की चित में किन किन को आपका एक तो जर्मनी के बेंजामीन मीन लिष्ट है और अमेरिका के डेविड मैक मिलन है इन्हें आप लोग याद रखीगा और यह समान उन्हें दोनों को ऐस ऐसी मेट्रिक और किन केटालिसिस की चित में रिशेच के लिए एक तरह से दिया गया है पितिवस बिस्त कपास दिवस अक्टूबर महिने की किस तारी को मना जाता है बिस्त कपास दिवस की बात हो रही है बताए बिस्त कपास दिवस का मनाया जाता है आपके सामने डेट है पांट अक्टूबर छे अक्टूबर साथ अक्टूबर और अक्टूबर तो याद रख के उत्पादन को बावा दिया जाए क्योंकि कपास कपड़ा के उद्देव के लिए बहुत ही मात्पूर रहता है और इसकी अलावा इस छेत में कई दोजार उन्नीस में हुई थी जब वुप सहारा फीका में चार कपास उत्पालक दिस बीनिन बुर्कीना फासु चार माली जन्होंने कोटर फॉर्ड की नाम से जाना जाता है अब देखिए यहां बिस्ट ब्यापाल संगठन की बात हुई तो एक जन्वरी उन्डी सो पंचारवे में इसकी स्थापना हुई थी जैनेवा स्वीजलेन में इसका मुख्यान आपको देखने को मिलेगा ठीक है चली आगे बढ़ते हम लोग जारी हैनली पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में भारती पासपोर्ट को कौन सा इस्थान बिला है हैनली पासपोर्ट इंडेक्स 2021 की बात हो रही है बताए इसमें कुछ बताओगे आप लोग की नहीं बताओगे मुझे देखे इसमें 88 बाहा है, 90 बाहा है, 92 बाहा है, 98 बाहा है आप लोगों को बताना है 90 बाहा है देखे इसमें यह option आपका बिल्को सही रहेगा और इसे बात करें तो इसे जारी कौन करता है हैनले पास्पोर्ट सुछका समझ रहा है तो यह आप लोग International Air Transport Association के डेटा को राधारे देख होता है और आपको बता दू है अनले पास्पोर्ट इंडेक्स दुनिया की सबसे ट्रैवल फैंडली पास्पोर्ट की लिष्ट हर साल जारी करते हैं और भारत इस लिष्ट में कितना है 90 वास्थान है जापान सिंगापुर का पास्पोर्ट सबसे सकती साल लिए भारतिये पास्पोर्ट को 90 वास्थान मिला है और पिछले साल भारत को 84 वा स्थान में लाता है एक बात और आपको बताल देखें इसका मतलब यह होता है कि आपका पासपोर्ट कितना सक्ती साल है कितने बिना भीजा कि आप लोग कितने देशों में गूम सकते हैं ठीक है अगला कुशन है कौन विस चेंपियंसिप के फाइनल में पहुचने वाली पहली भारती है महला पहलबान बनी है विस चेंपियंसिप के फाइनल में पहुचने वाली पहली भारती है महला पहलबान बनी है साक्षी मलेक, कभिता राना, पूजा जाकर, अंसु मलेक तो याद रखे अंसु मलिक होंगी इसमें क्या होंगी D option आपका बिल्कुछ सही होगा अगला कुशन है किसे वर्स 2021 का साहित का नोबल फुरुसकार मिला है साहित का नोबल फुरुसकार की बात हो रही है 21 की अलजारी फैलो लेनेक्स फैनो लेक्स रीडो मारकिन सन आदिल फारुकी अब्दुल रजाग गुर्नाम गुर्ना है बताए तो याद रखे अब्दुल रजाग गुर्ना होगा इसमें D option आपका बिल्कुछ सही होगा क्या होगा D option बिल्कुल सही होगा 2021 के लिए ने दिया गया है और ESMR उपनिवेश की प्रभावों संस्कितियों वा महादीब के बीच की गई खाई मरसाइडायतियों की स्तिती के चितरण के लिए एक तरसी ने दिया गया है इस नाम को याद रखी हो कौन IPL में एक सत्त में सबसे जादा विकेट लेने वाले भारती गेंदबाज बने है इंडियन प्रिमियर लीग की बात हो रही है आप सबी जानते हैं 2008 में इसकी स्ताफना की गई थी IPL की ठीक है तो यह भी आपनों याद रख सकते है मौहमद समी, दीपक, चाहर, हरसल पटेल और एक आपकी सारदो ठाकों तो याद रखिए इसमें हरसल पटेल होंगी क्या होंगी? हरसल पटेल होंगी स्ती आपसन आपका बिल्कुछ सही रहेगा इसमें तो आपको बता दूँ कि इंडियन प्रिमियर लीग की 52 बी मैच में बैंगलोर की तेज गैंदबाज हैं हरसल पटेल इन्होंने अपने नाम पर एक खास रेकॉर्ड किया है और आईपील की एक सीजन में सबसे जाना विकेट यानि 29 लेने वाले भारती गैंदबाज बनने का जोने रेकॉर्ड दराज किया हुए ठीक है तो यह आपनों याद रख सकते हैं अंगला कुश्यन है अंतराष्टी बित निकम अंतराष्टी बित निकम ने किसे भारत में अपना नया प्रमुक नियुक्त किया हुआ है भारत में बैंडी वर्णर जिम्मी तुलिस मरीना डेविड फैरी इसकोल्ड बताएए कौन होंगे इसमें वैंडी वर्णर होंगे ए ओप्सन आपका बिल्कुस है यह ठीक है और अंतराष्टी बित निकम की बात करें आई एफ सी भी कहते हैं आप लोग इसे तो इसकी स्थाफना का हुई थी 20 जुलाई 1956 में हुई थी बॉसिंग्टन डीसी उसे में इसमें आपको क्या इसका हेड़क्वाटर यानी की मुख्याले आपको देखने को मिल जाएगा मरिया रेशा और देमित्री मुराटू कोकिश चित में बर्स 2020 का नोबल पुरुसकार दिया गया सांती, अर्थसा, चिकिसा, साहित तो याद रखे सांती की चित में ने दिया गया है नोबल पुरुसकार से भी कुष्टन साते रहते हैं याद रखे इन्हें पढ़ लीजे एक बार अच्छे से ए नोबल पुरुसकार फिलिपिन्स की पतकार मारिया रेशा और रूस की दमित्री मुराटो को दिया गया है, ये पुरुसकार अभीवक्ती की आजादी के लिए प्रयासों को देखते हुई एक तरह से दिया गया है आप देखे, आप लोग भारत में भी देख लीजे आप लोग अगर निश्पक्च पतकारता करते हैं तो आपके खत्रा रहता है आपको अपनी जिन्दिगी का, अपनी जान का लेकिन याद रखिए आप सम्मान और आने वाली इतियास में आप लोग जरूर लिखे जाएंगे आप लोगों को जरूर सम्मान मिलेगा आज तो आप देखिए अधिकतर मीडिया सरकारों की गुलाम बन जाती है एक तरसे कौन वेक्ति आयूद नेदेशाले समनवाव सेवाओं के पहले महानेदेशक बने हैं एप के खान, ए आर सेख इसरत खान, वासे महमूद बताए आयूद नेदेशाले के पहले महानेदेशक कौन मनी है ए आर सेख मने हुए है इसमें ठीक है, ए आर सेख यानि कि आपका बी ओप्सन बिलको सही रहेगा अंगला कुक्षेन है हमारे सामने पिती वर्स डांग, विस्सो डांग दिवस अक्टूबर महिने की किस तारीक को मनाए जाता है विस्सो डांग दिवस के बारे में आप लोग सुने हो पहले आप देखिए, आज तो मोबाइल चल गया है पहले चिट्थियां लिखा करते थे आती थी हमारे आपने देखा होगा आठ अक्टूबर को, नौक्टूबर को, दस अक्टूबर को या बारे तो याद रखे, नौक्टूबर को ये मनाए जाता है एक तरह से पितिवस विस्स डांग दिवस और आपको बता दूँ इस दिवस को पितिवस 9 October को मनाने का उद्धिस आम आदमी और कारुवारियों की रोजाना की जिन्दगी सहत देश कि सामाजी को आराथिक विकास में डाक्चित की योगदान को के बारे में जागरोगता फ्हलाने के लिए मनाय जाता है इस बार की थीम की बात करें तो innovate to recover यानि बहाली के लिए नया परिवतन लाएं रखी गई थी इस बार की थीम इस बार की ठीक है तो इस बार अपनो याद रख सकते हैं क्या करोगी याद ही रखोगे और क्या कर सकते हो 200 डाग दिवस सबसे जान्दा डाग दिवस आपको भारत में ही देखने को मलेंगे और ऐसा कहा जाता है कि सभ्तराष्ट के अमसार पहला डाग दस्ताविज कि जीवा पहला डाग 255 इसापूर का है आप समझ रहे हैं मिस्सर में पाये गया था 255 आप समझ सकते और वैसे उनाइटिट केंगड़न ने इसे पहली बार 1840 में जारी किया था तो आप समझ सकते हैं कि कि कितना पुरानी डाग विवस्ता रही है और पहले ही एक बात हमेसे याद रही है पहले हमारे पास इस तरह कि कोई साधन तो हुआ नहीं करते थे मोबाइल तो हम लोग उसी का प्रियोप करते थे डाकिया के द्वारा बेशते थे अंगला कुशन है पिती बरस्त मानसिक स्व विस मानसिक स्वास्ति दिवस कम मनाया जाता है बताई विस मानसिक स्वास्ति दिवस की बात हो रही है साथ अक्टूबर, 9 अक्टूबर, 10 अक्टूबर और 13 अक्टूबर तो याद रही हिस में 10 अक्टूबर को मनाया जाता है विस मानसिक स्वास्ति दिवस मनाया जाता है 10 October को, आजकर लोग आप देखते हैं, mental stress, depression, anxiety, से लेकर hysteria, dementia, phobia जैसी मालसिक बीमारियों के सिकार बने हुए, और इनी से एक तरह से लोगों को जागरूप करने के लिए कि खुस रहिए, स्वास्त रहिए, इसे मनाया जाता है, और इसकी theme की बात करें क्या रखना चाहिए, याद रखना चाहिए, मेरा मतलब यही है, और 7 अपरेल को आपको मालू होने चाहिए कि विश्व स्वास्त दिवस मनाया जाता है, डबलू एचो के एक तरह से स्थापना दिवस के रूम में, ठीक है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि विश्व स्वास्त संगठन की स्थापना को हुई थी, इसकी स्थापना हुई थी, 7 अपरेल 1948 में, तो उसी की याद में रिक तरह से मनाया जाता है, तो यह भी आप लोग याद रखेगा, और अगर हम लोग mental health, देद के तिहास की बात करें, यानि कि विश्व मांसिक स्वास्त दिवस्की, तो इसका सुरवात 1992 से हुई थी, इसे United Nations के उप महासरचिव, Richard Hunter, World Federation for Mental Health के पहल पर सुरू किया गया था, और 1994 में सहयुक्तराष्ट की ततकालीन महासरचिव थी, Eugene Brody, इन्होंने एक तरह से सुरू की थी, 10 October को मनाने की, तो यह आप लोग याद रख सकते हैं, 1994 से, चलिए अंगले कुष्टेन की तरफ बढ़ते हैं, किस देश के पहले राष्टपती रही, अबोल हसन, बनी सदर का 88 वर्स की उम्रों में नेधन हो गया, तर्की के थे, इगवांडा के थे, इरान के थे, उमान के थे, तो याद रखे, इरान के थे, और इरान के बारे में आप लोगों को मालों अच्छे, कि इरान हमारा पड़ोसी नहीं है, लेकिन हमारे एसिया जो महादीप है, इसमें पढ़ता है, तहरान इसकी राध्धानी है, ठीक है, Middle East में पढ़ता है, अंगला कुशन है, हर बर्स अंतराष्टी बाली का दिवस, अक्टूबर महिने की किस तारीकों मनाया जाता है, नो तारीकों बाली का दिवस की बात हो रही है, दस तारीकों, ग्यारे तारीकों या आपका चौदे तारीकों, तो याद रखी ग्यारे टूबर को आपका मनाया जाता है, अंतराष्टी बाली का दिवस, और एक तरह से इसका महत बालीकाओं के महत को दर्सानी के लिए बनाया यह मनाय जा रहा है कि आप लोग समझिए कोई किसी से कम नहीं है आज के समय में बेटा हो या बेटी हो और इस बहर में पितम अंतरश्टी यह वालिका देवस ग्यार एक्टूबर 2021 को मनाय गया था मापकरी 2012 में पहली बार मनाय गया था अभी हम लोग 21 में बैठे हुए है ठी यह अंगला कोक्षेन हमारे सामने डेविड कार्ड जोसुगा डी एंग्रेश्ट और गुईडो डवलू इंबेंस को किस छेत में 2021 का नोबल फुरस्कार दिया गया है बड़ा आजीब नाम होते हैं इनके साहित अर्थसा सांत्री और सांती और चिकिसा तो याद रखे एकोनोमी के छेत में दिया गया है अर्थसास्त के छेत में दिया गया है आप सभी जानते हैं कुरोना हमारी ने किस्तिनी बुरी तरसे हमारे अर्थवरस्ता को दुनिया भर की अर्थवरस्ताओं को प्रभाव के लिए पुरुष्टकार का आधाहिस्ता मिला है, दूसरा आधाहिस्ता सहित रूप से जोसुगा डी, इंग्रेश्ट और गुईडो, डवलू, एम्बेंस को मिला है, उनके एक तरह से मैथे, मैथेडो लोजीकल युगदान के लिए एक तरह से दिया गया हुने, तो एकोनोमी में, किसे वर्स दोजार इकीस का आरभट पुरुष्कार दिया गया है, आरभट के बारे में आप लोग सुनाए हैं, गर्दग थे, तो बताइए, के रवन चन्देल, जी सतीस रेड़ी, एम पैड़ा और गुपता, और जी वरुन चोपड़ा, तो बताइए, किसे दिया गया है, जी सतीस रेड़ी को, वी ओप्सन आपका बिल्कुँ सही रहेगा इसमें, इस्टोनोमिकल सुसाइटी ओफ इंडिया, ने रक्षा, अनुसंधान और विकास अंगठन, यानि की इसरों के, अध्यक्षे, डॉक्टर सतीस रेड़ी को, उनके पितिश्थित आयरे भट पुरुसकार से समानित किया गया है, और पुरुसकार अंत्रेक्ष की छेत में उनके उत्किष्थ एउदान के लिए एक तरह से दिया गया है, देखें, अगर हम लोग एक तरह से रक्षा छेत की बात करें, रक्षा और अनुसंधान, यानि की जैसे आप लोग DIDO भी कहते हैं, क्या कहते हैं, DIDO भी कहते हैं, डफ्रेंस रिसर्च एंड डवलमेंट और्गनाइजेशन के बारे में, तो 1908 बन में इसकी स्थापना हुई थी, और निव दिल्ली में इसका हेड़क्वाटर देखने को मिलेगा, तो या आप लोग याद रख सकते हैं, वहीं आप लोग एस्टोनोर्टीकल सोसाइटी ओप इंडिया की बात करें, तो 1912 में इसकी स्थापना हुई थी, और आरभट के बारे में बात करें, तो आपको मालो होने चाहिए, इनका जनम पाटली पुत्त में हुआ था, 476 AD में, और इनकी डेथ हुई थी 550 AD में, तो आप समझ सकते हैं, गुपता ईरा की बात, आसपास इनकी बात होती है, चली आँगे बढ़ते हैं, अंगला कूप्षेन हमारे सामने, कौन बेक्ती पिधानमंत्री नैद मौधी के, नए सलाकार बने हैं, आसी स्तरपाड़ी राजेस निगम, अमित खरे, सुरेश चौदरी, तो याद रखी, अमित खरे बने हैं, सलाकार, आप देखे, देखे हमारे देश में, आपने देखा होगा, कि नेता पड़े लिखे होना आवस्तक नहीं है, और इसलिए आप देखेते हैं, कि देश को अगर कोई चलाता है, तो यो आईयेस अधिकारी होते हैं, जो इस तरह की अधिकारी होते हैं, वही चलाते हैं, समझ रहे हैं, ये तो केवल तरवचन देते हैं अपने, तो समझी यह आप लोग, चलिए खेरांगे चड़े ले हम लोग किसे 22 वाल लाल वहादु सास्तरी राष्टी पुरुसकार दिया गया है लाल वहादु सास्तरी राष्टी पुरुसकार की बात हो रही है सौनुसूथ अमितापच्चत आउनी लेकरा किने रंदीव सींग गुलेरिया को दिया गया है समझी इस लाल वहादु सास्तरी राष्टी पुरुसकार एचा तो चौतरा सरवुच नागर्यक पुरुसकार है है जो यह से अब इद्स में रहने वाली किसी बिद्श पितिश्ठी भारतिये को उस पेसिबर, अनकरम और लोग पिसासन और सारविनिक मामले प्रवंधन, कला और संस्किती, सिख्छा और संस्थान, निर्माड, खेल के छित में एक तरह से दिया जाता है। तो यह आप लोग याद रख सकते हैं। कौन है? रनदीब सींग, गुलेहिया। यह आप लोग जानते होगे, चेकिसाव में हमारी जाग रूपता कि छेप में उनके काम के लिए एक तरह से दिया गया है। अखिल भारतिय आईवे बिज्ञान के सन ने दे सके हैं। लाल वाहद। पिथांबार यह पुरुषकार 1909 में में दिया गया था, प्रोफेसर सी के पहलाद को, ठीक है। वही अगर हम लोग देखिए, लाल वाहदु सास्त्री के बारे में बात करें, तो इनके बारे में भी जाल लेना चाहिए। हमारे देश के पिधान मंतरी रहे हैं, पता है यह नहीं रहे हैं। और 2 अक्टूबर 1904 में इनका जर्म हुए था, और 11 जनुमरी 1966 में तासकंद में इनकी एक तरह से, और वेकिस्तान में इनकी डैथ हो गई थी। और आप देखें कि एक अच्छे पिधान मंतरी रहे हैं, सखल पिधान मंतरी रहे हैं, कहते हैं कि एक तरह से इनके बारे में बहुत रोचक कहानिया हैं, कि इस तरह के पिधान मंतरी थे, कहते हैं कि जब सपक लेने जा रहे थी तो इनकी कमीच भटी हुई थी, तो इनकी प कि वो खिसान हमारे देश के फटी हालत में हम कैसे इस तरह सज दश सकते हैं फर कहते हैं कि इनके बारे में एक और कहानी दिल्चस्प है कि इनके बच्चों ने जिद की कि अप्रिताज जी आप पिधानमंत्री बन चुके हैं आप एक गाड़ी तो खरीद लीजिए तो एक किस सफारी से निचे गाड़ी नहीं खरीगता है आप समझ रहा हैं लेकिन काओं का विकास क्की विकास होता है आप सभी लोग बैतर जालते है ख़िए छोड़िए इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं जनता वैसे ही और और नेता भी वैसे ही जनता भी जागरूप नहीं हो रही है और नेता कहां से होंगे वो तो मालम माल है किस देश ने दुनिया की पहली सेल्फ ड्राइविंग ट्रैन लॉंच की हुई है बिना ड्राइवर की ऑस्टिलिया जर्मनी चीन रूस तो याद रखे जर्मनी ने की हुई है हमारे देश में कब आएगी यह हम लोगों को देखनी होगी कम्प्यूटर आप सोचिए बर्लिन की इसकी राध्धानी है किसकी जर्मनी की समझ रहे है यूरो महादीब में एक देश है आपका हमारे देश में भी अगर सिख्षा पर चुनाओ होने लगे सिख्षा तकनीक तो हम भी इसी तरह तरक्की करेंगी किस राजी की सरकार ने सरकारी करमचारीयों की राजनिती में चुनाओ और चुनाओ में भाग लेने पर पितीबंद लगाया है हर्याना उत्तरपेदिस राजिस्थान गुजराद तो याल रखे हर्याना होगा इसमें यह उप्सन बिल्कुस है हर्याना के बारे में बात अगर हम लोग करें तो आप सभी जानते हैं कि हर्याना की राध्धानी चंडीगर है और एक नवंबर 1966 को इसे राज्ज बनाए गया था और यहां के अभी वर्तमान मुक्मंत्री मनुखर लाल खटर हैं बिदाहन सभा सीटे 90 हैं राज्जे सभा में 5 सीटे हैं लोग सभा में 10 सीटे हैं ठीक है चलिए आगे चलते हैं कौन बैक्ती Energy Efficiency Services Services Limited EESL के नए CEO बने हैं Energy Efficiency Services Limited के नए CEO बने हुए हैं रविंदन सिंग फ्रजापत अरून कुमार मसरा असोक कुमार मीना बहादूर सिंग देवगोडा तो याद रखी इसमें क्या होंगे आपके अरून कुमार मसरा होंगे B option आपका बिल्कु सही रहेगा और याद रखी Energy Efficiency Services Limited की बात के रहे तो इसकी स्थाफना 2009 में हुई थी इसका headquarter आपको निव दिल्ली में पर देखने को मिलेगा ठीक है अंगला question की तरब है Alexander Salenberg किस दिश की नए Chancellor बनी है Germany, Brazil, Austria France तो याद रखी Australia नहीं है Australia है समझ रहे है मदी उरो में पढ़ता है बेना इसकी राध्धानी है एक तरह से तो यह आप लोग जरूर याद रखेएगा फिर आप लोग भूल जाए बेना इसकी राध्धानी वेना है ठीक है अंगला question है हमारे सामने केन्ध सरकार ने गरपाद की सीमा को 20 हपते से बढ़ा कर कितना कर दिया गरपाद की बताए ändra 21 हपते 22 हपते 24 हपते इसमें 24 हपते रख दिया गया है गरपाद यह आप लोग याद रख सकते हैं एक तरह से आप देए गरप में जो आप देखे भूर को निस्कासित करना यानि इसके कि उसे एक तरश से हप्ता आना समाप्त करना ठेक है 20 अपतों से बढ़ा कर 24 कर दिया है यह आप लोग याद रखेगा Medical Termination of Regnancy भी कहते हैं नियम 2021 के मुताबिक N category में योन उत्पीडन रेव दिब्यांग महला हैं सामिल है इस विष्टे पहले अगर 12 हफ्ते के अंदर गरब पात कराना होता था तो इसके लिए एक डॉक्टर की राय की जरूवत होती थी और अगर बीस बारे से बीस सप्ताए के बीच किया जाता था तो दो डॉक्टरों की राय की जरूवत पढ़ती थी ढर सकती है आणती कि आप सभी जानते हैं ररे होते रहते हैं वह लॉटनम्त के साथ रहते हैं इया फिर आप देखी किसी और प्रॉब्लम से अगर कोई कि गरब में बच्चा आचुका है और आप देखी वो problem में है या उसमें कुछ कमी है तो उसे हटाने के लिए उसे खतम करने के लिए करसी समय रहे हैं आप देखें इसका इस तरहीं की समय रखा गया है कि कोई अगर problem महिला को प्रॉब्लम है तो उसी ग्रफबात करा सकती है अंगला कुष्टे ने कौन पुरस खिलाडी सेप्टमबर 2021 के लिए ICC फिलेर ओब दा मन्थ अवार्ड से चुने गए है आप सभी देख रहे हैं कि हर महीने चुने जाते हैं महिलाएं भी चुने जाते हैं इसमें और पुलिब स्पीश चुने जाते हैं ICC का मतलब होता है International Cricket Council और इसके बारे में बता चुका हूँ कि इसकी स्थापना 15 जून 1909 में हुई थी और इसका Headquarter आपको दुबई United Arab Amirat में देखने को मिल जाएगा तो इसमें एहमत सहजाद है संदीब लमी चाने हैं साकिब अलहसन ह एडन मार्क रम है तो याद रखे संदीब लमी चाने हैं इसमें ठीक है अब देखिए पर उसकी बात हो चुकी है तो महला की होनी बात है कौन महला किलाड़ी सेप्टंबर 2021 के लिए ICC Player of the Month Award से चुनी गए है हीथर नाइट हमी हंटर ससी कला सीवर्दने जूलन गोस्वामी तो याद रखे हीथर नाइट होंगी ए ऊप्सन आपका बिल्कू सही होगा इसमें अगला कुश्चन है कौन एक दिबस की क्रिक्ट में सबसे कम अम्र में सतक लगाने वाली खलाडी बनी हैं बताईए सबसे कम ओमर में सतक लड़ाने वाली एक तरह से खलाडी बनी हैं स्टेफ़नी टेलर मेतली राज म्हंट सनामीर यादर रखे हैं से 103 फिरी यह मुद्र के बनाते हुए ईयलेंड की हैं कि usted अ कि यह देखें और सब्सक्राव conservative के मौट के एक आरज समय सकते हैंra यसलिए कहरा हूं महलाएं एदीप जिंदल अरुंद सेट्टी और रडवी गुष्वामी सज्जन जिंदल तो याद रखी सज्जन जिंदल होगई इसमें D option आपका बिल्कु सही हो 10 जुलाई 1967 में इसकी स्थाफना हुई थी Belgium में आपको इसका Headquarter देखने को मले जाएगा अंगला question है किस तारीक को बर्स 2021 का 200 दरश्टी दिवस मनाए गया है 24 एक्टूबर 11 एक्टूबर 15 एक्टूबर और 17 एक्टूबर बताईए आप लोग कब मनाए गया है तो याद रखिए 14 एक्टूबर को यह मनाए गया है कब मनाए गया है 14 एक्टूबर को 10 दरश्टी दिवस मनाए गया है समझ रहे हैं आप लोग दरश्टी दिवस की बात पर रही है 14 एक्टूबर 14 एक्टूबर को इसे मनाते हैं और यह दिवस पितिवर्थ अक्टूमार माय के दूसरी गुरु बार को मनाया जाता है ठीक है और इस बार की थीम रखेगी अपनी आखों से प्यार करें और इसका उदेश यही है कि अंदापन के साथ साथ दिरिश्टी संबंदी समस्याओं के बारे में लोग जागरू करें हैं ठीक है यह आप लोग यह आप रख सकते हैं चली आगे बढ़ते हैं हम लोग अंगला कुछ्चन हमारा गिलोबल हंगर इंडेक्स 2021 में भारत का कौन सा इस्थान रहा है अब आप देखिए कि हमारी स्तिती कितनी बुरी है हंगर बुकमरी में आप समझ रहे हैं इसमें आप लोगों को मालू चलीगा गिलोबल हंगर इंडेक्स 2021 की बात हो रही है सोवा, 101वा, 104वा, 107वा तो याद रखे, 101वा है हमारा इसमें हमारा नमबर कितना है? 101वा है और याद रखे, इसमें आपको बता दूँ कि 116 देशों को सामिल किया गया था अब आप से पूछता हूँ कि 116 बच्चे हैं एक किलास में आपकी जिसमें आप लोग पढ़ते हैं 16 बच्चे हैं और आपका इस्थान उसमें से 101 बाह है अब आप बताईए कि आपकी स्थिती ठीक है या सबसे बुरी है लगभग तो आप सभी जानते हैं कि सबसे बुरी स्थिती है आप लोग नीचे से टॉप कर रहे हैं और इसी कंसर्ण वाइड वाइड और बैल फूंगर हिल्फ द्वारस एक दुरूप से जारी किया जाता है और इसमें गणना जब इसकी की जाती है तो याद रखे चाल संकेता किसकी आधर पड़की जाती अल्पोशन जिसमें परिया आप रियाफ केलोरी से इवन वाली जन सं पांस साल से कम उमर की बच्चों का हिस्सा जिनका बजन उनकी उचाई के साब से कम हो एतीब कुपोशन को दरसाता है चाइल इस्टेंडिंग पांस साल से कम उमर की बच्चों का हिस्सा जिसमें आप देखते हैं बजन उनकी उमर के साब से कम होता है या कुपोशन को दरसा या टायता है तो भारत देख भी सकते हैं आप मैं को एसमें कोई मुझे नी लगता और कुई कोई मअ कोई और पहली बारी 2006 में जारी किया गया था, यह 16 वासंस्कंड था इसका, समझ रहे हैं आपको, भारत तो 101 पर रहा है, अगर हम लोग पडोसियों की बात करें, तो 76 वे नमबर पर लगवाग, बंगलादेश भी 76, पंगलादेश पाकिस्तान हमारा 92 नमबर पर है, हमसे अच्छी करना चाहिए कि हम लोग भूग, देखिए, कोरोना में हमारी की चलिए, बैक्सी नहीं बनाई जा सकी थी, उस टायम तक लोगों की मोत होना सभाविक सी बात ती, लेकिन आप लोग सोचिए, जिसकी हमारे पास बैक्सी नहीं कंट्रोल कर पा रहे हैं, अब भूग की यार रोयल चैलेंजर्स बेंगलोड, तो याद रखी, इसमें चैन नहीं सुपर किंग्स होगी, सी ओप्सन आपका बिल्कु सही होगा, आई-फी-एल की बारे में अगर आप से बात की जाए, तो आप सभी जानते हैं कि आई-फी-एल आप लोग देखते हैं ना, तो इसकी और आपको बताएंजर्स नहीं सुपर किंग्स का यह 14 आई-फी-एल खिताब है, इसने पहले चैनली ने 2010, 2011, 2018 में भी आई-फी-एल ट्रोफी अपने जाम की हुई है, वहीं कोलकाता की बात करें तो 2012 और 2014 में इसने आई-फी-एल का खिताब जीता था, तो यह आप लोग याद रख सकते हैं, अंगला क्यूशन है, कौन भारतिये बैंक संगे के नए अध्यक्ट बने हैं, एन-सी-चौधरी, एम-स बंसर, एके-गोएल, पी-जी-कमल, नार्थन, तो याद रखे, एके-गोएल होंगे समय, क्यान होंगे, एके-गोएल साहग होंगे आपके, और भारतिये बैंक संगे की बात करने तो इसकी स्थापना 26 सेप्टमबर 1946 में होई थी, इसका हैटवर्टर आपको मुंबई में देखने को मिल जाएगा, ठीक है, अंगला कुश्चन है मारे सामने की 16 एक्टूबर को दुनिया भर में 20 खाद दिवस मनाये जाता है, जिससे पह मुक से तो ना मरें, समझ रहे हैं, और लोगों की मदद करना, भुकमरी इसे बाहर निकालना और यसे पहली बार 1981 में मनाये गया था, ठीक है, और 16 एक्टूबर को यह मनाये जाता है, इस साल की थीम की बात करने तो हमारा कार ही हमारा भविस, बहतर उत्पादन, बहतर फसल भीमा योजना के नए CEO बने है, अभी मन्यू गोएल, रीतिश चौहान, राकिस्तिर पार्टी, आदित सेन, फिधान मत्री फसल भीमा योजना, आप देखते हैं कि अगर फसल आपकी खराब हो जाती है, तो आपको एक क्या मिलता है, भीमा मिलता है, समझ रहे हैं, उसी आपका बिल्कुँ सही होगा, पी एम, किसान, पी एम, पिधान मंत्री फसल भीमा योजना, इसे पहली बार कब लॉंच किया गया था, यह आपसे कई बार कुश्चन्स पूच लेता है, और पूचना चाहिए, 2016 में आपने देखा होगा, 13 जन्वरी 2016 को लॉंच किया गया थ इसे, ठीक है, चलिए इसे याद रखिए, इस तरह की देखिए, जो भी आपकी स्टेट यानी की राजज लेवल की योजना होती हो, या आप देखिए, सेंटल ले आनी की केंद सरकार की योजना हो, उन्हें आप लोग याद रखा कि करिए, उनसे कुश्चन्स आपकी परि की बात हो रही है, इस केस्ता अपना 1997 में की गई थी, ठीक है, डाका वगले बंगलादेश में इसका मुख्याला है, आपको देखने को बिल जा गए, नेपाल मालदीप, भारत बंगलादेश, तो किस ने जीता हुआ है, भारत में जीता हुआ है, हमारा फ्यारा भारत, अब अगर हम लोग राश्टपती साहब की बात करें तो रामनात कोबिंद साहब हैं, और अकर हम लोग आजादी की बात करें तो 15 अगस्त तो 1947 को हमें आजादी मिली थी, दो डेटें और आप लोगोने सुनी होगी, एक तो 26 नवंबर, एक 26 जन्वरी, तो याद रखिए 26 नवं की 21 महला ग्रेंट माश्टर बनी है, 21 नवर की, इसमें रेनु गुपता, अंसीका दास, प्रिती चौदरी, दिव्या देश्मोक, तो याद रखिए दिव्या देश्मोक होंगी, डी ओप्सन आपका बिलको सही रहेगा इसमें, क्या लगाओगे, डी ओप्सन, और 21 महला ग् का हासिल किये, अब यह अंतराश्टी मास्टर बनने से एक नॉर्म, एक परसे दोर, चले, आप लोग 21 भी याद रखिएगा, अंगला गुश्टन है हमारे सामने, किस देश के पूरू में पिधान मंतिरी रहे हैं, एहमाद साह, एहमाद जय का, 78 वरस्त की उम्मे में, इनक से दाध्धानी काबुल है, तो आप लोग याद रख सकते हैं, कितनी बुरी इस्तिती है, आप सभी को मालवन अच्छी है, अंगला खुश्टन है हमारे सामने, कौन केंदसासित पिधिस लगदा का निवास परिमारपत प्राप्त करने वाली पहली महला बनी है, रजिया ब बिल्कुल सही होगा, लगदा को मालव होगा कि 31 अक्टूगर 2019 में से एक तरह से आपका जमू कस्मी से लगकर की राज मनाया गया था, इसकी राजनानी ले है, ठीक है, यहाँ दो जिले हैं, आपके ले और कारगिल, यह आप लोग याद रख सकते हैं, यह आप देखते हैं जो आपका है, चीन, यहीं आपका बवाल मचाय हुए है, हमारे उस पे कबजा की यह करता रहता है, जड़ा पोती रहती है, हमारे कई सेने के सहीद भी हो गए थी, किस देश की पूर्व क्रिकेटर, बंदूला बर्णा फुरा का अरसर्ड वर्स की उम्मर में डैथ हो चुक इस श्री लंका को हमसे अलग करती है, भारस से अलग करती है, और स्री रावड का आप लोग ने देखा होगा नाम भी जुड़ाओ रखता है, सांस्कितिक संबंध हमारे मिलते जूलते हैं काफियत तक, किस राजी सरकार ने मेरा घर मेरा नाम, मेरे नाम, नामक यूजना श मेरे नाम युजना सिरू की हुई है और इसमें अगर बता हैं तो चरन्य सींग जी जो है यहां के मुख मंदृ इनने गाउं और शहरों के लाल लगीर के वी एकष्टर को गरों में रहने वाले लोगों को मालिका अन्हा दिकार द्यनी के लिए मेरा घर मेरे नाम यह उजना सुरू की हुई है और आपको बता दूँ कि लाल लकीर के अंदर रजिश्टी नहीं होती है और इसी के मंदिन अज़ा राज सरकार नहीं है उजना सुरू की है और अब इस जमीन की रजिश्टी होगी और 15 दिन आपती दर्च करने का समय भी मिलेगा और पंजाब की बात करें तो आप सभी को मालो होन अच्छे है पंजाब के बारे में एक नमंबर 1966 को इसे राज बनाया गया था इसकी राधानी चन्नीगड है और यहां की मुकमंद्री की बता चुकाओं की वरतमान में मुकमंद्री चरंजीज सिंग चन्नी है बिधान सभा में 117 सीटे हैं, राज सभा में 7 सीटे हैं, लोग सभा में 13 सीटे हैं देखने को मिल जाएंगी पाकिस्तान से लगा हुआ राज है समझ रहे हैं अगला कुछा ने कॉन भैक्ती और राष्टी अनुसंधान विकास निगम की नई अध्यक्च प्रवंदने देशक बने हुए राष्टी अनुसंधान विकास निगम की बात हो रही हैं, NRDC की बात हो रही है राजी रंजी सिंगुएल और मुहित चहल असोग खंडल अमित रस्तोगी तो याद रखे अमित रस्तोगी होगे इसमें क्या होगे अमित रस्तोगी यह राष्टी अनुसन्दान विकास निगम की स्थाफना 1903 में भारत सरकार के द्वारा की गई थी ठीक है अंगली कुश्यन की तरह पढ़ते हैं सोच के लगाएंगे ठीक है अंगला कुछन है मारे सामने कौन बैक्ती में मिर्चुवल फंड उद्ध्योग के उद्ध्योग निकाय है एम एफ आई के नई अध्यक्ष बने हैं पी चत्रवेदी एल वाला सुभा मन्यम डे के मात्र के के जैस वाल तो याद रखे एवाला सुभा मन्यम होंगे इसके ठीक है मेच्वल फंड उद्ध्योग निकाय के नई अध्यक्ष होंगे तो यह आपनों याद रख सकते हैं और स्थाफना की बात करें तो आपको मालू होना चाहिए कि AMFI यानि की मेच्वल फंड उद्ध्योग निकाय की स्थाफना 22 अगस्त 1995 में की गई थी ठीक है अंगला कुश्चन है हमारे सामने जारी वर्स 2021 की बैस्विक खात्य सुरक्षा रिपोर्ट में भारत को कौन सा इस्थ फंह вместе स्थान मिलाएं कंवाथ 78% नमर पर हम लों रहे हैं और भारत को 113 देसों की बीच स्थान मिलाएं तो आप समझ सकते हैं कि हमारी स्थेटी किनी बुरी कि और और पाकिस्तान और स्रीलंका से भी अरों पीछे हैं ससुधर है तो यह इस्तिति है कभ सोढ़ेंगे यह नहीं मुझे यही समझ में नहीं आता है आ। बैस heating मारी सुचकर में आप लोग देख चुक हैं 110 भी इए स्थान पे रहा हम लोग हैं और अगर हम लोग टो बैस्थे फथ घ्रें चालर किया जाता है इसके द्वारा ये जारी किया जाती है और ये आपका इसमें आप दिए कि पाकिस्तान 75 वे स्थान पर है, सेरिलंका 77 वे, नेपाल 89 वे स्थान पर, बंगलादेश 84 वे स्थान पर, और चीन आपका 34 वे स्थान पर है, ठीक है? तो यह आप लोग याद रखेगा. कुछ बिंदूओं में हम लोग पाकिस्तान से पीछे हैं, कुछ में आँगे हैं, हमें पाकिस्तान से तुल्ला नहीं करनी चाहिए, सीधी सी बात देखे, पाकिस्तान की क्या वो खाद है, हमें तुल्ला करनी है, तो अपने पड़ोसियों से छोड़िए, अमेरिका से करिए, चाइना से करिए ठीक है लेकिन हम लोग तोलना करते हैं सबसे कमजोर से वही हाल है अपने बच्चे की तोलना आप लोग स्कूल में किसे सबसे कमजोर बच्चे से करिए पिती वर्स विस आयोडीन अल्पता दिवस अक्टूबर महिने की किस तारीक को मनाय जाता है कि 21 अक्टूबर को मना जाता है उब 21 अक्टूबर को विस आयोडीन अल्पता दिवस मनाया जाता है और इसलिए कि आप सबी जाते हैं हमारे सरी में लोग लोगों को अ है नमत के बिना मुझे लगता है सक्कर के बिना रहे लेकिन आप देखिए इसके जणा मुझे नहीं लगता है संभव लगता है कभी कभी आयोडीन के यानी की नमक के बिना कभी रहें बहुत मुस्किल रहता है आयोडीन की कमी से होने वाले रोगों की बात करें थाइरोड ग्रंथी बढ़ जाती इमान से एक बीमारी भी होती है से तो आयब लोग सोच सकते हैं नमक के पिती जागरू करह सकते हैं अगला क्विश्चन है डवलू जेपी द्वारा वर्स 2021 की कानून सुचकांक में 149 देशों में भारत को कौन सा इस्थान मिला है डवलू एपी द्वारा डवलू जेपी द्वारा कानून सुचकांक में भारत को कौन सा इस्थान मिला है बताईए इसमें 73 वा, 89 वा, 88 वा, 97 वा तो याद रखिए 89 वा मिला हुआ है क्या 89 वा मिला हुआ है अगर हम लोग हाली में एक तरह से सुचकांक जारी किया गया था वर्ड जेस्टिस रिपोर्ट प्रोजेक्ट भी कहते हैं इसकी इस्थापना 2006 में हुई थी ठीक है तो यह आप लोग याद रख सकते हैं और इस सुचकांक में अगर हम लोग बात करें तो भारत को 149 में से 89 वा इस्थान मिला है और भारत का इसको रहा है 0.50 अंग ठीक है चलिए आप लोग याद रखिए गया से डैनमार्क नॉर्वे और फिल्लेंड को टॉप रहे हैं समझ रहे हैं आप लोग ऊपर से टॉप कर रहे हैं किस राज की सरकार ने आदिवासी लोगों के लिए मुकमंत्री रासन आपके द्वार नामक योजना शुरूबात की हुई है आपके सामने मत्पदेस है उत्तरपदेस गुजरात दिल्ली तो याद रखी मत्पदेस और आप सभी जानते हैं कि मत्पदेस में सबसे जाना आपको देखने को मिलेंगी आदिवासी समझ रहे हैं और आपकी MPPSC में कई बार questions भी बढ़ी संख्या में पूछे जाते हैं आदिवासी हों से और इसे उत्तरपदेस के अगर हम लोग बात करें तो इसे उत्तरपदेस के जनजाती परिवारों को लाब मिल सके मुख्याले गाओं को छोड़कर दुकान से जो गाओं हैं बहान के मात्यम से परिवाहन का राजसन सामगरी गाओं तक पहुंचाना लोगों खाना फाना तो जरूरी रहता है ना मत्वितिस की बात करें तो आप सभी को माल होगा कि इसकी राध्धानी बोपाल हो यह एक नवंबर 1956 को इसे राज बनाए गया था और इसकी बर्तमान मुकमंत्री से ब्रासिंग चोहान है और यहां विधान सभा 230 सीटे है लोग सभा में आपके 29 सीटे है राज सभा में आप आपी सर्मा पीके गरग MS बिरला तो याद रखिए इसमें पीके गरग होगी सी आपका बिल्कु सही है अगर भादी खेल प्रादी केंट की बात करें तो आपको माल होने चाहिए 1984 में इसकी स्थाफना हुई थी और इसका हेड़क्वाटर आपको दिल्ली में देखने को मिल जाएगा ठीक है अंगले कुश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं इस पोर्ट से ब्रांड एडिडास ने किसी अपना गिलोगल ब्रांड एमेश्डर बनाया है बताईए आपके सामने वाप्सन चार है आउनी लेकर आप पीवी सिंदू और दीपी का पादू कौन सनी बताईए तो याद रखिए दीपी का पादू कौन को बनाये गया है और आप सभी जानते हैं कि एडिडास जूते भी बनाता है पर्स मर्स बनाता है समझ रहे हैं कि कई तरह के सामान बनाता है और 18 गस तो 1949 में इसकी इस्ताफ ना हुई थी बताए जर्मनी में इसका एड़ विड़में दवायए मैं है तो सरीध धनवनतरी जेनेरिक मेडीकल स्टोर योज highways की रुए है कि स्रीज्रुइश सेकार ने सस्ति दवाय उपलगद हो सके इसके लिए स्रीध धनवनतरी जेनेरिक मेडीकल स्टोड योजना शुरू की हुई है चस्टीस-कड़ और असं तो आप लोग रायपोर नया रायपोर अटल नगर की नाम से जानते हैं और ये भूपेश पटल यहां के मुखमंत्री हैं भूपेश बगए हैं और बिधान सभा 90 सीटे हैं और रायसभा में 5 सीटे हैं लोग सभा में 11 सीटे देखने को मिलेगी ठीक है अंगले कुछ ने कौन बेक्ती रेटिंग एजनसी I.C.R.A. के नए परवन्द नेदेशा को समू-CEO बने हैं अर्वेंद गो स्वामी रामपाल सिन्हा और तारा चंध वर्मा रामनाति किसने केशनन तो यादर किसमें रामनाद केशनन होंगे और इसकी अगर हम लोग बात करें ICRA की तो यह सभी आप लोगों कुमाल होने चाहिए कि 16 जन्वरी 1991 को 1991 को इसकी इस्थाफना की गी थी और इंडिया में इसका हेड़कोर्टर आपको देखने को मिल देगा अंगला कुशन है पिती बस विस्त पोलियो दिबस अक्टूबर महिने की किस तारीक को मनाया जाता है और मुझे लगता है कि आप लोगों ने इस पोलियो को पिया भी होगा समझ रहे हैं पोलियो की दवा ड्रॉप पिय होगी 20 सक्टूबर को 22 सक्टूबर को 24 सक्टूबर को 26 सक्टूबर को तो याद रखे 24 सक्टूबर को मनाया कब 24 सक्टूबर को और पोलियो एक तरह से लोगों को पोलियो बीमारी के बारे में जावरू करने के लिए और भारत की तो साल 2014 में आपने देखा होगा विस्त स्वास्त संगठन ने भारत को फोलियों मुक्त घोसित कर दिया गया था और अगर विस्त स्वास्त संगठन की बात करें, WHO भी कहते हैं, World Health Organization भी आप लोग कहते हैं अगर हम लोग थीम की बात करें, यह थीम काफी पूंच लेती हैं आप से, तो पोलियो टीका करन, पोलियो उनमूलन के जागरूपता बढाने के लिए 24 अक्टूबर को विस्त पोलियो देवस मनाया जाता है हो, डिलेवरिंग और एप प्रोमिस इस बार की थीम रखी गई है, 24 तारीकों, और इसके इतिहाज की बात करें हैं, तो पोलियो देवस मनाया जात, रोटरी इंटरनेस्चनल ने की थी, इसकी सुरुआत मैं पोलियो टीका की खोच करने वाली टीम के सदस जोनाक साल के जनम दिन पर की जाती है, तो जोनाक साल को आप लोग याद रखें, पूछा जासकता है, पोलियो वैक्सीन की खोज साल 1995 में हुई थी और पोलियो संग्वित के सबसे अधिक मामले साल 1980 में देखे गए थी समझ रहे हैं तो यह आफ लो और इसे साल अब भारत में भारत में पोलियो ठीका कर कि शुरुवात की बात करें तो 1995 में हुई थी भारत में चलिए अंगले कोश्टिन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं इसे दिवेक्तित मीनो मुम्ताज का 89 बर्स की उमर में इनकी मौत हो चुकी है यह कौन थी अभिनेत्री थी लेककती पत्तकार थी या नियूरो लोजिस्ट थी तो याद रखे अभिनेत्री थी अभिनेता और अभिने 26 अपरेल 1942 में इनका मीनू का जर्म हुआ था घर घर में दीवाली से इनों ने डिवी की हुई थी यह फिलेम 1955 में रिलीज हुई थी आपको मालो होगा चलिए आंगे बढ़ते हैं लोग के रहा अगला कुश्चन है मारे समने किस राज्य में IVF तक्नीक से भारत का पहला बह बहा च्चा तो यांद रखी गुजरात में हुए इन बिट्रो फईर्टलाइजस के द्वारा समझ रहे है आप लोग आप कहेंगे कि गुजरात के बारे में बताईए इस तक्नीक के बारे में बताईए तो इसके बारे में बात आए हैं अगर हम लो तो किंतिम गरवाधान बहालत में पहले बार किंतिम गरवाधान की IVF तक्नीक भेंस का गवर्दा गरवाधान किया गया और पड़ा यानी की बच्चे ने जनम लिया और आपको बता दूँ कि एक प्रयोग गुजरात की मसूर भेंस की नसल बन्नी पर किया गया है। गुजरात के सौमनाथ चिले के सुसीला एगरू फार्म्स पर पहला IVF बच्चडा बन्नी नसल की बैस चह बार IVF गरवाधान के बाद पैदा हुआ है या फार्म सौमनाथ चिले के धनेज गाउं में आपको देखने को मिलेगा। वहीं अगर हम लोग गुजरात की बात करें तो आप सभी को माल होना चाहिए कि गुजरात की राध्धन क्या है गांधी नगार और एक महीं 1960 को इसे राज बनाया गया था भूपेंद भाई पटेल यहा की मुखमंत्री हैं विदान सभा में 180 सीटे हैं राज सभा में 11 सीटे देखने हो लेगी जो भरतमार में आपकी होम निश्टर और और किलान मंत्री हैं तो रहों गुजरात से आती है आगे चलते हैं हम लोग चलें लखनव और एहमदाबाद में IPL की दो नई टीमें बनी है अब IPL में कुल कितनी टीमें हो चुकी है आठ दस बारे 11 तो याद र दस दस को एंगलिस में क्या कहते हैं दस चली आगे वरते हैं हम लोग उत्रहाद दस हो चुकी है अगला क्यूशन है हमारे समय किस देश के रापूर वराठवती रो तेई बू का 88 वर्स की उमर में इनकी मौत हो चुकी है कहां के थे दच्छड कोरिया नाइजिरिया ताइवान फिलिपिन्स तो याद रखे दच्छड कोरिया के थे उत्तर कोरिया के होती दूख बात होती लेकिन दच्छड कोरिया तो ठीक है आप सभी जानते हैं उप्तर कोरिया बहुत बूरे इस्तिती में है आप समझते हैं अप सोचे कि मैंने बताया था ना की एक बहुत दिन दूर नहीं है जब भारती है मूल की लोग कहीं पिधाल मंत्री होंगे कहीं तो याद रखी अनीटा आनन्द होगे इसमें, एक अनाडा की नई रक्षा मंत्री बनाई ग Economy आप लोग जानते हैं कहा है यह उत्रि अमेरिका में आप लोगों को देखने को मिलता है न देस और यहीं आपको देखने को मिलेगा वो टावा इसकी राधधानी है करनाडा की ठीक है अंगला कुछ्छा ने भारत ने बैलेस्टिक मिसाइल अगनी 5 का सफल पर एक्षण किया है जिसकी मारक चमता कितनी है 3500 किलोमीटर या 5000 किलोमीटर 7000 किलोमीटर पचतर सो किलोमीटर तो यह आप लोग याद रखिएगा और एपीजे अब्दुलकलाम दूइप से इसे लौंच किया गया है चलिए अंगले कुछ्छन की तरफ बढ़ते हैं कौन बैक ती जम्मू कस्मीर बैंक के अंगले एम डि और सी इओ निवक्त किये गया हैं मत्याही जम्मू कस्मीर बैंक के नए एम डिओ सी ऑउ निफ्त किये गये हैं मुसिष चावला हर्म मनदीव सिंग्व बाट चौक्सटी और बल्दयो प्रकास तो याद रखे बल्दयों फिरकास होंगे इसमें जम्मू कस्मीर बैंक के नए M.D.O. CEO और इसकी बात करने तो देखे एक अक्टूबर 1930 में हुई थी इसकी इस्ताफना हेड़क्वाटर इसका स्रीनगर में देखने को मिलेगा जम्मू एंड कस्मीर बैंक की बात करा हूँ और मेरा मना है कि देखे नाम बंदलने की जगह रहा उसमें अगर क्वाइल्टी सुधार किया जाए उसमें विवस्ताइं सुधार किया जाए तो लोगों को फायदा मिले आयोध्या केंट अयोध्या फिलस और सरी राम पेलस और हनुमान केंट तो याद रखे इसमें आप लोगों को ने सुनाए यादा नहीं सुनाएं कुछी दूर हमारे पडोसी हे एक तरए जोने परज किरह प्रता है अगला कुष्टन है भी, सोसल मीडिया कंपेनी पेस्मुक को नाव बदल कर रखा गया ए और जिसपे आप लोग काफी time वितीत करते थे Facebook पर अभी भी करते हैं, बने थोड़ी हुई D-E-C-E-H-E-P-Y, Meta और या फिर Dot, D-O-T तो याद रखे, Meta रखा गया इसका नाम और Facebook की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि इसके स्थाफना का आया था ये स्थित में, फरवड़ी 2004 में इसका हेट्वारर आपको California USA में देखने को मिलेगा इसके CEO Mark Jukovar है अब आप सोचें कि उसमें उन्होंने बनाया वो पैसे कमा रहे हैं हम लोग उसमें टाइम पास कर रहे हैं कौन बेक्ती Power Finance Corporation PFC के नए नेदेशक बने हैं पावर Finance Corporation के नए नेदेशक बने हैं राजीब रंजन जहां मुकेश एस सेनहा, अजीच चन्दास, विनेश राम ठाकुर बताईए तो याद रहे हैं कि राजीब रंजन जहां इसमें बनाए गए हैं पावर Finance Corporation की बात करें तो 16 जुलाई 1986 में इसकी इस्थापना हुई थी नए दिल्ली में इसका हेड़क्वाटर आपको देखने को मिल जाएगा ठीक है पिती बस अंतराष्टी इंटरनेट दिवस कब मनाये जाता है और मुझे लगता है कि आप देखी कि इंटरनेट एक तरह से हमारी जिन्दिगी का इतना महत्पूर है एक तरह से हिस्सा बन चुका है कि आप देखी इसके बिना रहना बड़ा मुस्केल होता है समझ रहे हैं आप लोग यह 29 अक्टूबर को 31 अक्टूबर 27 अक्टूबर या 25 अक्टूबर को तो याद रखे 29 अक्टूबर को यह मनाये जाता है 29 अक्टूबर को मनायते हैं आप लोग इसे ठीक है अंतराष्टी इंटरनेट दिवस मनाये जाता है और इसका पहला एलेक्टोनिक संदिश भीजनिक का पितिक है जिसे उन्डी सो नतर में कम्प्यूटर से दूसरी कम्प्यूटर में स्थानन दित किया गया था और उस समय इंटरनेट को अर्फानेट कहते थे अमेरिकान में सेना के कम्प्यूटर नेटवर्क तेयार किया गया था जिसे यह दिखे तोरां सुचनाओं को एक जगह से दूसरी जगह असानी से बेजा जा सकता था और आज तो आप देखे कितनी तकनिक बदल चुकी है कहां पहुंच चुकी हैं हम लोग अंतराष्टी अरोमेटिक गाइडन खुला है देहरादून चमोली हलदानी हलदवानी वहरिद्वान तो याद रखिए हलदवानी होगा असमें सी ओप्सन आपका बिल्कुछ सही होगा उत्राखंड उत्राखंड के हलदवानी में लाल कुगा के बंद अनुसंधान केंद में भारत की पहली सुरुभी बाटिका तियार की गए आपको बता दूँ कि तीन एकड़ चितभल में तियार किया गया है और एरोमेटिक गाइडन में 140 सुगंद प्रजातियों को लगाया गया है और इनसे बनने के पेजातियों के सरक्षन और सोद जागरूपता बढ़ाने में मदद मिलेगी इसके अलावा अजीव कसा के से जुड़े कारियों में यह मददगार सावित होगा इस बाटिका को 9 हिस्सों में तेयार किया गया है और वहीं अगर हम लोग उत्तराखंड की बात करें वहाब सभी जानते हैं कि उत्तराखंड उत्तरफदिस से अलग करके बनाया गया था नो जबंबर सन 2000 में और देहराद उनिक्स की राध्धानी है और यहां के मुखमंद्री कौन है बताए कुछ आप लोग मैं ही मैं ही बनताता रहूं कि आप ही उताएंगे कुछ उसकर सींग धामी यहां के मुखमंद्री है और आप देखेंगे यहां विधाय सभा में 70 सीटे देखने को मिलेगी राज सभा में 3 सीटे हैं लोग सभा में आपको 5 सीटे देखने को मिलेगी ठीक है अगला पिसिद्ध डॉक्टर किस नन नायर का 81 वर्च के उमर में नेधन हो गया है मौत हो चुकी है एक कौन थी ओंको लोजिस्ट नियूरोलोजिस्ट गाय सायर तो एक तो मुझे समझ में आ गया कि डॉक्टर को है तो यह ओंको लोजिस्ट थी एक ऑप्सन आपका बिल्कुत सही होगा इसमें क्या होगा एक कैंसर के लाज के मामले में भारत के के लिए उनकी सिवाहों के लिए पदमसरी से भी सम्मानिक किया गया घा और अपी टीवर्स पूरे भारत में 31 में किस्की जैंटी इक्ता दिवस मनाया जाता है बताए और आप देखें देश को एक करने में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है जवाल लाल लहरू, सर्दार बल्लब भाई पटेल, एपीजी अब्दूर कलाम, अटल विहारी बाचपई तो याद रखें सर्दार बल्लब भाई पटेल और आप सभी जानते हैं कि इनका जराम 31 अक्टूबर 1875 में हुआ था और 15 दिसंबर 1950 में इनका इनकी डेथ हो गई थी, पहले हमारे होम मिनिस्टर भी रहें पहले पधार मंद्री भी रहें, समझे रहें? एकता देवस और याद रही कि 2014 यहन साल 31 अक्टूबर को नेशनल इउनिटी दिवस यानि की राष्टी एकता दिवस मनाने की बात भी है तो यह आप लोग याद रख सकते हैं, रखना चाहें तो, और रखना चाहिए फिर परीक्षा में आओगे तो क्या करोगे? चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं राष्टी अगर हम लोग नेशनल कंपणी लोग अपीलेट ट्रुबूनल की बात करें जिसे आप लोग क्या कहते हैं, राष्टी एक अपनी आनून अपीलेट नियाधी करन तो इसकी इस्थाफना एक जून 2016 में हुई थी, ठीक है? तो ये कहानी रही है आपके, अक्टूबर महिने की जो करेंट अपेर्स की घटनाय रहे हैं, उनसे आपकी परिच्छाव के लिए किस तरह के कुश्चन्स बन सकते हैं, उन कुश्चन्स पर हम लोग ने एक एक करके सभी कुश्चन्स को देखा हुए, चलिए हम लोग तब तक आप लोग एक पड़ते रहे हैं, हम लोग नवंबर महिने की जो भी घटनाय रहेंगी, उनसे किस तरह के कुश्चन्स बन सकते हैं, उन पर बिस्तार से बात करेंगे आप लोग, थोड़े टाइम लंबा लएता है, लेकिन आप लोग बड़े अच्छे से एक करते रहे ह नमस्का साथियों, जैसा कि आप सभी लोगों को मालू होगा, कि हम लोग मन्थली करेंट अपेस को कवर कर रहे हैं, और इसमें अभी तक हम लोग जनवरी से लेकर, अक्टूबर महिने तक का करेंट अपेस कवर कर चुके हैं, और याद रखिए, इन किलासों में केबल हम ल हम लोग कवर कर रहे हैं, जो भी आपके करेंट अपेस के कुश्चन्स होते हैं, उनका इतिहासिक बेक्ग्राउंड जो भी होता है, उन पर भी हम लोग बिस्तार से बात करते हैं, और इसलिए आप देखते हैं कि इसमें लंबा टाइम भी लगता है, और याद रखिए अप टाइम लंबा लग रहा है, टाइम जानदा मिल लग रहा है एक तरह से, तो आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को भी तुम मिल रहा है, ठीक है, तो आज की इस कलास में हम लोग बात करेंगी नवंबर 2021 में, जो भी आपकी घटनाय गटी हुई हैं, उन से आपकी परीक्छ पीपर उठा के देखे भी होंगे, मालें जिए कोई आप मैसे सेवल सर्विस की तैयारी कर रहा होगा, यानि कि UPSC की कई लोग स्टेट PCS की तैयारी कर रहे होंगे, जिसमें आप देखिए MPPSC, UPPSC, बिहार, राजिस्थान, चतिजगड और भी आपकी सेंट्रल के, जो एक पीचर्स भरती भी होती है आपकी, तो उन में भी इस तरह के कुश्चन्स आती रहते हैं आपकी, ठीक है, और इसके लिए एक सेपरेंट आपकी प्ले लिश्ट सूची बना दी गई है, मंतली करेंट पेस 2021 के नाप से, तो उसमें 12 महीने का आपका करेंट पेस आपको मिल ज विश्व साकाहरी दिवस नवंबर महीने की किस तारी को मनाया जाता है, इनका कहने का मतलब सीधा सा है, कि जो आपका विश्व साकाहरी दिवस है, एक कम मनाया जाता है, एक नवंबर, तीन नवंबर, चार नवंबर या पांच नवंबर, तो याद रखी एक नवंबर को मन इसके इलावाब परियावन को बचाने के लिए इस दिन के पिती जागरुकता भ्हलाने के लिए इस दिन को मनाया जाता है और विस्विसाकाहरी दिवस के बारे में अगर हम लोग बात करें तो इस दिन की स्थापना 1994 में उनाइटिट के इंगडम में दाव वेगन सोसाइटी के ततकालीन अध्यक्स थे लुईस वालिस के द्वारा संगठन की स्थापना की गई थी और वेगन और वेगन सब्दों के गरने के उपलक्ष में की गई थी इसे एक नवंबर को आपको मालू होन अची बिस्विसाकाहरी दिवस मनाया जाता है तो इने आप लोग याद रख सकते हैं अंगला कुश्यन है हमारे सामने पिसिद्य ब्यक्तित यूसूप होसेन का 73 वर्स की उम्वे में इनकी मौत हो च चुकी है एक कौन थे आखिर बताईए ए ओप्सन कह रहा है गायक थे बी कह रहा है आपके सामने अभीनेता थे या कभी थे या फिर आपके निवरो लॉजिस्ट थे तो याद रखिए अभीनेता थे और जैसा कि आप लोगों को पहले भी बता चुका हूं कि 2020 आपका अभी अभीनेताओं के लिए काफी बुरा रहा है आपने देखा है कि हमारे देश के कई एक तरसे आपके अभीनेताओं की जो एक्टर थे इनकी डेथ हुई है तो बॉलीवरोड और टेलीवीजन धारावाहिकों के दिगज अभीनेता थी यूसुप होसेन इनकी डेथ हो गई है विवाय, धोम टू, खोया खोया चांद, क्रेजी ककड फैमली और रोड टू संगम जैसी फिलमों में इनोंने काम किया हुए था तो यह आप लोग याद रख सकते अंगला कुर्शन है हमारे सामने किन फिलमों की मसूर अमिनिता पुनीत राजकुमार का 46 बर की उमर में इन पंजाबी की थे तो याद रखे एक कंड़ के थे और आप लोग उने यह भी देखा होगा कि पुनीत राजकुमार काफी अच्छी सफल एक्टर हैं आप लोग उने साउथ की मोवी भी देखी होगे इनकी जो हिंदी में डब होती है मोवी उन्हें आप लोग उन्हें जरू बॉक्सिंग या अफिर आपके बॉस्केट बॉल तो याद रखे यह आपके किर्किट से जुड़े हुए थे और अफगानिस्तान में क्या हुआ आप सभी जानते हैं तालीवान का कपज़ा हो चुका है और उसके बाद आप देखी यहां की खिलाडियों को बहान निकलना अगला कुशन है किस सहर में भारत का पहला मानवयुक्त महासागर्ड मिसन समुअंद्यान लौंच किया गया है बताए बैंगलोर में कानपुर में चैन्नाई में देहरादुन में तो याद रखे आपका कहा किया हैं चैन्नाई में यूपक्षन आपका बिल्कू सही रहेगा ने, क्या रहेगा दिज रहेगा पहला माना, इक सप मुद्री मिशन समुद्यानहें लौंच किया है, और आपको बता दूँकि इस मिशन का से यही है कि समुद्री की गहराई में अनुसंदान करना वह इसमें सन को चैनरी सहर में लॉंच किया गया है और इसमें सन पर एक साथ तीन लोग बारेश से 96 घंटे तक समुद्र के अंदर बहुत जाना गहराई में रिसर्ज की गत्विदियों को अंजाम दे सकते हैं ठीक है अगला कुश्चन हमारे सामने कौन सब्द ऑक्सफोर्ड इंगलिस डिक्सिनरी का साल 2021 के लिए वर्ड ऑब दा इयर का इयर बना है फैसे एक बाल कुश्चन को सुल लिजे मेरा ऐसा माना है कि अगर आप लोग पिसन यानी की कुश्चन को समझ गए तो आप लोग सतर से सी परसेंट उसके करीब पहुंच जा आंसर देने की कौन सब्द ऑक्सफोर्ड इंगलिस डिक्सिनरी का साल 2021 के लिए वर्ड ऑब इयर बना है तो याद रखिए इसमें होगा ठीक है इसमें क्या होगा भी एक्स और इसे आप लोग वेक्स भी कह सकते हैं वर्ड ऑब दाई यर चुना गया ऐसे ठीक है चली आगे चलते हैं लोग तमिलाडू सरकार ने राजी की राजी का इस्थापना देपास एक नवंबर से बदल कर कर दिया है कब कर 18 जुलाई 27 परवरी और 07 यानि की अपरेल तो याद रखिए 18 जुलाई इसमें कर दिया है और वैसे तमिलाडू के बारे में अगर हम बात करें तो आप सभी कुमाल होगा कि दच्चेन भारत में एक राज्य देखने को मिलेगा तमिलाडू और इसके बारे में और भी पॉ को देखने को मिलेगा 26 जनवरी 1950 में से राज मनाय गया था और यहां के अगर चीप मिनिस्टर की बात करें तो आयम के स्टालिंग यहां के डियम के पाइटी है ना उसके एक तरह से चीप मिनिस्टर है और यहां विधान सभा में देखेंगे आप तो 234 सीटें देखने को मि लगी लोक सभा में 49 सीटें है राज सभा में 18 सीटें देखने कुम लेगी ठीक है चैणडाई में आगया धू किया यहाद रखना ची आपको यह सदीर ओए बिल्कूछ सही है United Arab Emirat की बात करने तो अगू धावीश की राधधानी है और फिर से आप लोगों को एक बाल बता देता हूँ देखे जब हम लोगों ने विस्त का भूगोल कबर किया था तो उस सवाय आप लोग जुड़े हुए होंगे तो आप लोगों ने पढ़ा होगा हम लोगों ने मैप का जो पार्ट होता है विस्त के भूगोल में उसे मैप का साहरा लेकर विस्तार से पढ़ाता है और कई किलासे हम लोगों ने ली हुई थी तो आप लोग मैप के नम से एक प्लेलेट सूची बनी हुई है उसमें जाकर आप लोग देख सकते हैं और आप लोग बिस्टार से पढ़ सकते हैं, मुझे लगते हैं, बहुत अच्छे से आपको समझ में भी आ जाएगा. अगला कुश्यन इकिस स्राजिस्रकार ने किसानों को बेहतर गुडवत्ता का वीज देने के लिए उत्तम वीज फोर्टल लॉंच किया हुआ है. इसमें आपका हर्याना, पंजाब, उत्तर्पदेश, दिहार. तो याद रखिए हर्याना होगा इसमें. क्या होगा? हर्याना होगा आपका. और इसके बारे में अगर हर्याना के बारे में बात करें, तो आप सभी को माल होना चीए कि यहां के मुकमंत्री कौन है? कौन है? बता आपको देखने को मिल जाएंगी 90 सीटे और राज़सवा में 5 सीटे हैं लोकसवा में 10 सीटे हैं चंडीगड यहां की राजदानी है और एक बात और बता देता हम आपको देखिए हमारे देश के किसानों की कितनी बुरी हालत है दुनिया जानती है जग जाहर है आए दिन आप अगला कुश्चन है जारी हारून या हूरून इंडिया में वर्स 2021 की रिपोर्ट के अनुसार कौन सबसे बड़े दानवीर बने हैं बताईए इसमें मुके सम्मानी सिब नाडर अजेम प्रेम जी नंदिनी नीले कनी बताईए तो याद रखिए इसमें आपके कौन बने हैं अजेम प्रेम जी दानवीर दानदाता समझ रहे हैं दो हरून इंडिया ने बर्स 2021 के भारत के सबसे परोपकारी लोगों की सूची जारी की हुई है जिसमें दिकच कम आईटी कंपनी विपरो के फांडर हैं अजेम प्रेम जी पहले स्थान पर रहे हैं और 9,713 करोड रुपे दान किये हैं यानि एक दिन में 27 करोड रुपे दान किये हैं वहीं दूसरी नमबर पर आप देखेंगे SEL Technologies के फांडर हैं सिबनार इन्होंने 12,123 करोड रुपे दान किये हुए तीसरी नमबर पर आपके मुखे संबानी हैं जिन्होंने बित बर्स 2021 में 577 करोड रुपे दान किये हुए तो यह आप लोग याद रख सकते हैं बी सीसी ने किसे भारती है क्रिकेट टीम का नया हैड कोच बनाया है बी सीसी ने बताइए इसमें से ए ओप्सन आपका क्या कह रहा है राहुल देविड जहीर खान सौरफ गांगोली सुनील गवासकर बताइए कौन होगे तो आप सभी कमाल होगा रुप राहुल देविड है इसमें ए ओप्सन आपका बिलकुँ सही है बोर्ड ऑप कंट्रॉल पोर क्रिकिट इन इंडिया के बात हो रही है इसे दिसंबर 1928 में इसकी स्थापना की गई थी ओं मुंबई में आपको इसका हेड प्लाइब वाड निवाश पलानी स्वामी और पी म नरसिम्हा न रुप तो याब रखें ए सिस जह बैंकट कि उप्सन आपका बिल्कुँ सही रहेगा किया रहेगा बिल्कु सही रहेगा अगर हम लोग बार क्लेस बेंक के बारे में बात करें तो इसकी स्थापना 20 जुलाई 1896 में हुई थी लंदन में यूनाइटिट के इंगडम में ठीक है तो यह आप लोग हेड़कोर्टर इसका लंदन यूनाइटिट के इंगडम ही देखने को मिलेगा अंगला क्विश्चन है हमारे सामने किसने बरस 2021 का बुकर पुरुषकार जीता है बुकर पुरुषकार जीता है ए ओपसेन करा है जौन टी फॉर्स बी करा है एलन वाइक और दी करा है कि डेमन गलगुट और डी करा है रिचार्ड मूरे तो याद रखिए इसमें आपकी डेम गलगुट होंगे इन्हें ये 2021 का बुकर पुरुषका दिया गया है दच्छड अफिका के उपन्यास डेमन गलगुट ने अपने उपन्यास दा प्रोमिस के लिए 2021 का बुकर पुरुषकार जीता है और बता दें कि डेमन को उनकी पिछली दो पुस्तकों के लिए चुना ग हो रहा है यहां को समय आप यह रहे भी हैं इती वर्स पूरे भारत में राष्टी एक इंसर जागरूपता दिवस कम मनाया जाता है बताइए और 4 नवंबर 6 नवंबर 7 नवंबर 9 नवंबर तो याद रखी इसमें 7 नवंबर होगा आपका क्या होगा 7 नवंबर को राष्टी एक इंसर जागरूपता दिवस मनाया जाता है और एक तरह से कैंसर के रोग में रोग के बारे में लोगों को जागरूप करने का उत्देश रहता है इसका देखिए आपको बता दूँ पहले सोचते थे कि कैंसर का इलाज कुछ भी नहीं है लेकिन आज सेकल आप द बताइए चार फरवी को दुनिया भर में विस्ट कैंसर डे भी मलाया जाता है तो उसे भी आप लोग याद रखें फिर मालूप चलाए कि आप लोग दोनों में कन्फ्यूज हो गए हैं समझ रहे हैं चलिए खेर आगे बढ़ते हैं हम लोग अंगला कुछते नहीं हमाने सामने कौन अंतरिक्ष में स्पेस बॉक करने वाली पहली चीनी महिला अंतरिक्ष यात्री बनी है चाइना की है वांग यापिंग लिव यांदोंग चांग पी चियंग और एक है आपकी है ई यू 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 चैन तो याद रखें इसमें व कि इस तरह के उल्टे सीधे नाम रहते तो वो याद लंबे समय तक रहते हैं तो अंतरिक्ष में वांग यापिंग यापिंग अंतरिक्ष में चलने बाली पहली चीनी महिला अंतरिक्ष बनी है यात्री आप देखते ना कि आप लोग कहते हैं कि हम लोग घूमने जा रहे है तो यह बोद दिन दूर नहीं है, जब आप लोग अंतरिक्ष का भी सेर कर रहे होंगे, अंतरिक्ष में भी आप लोग घूमने के लिए जाया करेंगे, ठीक है, अंगला कुशन है कौन बेकती, PTC, इंडिया के नए CMD बने है, PTC इंडिया के नए CMD बने हुए है, राजीव समझ रहे हैं, तो PTC को याद रखिएगा, इसमें राजीव कुमार मिसरा होंगे आपके, अंगले कुशन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं, क्या कह रहा है अंगला कुशन, संकल्फ गुपता, भालक के कौन से ग्रंड माश्टर बने हैं, 79, 71, 75 और 89 तो याद रखे, 71 बने हु और आपको बता दें कि संकल्फ गुपता ने सरविया कि अरांद जेलो वाक में, जी एम असकी त्री राउंड रोबिन फितियोगिता में, 65 अंग के साथ दूसरे स्थान पर रहका, तीसरा गरन माश्टर नरम हासिल किया हुआ है, चलिए ख्यार आंगे बढ़ते हैं हम जी की सरकार ने निर्माण कारियों में लगे सरेमिकों के लिए, सरेमिक मित यह उजना सुरूपी हुई है, दिल्ली, पंजाब, राजिस्थान, गुजराद, बताए, तो आपको बता दूं कि दिल्ली होगा इसमें, ए ओप्सन बिल्कुल सहीर होगा, देखी दिल्ली की आप सभी को मालू है कि यहां की मुखमंत्री है, अर्वेंद के जीवाल सहाब, और यहां विधासभा सीटें सब्तर देखने कुम लेगी, राजसभा में आपकी तीन सीटें, लोकसभा में साथ सीटें देखने कुम लेगी, इन्ही ने एक सरी सेरेमिक मित योजना सुरूप की हुई है, और सरकारी योजनाओं का लाब में दिलाने के लिए सर्मिक मित योजना की सुरूपात की गई है, चलिए आंगे बढ़ते हैं हम लोग, अंगला कुष्टन है, वाडिज मंत्रा ले द्वारा, जारी की 2021 के लॉजिस्टिक पिदरसन सुचकांग में किस राजिक क तो ये समें याद रखे, गुजरात होगा आपका, C option आपका भीजरात के ही हैं, अपमनस्टर भी हमारे गुजरात के ही हैं, तो ए इसे वाड़ मंतराले द्वारा जारी किया जाता है और बता दें Gushraat के बाद हर्याणा पंजाब तमिलाडू महाराष्ट का स्थान आता है उत्तरविदेश इस इस इसथान में आपको बता दू तेरवे स्थान से छटवे स्थान पर आ गया है तो तरविदेस्ट में भी सुधार हुआ है गुजरात के बारे में आपको बता दूँ कि एक माई 1960 को इसे राजबन आये गया था गांधी नगर इसकी राध्धानी है भुपेंद भाई पटेल यहां के मुखमंत्री है विदान सवा में 180 सीटे हैं राज सवा में 11 सीटे हैं लोग सवा में 26 सीटे देखने को मिलेगी ठीक है चलिए आंगे बड़ते हैं किसे भारती नो सेना की नए प्रमुख की नए प्रमुख की रूम में नियुक्त किया गया है भारती नो सेना की बात हो रही है इसमें यह उप्सन है आपका M जमन महिसुरी L सरी गजानंद R हरीकुमार Y R नीलिस तो बताई इसमें क्या लगा होगी R हरीकुमार R हरीकुमार C उप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा इसमें क्या रहेगा C उप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा देखे भारती नो सेना की बारे में बात करें तो आप सभी जानते हैं कि हमारी सेनाओं का एक हिस्सा है भारती नो सेना और आप देखते हैं समुद्र से भी तो हमारी ये देश की रक्षा होनी होती है तो समुद्र में ये काम करते हैं तरह से और 26 जनवर ही 1950 को इसकी इस्थापना हुई थी ठीक है और निव दिल्ली में इसका हैटकौर आपको देखने को मिल जाएगा क्योंकि आप देखिए आजकल आतंकी घटना है पानी के जड़िए लोग आकर भी करते हैं आतंकी आ जाते हैं समझ रहे हैं मुमई आपने देखा हुगा तंकी हमला अंगला कुश्चन है हमारे सामने कौन पूरस खिलाड़ी अक्टूबर 2021 के लिए ICC पिलियर ऑफ दा मन्त अवार्ड से सम्मानित किये गए हैं देखिए इसमें महलाएं भी होती हैं और पूरस भी होते हैं तो दोनों को आप लोग याद रखा करिए और हर मैने में आप देखते हैं कि चुने जाते हैं गिलेन मैक्समेल, आसिफ अली, जोस बटला, इओन मॉर्गन, तो याद रखें इसमें आसिफ अली होंगे, कौन होंगे, आसिफ अली, और ICC की बात करें तो International Cricket Council इसे आप लोग कहते हैं, और इसकी स्थावना 15 जून 1909 में हुई थी, इसका हेटकोर आपको दुबई में यू मंत और से चुनी गई हैं, इसमें है आपकी गेमी लूइस, बी कह रहा है लारा डिलानी, और सही कह रहा है आन मुसंदा, और सुफिग डिविन, तो याद रखें लारा डिलानी होंगे इसमें, बी आपसन आपका बिलकुश सही रहेगा, ठीक है, अगला कुश्चान इकिन फिल्मों की मसूर अभिनेत्री, कोजी कोड सार्दा का 84 वर्त की उमर में डैथ हो चुकी है, इनकी मौत हो चुकी है, मलयालम, कंणर, मराथी, भोचपुरी, तो याद रखें, मलयालम होगा इसमें, ए आपसन बिलकुश सही है, क्या है, ए आपसन बिलकुश सही है, अभिने अभिनेत्राओं के लिए एक तरह से साल का भी खराब रहा है, ठीक है, अंगले कुश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं, अंगले कुश्चन क्या है, पिती वस 11 नवंबर को पूरे भारत में राष्टिय सिक्षा दिवस किनकी जैनती पर मनाया जाता है, हर साल 11 नवंबर क पूरे भारत में राष्टिय सिक्षा दिवस कम मनाया जाता है, और किनकी याद में मनाया जाता है, तो 11 नवंबर को मनाया जाता है, एक तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा, अगर कुश्चन पूछता है कम मनाया जाता है, तो आप लोग 11 नवंबर लगा देंगे, ल option आपका बिल्कु सही होगा अगर हम लोग मुहमत अबुल कलाम आजाद के बारे में बात करें तो इसन के बारे में 11 नमूंबर को पूरे भारत में राष्टी सिक्षा देवस मनाय जाता है और पहले सिक्षा मंतरी थी हमारी मौलाना अबुल कलाम आजाद इनकी जैंती के उतलक्ष में इस तरह से मनाय जाता है और मानव संसादन विकास मंतराले ने 11 सेप्टमबर 2008 को इस दिन को राष्टी इपरक की रूम में गोसित किया था और इनकी अगर हम लोग बात करें तो मौलाना अबुल कलाम आजाद की इन्हें अबुल कलाम भी गुलाम मुई यूद्दीन भी कहते थे 11 नवंबर 1988 में का जिर्म गया था और 22 फरवरी 1908 में की डेथ हो गई थी पहले हमारे सिक्षा मंतरी थे यह आप लोग जरूर याद रखें पहले हमारे क्या थे शिक्षा मंतरी थे तो आप समझ सकते हैं कि क्या इनका रुत्बा रहा होगा चलिए आंगे हम लोग चलते हम अंगला कुश्चन है हमारे सामने किसे केंदरिये उद्दोगिक सुरक्षबल स्ती आई अगर हम लोग सेंट्रल इंडस्ट्री रियल सेकॉर्टी पोस्ट की बात करें तो आपको बता दूँ कि 10 मार्च 1979 में इनका क्या हुगा था गठन हुगा था और नियु दिली में इसका हेड़क्वाटर आपको देखने को मिल जाएगा अंगला कुश्चन है हमारे सामने जारी गिलोबर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर तो यह आप लोग याद रख सकते हैं और याद रखना भी चाहिए मेरा मानना है कि गिलूबर ड्रक्स पॉलिसी की बात हो रही है हम रिडक्शन कंसोर्टिम द्वारा गिलूबर ड्रक्स पॉलिसी इंडेक्स जारी किया जाता है कि नौर्वे पहले नंबर में और ब्राजील सबसे नीचे है चपी तीस भी नंबर में यह आप लोग याद रख सकते हैं भारत को अठार वाइस्थान बलाए यह आप लोगों को मालू हना चाहिए अंगला कुक्शन है हमारे सामने पिती बस विस निमोनिया दिवस नंबंबर महिने की किस तारीक को मनाया जाता है विस निमोनिया दिवस की बात हो रही है कब मनाया जाता है बारे तारीकों, यानि कि 12 November, 10 November, 14 November या 15 November, तो याद रखिए यह आपका 12 November को मनाया जाता है, एक option बिलकुँ सही है, क्या 12 November को दुनिया बर में मनाया जाता है, और आपको बता दूँ कि नेमोनिया के बारे में जागरूपता करने के लिए मनाया जाता है, नेमोनिया वाइरस या बैक्टीरिया के कारण होने वाला सुसंद सक्मण है, और जिसके कारण एक या दोनों के अप्रियों के एर सेक्स में सूजन या जाती है, और हवा की थेली तरल पदार सिभर जाती है, जिस्ते कफ या नवाद के भाद खासी आने लगती है, बुखार ठंडर लगने हो, सांस लेने में कटना ही होती है तो आप समझ सकते हैं कि क्या स्थिति हो सकती है यह आप लो याद रख सकते हैं याद रखोगे या नहीं रखोगे क्या कुछ तो मुझे लगता है याद रखना चाहिए स्वार की फीम रखी गए यह थो याद स्थाल की थीम रखी गए 201 की यह आप लो मुझेक को पहली बार गिलोबल कुई से कुई लेशन और गेंश्ट चाइल निवोनिया द्वारवर्ड निवोनिया डे सेलिवेट किया गया था ठीक है दोजान नौ में 12 नवंबर को अगला कुश्चन एक किस देश के पूर्वराष्ट पती रहे एफ डबलू डी कलार्ग का 85 बर्स की उम्र में इनकी डेथ हो चुकी है मौत हो चुकी है बताई नेधन हो गया है कहां के थे दच्छड अफीका या फिर आपके सिंगापूर ऑस्टिलिया युगांडा तो याद रखिए दच्छड अफीका के बारे में बता देना चाहिए मुझे इसकी राध्धानी क्या दच्छड अफीका की बादाईए कुछ आप लोग भी बता दीजे आप सभी जानते कि अफीका महादीम में आपको देखने कुमिलेगा दच्छड अफीका और इसकी राध्धानी क्या है पिट्टोरिया कारपाली का राध्धानी पिट्टोरिया न कौन सतरंज खिलाडी भारत की 72 वे ग्रंड मास्टर बने हैं के साइनाद RS खरी दीपक जोसी मित्राव गोहां तो यादर की मित्राव गोहां होंगी इसके डी आप्शन आपका बिल्कु सही रहेगा कौन वेक्ती नार्कोटिक्स कंट्रोल व्यूरो के नए महाने दिसक बने हैं ग्रिधारी बहरवा अरजीत राठोर सत्त नारायन पिर्दान सुरेश दारू बाला तो यादर की सत्त नारायन प्रिदान होंग इसमें आपका सी ओप्शन बिल्कु सही रहेगा Narcotics Control Bureau NCV के ये नए महानेतिसक बने हुए देखिए Narcotics Control Bureau की बात करें तो 1986 में इसकी स्थाफना हुई थी और New Delhi में इसका Headquarter देखने को मिले जगा और इसकी अगर हम लोग एजनसी Parent Agency की बात करें तो Ministry of Home Affairs के अंडर में आती है ठीक है अंगला कुश्चन की तरफ पढ़ते हैं कौन वेक्ती राजसभा की नए महासचिप नियुक्त किये गए हैं आज हम लोग राजसभा की बारे में भी आपको बहुत सारे को पॉइंट बताने वाले हैं क्योंकि आपको बता दूँँ राजसभा लोगसभा से कुश्चन सापकी परीक्षाहों में काफी अच्छी संख्या में भी आ जाते हैं कभी सरी समझ रहे हैं तो एक है चक्रवर्ती सीजे गुपता पीसी मौदी केके मालाओ बताईए कौन है इसमें तो इसमें पीसी मौदी साहब होंगे पीसी मौदी पिधानमंत्री मौदी नहीं है याद रखे और इसके चेयर परसन है M.Bankya N.I.O ओपर आश्टपती इसके सभापती होते हैं लेकिन याद रखे सभापती राज्यसभा के सदस नहीं होते हैं जरूर आप लोगों को याद रखना होगा जैसे मालिजी लोगसभा अध्यक्ष की बात करें तो लोगसभा सदस ही लोगसभा six होता है लेकिन अग लेकिन उपसभापती होता है भो राजसभा का सदस जरूर होते है एक कुशन क्योंग और मुछली है कि 245 सीटें देखना को मलेगी 333 तो एलेक्टिक टूरते हैं इसमें बिधाय जो आपकी देखते हैं उनकी द्वारे चुने जाते हैं 15 नवंबर, 19 नवंबर, 24 नवंबर तो आप सभी को मालोगोगे कि 14 नवंबर को ये मनाया जाता है कब 14 नवंबर को बाल देखते हैं पूरे भारत में चल्रेंडे मनाते हैं हम लोग और आपको बता दूँ कि पहले पिधानमंत्री थी न पंडिक जवालल नहरू इनकी जैन्ती का पितीक है और बचल्दवारा प्यार से चाचा नहरू कहे जाने बाले देश के पिधानमंत्री ने बच्चों की सर्वांगीर सिक्षा की बकालत की जिसे भविस में एक बहतर समाज का निर्माड हो सके और जवालल नहरू बच्चों को राष्ट का असली तागत और समाज की निव मानते थे और आप सभी जानते हैं देखिए कि अगर आज आज आप बच्चों को पढ़ाते हैं तो वह हमें एक तरसे आप देखिए अपने परिवार की इस्तिती सुधार पाएंगे और देश की परियाग राज में और 27 मई 1964 में इनकी न्यू दिल्ली में इनकी डेथ हो गई थी तो यहाब लोग यहाब रख सकते हैं बाल देवस 14 नवंबर को मनाय जाता है अगला कुप्षिन है हमारे सामने पिती बर्स 14 नवंबर को विस्त मदू में दिबस मनाय जाता है किनके जनम दिबस पर मनाय जाता है और आप सभी को मालू है कि डाइपटी डे की बात कर रहा हूँ जेम्स डी वार्सन फेडरिक बेंटिंग और एलिजा वेट्थ, विलेगवर्ण, माइकल विसो, तो इसमें आपका क्या होना अच्छी, फैडरिक, बेंटिंग, ठीक है, यानि कि बी ओप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा, मधू में दिबस, डाइवटीच, डे की बात हो रही है, एक तरह से लोगों को ज्यागरूख करने का जरम दिन मनाए जाता है, जिन्होंने वर्स 1922 में चार्स वेस्ट की साथ मिलकर इंसूलीन की खोज की थी, तो उन्हीं की याद में एक तरह से इस दिर मनाते हैं, और आप देखे कि बहुत सारी लोग डाइवटीज अधिक मिल जाएंगे आपको, तो 14 नवम मर 1891 को इनका जनम हुआ था, 21 परवरी 1941 में इनकी डेथ हो गई थी, तो यह आप लोग याद रख सकते हैं, बिस्मद हूं वे दिवस्त, और इस बार की थीम क्या रखी गई थी, इसकी, डाइवटीज डे की बात कर रहे हैं, बारे नमंबर को जो मनाई जाते हैं, उसी की बात हो रही है, वर्ड बिस्मद हूं वे दिवस्त, इसकी इतिहास की बात करें तो देखी, इसकी सुरुवात 1991 में हुई थी, इस दिन को मनाने की, ठीक है, तो यह आप लोग, इस बार की थीम की बात करें तो इंटरनेशनल डाइविटीज फैडरेशन, हर साल वर्ल डाइविटीज डे को म पहुँच, यदी अभी नहीं तो कब, यह इस बार की थीम में रखी गई है, ठीक है, अंगले कुश्यन की तरफ उनको बढ़ते हैं, हाली में किस करकेट टीम ने ICC मैं T20 वर्ल्ड कप 2021 का किताब जीता है, निरुजी लेंड, पाकिस्तान, इंगलेंड, औस्टेलिया, तो इसके उस्टेलिया की देश की अगर राध्धानी की हम लोग बात करें, तो कैन परा इसकी राध्धानी है, और सेड़नी सबसे बड़ा एक तरह से इसका नगर है, इसके बार में में विस्ताज से बात की हुई, वहां जाओगे, आप लोग पुद्धी एक पाओगे, बी-सी-सी-आई, बी-सी-सी-आई ने किसी राष्टी किर्किट अकादमी का अंगला फिर्मोक बनाये हुए है, राष्टी किर्किक अकादमी का ने अंगला फिर्मोक बनाये हुए है, बी-सी-सी-आई ने, इसमें सचिन तेंदुनकर, बी-वी-स लच्मन, बीरेंद सहवा और आपकी गौतम गंबीर गंबीर कौन होगे तो याद रखे BBS लच्मन होगे इसके और BCCI की बात करें तो Board of Control for Cricket in India और दिसंबर 1928 में इसकी स्थापना हुई थी मुंबई में इसका Headquarter आपको देखने को मिल जाएगा और राष्टीय करें किर्किट अकादमी की बात करें तो राज सिंग आपको बता दूँ 2000 सन 2000 में इसकी स्थापना की गई थी ठीक है अंगला कुश्य ने भोपाल के हभीब गंज रेलवी स्टेशन का नाम बाद लेका ने किन की नाम पर रखा गया है बोपाल आप सभी जानते हैं कि मदवरिस की राध्धानी है तो इसमें रानी कमलापती रानी पदमापती, रानी मस्तानी, रानी लच्मियाई तो याद रखी रानी कमलापती और रानी कमलापती महल भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा बोपाल में बीरागना थी और आप सोची कि उस समय ये बीरागना थी जब हमारे देश में महिलाओं के साथ बड़े इस तर पर भेद भाव किया जाता था वोने घर से नहीं निकाल लिया जाता था तो ये भी आप लोग अब ये किसके नाम से जाना जाएगा राणिय कमला बती ये आप लोग ये आप देखेंगे बीरागना राणी थी ये बोपाल से 40 किलो मीटर की करीब दो रिस्तित के नोर गण के गोन राजा निजम साहीं की बतनी थी ठीक है ये आप रियाद रख सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं अंगला कुश्चन हमारे सामने क्या है ताजा जारी रिपूट के मताविक अमेरिका को पच्छार करकों दुनिया का सबसे अमेरिक देश बन गया है और आप लोग अंदाज लगाई जापान ऑस्टेलिया चीन रूस क्यों होगा चीन होगा हमारा पड़ोसी है चीन बिजिंग इसकी राधधानी है अगला कुश्चन है पिती बस पूरे भारत में राष्टी प्रेश दिवस किस तारीक को मनाया जाता है आप सभी जानते हैं कि मेडिया यानि कि प्रेश को हम लोग एक तरह से लोगतंत का चोथरा इस्ता में मानते हैं लेकिन आज क्या हालत है आप सभी जानते हैं 12 नवंबर, 14 नवंबर, 15 नवंबर, 16 नवंबर तो याद रखे 16 नवंबर को यह मनाया जाता है तो राष्टी है प्रेश दिवस की बात कर रहा है 16 नवंबर को तो यह आप लोग याद रखेगा देखे पूरे भारत में मनाते हैं से और प्रेश की आजादी के महत कोई के पिती लोग जागरूप रहें, मीडिया भी जागरूप रहें इस लिए मनाया जाता है और भारत एक लोग तंत्रिक देश भी है और आप सभी जानते हैं कि जो हमारा भाग समीधार का भाग तीन है इसमें भारती समीधार के अनुचित 19 में भारतियों को एक दिएगी अभीवक्ती की आजादी की मूल अदिकार से सुनिश्चित होती है मेडिया की सुतनता भी लेकिन आप देखे कि क्या हाल है हमारे यहां मेडिया का आप सभी जानते हैं और जब मेडिया निस्वक्ष नहीं रहेगी तो तेश का क्या हाल होगा आप सभी जानते हैं इस बात को मुझे बनाने की बताने की जरह उड़त भी नहीं है पिसिद ब्यक्तित मन्नो बंडारी इनका इनका 91 वर्स की उमर में डेथ हो चुकी है मौत हो चुकी है नेधन हो गया एक क्या थी लेकी का अब नेत्री गायक कड़ेता कर तो याद रखे लेकी का थी एक आपसन आपका विल्कुस सही रहेगा इसमें क्या रहेगा एक आपसन आपका विल्कुस सही रहेगा आपको बता दें कि महाभोज और आप बंटी जैसे पिसित दोपन्यास की रचनाकार रही है तो 3 अपरेल 1931 को मतकदिस के भानपुरा में जन्मी थी है एक साहितकार का नम सुना होगा राजिन द्यादों की पद्नी थी है इन्होंने अपना विरंडा हाउस जो कॉलेज दिल्ली में देखने को मिलेगा इसमें अपनी सेवाएं भी निसिक्चक भी रहें किस राजि के पोचम पल्ली गाउं को सेवतराष्ट विस्व पर्याटन संगठन से दुनिया का सरफसिष्ट गाउं मिला है बताएं फिस से एक बार कुश्यन सुलिए किस राज्य के पोचम पल ली गाउं को सयुक्तराष्ट विस पर्याटन संगठन ने दुनिया के सरफसेष्ट पर्याटन गाउं चुना है यह बताईए कहां हैं केरल गुजराद तेलंगाना करनाटक तो याद रखे करनाटक में आप कहां तेलंगाना में देखने को मिलेगा कहां तेलंगाना में देखने को मिलेगा देखे सायुक्तराष्ट के बारे में बात करें विस पर एटन संगठन की बारे में तो इसकी एक नमबन 1975 में इसकी इस्थाफना हुई थी, मैडरिट इस्पैंड में इसका हेड़कॉर्टर देखने हो को मिलेगा, और सही उक्तिराष्ट की बात करें तो UN की, तो 24 अक्टूबर 1945 में इसकी इस्थाफना हुई थी, और निव आर्क में USA में इसका हेड़कॉर्टर आपको देखने कमल जागा, एक बात और आपको बता देता हूँ, कि जो भी आपके राष्टी इस्तर के संगठनों या अंतराष्टी इस्तर के संगठनों, उन सब को हम लोगों ने कबर कर लिया है, और आप सभी लोग अगर पुराने कुष्टेंस पेपर अपनी परिक्चाओंगे, उठाके देखे होंगे, तो आप लोगों को मालू भी होगा, कि अच्छी खासी संख्या में आपके कुष्टेंस संगठनों से पूंचे जाते हैं, यहां तक कि सिविल सर्विस में भी दो, तीन, चार कुष्टेंस आ जाते हैं कभी-कभी, तो आप समसकते हैं कि उन्हें पढ़िएगा, अगर कोई रह गया हो, तो उसे पता ही उसे भी कबर करवा देंगे, तेलंगाना कि आप सभी जानते हैं, अन्फिदे से अलग करके 2 जून, 2014 में राज बनाया गया था, दिल्ली में सित, रक्षा, अध्यन, और विसलेशन संस्थान के का नाम किनकी नाम पर रखा गया है, सुसमा स्वराज, मनोहर परिकर, अरुण जेटली, जॉर्ज फंडानिस, बताईए, मनोहर परिकर, भी ओप्षन आपका, बिल्कुस सही है, मनोहर परिकर को तो आप लोग जानते होंगे, और रक्षा, अध्यन, और विसलेशन संस्थान की बात हो रही है, जैसे आप लोग सौट में, आईडी, ऐसे भी कहते हैं, ठीक है, मनोहर परिकर के बारे में तो आपको मालू होना चे, गुआ के मुखमंत्री भी रहे थे, भारतिये जन्ता पार्टी के, और 13 दिसंबर 1955 में इनका जन्म गुआ था, और 17 मार्ज 2019 में इनका डेथ हो गई थी, ठीक है, अब बात करें, गुआ की अगर बात कर लें, क्योंकि गुआ का उलेक हुआ है, तो आप सबी जानते हैं, गुआ पर पुर्तगालियों का, बहुत लंबे समय तरह से, क्या रहा है, सासन रहा है, रहा था या नहीं रहा था, और गुआ के राज्ज की, तो 30 माई 1987 में से राज बनाय गया था, 30 माई Märad, और यहाँ आगर बात करें, तो देखे, इसकी पंड्ची यहां की राजधानी है, और यहां की अभी प्रमोफ सावंति, यहां की मुकमंत्री हैं है, बाधमान, और यहां आप लोग रास सबा में 1 सीट है, लोग सबा में 2 सीट है, और बिधान सबा में 40 सीट देख देखने को मिलेगी उनका उनका एक तरह से ईने बचाय जा रहा है उनके माहतिके बारे में जाग्रु युआ ज़ा रहा है ठीक है और उत्राखंड के बारे में बात करें तो आप सभी को मालू होना चाहिए कि 9 नवंबर 9 नवंबर सन 2000 में इसे राज बनाये गया था उत्तरपिदे इसे अलग कर की इसकी रादधनी देरादून है विधान सभा में 70 सीटे हैं राज सभा में 30 सीटे हैं लोक सभा में 5 सीटे हैं कितनी 5 सीटे हैं और उत्तराखंड के मुकमंत्री काफी बदले गए अभी वर्तमार मुकमंत्री की बात कें तो आपको मालू होने चाहिए पुसकर सींग धामी यहां की मुकमंत्री वालतमार ठीक है अंगला कुश्चन है हमारे समने किस राजी की सरकार ने घर घर रासन पहुंचाने के लिए दुवारी रासन योजना स्थुरू की हुए रासन पहुंचाने के लिए तो आपको बता दू लगी परश्चे-मंगाल है परश्चे-मंगाल होगा इसमें मंताबन जी यहां की मुकमंत्री है हम वर्तमार मुकमंत्री ठीक है कोलकाता इसकी राढ़ धानी एक नवंबर उननीत सोच्षपर में से राज बनाये गया था और आपको बता दूँ कि फश्चे मंगाल में विधान सभा सीटें कितनी हैं 294 सीटें हैं कितनी 294 सीटें आपको देखने को मिल जाएंगे फश्चे बेश्ट मंगाल भी कहते हैं आप लोग 26 जन्वरी 1950 को इसे राज बनाये गया था अगर लोक्स्वा सीटों की बात करें तो 42 सीटें देखने को मिलेगी आपको यहां और को बंगलादेश से लगा गया है यहीं मंगलादेश आपको देखने को देखने को बिल जाएगा अंगला कुश्चन ने जारी वर्स 221 के व्यापार रिस्पत जोखिम को आखने वाली बैस्विक सूची में भारत को कौन सा इस्थान मिला है 76 वा, 89 वा, 82 वा, 89 वा, तो याद रखे 82 वा मिला हुआ है भारत को क्या मिला है 82 वा, इसमें 82 वा इस्थान मिला है और पिछली वर्स भारत 77 वा इस्थान पर था उत्तर कोरिया तो रखुमनेस्थान वेनोजुला इरीटिया में सबसे अधिक ब्युसाइक रिस्पत कोरी होती है जबकि Denmark, Norway, Finland और Sweden, New Zealand में सबसे कम देखे इने को मिलेगी और आप देखे ब्यापार भी आसानी से लोग वहीं कर पाएंगे जहां रिस्पत कम लगेगी इमानदारी का से काम होगा अब आप देखे किसी ब्यापार की को अगर परिसान किया जाता है तो वो कहां जाएगा उस देश में या राज में पिती बर्स कार्तिक मास की पूर्णिमा को गुरु नानक जैन्ती मनाई जाती इस बर्स की किस तारीक को जैन्ती मनाई गई 19 नवंबर 20 नवंबर 18 नवंबर 16 नवंबर तो याद रखिए 19 नवंबर को मनाई गई गुरु नानक के बारे में पड़ें गुरु नानक जैन्ती उसी की बात हो रही है गुरु नानक का 15 अपरेल 1449 में इनका जनव हुआ था 22 सेप्टमबर 1549 में इनकी डेथ हो गई थी ठीक है तो यह आप लोग याद रख सकते हैं अंगला कुश्यन है मारे सामने किस सहर में भारत के पहला मज से बेवसाय इनक्यूबेटर लॉंच किया गया है नासिक जलगाओ, गुरुग्राम, जोदपूर तो गुरुग्राम में किया गया है भारत का पहला मज से बेवसाय इनक्यूबेटर शरो किया गया है और इससे आपको बता दूँ कि ये गुरुग्राम में भारत की अपनी तरह की पहली 3.25 यानि कि 3.23 करोड रोपे की लागत से मत्स पालन विजनेस इनकी वेटर सेंटर इस्टार्टप का उधाटन किया गया है और इस सेंटर मचली पालन से जुड़े उध्यम सिल्था को प्रोवसाहित करने के लिए मौजूदा बाजार इस परिस्तिती में अनुसार उनकी विजनेस को बढ़ावा देने में काफी मददगार भी सावित होगी गुरुग्राम अंगला कुश्यन है हमारे समने पिती वर्स विस्स सोचाले दिवस कम बनाया जाता है नई सरकार के आने के वाद आपने दिखा है कि विस्स सोचाले दिवस यानि कि सोचाले तो घर-घर बनाए गार इसमें कोई दषराय नहीं होनी होनी चाहिए 19 नवंबर को 16 नवंबर को 20 नवंबर को 25 नवंबर को तो याद रखे 16 नवंबर को माकरी 19 नवंबर को ये मना गया था कब 19 नवंबर को ये मनाई जाते हैं और एक तरह से आप देखे स्वच्छितागे पिदी लोग जो जग रूप रहें सौचालाय बनी है तो उसमें करने के लिए बीज तो जाए उसका उपयोख तो करें कि ऐसे ही बना लो साल 2001 में NGO World Toilet Organization की स्थाफना करने वाले सिंगापूर के जैक सिम ने एक निश्चित पहल के तहट World Toilet Day की सुरुवात की हुई थी ठीक है और इस बार की अगर थीम की बात करें तो इस बार की साल World Toilet Day की थीम सौचालायों की मायने रखी गई है 2021 की तो आप लोग सौचालायों की मायने खुले में ना जाए लोग ठीक है अंगला कुशन है हमारे सामने जारी के अंसरकार की स्था सर्विक्षन 2021 में कौन सा सहर लगातार पांच भी बार सबसे अच्छा रहा है सबसे उपर रहा है तो सौरत इंदौर चंडीगर कानपुर तो याद रखें इंदौर है इमत्विदिस्त का सहर हो और आप देखेंगे काफी साफ सौरक्ष सहरा देखने सहर देखने को मिलेगा इंदौर सह लगातार पांच भी बार स्टॉपर बना हुआ है और स्वक्षी सर्विक्षण पुरुसकार 2021 में सबसे स्वक्षी सहरों में दूसरा इस्तान सूरत को और तीरसा राइस्तान बिजय वाडा को मिला हुआ है आवास एवं सहरी मामलों के मंत्रा लेद्वारा गोसे पर और राज्यों में बात करें तो 36 कर पहले पर 36 कर के बारे में आप सभी जाते होंगे भूपेस वगहल यहां के मुकमंत्री है एक नवंबर सन 2000 में से यहां राज्य बनाए गया थे से बैड्मिंटन विस्व महासंगी ने किसी इस बर्स लाइफ टाइम अचीमेंट प्रो के दास प्रिकास पादुकाउन होंगे बैड्मिंटन वॉर्ड फैडरेशन की बात करें यानि कि विस्व बैड्मिंटन संग की तो 5 जुलाई 1934 को इसके इस्थापना हुए थे मलेस मलेसी आम इसका हेड़क्वाटर आपको देखने के मिल जाएगा चलते हैं आगे कुश्चन की तरह अंगला कुश्चन है पिती बस्ट टेलिवीजन दिवस नबंबर महिने के किस तारीक को मना जाता है 18 नबंबर 20 नबंबर 21 नबंबर 22 नबंबर तो 21 नवंबर को मनाए जाता है 200 टेली वीजन दिबस की बात हो रही है कब 21 नवंबर को और ऐसे मनाने का उद्देश से ही होता है एक तरह से 1996 में उनाइटिड नेशन टेली वीजन को आम जिंदगी में बढ़ता देख 21 नवंबर 1996 को वर्ल टेली वीजन डेट की रूम में मनाने की घोसना की हुई थी और याद रही कि अमेरिकी विज्ञानिक जॉन लॉगी बेर्ड ने साल 1927 में टेली वीजन का अविस्कार किया हो था ठीक है और आखिर का साल 1934 में पूरी तरह से इलेक्ट्रोनिक रूम में आ गया तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं चलिए खेर आगे बढ़ते हैं लोग क्या कर सकते हैं आगे बढ़ सकते हैं कुछ नहीं कर सकते हैं कौन बेक्ती अंतराष्टी किर्किट फरिषद यानि की ICC की इस्थाई CEO नियुक्त किये गए हैं अंतराष्टी किर्किट फरिषद की बात हो रही है ICC की बात हो रही है ICC की बारे में बात करें तो आप सभी कुमाल होगा कि इसकी स्थाफनत 15 जून 1909 में हुई थी और दुबाई यूव इनाइटेट अरब अमिराद में इसका मुख्याल है आपको देखने को मिल जाएगा इसमें जियोप एला एलार्डिस है और भी कहा रहा है इसमें कि जॉन फैलिक्स, मार्क हैरिस, डेविड लिजायर तो याद रखिए जियोप एलार्डिस होंगे यह ओप्सन आपका बिल्कु सही है यह ओप्सन कैसा है बिल्कु सही है क्या है बिल्कु सही है हम लोग कितने पीछे पहुँच चुके हैं एक बटन दब जाए तो कहां पहुँच से कहां पहुच जाते हैं आप समझ सकते हैं अंतरश्ट की ए आपका अंगला कुशन है हमारे सामने जारी वर्स 2021 की IPF Smart Policing Index में किस राजी की पुलिस को पहला इस्तान दिया गया है बताएए इसमें आपका है विहार आंद्पदेश उत्राकंड करना टक तो आप देखें कि आंद्पदेश को दिया गया है किसे आंद्पदेश को दिया गया है टॉप इस्तान किसे अंद्पदेश को दिया गया है इसमार्ट पुलिसिंग इंडेक्स 2021 में अंधपिदेश को पहला इस्तार मिला हुए है और इंडेक्स में 8.11 स्कूर है अंधपिदेश का और सबसे आखिरी पाइदन पर बिहार को मिला हुआ है 5.84 स्कूर और मुझे लगता है कि आप सभी जानते भी होंगे और UP के स्कूर की बात करें त तो आप लोग समझ सकते हैं आंधपिदेश के बाला तेलंगाना है असम है केरल है और सिक्किम है और इसका उद्देश यह होता है कि देश की जनता पुलिस विवस्ता में कितनी संतोष्ट है और उत्तर पिदेश विविहार में कितनी संतोष्ट रहती है यह आप लोग बहत बात करें तो आप सभी कुमाल होगा कि भासाई आधार उपर गठित होने बाला पहला राज़ता अंधपिती साब का इसकी राधधानी क्या है अमरावद्धी इसकी राधधानी है और आप देखेंगे यहाँ सीटों की अगर हम लोग बात करें तो जगनमोहन रेटी यहां के कौं मुखमंत्री है और बिधान मंडल में दो सदनी है बिधान परिशत भी है जिसमें 58 सीट है बिधान सभा में 176 सी लोग सभा में 25 सीट है तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं अंगला कुश्चन है किस देश ने दुनिया की पहली बिटकोईन शिटी बनाने की घोशना की है यूनाइटिट किंग्डम अल सल्वाडोर और दश्चरफी का आईवरी कोष्ट तो याद रखिए अल सल्व ने की हुई है अल सल्वाडोर किस महादीम में है आप लोग बताइए तो मद्द मीका में इस्तित सबसे छूटा सगन देश देखने को मिलेगा आपको अल सल्वाडोर और इसके अगर बात करें हम लोग सिटी की तो राष्टपती यहां के राष्टपती है नाइव बुकेल जायगा इससे जुआलमों की कि जड़ीए जिओ थर्मल पावर दिया जाएगा इसके लावा इस पर वैट यानिकी बेल्यूंग टेक्स के अलावा अन कोई टेक्स भी नहीं लगेगा अलसल्वाडोर की राध्दानी की बात करें तो सान्वाडोर इसकी राध्दानी है ठीक बारे में बता देता हूं कुछ पॉइंट आप लोग कहोगे तमिलाडू के बारे में बताईए तो तमिलाडू को राज कब बनाया गया था सबसे पहले तो यही कुष्टन्स बन जाता है अभी बता भी चुका हूं कुछ समय पहले आप तो भूल गया हूं 26 जनवरी 1950 को इसे बनाय गया था और चैन्नाई इसकी कैपिटल है यानि की राध्धानी है चैन्नाई और यहां आपको विधान सभा में देखने को मिल जाएंगी 234 सीटे लोग सभा में 49 सीटे हैं और राज सभा में 18 सीटे हैं एम के स्टाली नेहा की मुकमंत्री है ठीक है अंगला कुष्ट कितने जल्दी अंगला कुष्टन्स आ जाता है नीचे से उबर तक अंगला कुष्टन हमारे सामने बिदेश मंत्राले ने किसे सूडान में भारत का अंगला राजदूर नियुक किया है बताई सूडान में किसे भारत का नया अंगला राजदूर नियुक किया हुए तो याद रखे B.S. मुबारक इसमें होंगे ए ओप्सन आपका बिल्कु सही है सुडान की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि उत्री पूर अफीका में इस्ते देख देश है सुडान ठीक है और इसकी राध्धानी की बात करें तो आपको बता दूँ कि इसकी राध्धानी है खालतूम ठीक है अंगला कुक्षिन है हमारे सामने किस देश के पूर बराश्पती रहे चुन डू हरान का 90 वर्स की उम्र में इनकी डेथ हो चुकी है दच्छड अफीका के दच्छड कोरिया के थे कहां कि दच्छड कोरिया के थे उत्तर कोरिया तो आप सभी जानते हैं कि किस तरह का ताना साही देश है लेकिन दच्छड कोरिया ठीक ठाक है आप सभी कुमाल होगा इसकी राध्धानी की एगर हम लोग बात करें तो सीओल इसकी राध्धानी है ठेक है और पिसांद महासागर की देखने पास देखने को मिलेगा आपको चाहिना के पास पिती बस पूरे भारत में राष्टी दुख्दे दिवस कम मनाया जाता है तो राष्टी ये दुख्दे दिवस की बात हो रही है 25 नवंबर, 26 नवंबर, 28 नवंबर, 30 नवंबर तो याद रखिए आपका 26 नवंबर को मनाया क्या मनाते हैं 26 नवंबर को ये मनाया जाता है आपका ये आपको इसके बारे में कुछ और पॉइंट अगर बताया जाए तो 2001 से बिदिवर्स एक जून को दिवस मनाया जाता है और 2021 की अगर थीम की बात करें तो परियावन पोसन के साथ देरी छित में इस्थिरता पर केंद्रित है यह ठीक है और खाद किरिसी संगठन के बारे में सुने हो इसके द्वारा वर्स 2001 से पितिवर्स से इसे मनाने की घोषना हुई थी अब आपका होगे बता दीजिए संगठन के बारे में खादेवं क्रिसी संगठन के बारे में इससे भी कुष्चन सापकी परिक्चा में पूछ लेता है तो इसमें 16 अटूबर 1945 में इसकी स्थाफना हुई थी पितिवर्स पूरे भारत में समिधान दिवस नवंबर महिने की किस तारीक को मनाया जाता है 26 तारीक को 25 तारीक को 28 तारीक को 29 तारीक को तो याद रखिए 26 तारीक को मनाया जाता है एक बात और मैं बता दूँ आपको कि देखे 26 नुब्र 1949 को आपका समिधान लागू गया था कुछ प्राउधानों के साथ तो उसी डेट को आप लोग समिधान दिबस के रूम में मनाते हैं ठीक है अंगला कोशन है हमारे साब में कौन भारती वेक्ति इंटर पोल के मैं एसिया के पितिनिधी के रूम में चुने गए हैं इंटर पोल में बताएए अमित देवगन, जैस, प्रिजापत, आदिल, महमूद और पिर्मीर सिनहा तो याद रखिए पिर्मीर सिनहा हुंगिस में इंटर पोल के बारे मात करें जिसे आम तोर पर आप लो इंटर पोल के नाम से जानते हैं अंगला पोश्चन हमारे किस राजी की सरकार ने बहारत की पहली साइबर तहसील बनाने की गोश्चना की हुई है साइबर तहसील बनाने की उत्तराखंड मदपेदेस और इसा तो याद रखिए मदपेदेस होगा इसमें क्या होगा मदपेदेस होगा मदपेदेस सरकार ने गोश्चना की हुई है और साइबर तहसील भारत की पहली साइबर तहसील बनाने की गोश्चना हुई है मद्धिदेश में, इसका मुक्त देश सरकारी कारियों में सलता लाना, साइवर तहसील बन जाने के बाद अब्यक्ति के लिए ब्यक्तिकत उपस्तिती होने की बाद देता नहीं होगी इसके अलावा मद्धिदेश में पॉपेटर पॉपर्टी और जमीनों के आविबादित नावंत्रन के लंबित मामलों का निराकरण के लिए अलग साइवर तहसील यानि हाइटेग राजस कोट का गठन भी होगा और मद्धिदेश के बारे में बात करें और 36 गर मद्धिदेश का जब तक हिस्सा था तो फर्ष्ट नम्मर पर यानि कि पहले नम्मर पर छितपल के मामले में मद्धिदेश था अभी अभी बरत्मान की बात करें तो दूसरे नम्मर पर भॉपालिस की राध्धानी है और सिपरासिंग चोहन यहां के मुखमत्री है यहां विधान सभा में 230 हैं लोग सभा में 39 सीटे हैं राज सभा में 11 सीटें देखने को मिलेगी यहां के हाई कूट का अगर मुख विरांच की बात करें तो जवलपूर में हैं अगर उसकी बात करें यहां इसकी खंड पीट की तो आपको इंदौर में देखने को मिल जाएगी, ग्वालियर में देखने को मिल जाएगी, तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं, जारी नीती आयो की ताजया रेपूट की अनुसार कौन सा राज भारत का सबसे गरीब र बारे में, आयो फर्ष्ट मल्टी डाइमेंशनल पॉपटी इंडेक्स यानि की MPI जारी की है, इसके मुतागवी बिहार जारकन उस्तरपिस भारत की सबसी गरीब राज्यों में उभरे हैं, इसके लावा नीती आयो की इस रिपूट में केरल गुआ सिक्किम में सबसे कम गर बाले राज्यर है, किरल सबसे टॉपर है और बिहार सबसे नीचे है, ठीक है, यह याद रख सकते हैं, और बिहार की बारे में वैसे आप लोगों को अगर बात आउँ, यानि की बात करूँ, तो नीति इसकुमार यहां की मुखमंतरी है, पटना इसकी राजधानी है, आप स सबा और बिधान परिशत दोनों हैं यहां, तो बिधान परिशत में यहां 75 सीटे हैं, बिधान सबा में यहां 243 सीटे हैं, राज्य सबा में आपको 16 सीटें देखने को बलेगी, लोग सबा में 40 सीटें देखने को बलेगी, ठीक है, बिहार, बिहार देखी बहुत पुराना पराज्य एक तरह से कौन भारती परवत्ता रोहन फाउंडेशन की पिथम बहिला अध्यक्च बनी है भारती परवात्ता रोहन की पिथम बहिला अध्यक्च अगर हम लोग इंडियर माउंटेन रिंग फाउंडेशन की बात करें भारती परवात्ता रोहन फाउंडेशन की तो तो याद रखिए हर्सवंती विष्ट होंगी इसमें कौन होंगी हर्सवंती विष्ट 28 नवंबर 2021 को राश्टी केडिट कोर का कौन सा इस्थापना दिवस मनाये गया तो याद रखिए 73 वा बनाए गया है राश्टी केडिट कूर के बारे में आप लोग जानते होंगे आप लोग ने भाग भी इसमें लिया हुगा केंद्रियर अपध्यक्ष कर सीमा सुलक पोड यानि कि CBIC के अध्यक्ष बने हुए है इसकी स्थापना एक जन्वरी 1964 में हुई थी और इसका हेटक्वाटर आप लोगों को निव दिल्ली में देखने को मिल जाएगा नौर्थ विलोग में ठीक है यह आप लो याद रखिए भारती रेल्वे ने किस राज में दुनिया का सबसे उच्छा 141 मीटर रेल्वी बिर्ज बनानी की गोश्णा की हुई है मणीपूर असम मेगाल है से इमतवयाद रखी मणीपूर में ही की हुई है और मणीपूर आप सभी जानते ही कि पूरी विहारत में एक राज आपको मिलेगा राज सबाव एक है लोग सबाव में दो है एन वीरे नहां के मुखमंद्री है अभी बारत मानूं तो यह भी आप तो कौन भारती मूल की वेक्ती माइक्रो बिलोगिंग प्लेटफॉर्म ट्विटर के नए सीईयो बने हुए है बताए ट्विटर ट्विटर तो आप लोग चलाते होंगे कई लोग आप लोग केंपियन भी चलाते रहते हैं परिच्छांग लिए नवीन सीम कुलदीप सर्मा प आद रखेगा कॉन्स केरीवियन देश वेटिस सासन से मुक्त होकर नया गरतन्त देश बना है जमेका बारवा डोस अंटिगवा क्यूबा तो यादर इक्समें बारवा डोस होगा क्या होगा बारवा डोस तो सोची अभी भी गुलामी की जिन्दगी जी रहे हैं अटलांटिक महासागर की पश्चमी हिस्से में करीवे आई दूई पर इस देश को अंग्रेजों ने अफीका और भारत से गन्ना उत्पन के लिए लाए गुलामों की मदद से आबाद किया था इसके राध्धानी ब्रिच टाउन है अब लोग याद रख सकते हैं तो यह कुश्चेंस रहे हैं आपकी नवंबर में जो भी आपकी घटनाय घटी थी उनसे जुड़े हुए और यह आपकी परिक्षा की दिरिश्टी से काफी महत्मूर रहेंगे और आप लोग इंज्वाई करने की कॉसिस करेंगे टिरें डिट्ISA जैसा कि आप सभी लोग को मालो होगा हमलो मन्तली करेंट अफेस कवर खरय हैं और अभी तक कि कि जनवरी से लेकर नवंबर महीने तक का current affairs cover कर चुके हैं इन 11 महीने में जो भी गटनाय गटी हुई है हमारे देश में हो या दुनिया में हो उनसे आपकी परिक्षाओं में किस तरह की questions बन सकते हैं कितने तरह की questions बन सकते हैं उन questions का background भी हम लोगों ने देखा है और मुझे लगता है कि उन सभी class को अगर आप लोग cover कर लेते हैं तो आपकी परिक्षाओं में कोई भी questions आएगा उसका आसानी से आप लोग answer दे पाएंगे और मुझे लगता है कि अगर आप लोगों ने पुराने questions पेपर अपनी परिक्षाओं के देखे होंगे तो यह बताने की भी जरूरत नहीं है कि आपकी परिक्षाओं में कितना महत्पूर स्थान रखते हैं current appears आप civil service को उठाके देख लीजे उसके पुराने questions paper को उठाके देख लीजे या आप लोग state PCS UPPCS, बिहार, राजिस्थान, चत्तिसगर, MPPSC या फिर और भी आपके central government के exam होते हैं या state level के exam होते हैं सभी में अच्छी खासी संख्या में आपकी परिक्षाओं में current appears से questions आते हैं और याद रखी अभी तक हम लोगों ने जितनी भी क्लासें ली हुई है उसके लिए एक playlist सूची बनाई हुई है monthly current appears 2021 के नाम से उसी में सभी आपको क्लासे मिल जाएंगे और इसकी जो PDF है वो आप लोग telegram पर जाकर download कर सकते हैं या अपनी website पर जाकर वहां से भी आप लोग उन्हें पढ़ सकते हैं आज की क्लास में हम लोग December 2021 के current affairs को cover करेंगे हम लोग और इसमें जितनी भी December में आपकी जो भी गटनाएं गटी हुई है उनसे आपकी परिक्षाओं में किस किस तरह के questions पूंचे जा सकते हैं उस पर हम लोग विस्तार से बात करेंगे देखिए थोड़ा time जादा लगेगा क्योंकि आप देखिए इसका static G के भी हम लोग cover करते हैं और भी इसके बारे में अगर जो भी जानकारी होती है उसको हम लोग complete करते हैं ठीक है इसलिए थोड़ा time जादा लगता है चलिए फिरहाल हम लोग पहले questions पर चलते हैं पहला questions हम से क्या कह रहा है पिती वर्स विस ए Aids दिवस मनाया जाता है और इसे मनाने का उद्देश यही रहता है कि देखे एक तरह से Aids के बारे में लोग जागरूख हो और सावधानी बरते हैं ठीक है और अगर हम लोग विस एट दिवस को पहली भार मनाने की बात करें तो 1988 में मनाया गया था कब 1988 में मनाया गया था विस्तु स्वास्त तंगठन के बारे में आप लोगोंने सुना होगा इसके द्वारा इसे शुरू किया गया था और अगर हम लोग AIDS के फुलफॉर्म की बात करें तो और आप सभी जानते ही कि HIV वायरस के कारण यह होता है और इसमें अगर इस साल की यानि की 2021 की अगर हम लोग थेम की बात करें क्योंकि आप सभी जानते ही कोई दिवस्त मनाया जाता है तो उससे थेम भी आपसे पूछ लेता है तो 2021 के लिए इसकी थेम रखी गई है आसमानता क को समाप्त कर एड्स की अंत करें एड्स का अंत करें ठीक है यहाँ एक संस्थान का भी यानि कि संगठन का भी उलेक हुए डवलू हो का वर्ल्ड हेल्थ और गिनाइजेशन का तो इसकी स्थापना साथ अपरेल उननीस और तालीस में हुई थी इसका हेड़क्वाटर आपक किसी और एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो जो भी आपके राष्टी इस्तर के संगठन है फिर चाहे अंतराष्टी इस्तर के संगठनों उन सब को कवर कर लेजेगा क्योंकि इनसे भी आपकी परीक्षाव में कुश्चन का भी पूंचे जाते रहते हैं और वेसे महत्पू को सीमा सुरक्षावल यानि की BSF ने अपना कौन सा इस्थापना दिवस मनाया है चंगनवा संतावनवा एक सटवा या च्यासटवा बताईए इसमें तो इसमें याद रखिए संतावनवा होगा और आप सभी को माल होगा कि एक दिसंबर 1965 में BSF यानि कि जिसे आप लोग ब मिल जाएगा तो यह भी आप लोग याद रखिएगा अंगले कुश्यन की तरह को लोग बढ़ते हैं अभी हाली में एक रिपोर्ट जारी की गई है और इस रिपोर्ट के मताविक आपको बताना है कि सहर कौन सहर सहर दुनिया का सबसे महगा सहर बना है बताईए इसमें पह याद रखिए यह option इल्कुछ सही होगा तेल अवीव और आप सभी को मालोग होगा कि एक लंदन की economist intelligence unit है यह क्या करती है कि दुनिया के सबसे महगे सहरों की सूची जारी करती है और इस सूची में इस बार इजडायल का सहर तेल अवीव को पहले स्थान पर रखा गया है ठ अगले question की तरह तरफ बढ़ते हैं लियोनल मैसी ने अब तक कौन सी बाज सर्फ्टेट फटवालर वलन डि और का अब और जीता है बताएए शाथ भी पांच भी साथ भी दस भी बारे भी साथ भी बार जीता है और याद रखे सबसे जानदा जीतने वाले यही है ठीक है इ इसमें भी option लगाओगे अंगला question कौन बैकती अरुडाचल पिदेश से राज्य के नए वरांड एमेश्डर बने हुए है बताएए अरुडाचल पिदेश आप सभी जानते हैं कि उत्तर पूरवी भारत में एक आपको राज्य देखने को मिलेगा सेवें सिश्टर आप लो और आप सभी जानते हैं कि हमारे वॉलीबोर के अभी नेता हैं अगर हम लोग अवणाचल पिदेश के बारे में बात करें तो इसे राज्य का गठन किया गया था 20 फरवरी 1987 को और आप सभी जानते हैं इसकी राध्धानी इटानगर है यहां विधान सभा सीटों की बात करन इसकी सीमा आप देखेंगे चाइना से भी लगती है चाइना तो गहता है कि अरणा चलपिदिस हमारा हिस्सा है इसकी सीमा मियानमाल से भी लगती है ठीक है अंगला कुश्यन है हमारे सामने कौन पेक्ती राश्टी रक्षा कॉलेज एन डी सी के चौतिसवे कमण्डेंट बने हैं बताईए इसमें दिलीप कुमार चौधरी, मनोज कुमार मागो, आकास कुमार हो जा, राज कुमार सिनहा तो याद रखे, मनोज कुमार मागो होंगे, क्या लगाओगे, बी ओप्सन आप लोग बिल्कुल लगाएंगे लैप्टिनेंट जनरल मनोज कुमार मागो, ने सेवा निवित हुए एर मारसल दी चौधरी से राश्री रक्षा कॉलेज के 34 बे कवंडेंट की रूमे पदभार इन्होंने समाला हुआ है, ठीक है? तो यह आप लोग जरूरी याद रखेगा अंगला कुशेन है हमारे सामने, पिर्सिद्व व्यक्तित सिफ संकर मास्टर का बहतरवर्स की उमर में इनकी मौत हो गई है, यानि की इनकी डेथ हो चुगी है, वह कौन थे? और आपको यहाँ एक बात वर वता देता हूँ, इस तरह का कोई भी व्यक्ति अगर चर्चित र ग्राफर थे, क्या थे? कौरियो ग्राफर थे, और साउथ की मूवियों में कई आप लोग ने देखा होगा, साउथ की मूवियां आपको पसंद भी होगी, ठीक है? अंगला कुशेन है हमारे सामने, पूरे भारत में राष्टिये पिदोसन नियंतर दिवस का मनाय जाता है, एक देसंबर, दो देसंबर, तीन देसंबर, चार देसंबर, तो याद रखे, दो देसंबर को मनाय जाता है, अब आप लोग कहेंगे क्यों मनाय जाता है, तो एक तरह से आप देखे, पूरे भारत में ऐसे मनाय जाता है, और आप लोगोंने भोपाल गेस्त रास्दी के बा ते और याद एक तरह से उसी को उसमें जो भी आप देखिए लोग अपनी जान गवाने वाले थे उनकी याद में से मनाया जाता है और इसे मनाने का उद्धिस यही है कि लोग जागरूप हो सके और जो भी आप देखते हैं पिदूसन को रोकने के लिए कानूर बने हुए और उद्धोग एक आपदाओं के प्रबंदन नेंतर की पिती लोग जागरूप प्हलाने के लिए मनाया जाता है देखिए भोपाल के इस्तरास्थी से यह कुश्यस जरूर पूंचा है कई बार पूंचा है इसकी डेट तो पूंचता ही है तो आपको 2-3 दिसंबर याद रखन करते हैं ठीक है और यूनियन कारवाइड नामक कंपनी के कार खाने से एक जहरीली गेस का रिसा हुआ था ठीक है और जिसमें लगवग आप देखें कि इसमें 15,000 से अधिक लोगों की जान गई थी और एक कुश्चन करी बार पूंच लेता है कि बोपाल गेस कर्ण में कौन थी गेस थी है मेथाइल आईसो साइनाइड ठीक है जैसे आप लोग सौर्ट में M I C B कहते हैं फिर से सुन लिजे मेथाइल आईसो साइनाइड ठीक है तो जरूर रख सकते हैं दो दिसम्बर था है ठीक है अंगला कुश्चन है हमारे सामने बिस्व एथलेटिक्स ने किसे बोमेन आप दा येर 2021 आवार्ड से सम्मानित किया हुआ है बताएए दीपा कर्माकर अंजू बोबी जॉर्ज गीता पोगाट अवनी लेकरा तो इसमें तो आपको मालू होना चाहिए कि इसमें आप लोग भी आप्सन लगाएंगे अंजू भी जॉर्ज इन्हें क्या किया गया है इन्हें विस्व एथलेटिक्स ने बोमेन आप दा येर 2021 से सम्मानित किया है और अंजू को भारत में युगा लड़कियों को खेलों में सामिल होने पिदिवा को समारने और लेंगिक समानता के लिए पुरोसान करने के लिए सम्मान दिया गया है भी ओप्सन आप लोग लगाएंगे अंगला कुषिन है कौन भारती है आई एम एप की पहली महला डिप्टी मैंरेजिंग डारेक्टर एमडी बनी है और आप लोग जो कहते हैं ना कि महलाएं कमजोर होती है लड़कियां कमजोर होती है आप देखे कि हर चित म महलाएं कर्दब दिखा रही है और पॉरसों से भी आगे निकल जा रही है ठीक है तो इसमें आपकी रवीना चाउला जूली डेविड निसाठाकुर गीता गोपीनाथ, तो आप सभी को मालू हो न चाहिए कि गीता गोपीनाथ हैं, कौन है, गीता गोपीनाथ हैं, और अगर हम लोग international monetary fund के बारे में बात करें, तो आप सभी को मालू होना चाहिए कि इसकी इस्थापना कव हुई थी, और इसका मुख्याले कहा है, तो इसकी इस्थापना हुई थी 27 दिसंबर 1945 में और इसका हेड़क्वाटर आपको बॉसेंग्टन DC में देखने को मिल जाएगा USA में ठेक है तो यह आप लोग ज़रूद याद रख सकते हैं अंगले कुश्चन की तरब चलते हैं किसे भारत परयाटन विकास नेगम का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है फिर असे सुन लीजे किसे भारत परयाटन विकास नेगम जैसे आप लोग सौट में IT-DC भी कहते हैं इसका अध्यक्ष किसे बनाए गया है गौतम गंबी संभित पत्रा तेजस्वी सूर्या रिवाबा जडेजा तो याद रखिए संभीत पत्रा को और आप सभी जानते हैं बीजेपी के स्पोक परसन आप लोग कह लीजे ठीक है और अगर हम लोग इंडिया टूरिजिम डवलमेंट कॉर्पोरेशन की बात करें तो एक अक्टूबर 1966 में इसकी स्थापना हुई थी इसका हेड़क्वाटर आपको नई दिल्ली में देखने को मिल जाएगा ठीक है अंगला कुशिन ह में हमारे सामने मैगदा लेना एंडर्सन किस देश की पहली महला प्यदान मंत्री बनी है बताइए पहला ओप्षन है इसमें ओष्टिया स्वीडन ब्राजील योगांडा इन चार ओप्षन में से एक ओप्षन आपको बताना है सही होगा तो याद रखिए स्वीडन की है कह स्वीडन की है तो हाल में ही क्या हुआ है कि मैगदा लेना एंडर्सन स्वीडन की पहली महला प्यदान मंत्री बनी है और एक बात आप लोगों से कुश्चन मैं भी पूछना चाहता हूँ कि आपको बताना है कि भारत की पहली महला प्यदान मंत्री और एक मात अभी तक इन सबको आप लोग नीचे बताईए और सर्च करके नीचे लिखिए आपके पास Google बाबा हैं वहां से उनकी मदद लीजिए और मुझे लगता है कि अगर आप लोग सर्च करके की कुश्चन का अंसर देखते हैं तो लंबे समय तक आप लोग याद भी रख सकते हैं और दुनिया में सबसे पहले किस देश की किस देश में महला पिधार मंतरी बनाए गई थी इस पर भी आप लोग सर्च करिए और नीचे आप लोग बताईएगा ठीक है अंगले कुश्च तीन देसंबर चार देसंबर भारतिये नौ सेना दिवस कम मनाया जाता है तो आप सभी को मालू होने चाहिए चार दिसंबर को मनाया जाता है और आप सभी जानते हैं कि चार दिसंबर को क्या मनाया जाता है भारतिये नौ सेना दिवस जल सेना थल सेना नौ सेना आप लोग स नौ सेनells दिवस, बर्सगांट 4 दिसंबर को एक तरसे से मनाते हैं, चलिए ख़र, आगे चलते हैं हम लोग, नौ सेनह के बारे में आप लोग जाते होंगे, थल सेनह में भी जाते हैं, बाईव सेनह में भी जाते हैं, तीनों角श से हमारी सेना हैं, हमारी रख्षा करती हैं, कि इसे असम राजी के सर्वुच नागरीक परुसकार असम तर बेभव मिला है इसमें आपका तब heißi है अमीताफ बच्च्चन 6 senusuth रतन टाटा और एक हैम है मुखे संभाण यह तो इसमें आप लोगों को मालू होना चाहिए रतन टाटा को मिला है किसरे मिला है रतन टाटा को म और असम के बारे में बात करें तो आप सभी को माल होगा कि पूरवी भारत उत्तर पूरवी भारत का एक राज है और इसकी राध्धानी दिस्पुर है इसे राज बनाया गया था 26 जनवरी 1950 में यहां विधान सभा सीटें 126 है राज्य सभा में 7 सीटे हैं लोग सभा में 14 सीट को मनाया जाता है विकलांग दिवस आप लोग सुने हो नहीं सुने हो दो दिसंबर तीन दिसंबर चार दिसंबर पात दिसंबर तो याद रखिए तीन दिसंबर को मनाया जाता है कब मनाया जाता है तीन दिसंबर को मनाया जाता है विकलांग दिवस और इस बार कि अगर हम को भेतर बनाने के लिए लोग समर्थन करें उनका उनका परिवार समर्थन करें और इस दिवस के लिए बासिक observation की गोष्णा United Nations के ने General Assembly में 1992 में की थी United Nations ने UN सयुक्तराष्ट सुने हो आप लोग अगर हम लोग सयुक्तराष्ट यानि आपको देखने को मिल जाएगा ठीक है जरूर आप लोग याद रखा करिएगा क्या रखा करिएगा याद रखा करिएगा कि विस्विक लंग दी बस कि इस बार की थीम की अगर बात करें हम लोग क्योंकि थीम ही तो सबसे जरूरी होती है क्यों गलत तुनीं बोल रहा हूं कि विकलांग व्यक्तियों के लिए समाज में नियम और नियामकों कुझी ढंग से लागु करने के लिए विकलांग व्यक्तियों के लिए एक तरसे अंतरश्टी है कि दिवस मनाया जाता है कि सभी के लिए समाविविसी भविस्थ का निर्मार दर्ड संकल्प के साथ अगणी 2030 विकास एजेंडे पर कारवाई करना इस बार की ठीम रखी गई है ठीक है यह जरूर आप लोग याद रखेगा याद रखपाओगे या और यह 1992 में आपको बता दूं कि मनाया गया था एक तरह से पहली बार चलिए खेर आंगे बढ़ते हम लोग पितिवर्स यानि की हर साल विस मेर्दा दिवस मिटी डे का दिसंबर महिने की किस तारी को मनाया जाता है कि मताईए चार ओप्सन है आपके सामने तीन तारी को तीन देसंबर, चार देसंबर, पात देसंबर, छे देसंबर बताईए पात देसंबर को कहा पात देसंबर को दुनिया बर में विस मिर्दा दिवस मनाया जाता है इसे मनाने का उद्धे से ही है कि मिर्दा यानि की मिट्टी के महत्तर के बारे में लोग जागोग हो सके और एक तरह से पेड़ मिड़ लगाएं जिससे मिट्टी को रोका जा सके और इस बार की थीम की अगर बात करें तो देखे हौल्ट स्वाइल सेली नाइजिसन बूस्ट स्वाइल प्रोड़क्टिविटी यानि मिर्दा लवनी करन को रोकें और मिर्दा उत्पादक्ता को बड़ावा दें इस बार की थीम रखे गई है और इस दिवस को पहली बार मनाए गया थब 2014 में तो यह भी आप लोग याद रखेएगा ठीक है अंगला कुशन है हमारे सामने किस राज्य के पूर मुखमंत्री रहे कौनी जेती रोसेया का 89 वर्स की उम्र में इनकी मौत हो चुकी है इनकी डैथ हो चुकी है एक किस राज्य से थे पहला ओप्सन क्या कह रहा है आपस तो आप सभी को मालू होना चाहिए यह थे आपके आंद्पिदेश के कहां के आंद्पिदेश तीगे और आब विवाजित आंद्पिदेश के पूर मुखमंत्री रहे हैं कॉंग्रेस के वरेष्ट नेता रहे हैं ठीक है यह आप लोग याद रखेएगा और एक बात दौर आपको बता दो कि एक बात दौर बता दो क्या बता दो कि आद्पिदेश से अलग कर गी ही आपका तेलंगाना बनाया गया था याद रखेए इस बात को को जो आज अब तेलंगाना नैया राझी देखते ना उसी की बात हो रही है और भासाई आधार में गटित होने वाला पहला राज़्यथाप का अंद 000 इसकी राध्दानी विशाका पठ्ञब् यहाँ विधान सभेश्ट है विधान पलसट बी यह विधान पर्षयद में 58ज सीट है विधान शवा में 176 सीट है राज्यसावा में 11 सीट जोसवा में 25 सीट है यह सब भी याद रखिएगा आप लोग, अंगला कोश्यन है हमारे सामने, केंदर सरकार ने किसे भारती राष्टिय राजमार्ग फराधी करण की नई अध्यक्ष क्रों में निउक्त किया है, इसमें आपका क्या पूंच रहा है, भारती राष्टिय राजमार्ग फराधी आईगी बरस्टात्रपाटी सुमन्चोदरी जूली गौतम अलका उपाध्या है तो याद रखिए अप अलका उपाध्या है और अगर हम लोग नैस्नल हाइवे अथोर्टी ऑप इंडिया के बारे में बात करें तो 1988 में इसकी स्थाफना की गई थी 1988 में यह आप लोग याद रखिएगा और इसका काम यही होता है कि राष्टी राजमारों को का विकास रख रखाओ प्रबंधन करना ठेक है इनकी देखवाल करना अंगला कुश्य ने किस बैंक ने भारत का पहला मैटल डेविट कायट लॉंच किया हुआ है ए ओप्षन के राएस में आईडी एपसी फर्ष्ट बैंक इस्टेट बैंक ऑफ इंडिया एक्सेस बैंक HDFC बैंक इन चार में से आपको एक ओप्षन चुनना है तो याद रखिए आईडी एपसी फर्ष्ट बैंक भारत का पहला मैटल डेविट कायड जारी किया है और अके लगडी पेर्मेंट कंपणी भीजा की साज़ेदारी से जारी किया गया है इसे लगजरी लाइफ इस्टाइल वाले गिराफों को देखते हुए डिजाइन किया गया है आईडी एफसी बैंक के बारे में अगर हम लोग बात करें तो इसकी इस्थापना कब हुई थी 2015 इसका मुख क्याल है कहा है मुंबई में फिर आदाती है स्टेट बैंक आप इंडिया की इसकी इस्थापना कब हुई थी एक जुलाई उन्नी सो पछपन में इसका हेड़कॉर्टर कहा है मुंबई में इस बैंकों से भी कई बार कुस्टन्स क्या होता है मुझे लेता है आ इसकी स्थापना कब हुई थी, अगस्त 1994 में, इसका हैड़क्वाटर का है, मुंबई में, तो इन सब के बारे में याद रखिएगा, अंगला कुश्यन है, किस टीम ने जूनियर पुरुस हौकी विस्तिकप 2021 का खिताब जीता है, भारत, जर्मनी, फ्रांस, अर्जिंटीना, तो याद रखिए, अर्जिंटीना होगा, दी आप्सन आपका, बिल्कुल सही रहेगा, क्या रहेगा, ए लोटारो डोमेने की हैट्रि गोल की मदद से अर्जिंटीना ने, छे बार की चेंपियन जर्मनी को 4-2 से हरा कर, उरीशा के भुवनेसुर के कलिंग इस्टेडियम में, अपना दूसरा एफ आईया, जूनियर पुरुस होकी, विस्तिकप का किताब जीता है, तो यह आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठीक है, क्योंकि हमारे देश में हुआ है, तो हमको कुष्ण से बन सकता है, अंगला कुष्ण है, पिती बर्स, पूरे भारत में, ससक्त सेनाद जंडा दिबस कब मनाय जाता है, आपके सामने 7 दिसंबर है, 3 दिसंबर है, 8 दिसंबर है, और 5 दिसंबर है, तो मुझे तो होना चीज 7 दिसंबर को मनाय जाता है, कब मनाय जाता है, 7 दिसंबर को, और 7 दिसंबर को, उन सेनकों को सम्मानित करने के लिए मनाय जाता है, जिनोंने देश के सम्मान की रक्षा के लिए सीमाओं पर बहादरी से जंग लड़ी है, ठीक है, और भारत में साल 1949 से ससक्त सेना जंढा दिवस अलसाल, साथ दिसम्मर को मनाये जाता है ठीक है? ठीक है ना कई यो ठीक तो सब है एक कुश्चेंश भी कई बार इस तरह की कुश्चेंश कई बार पूचन लेता है और इस पुरुशक़ार से आप लोग देखेंगे जेकी देवगन, विसनुर्नाज सर्मा, दामोदर मोजी, मापकरी मोजो, ठीक है, तो वताई इसमें से ग्यानपीट फूरुसकार की बात हो रही है, तो कौन होगा इसमें, तो याद रखे, दामोदर मोजो, ठीक है, डी ऑप्सन आपका, बिल्कुर सही रहेगा, ये असमिया के कभी निल मडी फूरुसकार जूनियर को 56 ग्यानपीट फूरुसकार दिया गया था 2020 में, ठीक है, और 57 बाब मिला है, किसे कौंकडी उपन नियास क हित के लिए दिया जाने वाला सरवुच पुरुसकार है, अगर 2020 का भी अगर पूछता है, तब ही आप लोग आराम से इसका अंसर दे पाएंगे, और इसकी इस्थापना 1965 में हुई थी, कव? 1965 में, चलें तो आगे हम लोग चलते हैं, अंगला कुश्यन है कि कौन बेक्ती ए KEP, ICCI के नई अधियक्च बने है, एजे ओप्सन अब से क्या कर रहा है? एजे ओप्सन करा है कि संजीब मेहता है, रनवी सेख है, सुरेष धारोबाला है, संजीब मेहता है, राजेष खंडाला है, सुरेष धारोबाला, अब आप देखिए किस तरह का नाम है? तो इसमें याद रखिए संजीब मेहिता होंगे कौन होंगे संजीब मेहिता फेडरेशन ओफ इंडिया चेम्वर्स ओफ कॉमर्स इंडर्स्टी इसका पूरा नाम है और इसका है इसकी इस्थापना 1927 में हुई थी इसका हेड़क्वाटर आपको निव दिल्ली में देखने को मिल ठीक है चली आंगे चलते हम लोग अंगला कुश्चन है हमारे सामने महला टैनिस एसोसीएशन डबलू टी ए ने किसे साल की सर्फ्षिट नबोधित खिलाडी के पुरुसकार से नवाजा है महला टैनिस एसोसीएशन की बात हो रही है एस वार्टी एमा रादू रादू कान वारवोरा क्रिज सिकोवा कारला सुवा रेज तो इसमें क्या लगाओगे एमा रादू कान ठीक है और एक बात और बता देता हूँ महला टैनिस संगी की बात होई है तो इसके इसका क्या है 1973 में इसे एक तरह से क्या किया गया था बनाए गया था बी ऑप्षन इसमें बिलकुश सही है अंगला कुश्यन एक किस टीम ने डैविस कब 2021 का खिताब अपने नाम किया है यानि कि जीता है रूस सर्विया औस्टिलिया कोई सिया तो आप सभी को मालब बनाची रूस है इसमें क्या है ए ओप्षन बिलकुल सही है रूस ने 15 साल के लंबे अंतराल की बाद डैविस कब टैनिश टूनामेंट का खिताब जीत लिया है यह आप लोग याद रखेगा और ध्यार रहे रूस का वर्स 2006 की बाद पहला डैविस कब खिताब है यह ठीक है अंगला कुष्चन है किस देश से सम्मद्ध दुनिया की सबसे उम्मदराज अंतराश्टी किर्केटर एलेन एस का नेधन हो गया है यानि कि इनकी मौत हो चुकी है किस देश से जुड़ी थी है औस्टेलिया इंगलेंड न्यूजिलेंड आयरलेंड बताइए तो याद आज अंतराश्टी किर्केटर एलेन एस का 110 वर्स की उम्र में इनकी मौत हो गई है और बता दूंकि तेश गयनबाद एस ने इंगलेंड के लिए 1937 में डिवू पहली बार एक तरह से खेला था तो यह भी आप लोग याद रखिएगा अंगला कुशन है हमारे सामने फिती वर्स अंतराश्टी भ्रष्टाचार निरोध दिवस दिसंबर महिने की किस तारीक को मनाया जाता है और आप लोग ने देखा होगा कि जब लोगपाल आया हमारे दिस में तो ऐसा माना जा रहा था कि कोई जादू की चड़ी आई हुई आएगी और भेष्टाचार को पूरी तरह से खत्लब कर देगी लेकिन आपने देखा है कि लोगपाल का गठन हो चुका है नियुकती भी हो चुकी है लेकिन भेष्टाचार फिर भी आप लोग देख रहे हैं तेकि मेरा इसम मामली में कुछ और मानना है आप लोग कितने भ पहितर उसका परडाम मिल सकता है अब आप सोचे हम और आप ही तो भेष्टाचार को वड़ावा देते हैं 9 तारीको 9 दिसंबर 10 तारीको 11 दिसंबर या 7 दिसंबर को तो याद रखे 9 दिसंबर को अंतराश्टी भेष्टाचार दिरो दिवस मनाया जाता है और 9 दिवस को ए अगर हम ही रिस्पत दे रहें या बड़ावा दे रहें से तो हम किस मुहिस्ते एक तरह से आपके यह कि हम लोग इसका विरोध कर सकते हैं हम लोग कभी विरोध नहीं कर पाएंगे इसका क्यूंकि हम लोग ने ही उससे बड़ावा दिया है और सयुक्त राष्ट वहासावा की बात करने तो आपका अदिकार आपकी भूवी का बैष्टा चार को को ना कहें इस वार की थीमड़ी की तरह बढ़ते हैं कौन quantum कर्मानी के ने चंसलर बने हैं कौन बैकती जर्मानी के ने चंसलर बने है ए ओप्सन के रहा है एडम चाल्स ओलाफ इसकॉल्ज मैक्स डायमंड और एक है आपके यूडा दिसकाच चे कौंग होंगे इसमें तो याद रिखे ओलाफ इसकॉल्ज होंगे ठीक है चलिए आगे बढ़ते हम लोग फितिवस अंतराष्ठी मानावधिकार दिवस दिसमबर महिने किस तारीक को मनाया जाता है और इसे देखे कई बार कुष्टेंस आज चुके हैं आप लोग तो जरूर आप लोग याद रखेएगा 8 तारीक को 10 तारीक को यानि कि 10 देसंबर को 12 देसंबर को 14 देसंबर को तो याद रखे 10 देसंबर को मनाया जाता है आपका माना अधिकार दिवस कब मनाते हैं 10 देसंबर को और दुनिया भर में मनाया जाता है और मानावधिकारों की पहली वैस्विक गोशना और नए सहिवतराष्ट की पहली पिरमों को उपलबदियों में से एक है और मानावधिकारों की सारभवम गोशना 10 दिसंबर 1948 को सहिवतराष्ट महासवा की अंगीकर्ण उद्गोशना का सम्मान करने की तिथी के कचैन किया गया था और मानावधिकार दिवस की उपचारी की स्थाफना 4 दिसंबर 1950 को महासवा की 137 भी पूर्ट बैठक में हुई थी इसकी कि तो यह आप लोग जरूर याद रख सकते हैं सैयवतराष्ट और मानावधिकार मतलव कि आप लोग भी तो देखते हैं उसमें कweise नहीं देखते हैं आपको मौली का अदिकार मिले हुए या मिले हुए याद है कि नहीं समीधान का भाक दीन आप लोग नपड़ा होगा मोजलीक अधिकार और 2021 की अगर हम लोग थीम की बात करें तो आ समानताओं को कम करना मानव अधिकारों को आंगे बढ़ाना इस बार की थीम रखी गई है और इसे मनाने का उद्देश से ही होता है कि समानता सांती नयाय सुतंता और मानव गरिमा की सुर और आपको बता दू हमारे समीधान में भाग तीन में आपको मौलीक अधिकार में ले हुए है ना और अगर आपके मौलीक अधिकारों का कोई हनन करता है कोई उसमें छेड़चाड करता है तो आप सुप्रीम कोट और हाई कोट जा सकते हैं और आपकी अधिकारों की रक्ष 2021 जारी किया गया है एक कुश्चन साब से कह रहा है एस्या पावर इंडेक्स 2021 में भारत को कौन सा इस्थान मिला है पहला 14 तीसरा 14 पांच बार बताई इनमे से तो आपको बता दूं कि देखिए इसमें आपको भारत को कौन सा इस्थान अबला है चौत्रे नमबर बरें यानि किसी ओप्सन है देखिए आपको यह मालू भी होनी चाहिए लावी इंस्टिट्ट द्वारा यह एस्या पावर इंडेक्स जारी किया गया है और इसमें भारत को एस्या पिसांच चित में ब्यापक सक्ती के मामले में 26 देसों में 100 स्कोर चाइना हो गया जापान हो गया उसके बाद 4 नमबर भारत हो गया उसके बाद चटे नमबर पर रूस हो गया और इस तरह कि याद रखिए कोई रिपोर्ट जारी किया जाती है या इंडेक्स जारी किया जाता है तो उपर सबसे उपर कौन सा देश बना हुए है उसे भी आप लोग याद रखा करिएगा और नीचे से कौन टॉफ कर रहा है और भारत का क्या नंबर है उस पर भी आप लोग रिसर्च करकि अपने पास रहा करिएगा अंगला कुश्यन है हमारे समने हर वर्स यानि की पिती वर्स विश्व परवत दिवस दिसंबर महिने की किस तारीक को मनाया जाता है इनका कहना ये है कि विश्व परवत दिवस कब मनाया जाता है आठ दिसंबर दस दिसंबर ग्या 11 December को मनाया जाता है 11 December को 20 फर्वत दीवस आपका मनाया जाता है ठीक है और आपको बता दूं कि 11 December को पहाड़ों के महत्यु के बारे में जाक्षूखता बढाने की उद्देश से इस दिन को मनाया जाता है ठीक है तो यह भी आप लोग याद रखेगा विस फर्यावर्ण दिवस्त ग्यारे दिसंबर इस तरह के डे से भी आप लोग देखते होंगे कि कुश्चन सा जाता है और सयुक्त राष्ट ने 1992 में सतत विकास आयुक के दोरान फ्राजाईल एको सिस्टम का प्रवंदन सतत परवर्टी विकास का डॉक्यूमेंट अडॉप्ट किया था और इसके अनुसार पहाडों की सुरक्षा और संरक्षन की आवस सकता थी और इसे देखते हुए सयुक्त राष्ट महासबा ने 2003 में 11 इसंबर को अंतराष्टी विकास की रूम में मनाने की गोशना की थी और इस बार अगर हम लोग थीम की बात करें 2021 की तो सतत परवर्टिय परेटन इस बार की थीम रखी गई है अंगला कुशन है किस भारतिय बास्तुकार को रोयल गोल्ड मेडल 2022 मिला है बताए आपके सामने चार ओप्सन दिये गए पहला ओप्सन क्या गय रहा है पहला ओप् दूसरा है गोपा रोय तीसरा है राम चंद गोण और बाल और राम्पिश्चन द में से कौन होगा सही तो इस में से आपका होगा सही बाल कि दोसि यानि की डी अप्सन आपका बिलकुर रहेगा क्या रहेगा D option बिल्कु सही रहेगा और आपको मालू होना ची यह आपका जो Royal Gold Medal है ना यह बास्तू कला के लिए दुनिया के सरवच सम्मान में से एक है ठेक है? तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं अंगला कुशन है हमारे सामने किस भारतिय सुंदरी ने Miss Universe 2021 का किताब जीता है आउनी देशाई हरनाज कोर रीता चौबडा मौनी कोर तो आप सभी को मालू होना ची हरनाज कोर है B option आपका बिल्कु सही है आपका क्या है? B option आपका बिल्कु सही है और 21 साल की है भारत की इस बेटी ने Miss Universe का किताब जीता हुआ है और इससे पहले अगर आप साल 2000 में जाएंगे सन 2000 में तो लारा दत्ता ने लारा दत्ता ने यह किताब जीता था अंगला कुशन है किसे UNICEF की नई प्रमुक्य रूम में नियुक्त किया गया है किसे UNICEF की नई प्रमुक्य रूम में नियुक्त किया गया है ए उप्षन है कैथरीन रसेल वी है जैसी ओसा का सी कराए लीली अलफ फेर्ड और डी कराए युवान जों तो याद रखिए इसमें कैथरीन रसेल होंगी ए उप्षन आपका बिल्कुल सही है अगर देखिए UNICEF के बारे में बात करें अगर हम लोग आपसे तो 11 दिसमबर 1946 में इसकी स्थापना की गई थी और इसका हेड़क्वार्टर आपको नीवार्क में देखने को मिलेगा ठीक है अंगला कुश्चिन है हमारे सामने किसे बर्स 2021 का रामानोजन पुरुसकार मिला है किसे 2021 का रामानोजन पुरुसकार मिला है अनीता दिस पांडिट मीनाक्ची तरपाटी गीता सी या फिर आप देखिए नीना गुपता नीना गुपता रामानोजन पुरुसकार की बात हो रही तो याद रखे नीना गुपता को मिला हुआ है किसे 2021 का रामानोचन पुरुसकार नीना गुपता को दिया गया है और कोलकाता इस्तित भारती सांगी की संस्थान में गड़तगी की प्रोफेसर है नीना गुपता और इन्हें आप देखें कि एफायन सैफ्त बीजगड़ती है ज्यामिती और क्रम बिनी में वीजगड़ती में उनके उतकिष्ट कार के लिए विकास सील देशों की युवा गड़तगों को 2021 का रामानोचन पुरुसकार मिला है ठीक है और ये रामानोचन पुरुसकार पाने वाली तीसरी महला है किस नंबर की तीसरी महला है कौन नीना बुक्ता ये भी आप लोग याद रख सकते हैं और रखना चाहिए मुझा रखना चाहिए कि नहीं रखना चाहिए 2005 पितिवर्स बिदान किया जा रहा है रामानोच पुरुसकार और आप सभी लोग जानते होंगे रामानोच के बारे में तो आप लोगों ने स्री निवास रामानोचन इनका जनम 22 दिसंबर 1887 को हुगा था ठीक है तो इनी की याद में आप कर सकते कि दिया जाता है इनकी ड सोनसुत विलादी मेर, पुतिन, एलन मस्क, सी जिन पिंग, तो याद रखे इसमें ऐलन मस्क होंगे, कौन होंगे? C option होगा इसमें ठीक है क्या लगाओगे आप लोग C option लगाओगे और आप सभी जानते हैं कि Tesla की प्रमुक है Elon Musk ठीक है तो ये भी आप लोग याद रखिएगा अंगला कुशन है हमारे सामने किस पूरुस खिलाडी ने नवंबर महिने के लिए ICC फिलेयर आप दा मंत का वार्ड जीता है डेविड वार्णर मैथ्यू वैड चेतेसवर पुरजारा के एल राहूल तो याद रखिए इसमें डेविड वार्णर होंगे कौन होंगे डेविड वार्णर यानि कि इसमें ए आप्षन आपका बिल्कुछ सही रहेगा ठीक है और ऑस्टेलिया ही किर्केटर है ना डेविड वार्णर अंगला कुश्यर है हमारे सामने क्या पूछ रहा है किस ड्राइवर ने अबू धाबी में ग्रांट टिक्स ये 2021 का किताब जीता है लुईस हैमिल्टन मेक्स वार्णर पैन या फिर आयर्टन ट्रेना डैनियलिकी आरडो तो याद रखे इसमें आपको b अप्सन यानि की मेक्स वरृष्टापैन देखने को मिलेंगे ठीक है कौन देखने को मिलेंगे b अप्सन आपका बिलुद सही है मैक्स बरश्टा पैन ठीक है इन्हें अबुधा भी ग्राण्ड जो फिक्स होता है ना ये जीता है नोने चली अंगले कुश्चिन की तरब बढ़ते हैं कौन भारतिय मूल की महिला फ्रांस के लगजरी ग्रूप चैनल की नई CEO बनी है एक कौन भारतिय मूल की महिला फ्रांस के लगजरी ग्रूप चैनल की नई CEO बनी है एये आप से क्या कहरा है एक कह रहा है अनिता कस्तिफ वी कह एक करा हंसा निगम या ड़ी लीना नायर तो याद रखिये यह लीना नायर होंगी कौन होंगी लीना नायर होंगी इसमें आप लोग कई बार पूछते रहते हैं कि भारती मूल का मतलब क्या होता है इसका मतलब क्या होता है तो देखिए एक बात मैंसा याद रखिएगा इसका सीधा सा मतलब यह निकाला करिए कि भारती मूल का मतलब विक्ति कि जिसके माता-पिता जिसने कोई भी हो इन माता-पिता में से वह भारत के रहने बाले थे और दूसरी जगए कर रहे कर वो बस गए वहीं और एक तरह से उन्हीं की कोई अगर पुत्र पुत्री है तो उन्हें आप क्या बोल देते हैं भारती हैं मूल के चली अंगले क्विशन की तरफ बढ़ते हैं कौन टाइम मैगजीन की वर्स 2021 की सरफसिष्ट एथलीट चुनी गई अलेक्स मॉर्गन सीमोन वाइस नवी ओसा का केटी लेड सी तो याद रखी सीमोन वाइस बी आप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा बी आप्सन कैसा रहेगा बिल्कु सही रहेगा अगला कुश्य ने कौन कागज रहित सरकार बनाने वाला दुलिया का पहला सहर बनाए कौन कागज रहित सरकार बनाने वाला दुनिया का पहला सहर बनाए टोकियो, दुबई, निवार्क, विजिंग तो याद रक्षिज इसमें दुबई होगा क्या होगा दोबई होगा दोबई में 130 कागज रहित होने बाली दुनिया की पहली सरकार बन गई है और यह गोशन सेउक तरब अमिराद UAE के क्राउन प्रेंस सेख हमदान बिन मुहम्मद बिन रासिद अल मक्तून ने की थी ठीक है और इस पेपल लेस होने से ना सिर्फ धन बल्कि आप सावी जान देगी मानाव सरम की बचत होगी और एक रेपोर्ट की अनुसार अगर हम लोग दोबई सरकार की अब हर साल करीब 2700 करोड रुपे बचा सकती है ठीक है तो यह भी आप लोग याद रखिएगा अंगला कुश्यन है हमारे सामने इत्ती वर्स पूरे भारत में बिजय दिवस दिसम्बर माहिने की किस तारीक को मनाया जाता है कौन सा बिजय दिवस ए ओप्शन क्या रहा है 14 दिसम्बर बी 15 दिसम्बर सी 16 दिसम्बर या 18 दिसम्बर तो याद रखिए आप लो 16 दिसम्बर को बिजय दिवस मनाया जाता है क्या मनाते हैं बिजय दिवस और 16 दिसम्बर 1971 में आपने देखा होगा भारत और पाकिस्तान के वीच योद्ध हुआ था और भारत पाकिस्तान की वीच योद्ध में पाकिस्तान को मुही की खानी पड़ी थी तो एक तरह से इसकी सुरुआ तो भारत पाकिस्तान 1971 की योद्ध की 3 देसंबर को हुई थी और 16 देसंबर को पाकिस्तान ने अपनी हार मान ली थी और दोनों मोर्चों पर आप देगी है कि एक तरह से योद्ध को रोग दिया गया था उसी दिन को अगर आप लोग में बात करें तो विजय देवस के रूम में मनाते हैं और 1971 के योद्ध के बाद ही आप सभी जानते हैं कि बंगलादेश नया देश ओभर के आया हुआ था उस समय हमारे देश की पिधान मंतरी इंद्रा गांधी हुआ करते थे अंगला कुश्चन है किसने जनरल विपिन रावद के नेधन के बाद चीप औप इस्टाब कमेटी के अधिश का पदभार समाला है आप सभी जानते हैं कि जनरल विपिन रावद साहब की डेथ हो चुकी है और अपाई दुरगट नाम है वी आर चोदरी आर हरी कुमार एस एम घोरमाडे एम एम नर्वने कौन होंगे तो आप सभी जानते हैं कौन दी आप्शन बिल्कु सही रहेगा चीप औप कमेटी अंगला कुश्चन है हमारे सामने किस देश से समंदित फुटवालर सरजीयो एगू अरो ने फुटवाल किल से सन्यास लेने की गोशना की हुई है और याद रखे इस तरह के कुश्चन्स भी कई बार कूँच लेता है तो एक किस देश के हैं अर्जिंटीना ब्राजिल इस्पेन या फिर आप देखिए बेलेजियम माप करेए बेलजियम ठीक है तो इस ए है अर्जिंटीना के कहा के है अर्जिंटीना के ए अर्जिंटीना के खलाड़ी है समझ रहे है चलिए एंगले कुश्चन की तरब बढ़ते हैं कौन भारत का चार रनवी बाला पहला एयरफोर्ट बन गया है तो याद रखे इंद्रा गांधी अंतराष्टी एयरफोर्ट बी आपको बता दूँ क्या बताना है इसमें दिल्ली में इस्तित है समझ रहे हैं आप लो क्योंकि क्या बार क्या होता है पूछ लेता है कि आपका इंद्रा गांधी अंतराष्टी एयरफोर्ट कहां है आप जानते हैं या नहीं जानते हैं नई दिल्ली में हैं अंगला कुश्चन है हमारे सामने किस देश ने प्यव मोदी को अपने सर्वुच नागरिक सम्मान नग दल नग दग पेल जी खोड़लो से सम्मानित किया है बताईए किस देश के हैं नैपाल स्री लंका में आनमार भूटान तो याद रखिए भूटान का है कहा गा है भूटान का है और आप सभी जानते हैं कि एक तरह से हमारा पड़ोसी भी भूटान है क्या है हमारा पड़ोसी भी है अभी हाली में भारत की प्यवच नागरिक सम्मान नग दग पेल जी खोड़लो से सम्मानित किया गया है और आप तक कई देश्न ने अपने सर्वोच नांगरिक पुर अशकार हमारे पिदान मंत्री मौधी साहाभ को दीए जा चूके हैं इस बात को आप लोग भी याद रखिएगा हमारे पिदान मंत्री साहाभ को दीए जा चूके हैं और इसमें अगर कुछ नाम भी आपको बता दूँ क्योंकि कई बार पूँच लेता है तो अब्दुल अजीज अल सौूद ओरर ये सौूदी अरब का सर्वोच संबान है ये भी हमारे पिदार मंतरी साब को 2016 में दिया गया था गाजी अमीर अमनुला खान इस्टेट ओरर ये भी 2016 में हमारे पिदार मंतरी साब को मिला था अफगानिस्तान का सर्वोच नांगरिक संबान है फिलिस्तीन राज जी का ग्रेंड कॉलर पुरुसकार ये 2018 में हमारे पिदार मंतरी साब को मिला था और विदेशी गड़ राज ब्यक्तियों को दिया जाने वाला फिलिस्तीन का सर्वोच संबान है ओर्डर ओप जायद अवर्ड दोहजार उन्नीस एज सेयुक्त अरब अमिराद का सर्वोच नांगरिक पुरुसकार है ओर्डर ओफ सेंट एंडिव अवर्ड ए 2019 में हमारे पिदार मंतरी को मिला था रूस का सर्वोच नांगरिक पुरुसकार है ओर्डर ओब दा डिस्टिंग्स्ड रूल ओप निसान इजुद्दीन ए 2019 मिला था 19 में माल्दीब का सर्वोच संबान है पुनर जागरन के राजा हमद आदेश पित्थम सेड़ी 2019 मिला था ये बहरीन का सर्वोच नांगरिक पुरुसकार है लीजियन ओप मेरिट पुरुसकार 2020 आप सभी जानते हैं उतकिष्ट सेवा उपलबदियों के पिदरसन में आज साधरन मेधावी आचरन के लिए दिया जाने वाला सेवत राज ससक्त पुरुसकार है फिर आपने देखा होगा कि सियोल पीस प्राईज 2018 में हमारे पिदान मंतरी साब को मिला था सियोल पीस प्राई कल्चरल फांडेजन के तवारा दुई बारसी पुरुसकार दच्छर कोरिया उन वेक्तियों को दिया जाता है जन्होंने मानव विकास में सुधार राष्ट और विस्त में सांती तथा लोकतंत को मजूती पैदान करने के दू कार किया चैंपियंस ओप दा अर्थ अवार्ड 2018 में हमारे प्रधान मंतरी साब को सयुक्त राष्ट का सर्वुच पर्यावन सम्मान मिला था पहला फिलिप कोटलर राष्टपती पुरुसकार और 2019 में मिला था गिलोबल गोल कीपर अवार्ड स्वक्ष भारत अभियान 2019 के लिए विल एंड विलिंडा गेट्स फाउंडेशन के द्वारा दिया गया था बैसवी कूर्जाओ पर्यावन नेतित पुरुसकार 2021 में बैसवी कूर्जाओ पर्यावन के भविस्थ के पिती नेतित के पिती बद्धिता के लिए Cambridge Energy Research Associate C.E.R.A. द्वारा समानित किया गया था तो पिद्धान मंत्री मौदी साफ को ये पुरुसकार में ले हुए हैं नहीं आप लोग जरूर याद रख सकते हैं कुश्चन्स बन जाएगा कौन बैक्ती सॉप्ट्वियर टेक्नोलोजी पार्क्स ऑफ इंडिया के नए महाने देशक बने हैं अरविंद सर्मा अरविंद कुमार कमलेश नागर रिसी पाल चोहन तो याद रखे अरविंद कुमार होंगे ठीक है अंगला कुश्चन किस भारती ने बरस 2021 के परालंपिक पुरुसकारों में सरुस्ष्ट महला पदरपर्ण सम्माज जीता है आउनी लेकरा, भावीना पटेल, हरविंद सींग, नमीता चौधरी, तो याद रखे आउनी लेकरा, ए ओप्सन आपका पिल्कु सही रहेगा इसमें, अंगला कुश्चन है हमारे सामने, पिती पर्स अंतराष्टिय प्रवासी दिवस कम मनाया जाता है, अंतराष्टिय को या 20 दिसम्बर को, 15 दिसम्बर को, तो याद रखे, 18 दिसम्बर को मनाया जाता है, ए ओप्सन आपका बिल्कु सही रहेगा, क्या रहेगा, बिल्कु सही रहेगा, प्रवासी दिवस, और आप सभी को बता दू इसके प्रवासी दिवस के बारे में, इसे दिवस की थे मान गती सीलता की चमता का दोहन रखी गई थी इस बार की ठीक है और स्युक्त राष्ट महासवा ने 4 दिसंबर सन 2000 को पूरी दुनिया में बढ़ते प्रवासियों की संख्या को देखते हुए 18 दिसंबर को अंतराष्टी प्रवासी दिवस की रूम में मनाने का फैसला किया था औ और एक और भारती प्रवासी दिवस आप ने सुना होगा प्रवासी बारती दिवस और आप सभी जानते हैं कि ए 9 जन्वरी को मनाया जाता है और आप सभी को मालो होना चाहिए कि 1915 में जब महत्मा गांधी जिने भारत का महान पिता भी कहते हैं कई लोग इनी की आलोचना भी करते रहते हैं लेकिन आप लोग पढ़े लेके हैं आप सभी पढ़े होंगे गांदी जी को तो भारत का सफसे महान प्रवासी माना जाता है दो और दच्छड अपीका से वापस लोटे थे उन्होंने भारत की सुतंतर संग्राम का नितित भी किया था भारतियों के जीवन क आत्मिरभर भारत में योगदान ठीक है प्रवासी मों का चलिए अंगले कुष्टेन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं किस राजी की सरकार ने किस राजी की सरकार ने नक्सल प्रवावित जिलों की उबाओं को युवाओं को खेल से जवड़ना के लिए साय नामक योजना जारकंड 36 गड़ असम बिहार सहाय यह उजना तो याद रखिए आपका जारकंड सरकार ने शुरू की वे ए ओप्सन आपका बिलकुँ सही है क्या है ए ओप्सन आपका बिलकुँ सही है और जारकंड के बारे में अगर हम कुछ फॉइंट और आपको बता दें तो आप सभी को मालूखना चाहिए कि जारकंड हमारा एक राज है और राची इसकी राध्धानी है है या नहीं है 15 नवंबर सन 2000 में इसे राज बनाए गया था यहां बिधान सभा सीटें 82 हैं राज्य सभा में 6 सीटें लोग सभा में 14 सीटें तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं अ सौ बार नॉट आउट रहने वाले दुनिया के पहले किर्केटर बने हैं इसमें ए ओप्सन आपका क्या है इस्टूर्ट बॉंड एंगलेंड के हैं नाथन लाउन आउस्टिलिया टेम साओधी न्यूजिलेंड जैम्स एंडर्सन इंगलेंड के हैं तो याद रखिए इसमे अगला क्यूशन है हमारे सामने उत्राखंड सरकार ने किसी अपना राज्जी का नया वरांड एमेश्टर बनाया है बताईए इसमें सचिंत एंडूलकर सौनूसूत रिसब पंथ हरनाज संदू कौन होगा इसमें तो याद रखिए इसमें रिसब पंथ होंगे कौन होगे जिसब पंथ होंगे और इसमें आप लोगों को सी ऑप्सन लगा देना है और उत्राखंड की अगर हम लोग बात करें तो आप सभी को मालू होगा कि 9 रवंबर सन 2000 में उत्तरपदे से अलग करके उत्राखंड को राज बनाय गया था इसकी राधधानी देहरादून देखने को मिलेगी यहां आपको बिधान सभा में 70 सीटे हैं राज सभा में 3 सीटे हैं लोग सभा में आपको 5 सीटें देखने को मिलेगी किदनी 5 सीटें देखने को मिलेगी और उत्राखंड का पूर्ग का नाम उत्तरांचल की नाम से भी आप लोग जानते थे आप सभी लोगों को अलग करके बनाय गया था चली एंगला कुश्चिन है हमारा कौन दुनिया की सबसे लंबी वासुरी सोले फुट छे इंच बनाने वाला सहर बना है देहरादून उत्राखंड पिलीबीत उत्तरपदेश और विकाने राजितसान मंगलूर करना टक तो याद रखे इसमें पिलीबीत उत्तरपदेश होगा बी ऑप्सन बिलकुल सही होगा अब आप लोग कहेंगे कि उत्तरपदेश के बारे में भी कुछ बता दीजे क्या बता दीजे उत्तरपदेश के बारे में तो उत्तरपदेश के पिलीबीत में तीन दिवसी बांसुरी महुत्सव का आयूजन किया गया था और जिसमें पिली वीद के कारीगरों ने 16 फिट 6 इंच की बांसुरी बनाकर जले का नाम Indian Book of World Record में दर्च करवाया है तो यह आप लोग और इससे पहले आप देखें कि राजनेती की दृष्टी से बहुत ही महत्पूर्ण माना जाता है ऐसा माना जाता है कि दिल्ली की जो सप्ता है उसकी गद्धी की जो रास्ता है उत्तर पिदेश से होकर जाता है ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि आप सभी जानते हैं कि लोकसभा में 80 सीटें राज सवा में 31 सीटें विधान सवा में 403 सीटें विधान पईशद भी है उसमें 100 सीटें उत्तर पिदेश को 24 जनवरी 1950 में राज बनाये गया था 24 जनवरी को आप देखते होगे कि उत्तर पिदेश दिवस मनाये जाता है इसकी राज धानी क्या लखना हुगे तो ये भी आप तो याद रखिएगा अंगला कुश्यन है हमारे सामने कौन वेक्ती इंडियन निउज पेपर सोसाइटी के नए अध्यक्ष बने है मोहित जैन अलोक मातुर अक्षय चोपड़ा निखिल मेगवाल कौन होंगे इसमे तो याद रखिए मोहित जैन होंगे इसमे ए ओप्सन बिल्कुश तही है इंडियन निउज पेपर सोसाइटी की स्थापना की बात करें तो 27 फरवरी 1949 में इसकी स्थापना हुई थी निउज दिल्ली में इसका हेड़कॉर्टर आपको देखने को मिलेगा अंगले कुश्चन की तरफ बढ़ते हैं फिरदीप कुमार रावत किस देश में भारत के नए राजदूत निउक्त किये गए जापान चाइना चीन औस्टेलिया और एक है आपका अमेरिका तो याद रखिए यह चाइना है क्या है चाइना है और आप सभी जानते हैं कि हमारा पड़ोसी भी है चाइना और हमसे सीमा को लेकर बिवाद भी होता रहता है अंगला कुश्चन एक किसे वर्स 2021 का BBC Sport Personality of the Year का समान दिया गया है या जीता है एम्मा रादुकान आउनी लेखरा स्काइव राउन सीमोन बाइस तो याद रखिए एम्मा रादुकान ठेक है इसमें क्या लगाओगी ए ओप्सन आप लोग विल्कुश सही लगाएंगे US Open Champion एम्मा रादुकान को BBC ने वर्स 2021 की सबसेट खेल हस्ती चुना है ठीक है और इससे पहले 19 साल की रादुकानू Grand Slam एकल खिताब जीतने वाली पहली क्वाली फार बनी जब सेटमबर में उन्होंने नीवार्क में एक भी सैट गबाए बिना किताब जीता था ठीक है अंगला कुशन है हमारे सामने सैमी नयो नीव लेंड नेव लेंड और चौम चौमो की दीमगा किस राज्य की तीन नई जिले बने हैं बड़े अजीब नाम है और आप सभी जानते होंगे कि इस राज्य में इसी तरह के नाम रखे जाते हैं मुझे तो कभी-कभी लगता है कि इंगलेंड यानि कि इंगलेंड बेटेंड की किसी लोगों की नाम है मडीपूर सिक्किम नागालेंड चटीजगर तो यह सभी मालू होना चाहिए नागालेंड के हैं कहा के नागालेंड के हैं और यहां अगर हम लोग बात करें तो आप सभी जानते हैं पूरी भारत में आपको नागलेंड देखने को मिलेगा मियानमार से लगा हुआ एक देसंबर 1963 में से राज बनाए गया था और यहां विधान सभा सीटें साठ देखने को मिलेगी राज सभा में एक सीट है लोग सभा में एक सीट है तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं चलें आंगे बढ़ें अंगला कुशन है मारे सामने हर साल 22 दिसंबर को पूरे भारत में राष्टी ये गड़ेत दिवस किनके जन्म दिन पर मनाया जाता है इसमें ए ओप्सन आप से कहा रहा है एपी जी अप्तुलकलाम सिरी निवास रामानोजन सतेंद नाद बोस पिसांद चंद महाल नौविस तो ये तो सभी आप लोगों को मालू होगा सिरी निवास रामानोजन क्या लगाओंगे बी ओप्सन बिलको सही रहेगा और आप सभी लोग जानते हैं कि 22 देसंबर 1887 में सिरी निवास रामानोजन का जनम हुआ था और 26 अपरेल 1920 में इनकी डेथ हुई थी ठीक है तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं राष्टिय गडित दिवस गडित तो आप लोग पढ़ते होंगे कि नी पढ़ते हैं औ तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं अंगला कुश्यन है कौन बेखती बैमोज यह एरोस्पेस लिमिटेड के नए MD और CEO बने हैं अतुल दिनकर राने नरेंद कुमार जैन यूसूप अली खान और राजंद सिंग धीरज तो याद रखिए इसमें अतुल दिनकर राने होगे यह ओप्सन आपका बिलकु सही है अंगला कुश्यन है हमारे सामने गैंबियल बौरी किस देश के सबसे यूवा राष्टपती बने हैं पेरू अर्जिंटीना चीली वेनुजोला तो याद रखिए चीली के बने हुए हैं कहां के बने हुए चीली के राष्टपती ब सेंटियागो इसकी राध्धानी है चीली की अंगला कुश्यन है हमारे सामने पिती बस पूरे भारत पे 23 दिसम्बर को किनके जनम देन पर राष्टी एक किसान दिवस मनाया जाता है संकर दयाल सर्मा नीलम संजीब रेड़ी चौदरी चरन सिंग डॉक्टर राजिंद पे स और हमारे देश के पिधान मंत्री भी रहे हैं रहे हैं या नहीं रहे हैं और इनके जनम की बात करते हैं इस दिसम्बर 1902 में इनका जनम हुआ था 29 मई 1987 में इनकी डेथ हो गई थी और भारतिये लोगदल आप लोग देखते हैं ना यह इन्हीं की पाइटी थी अंगला कुश्चन है डबलू माः प्क रीव ईप वर्ल्ड वेड्वीट्मिंटन चैम्पिएंस्प दो हजार एक इस में किसने पुरुस एकल का किताब जीता है तर दिपर मुल्ड जोन लिजों गि profund दो हजार एकसपे Hilर खालो से बी डाबेद्मिंटन चैम्पिएंस्पि कीता है ए ओप्षन है यूगो कुबाई सी कि दाम मेरी सिरीकांत लो कीन ताकूरो होकी तो याद रखी लो है कीन ठीक है इसमें आप लो सी ओप्षन बिल्कुछ सही रहेगा ठीक है अंगला कुशन है किस फोटवाल टीम ने S.A.F.F. Under 19 Bowman Championship 2021 का किताब अपने नाम किया हुए भारत सिरीलंका बंगलादेश नेपाल बंगलादेश में आप सभी जानते हैं कि सबसे ज़ाना सीमा हमारी बंगलादेश से लगती है हमारा पड़ोसी भी है और एक तरह से आप एई कि हमारा ही युगदान सब से जाना रहा है भारत का कि भारत को आजादी मिली है एक चिसे बंगला देश को नया देश बहरा है बनके धाका इसकी राध्धानी है करेंसी की बात करें तो टका टाका इसकी राध वो है क्या है क्या है करेंसी है मुद्रा ठीक है और तिप पुरा तो आप देखते हैं कि बंगलादेश की तीन तरफ से गहरे हुए अंगला कुश्चन कौन जूनियर यूएस ओपिंट स्कुर्स टूनामेंट में का खिताब जीतने वाली पितम भारती महिला बनी है इसमें अंजली ए ओप्सन क्या करा है अंजली जिंतल बी करा है पुस्पा चौदरी सी करा है पायल नायक और डी करा है अनाहत सींग तो याद राष्टी ए ओभोकता अधिकार दिवस दिसमवय महिने की किस तारीक को मनाया जाता है राष्टी ए ओभोकता अधिकार दिवस आप लोग कुछ लेते हैं तो आभी ओभोकता कहलाते हैं ठीक है 22 तारीक 24 तारीक 25 तारीक 27 तारीक तो याद रखे 24 तारीक को राष्टी ओभो बोगता अधिकार दिवस मनाया जाता है और एक तरह से आप देखिए कि वो भोगताओं के उनके अधिकारों जिम्मेदारियों के बारे में जागरू ता पहलाने के लिए एक तरह से इसे मनाते हैं और इसकी सुरुवाद 24 दिसंबर 1986 में हुई थी यह भी आप लोग याद रखना चाहिए मेरा मानना है कि नहीं रखना चाहिए 24 दिसंबर को राष्टी और भोगता दिवस मनाया जाता है सुरक्षा का अधिकार, सूचना का अधिकार, चुनने का अधिकार, सुनने का अधिकार, सिकायत का अधिकार, सिक्षागा अधिकार यह सब ही आपके अधिकार ही हैं तो 24 तारीक आप लो राष्टी और भोगता दिवस के रूम में मनाते हैं अंगला कुष्ण ये पितीपर्स पूरे भारत में 25 दिसंबर को सुसासन दिवस किनके जनम दिन पर मनाया जाता है बताईए और हमारे देश के पिदान मंतिरी रहे हैं वो एक बार अब्दुलकलाम इंद्रागांधी और अरुण जेटली अटल विहारी बाचपई तो याद रखे अटल विहारी बाचपई के जनम दिन को आप लोग सुसासन दिवस की रूम में मनाते हैं और अटल विहारी बाचपई के जनम दिन की बात के लिए तो 25 दिसंबर 1924 में इनका देथ हो गई थी हमारे देवस के तीन बार पिधान मंत्री रहे पहली बार आप देखते हैं कि 13 दिन के लिए के वल दूसरी बार 13 महिने के लिए उसके बार तीसरी बार 5 साल के लिए और भारती जंता पार्टी से जुड़े भी रहे हैं ठीक है तो यह आप लोग याद रख थी ठीक है और इस देवस को मनाने का उद्देश भारत की चात्रों और नागरेकों को सरकार की कर्तबों जिम्मेदारियों के बारे में बताना होता है तो यह आप लोग याद रखेएगा अंगला कुशन है हमारे संपने किस नाम से मसूर भारती क्रिकेटर हर भजन सींग ने अंतरश्टी क्रिकेट से सन्यास लिया है हिट मैं टर्व नेटर दादा जम्बो टर्व नेटर बी आप्सन आपका बिलकुँ सही रहेगा क्या रहेगा बी आप्सन बिलकुँ सही तरव नेटर किस नाम से मसूर हैं भारती क्रिकेटर हर बजन सींग यह उन्होंने अंतराश्टी क्रिकेट से सन्यास लेने की घुशना भी कर दिये हैं हर बजन सींग ने साल 1998 में अपना पहला क्रिकेट खिला था और अब आप देखिए कि वह अलविदा कह रहे हैं इसे और साल 1998 में चैन्ही में आश्टिलिया के खिलाब टेस्ट मुकाबले के साथ अपने अंतराश्टी केरियर की सुरुआत की तीहर बजन सींग ने और और इसके बाद उसी साल न्यूजिलेंड के खिलाब एक दिवसी एक क्रिकेट डिवीव किया था और पहल साल 2006 में साउट अपीगा के खिलाब उन्होंने अपना टीट्वेंटी डिवीव किया था तो यह भी आप लोग याद रखेगा ठीक है और अनिल कॉमले और आर अ याद होगा बड़े नीचे खतम होने पर आया तो मुझे लगता है कि गुसा आ रहा है ऐसे चलिए अंगला कुक्षिन हमारे सामने नासा ने किस नाम से दुनिया का सबसे पहला टैली स्कॉप लांच किया है बताए यह आप्सन क्या कह रहा है जैम्स वेब टैली स्कॉप ए याद रखी इसमें होगा जैम्स वेब टैली स्कॉप ए ओप्सन बिल्कुल सही रहेगा आप सभी जानते हैं नासा अमेरिका की अंत्रिक चैजंसी है बॉसेंटन डीसी यूएसे में इसका हेड़कॉर्टर देखने को मिलेगा 29 जुलाई 1958 में इसकी स्थापना की गई थी इ एड़कॉर्टर बैंगलोर में आपको देखने को मिलेगा ठीक है अंगला कोशन है हमारे सामने किस किरकेट टीम ने विजय हजारी ट्रॉफी 2021 का खिताब जीता है ए ओप्सन के रहा है सौराष्ट बड़ोद्रा मद्ध पिदेश हिमाचल पिदेश तो याद रखे हिमाचल पिदेश होगा क्या होगा हिमाचल पिदेश होगा और हिमाचल पिदेश की बारे में अगर हम बात करें आप लोगों से तो 25 जनवरी 1971 को इसे राज बनाय गया था इसका गठन हुआ था सिम्ला इसकी राढ़नी है दोसीरे राढ़नी धरम साला है यहां 68 सीटें बिदान सवा में है राज्य सवा में 3 सीटें लोक सवा में 4 सीटें ठीक है और सिम्ला आप लोग घुमने जाते भी रहते होंगे अंगला कुश्चन एक कौन बैक्ती राष्टिय सुरक्षा परिश्चा सजवाले में वोग राष्टिय सुरक्षा सलाकार बने हैं असोक सक्षेना आदित राना कमलेश देशाई बिक्रम मिस्री तो याद रखिए बिक्रम मिस्री होंगे डी आफ्सन विलकुश सही रहेगा क्या रहेगा डी आफ्सन विलकुश सही रहेगा अंगला कुश्चन है हमारे समने किस देश के इनने स्थानीय लोगों से साधी के लिए बिदेसियों को रक्षामंत्राले से मनजूरी लेना अनिवार किया है किस देश में इस्थानी लोगों से साधी के लिए बिदेशियों को रक्षा मंत्राले से मंजूरी लेना अनिवार किया है भारत, स्रीलंका, नैपाल, पाकिस्तान, बदाईए तो इसमें स्रीलंका होगा आपका कौन होगा स्रीलंका और आप सभी जानते हैं कि हमारा पडोसी है और सांसकेतिक संबंध हमारे काफी मिलतों जुलते रहते हैं कोलंबो इसकी राध्धानी है तो यह भी आप लोग याद रखेएगा पाक जल नमरू सुनें आप लोग भारत तो स्रीलंका को अलग करता है और एक कुश्चन कई बार पूंच लिया है मननार की खाड़ी अंगला कुश्चन है जारी नीती आयो के बरस 2021 के स्वास्त सूचकांक में किस राज्ज को टॉप इस्थान मिला है यानि कि बहुत अच्छा इस्थान है और सबसे नीचे किस ने किया है बताईए करनाटक तमिलाडू केरल असम तो इसमें आप देखेंगे तो आपको देख केरल ही आपको अच्छी टॉप पर देखने को मिलेगा और नीती आयुक के बारे में वैसे आपको बता दूँ एक जन्वरी 2015 में से बनाय गया था और इसका हेड़क्वाटर न्यू दिल्ली में देखने को मिल जाएगा और योजना आयुक को पिती स्थाबित करके नीती आय है ठीक है तो यह भी आपको याद रखिएगा केरल के बारे में कुछ पॉइंट बता देता हूँ आपको वैसे केरल हमारा दच्छन भारत में आप लोग एक राज देखते हैं एक नवंबर 1956 में से राज बनाय गया था इसकी राध्धानी की बात करें तो तिरू किस देश के पूर क्रिकेटर रे इलेंग वर्द का 89 वर्द की उमर में इनकी मौत हो चुकी है इंगलेंड औस्टेलिया न्यूजिलेंड जमबांबे तो याद रखिए इंगलेंड के हैं तहां के हैं इंगलेंड के हैं इंगलेंड क्रिकेट टीम के पूर्ख लाड़ी रहे हैं रे इलिंग वर्द इनका 89 वर्द की उमर में डेथ हो चुकी है और 19 साल की उमर में पिथम सेड़ी क्रिकेट में पदारफण किया था इसके बाद उन्होंने 33 सालों के के केरियर में 787 पिथम सेड़ी मुकाबले खे अंगला कुश्चन है मारे समने क्या है जारी वर्ष 2021 के सुसासन सूचकांक में किस राज को टॉप स्थान मिला है बताए राजिस्थान तेलंगारा अंद्रपदेश गुजराथ तो याद रखे गुजराथ को मिला है किसे मिला है गुजराथ को मिला है और इसमें अगर हम बत करें तो केंसरकाद वारा जारी 2021 के सुसासन सूचकांक में गुजराथ टॉप स्थान पर मिला है वहीं दूसरे स्थान पर महराष्ट तीसरे स्थान पर गुआ देखने को मिलेगा गुजराथ ने आर्थिक विसासन मानव संसाधन विकास सार्विनिक आवसरचना और किया है और इसे सूच कांग को केंद्रिय पिसासन सुधार इमां लोक सिकाइद विभाग की द्वारा जारी किया जाता है और वैसे गुजरात के वारे में अगर हम बात करें तो हारे पिधान मंत्री हो या गिरह मंत्री साहब हो दोनों लोग गुजरात से ही तो आते हैं तो इ आप लोग याद रखिएगा अंगला कुश्चन है मारे सामने पेटा इंडिया ने किसे पर्सन ओप दा येर 2021 में चुना है बताइए इसमें ये ऑप्शन के रहा है पेंका चोपड़ा अलिया भट सिखर धमन और आपकी के एल राहूल तो इसे अगर हम लोग बात करें तो इसमें आलिया भट भी ऑप्शन बिल्कुल सही है पेटा के बारे में बात करें तो आप पीपल पोर दा एथिकल ट्रीटमेंट पोर आप एनिमल इसकी स्थापना 22 मार्च 1980 में की गई थी ठीक है तो ये भी आप लोग याद रखिएगा च चलिए अंगले कुश्चन की तरफ बढ़ते हैं कौन पेक्ती पंजाब नेशनल बैंक के नए एमडी और सी यो बने हैं पंजाब नेशनल बैंक बहुत धोराना बैंक है ये पताया आपको गने गनेश सक्सेना राहुल मादाव अतुल गुएल महिस कपूर बताइए तो या जाएगा चलिए अंगला कुश्य ने दुर गासंकर मिसरा किसे राजी की नए मुक्ष सचिब बने हैं उत्रखंड उत्तर पिरदेश वेद्स मत्या पिदेश चारखंड तो याद रखिए उत्तर पिदेश के भी ओप्षन आपका बिलकू सही है क्या है वी ओप्षन स्टेशन तो याद रखी बीरंगना रेलवे बीरंगना लच्छिमवाई रेलवे स्टेशन रखा गया इसका और इनसे रानी लच्छिमवाई से कुश्चन्स कई बार पूछ लेता है ठीक है तो यह उप्सन इसमें विल्कुस नहीं रहेगा आप सभी जानते होगी कि रानी ल समाधी स्थल की बात करें तो गौलियर में आप लोगों को देखने को मिलेगा और इनका जनम देखिए कहां हुआ था बनारस में हुआ था और यह कुछ समय के बाद आप देखेंगे जहासी आजाती है और जहासी में इस आप देखेंगे इनकी सादी हो जाती है गंगा पानी की मौत हो चुकी है तो याद रखें कैंसर कोविड-19 ट्यूबर किलोसिस डाइबटीज तो वैसे अभी तो कैंसर ए ऑप्सन बिल्कुल सही रहेगा बॉली बॉर्ड के फिसिद फिल्म निर्माता रहे हैं और फिल्म की दुनिया में गलानी ने सल्मान खान अक्छो मुवार बॉवी देवल गोविंदा जैसे अभी नेताओं के साथ काम भी किया है ठीक है तो ये भी आप लोग याद रखा करिएगा विजय गलानी शली अंगला कुशन है हमारे सामने किस देश ने दुनिया की फहली डवल मोडल वेहिकल सर्विस शुरू की हुई है और इस बस को आपको बता दूँ ट्रेंड की पटनियों पर भी दौरते देखा जा सकता है ठीक है अंगला कुशन है मारे सामने किसे हिंदी भासा के लिए बर्स 2021 का साहित अकादमी पुरुसकार दिया गया है नौध जीवंदत दया पेकास सिनहा रामपाल चोपड़ा जलच गनेशन तो याद रखी दया पेकास सिनहा होंगी साहित अकादमी पुरुसकार की बात हो हो रही है ठीक है 2021 के लिए इन्हें दिया गया है और इसी में पहली बार यह दिया गया था पता है तो यह भी आप लोग याद रख सकते हैं उनके नाटक है एक संबराट, असोक और अंगरे जी के लिए नामिता गोखले को उनके उपन्यास थिंग्स टू लिब, ब्याइंड इक लिए पंजाबी के लिए खालिद हुसेन को उनकी कहाणी संग्रईज, सुलान दा suแसालन को के कवर करेंगे ठीक है उसका पूरा साल का करेंटरपेस कवर करवाएंगे तो आप लोग पढ़ते रहे हैं यह करिए और आप लोग तैयारी करते रहे हैं और क्या करना है ठीक है